मसकार, आज हम जिस पुस्तक का सास्वर पठन करने वाले हैं, वो शिव रचनत्रही की दूसरी पुस्तक, नागाओं का रहसे है, जिसके रचनाकार हैं अमीश त्रिपाठी और अनुवादक हैं विश्वजीत सपन, अध्याए एक, विचित्रदानव, शिव ने तेजी से तल साम जनम भूमी मंदिर की और जाने वाली सड़क के पास पेड़ों के जुन्डर की और जपट्टा मारकर सती पहुंच चुकी थी, तो शिव जोर से चिलाया, रुको, और उसके साथ ही उसने अपनी गती और बढ़ा दी, वो मुखोटा पहने चोगाधारी नागा सावधान से पीछे हटता जा रहा था, सती उस पर पूरी तरह से ध्यान गेंदरित के हुए थी, उसने तलवार बाहर निकाल कर अपने शरीर से दूर साधी हुई थी, ठीक उसी मझे हुए युद्धा के तरह जिस तरह शिकार उसकी आँखों के सामने होता है, शिव को सती के पास पह धीक दूर कैसे पहुँच गया, सहजता के साथ आश्रे जनक फूर्ती से व्रक्षों और उंचे नीचे पहाड़ी ढलवा मैदानों के मध्यों नागा बड़ी सरलता से अपनी गती बढ़ाता हुआ दूर जाता दिख रहा था, मेरू के ब्रहमा मंदिर पर नागा से हुई लड़ाई शिव को याद आई, जब वो सती से पहली बार मिला था, ब्रहमा मंदिर पर उसके पैरों की धीमी गती मातर युद नेजी थी, शिव ने पनी ढाल उलटकर पीट पर लटका ली ताकि उसे और तेज भागने में आसानी हो सके, सती उसके साथ साथ उसकी गती से ग पहारी पर दो विप्रित दिशाओं से घिरने का प्रयास करेंगे, शिव वहां से दाई और एक नए सिरे से तीवर गती से भागा, उसकी तलवार आक्रमन करने की मुद्रा में बाहर निकली हुई थी, और उधर सती भी पूरी ताकत के साथ नागा के पीछे-पीछे उसी त पूरी पर थी, नागा की दाई और तेजी से जाकर शिव ने भाएं हाथ से चाकू निकाला और उस नागा के गले की और फिका, उसके बाद हैरान शिव ने एक शांदार कोशल देखा, इसके बारे में उसने कलपना तक नहीं की थी, कैसा कुछ संभव है, चाकू को देखने के लिए मुड़े बिना और चाल धीमी किये बिना ही वो नागा अपनी धाल को उस चाकू के सामने ले आया, चाकू धाल से टकरा कर सुरक्षित उचल गया, उसके साथ ही नागा ने अपनी गती जियों की तियों रखते होए धाल को पुना पीट पर सहचता से लटका लिया, शिव विसमित था, उसके गती धीमी पढ़ गई थी, उसने चाकू को बिना देखे ही रोक लिया, ये कौन है, इस बीच सती ने अपनी गती बरकरा रखी थी, वो नागा के निकट पहुंचती जा रही थी, उधर शिव दूसरी और से उसी मार्क पर दौर पढ़ा था, जिस दीवार जानवरों के आकरमण एवं अनधिकरत प्रवेश करने वालों से राम जन भूमी मंदिर को सुरक्षा प्रदान करती थी, उस दीवार की उचाई ने शिव को भरूसा दिया कि उसे उचल कर पार करना नागा के लिए संभव नहीं था, इसके लिए उसे दीवार पर रहना पड़ेगा, जिसकी कारार सती और उसे कुछ महातपूर्ण च्छड मिल जाएंगे, जो उस तक पहुँचने और हमला करने के लिए आवश्यक होंगे, उस नागा को भी इसका बोध हो चुका था, जैसे ही वो दीवार के निकट पहुचा अचानक अपनी एड़ी पर गिरने की तरह घूम गया, उसके दोनों हाथ पहल गए, जिन में दो तलवारे थी, जो तलवार उसके दाएं हाथ में थी, वो एक पारमपरिक तलवार थी, जो संध्या के सूरिपकाश से दीबतिमान थी, और उसके बाएं हाथ में थी, वो मध्यमाकर की मूट पर चड़ी ह हुए एक विजित प्रकार की दोधारी तलवार थी जब शिव नागा के निकट पहुंचा तो उसने अपनी ढाल को आगे की और खीच लिया सती ने नागा पर दाई और से हमला किया उस नागा ने लंबी तलवार को बहुत इस शक्ति से हवा में लहराया जिसके कारण स्टी को विवश होकर पीछे हटना पड़ा सती के पीछे हटने पर उस नागा ने अपने बाएं हाथ को जटके के साथ मुडा जिसके कारण उस वार से बचने के लिए शिव को अपना सिर जुकाना पड़ा जैसे ही नागा की तलवार बिना कोई हानी के हुमित तभी आफसर देकर श सहजता से पीछे हटा, जबकि उसने अपनी छोटी तलवार को आगे की और चलाया, जिसके कारण शिव को पीछे हट जाना पड़ा, उस वार को असफल करने के लिए निलकंट को तेजी से अपनी धाल को हवा में लहराना पड़ा, सती पुना आगे की और बढ़ी, उसकी तलव नागा को पीछे जाने पर विवश किया, इसका लाब उठाकर सती ने बाए हाथ से अपनी पीट के पीछे से एक चाकू निकाला और नागा पर फेका, उस नागा ने सही समय पर अपनी गर्दन जुकाई और उस चाकू को बिना कोई हानी पहुचाए दिवार में जाने दिय शिव और सती दोनों को अभी तक नागा पर एक भीवार करने में सफलता नहीं मिली थी, हाला कि वे उसे धीरे धीरे पीछे हटने पर विवश करते जा रहे थे, बस कुछी समय की बात थी कि वो दिवार से चिपक जाने वाला था, पवितर जिल की सौगंध अंतता वो मेरी पकड़ में होगा, और उसके बाद नागा ने अपने बाए हाथ से बहुत ही भयंकर तरीके से तलवार लहराई, वो तलवार शिव तक पहुचने के लिए बहुत चोटी थी और ऐसा लगा कि उसकी ये चाल बेकार गई, शिव आगे बढ़ा, उसे विश्वास था कि वो ना कर दिया, उस धार से शिव का कंधा कड़ गया, धार पर लगे विश्व ने शिव को ततकाल ही गतिहीन करते हुए उसके शरीर में बिजली का एक जटका दिया, शिव सती चिलाई, जबकि उसने नागा के दाहिने हाथ की तलवार पर अपनी तलवार लहराई, इस आशाद मे वो अपनी पीट के बल असहाय पड़ा कोई भिगती करने में असमर्त था, उसने देख लिया था कि सती क्या भूल गई थी, राम जन भूमी मंदिर में एक पेड़ के पीछे चुपे हुए नागा को देकर सती ने उस पर जो अपना चाकू भेका था, वो चाकू नागा के द नाहीने हाथ से घुमा कर प्रहार कर दिया, सती ने अपनी गलती समझने में बहुत देर कर दी थी, लेकिन उस नागा ने अंतिम छड़ों में अपने हाथ को रोक लिया, अता जो प्रहार प्रांगा तक हो सकता था, वो बस सतही घाओ दे पाया था, रक्त की बुन्दे के से दबा कर उपर उचाला, उसने अपने दोनों हथियार लहराते हुए म्यानों में रख लिये, उसकी आँखे अभी भी शिव और सती पर जमी हुई थी, उसके बाद अपने पीछे की दिवार की मुणेर को हाथ से पकड़कर नागा उचा उचल गया, सती, जैसे ही विश का दुष्प्रभाव घटा, शिव अपनी पतनी की और भागता हुआ चिलाया, सती ने अपने पेट को चकर रखा था, उसनागा ने तेवरी चड़ाई क्योंकि घाव मातर सतही था, उसके बाद नागा के आँखे चोड़ी होकर चमक उठी, वो गर्वती है, अपने के सास ली जिब उसे एहसास हुआ कि घाव हलका था, यदिपी रक्त की हानी एवं सती की नाग पर लगी ठोकर उसे चिंतित कर रही थी, सती ने उपर क्यों देखा, उसकी नाग से रक्त बहे जा रहा था, लेकिन आखे गुस्से से दहक रही थी, उसने अपनी तलवार उठ उठाते हुए शिव पीछे मुड़ गया, और जब तक दीवार के पास पहुचता उसने तलवार अपनी मियान में डाल ली थी, वो बड़ी तेजी से दीवार के उपर चड़ गया, सती ने उसके पीछे जाने का प्रयास किया कि तु ना जा सके, उधर शिव दूसी तरफ भ गणा कर रहा था जितने उसने कभी किसी से नहीं की थी, उसकी पतनी का उत्पीड़क, उसकी भाई का हत्यारा, और उसके बाद भी गहरे अंतर मन में वो उस नागा की युद्धकला के कोशल की असीम प्रदिभास अचंबित था, वो नागा एक दुकान में बंधे हुए अ अश्व की रसी को काट कर उसे मुक्त कर दिया, चैकित अश्व के अपने पिछले दोनों पैरों पर खड़े हो जाने के कारण उसकी लगाम पीछे क्योर उड़कर आ गई, नागा ने बड़ी सहजता से उसे अपने बाएं हाथ में पकड़ा, ततकाल ही उसने अश्व की कान में कुछ फुसपसा कर उसे एर लगा दी, अश्व ने नागा के शब्दों पर फुर्टी से कूद लगाई और सरपड भागने लगा, एक आदमी दुकान से तेजी से बाहर आया और जोर से चिलाया, रोको रोको चोर वो मेरा अश्व है, उस नागा ने ये हो हला सुनकर अ शिव उस आदमी की और तेजी से दोड़ता हुआ चिलाया, इसके बारे में इसमें सोचा था कि वो गंभी रूप से घायल हो गया होगा, जैसे ही वो उस अश्व वाले के पास पहुचा तो ये देखकर आश्यर चकित रह गया कि वेकती दर्द के मारे अपने सीने को मलता धीरे से उट खड़ा हुआ और बहुत जोर जोर से गाली देने लगा, भगवान करे उस हरामी की कांक में हजार कुटे के पिस्सू भर जाएं, क्या तुम ठीक हो? उस आदमी के सीने का परिक्षा करते हुए शिव ने पूचा, उस अश्व वाले ने शिव के शरीर को ध्या कोई घात समझकर शिव ने उस थैली को बड़ी साधानी से परिक्षा करने की भाती खोला, लेकिन उसमें सिक्के थे, उसमें एक सिक्का बाहर निकाला और ये देखकर आश्चे रे चकित रह गया कि वो सिक्का सोने का था, उसमें कम से कम पचास सिक्के और वैसे ही थे, वो अश्व वाला धीरे से फुस्पुसाया, फिर उसने शिव के हाथ से थैला जपट लिया और बोला, ये मेरा है, शिव ने उसकी और नहीं देखा, वो अभी भी एक सिक्का अपने हाथ में पकड़े हुए था, उस पर छपे अंकन का परिक्षन करते हुए वो बोला, मुझे थैली से सोने के दो सिक्के निकाले और उस घुरसवार को दे दिये, जो अपने इस आशातीत भागेशाली दिन के लिए अपने नक्षत्रों को धनेवाद देता हुआ, तेजी से एक और भाग निकला, शिव लोट आया, और उसने देखा कि सती सिर को उपर रखते हुए, अ उतना है नहीं, मैं ठीक हूँ, तुम चिंता मत करो, सती ने उस दिशा में देखा जिस दिशा में वो नागा भागा था, उसने अशुवाले के उपर क्या फेका था, इससे भरा हुआ एक थैला, शिव ने सती को वो सिक्का दिखाते हुए कहा, उसने सोने की सिक्के फेके, शिव ने सहमती में सिर हिलाया, सती ने तेवरी चड़ाई और अपना सिर हिलाया, उसने उस सिक्के को ध्यान से देखा, उस पर मुगर पहने हुए एक विचितर व्यक्ति की मुखाकरती बनी हुई थी, ये विस्मित करने वाली बात थी कि नागाओं के भाती उसमें कोई व विचितर बात थी, वो थी रेखाओं के जाल की जो सिक्के के आरपार बना हुआ था, दो तेड़ी मेडी पंक्तियों मध में आकर जुड़ी हुई थी और एक अनियमित कोण बना रही थी, तथा उसके बाद वे मकडी के जाल के समान वहां से फूट पड़ रही थी, मैं चं खोज के लिए वे ही तुमारे सूत्र है, नागाओ को ढूड़ो, सती अपने पती का मन पढ़ने में कुछ-कुछ सक्षम थी, तो फिर हमें आने वाले विकर्शनों को अपने मार्क से दूर रखना चाहिए, शिव ने उसकी ओर देखकर सिरहलाया, लेकिन पहले तो मैं आयर चंद्रवली शैली वाले बुरे जीवन को समाप्त होना है, और इन लोगों से हमारी शुद्ध सूर्यवन्शी शैली का अनुगमन करवाना है, लेकिन महराज पीड़ा से छुटकारा पाने के लिए पट्टी बंधे हुए कंदे को थोड़ा हिलाते हुए विनम्र लेकिन द प्रवतेश्वर शांत बैटे थे, नंदी एवं वीरभद्र थोड़ी दूर पर ही पहरे पर खड़े थे, लेकिन उत्सुक्ता पूर्वक सुन रहे थे, दक्ष के समान ही एक मातर जो क्रोध में था वो था अयुद्ध्या का राजकमार भंगीरत, सच क्या है ये जानने के लिए हमें किसी विदेशी बरबर के प्रमार पत्र के आवशकता नहीं है, भंगीरत ने कहा, चुप रहो, दिलीप ने फुसपुसा कर कहा, तुम नीलकंट का अपमान नहीं करोगे, हाथ जोड़कर शिव के और मुड़ते हुए दिलीप ने कहना जारी रखा, मेरे अभिव क्यों मुड़ा, मैं नागाओ को कैसे ढूंड सकता हूँ, अचंबित एवं भैबीत दिलीप ने सहम कर गले में पहनी प्रभू रुद्र की प्रतिमा को पकर लिया, उधर दक्ष ने अपनी दृष्टी उपर की, प्रभू वे लोग पूरते हैं, दुष्ट एवं बुरे है दक्ष ने कहा, आप उन्हें क्यों ढूरना चाते हैं, आपने अपने प्रश्ट का उत्तर दे दिया है महराज, शिव ने कहा, वो दिलीप क्यों मुड गया, मुझे विश्वास नहीं है कि आप नागाओ से मिले हुए हैं, लेकिन आपके सामराज में कुछ लोग हैं, जो मि मैं जानता हूं कि मैं उन लोगों तक कैसे पहुश सकता हूं, प्रभू थूख निगलते हुए दिलीप ने कहा, ऐसी अफवा है कि ब्रंगा का राजा काली ताकतों से मेल जोल रखता है, वो आपके प्रश्टों का उत्तर दे सकता है, लेकिन उस विशित्र किंतु अतिदि में हमसे पराजित होने को कोई भय है, आपके सामराज में कोई दूसरा राजा भी है, ये कैसे संभव है, आश्चर ये चकित शिव ने पूछा, हम सूरिवन्शियों की तरह हट ही नहीं है, हम सभी लोगों पर एकल विधी के ही पालन करने का दबाव नहीं डालते हैं, पर अश्व बली, हाँ प्रभू, दिलीप ने कहना जारी रखा, बली का अश्व इस भूमी पर किसी भी सामराज में मुक्त भाव से विचरन करता है, यदि कोई राजा उस अश्व को रोकता है, तो हम युद्ध करते हैं, उन्हें पराजित करते हैं, और उनके राज छेतर पर अधिकार कर लेते हैं, यदि वे अश्व को रही रोक सकते हैं, तो वो सामराज हमारा उपनिवेश बन जाता है, और हमें शुल्क देता है, लेकिन उसके बाद भी उन्हें अपने नियम बनाए रखने के अनुमती होती है, इस प्रकार हम मित्र राजाओं के एक राज संग क की भाती हैं, ना कि मेलूहा के समान एक कटर सामराज है, अपने शब्दों पर लगाम लगाओ निरलज मूर्ख, दक्ष भड़ा कुठा, तुम्हारा राज संग मुझे तो बलात वसूली की भाती प्रतीत होता है, वे तुम्हें शुल्क देते हैं, क्योंकि यदिवे ऐसा नहीं करते तो तुम उनकी भूमी पर आक्रमण करोगे और उन्हें लूट लोगे, इसमें राजसी धर्म कहां है, मेलूहा में समराठ होना किसी को शुल्क प्राप्त करने का अधिकार नहीं देता है, बल्कि सामराजी की सारी प्रजा की भलाई के लिए कारे करने का चिलाया, तुम्हारे नैतिक मूल्यों की तुलना में तुम्हारी मुर्खता कहीं अधिक इस पश्ट है, बहुत हो गया, शिव ने अपनी जुझलाहाट पर नियंतर लखने का प्रयास करते हुए कहा, क्या आप दोनों ही समराठ परस पर दोशार उपर क्रप्रया बंद कर देंगे? दक्ष ने शिव के और आश्टर मिश्रत क्रोध से देखा, पहले से अधिक आत्म विश्वासी शिव ना केवल नीलकंठ की भूमिका को स्विकार कर रहे थे, बल्कि उसमें जीने लगे हैं, दक्ष का हरदय डूब गया, परिवार का कोई सदर से पूरे भारत का स समराठ हो और समस्त नागरिकों को सूरिवन्शी जीवन शैली प्रदान करे, वो जानता था कि उसके पिता के इस सपने की पूर्ती की संभावना प्रतिशर धूमिल होती जा रही थी, वो स्वधीब वासियों को बहतर युद्ध कोशल एवं तकनीकी कारण युद्ध में प वश्यम भावी था, आप ऐसा क्यों कहते हैं कि ब्रंगा वालों की मितरता नागाओं से है, शिवने पूछा, मैं दावे के साथ तो नहीं कह सकता प्रभू, दिलीप ने कहा, लेकिन मैं अफवाहों की बात कर रहा हूं जो किसी ने काशी में रहने वाले व्यापारियों से स स्वधीप में यही एक मतर ऐसा राज है जिसके साथ ब्रंगा राज व्यापार करने की कृपा दिखाता है, इसके अत्रिक्ति ब्रंगा राज के बहुत से शरणार थी हैं जो काशी में बस गए हैं, शरणार थी? शिवने पूछा, वे किस से भाग रहे हैं? आपने बताया क कि ब्रंगा बहुत ही सम्रद्ध भूमी है? अफवाएं हैं कि एक बहुत ही भायानक महामारी है जो ब्रंगा राज को बार बार अपनी चपेट में ले लेती हैं, लेकिन इस बारे में मैं पूरी तरह से सुनिश्चित नहीं हूँ, बहुत ही कम ऐसे लोग हैं जो ब्रंगा बेकार की दौड भाग थी या ब्रंगा राज्य का नागाओं से समझ वो इस बारे में पूर्व में अत्यधी 3 दूरी पर है राजकुमारी सती जहां हमारी परम पावन नदी उत्तर पूर्व दिशा से आती उनकी पवित्र नदी ब्रह्मपुत्र से मिलती है शिव को ततकाल ही कुछ समझ में आया उसने मुस्कुराते हुए मुड़कर सती की और देखा उत्तर में सती भी मुस्कुराई वे रेखाएं नहीं हैं वे नदियां है शिव ने अपनी थैली टटोली और वो सिक्का निकाला जो उसे नागा से प्राप्त हुआ था और दिलीप को दिखाया क्या ये ब्रंगा राजी का सिक्का है महराज हाँ प्रभू आश्चर चकित दिलीप ने उत्तर दिया एक और राजा चंदरकेतु हैं और दूसरी और उनकी भूमी की नदियों का मांचितर है लेकिन ये सिक्के दुरलब हैं ब्रंगा राजी अपना शुल्क कभी भी सिक्कों के रूप में नहीं भेशता है वो मात्र सोनी की इटो के रूप में होते हैं दिलीप ये सवाल पूछने ही वाला था कि शिव को वो सिक्का कहां से मिला लेकिन निलकंठे ने बीच में ही टोग दिया हम कितनी जल्दी काशी के लिए प्रस्थान कर सकते हैं अहा ये तो बहुत अच्छा है वीरभद्र को चिलम पकड़ाते हुए शिव मुस्कुराया मैं जानता हूँ वीरभद्र मुस्कुराया यहां की घास मेलुहा से काफी बहतर है चंदरवंशी निश्चित रूप से जानते हैं कि जीवन में उत्तम वस्तों का आनंद कैसे लेते हैं शिव मुस्कुराया गांजा उस पर अपना जादू भी खेर रहा था आयोध्या के बाहर एक चोटी सी पहाड़ी पर शाम के ठंडी हवा का दो मित्र आनंद ले रहे थे द्रश्य अद्भुत था घास उगी हुई हलकी ढलुआ पहाड़ी नीचे मैदान में छितरे हुए ऐसे जंगल का रूप ले रही थी जो दूर जाकर एक चोटी पर समाप्त होता था प्रचंड सर्यू जिसने हजारों साल पहले चोटी को काड़ दिया था वो भाव प्रवरता से घढ़गडाती हुई नीचे दक्षण की और प्रवाहित हो रही थी धीरे धीरे छितिज में डूपता हुआ सूरज उस प्रशांत छण की नटकी सुन्दरता को और निखार रहा था मेरा नुमान है कि मिलूहा के समराट अंतता प्रसन है शिव को चिलम वापस देते हुए वीरभदर मुस्कुराया एक गहरा कश लेने से पहले शिव ने वीरभदर को आँख मारी वो जानता था कि चंदरवंशियों के बारे में उसके बदले हुए विचार से दक्ष नाखुश था और नाकाओ को ढूरते समय वो स्वयम किसी भी प्रकार का भटकाव नहीं चाहता था उसने एक अत्यंत ही चतुर समझोता किया ताकि दक्ष की विजई भावना तुष्ट रहे और दिलीब भी प्रसनता का अनुभव करे शिव ने निर्णे दे दिया था कि अपसे दक्ष को भारत का समराट जाना जाएगा ना केवल देवगिरी के राजसभा में प्रातना के दावरान उनका नाम पहले लिया जाएगा बलकि आयोध्या में भी इसके बदले में चंदरवन्शियों के छेतर के भीतर दिलीब को सौधीब का समराट और मेलुहा में समराट के भाता के नाम से जाना जाएगा देवगिरी और आयोध्या दोनों स्थानों में ही राजसी प्रातना में दक्ष के बाद उसका नाम लिया जाएगा दिलीब का सामराज मेलुहा को नाम मातर एक लाक सौन मुद्राइस चुल कुरूप देगा जिसके बारे में दक्ष ने घोशना की थी कि वही धन अयोध्या के राम जन्भूमी मंदिर को अनुदान में प्रदान कर दिया जाएगा इस प्रकार दक्ष का कम से कम एक सपना पूरा हो गया था भारत का समराड बन जाना तरप्त दक्ष विजई होकर देवगरी वापस लड़ गया सदा से व्यावाहारिक रहा दिली बहुत खुश था कि सूरिवन्शियों से युद में पराजित होने के बाद भी सभी व्यावाहारिक प्रियोजनों हेतु उसने अपना सामराज और उसकी सुतंतरता बनाय रखी थी हम काशी एक सब्ता में जाएंगे वीरभदर ने पूचा हम तो ठीक है मैं यहां उब रहा हूँ चिलम वापस वीरभदर को देते हुए शिव मुस्कुराया ये भगीरत तो बड़ा ही मनुरंजक विक्ति प्रतीत होता है हाँ लगता तो है वीरभदर ने एक कश लिया तु विचार था हो सकता है कि वो काम भी कर जाता लेकिन द्रफुकु के पराकरम ने ऐसा होने नहीं दिया वो निश्चित ही काम कर गया होता यदि भगीरत के आदेश का अनुकरण उस तिराहे स्थलत किया गया होता सच में चिलम से कश लगाते हुए शिव ने पूचा मैंने युद्ध भूमी से दूर लंबे रास्ते से रात में चुपके से सेना ले जाई जाए यदि उसने ऐसा किया होता तो हम उस दल की गतिविधी नहीं देख पाते हमारी प्रतिक्रिया में हुई देरी युद्ध में हमारी पराजे सुनिश्चित कर देती तो फिर कहां चूख हुई ऐसा प्रतीत होता है कि जब भगीरत ने बुलाया तो उस रात युद्ध परिशत उनसे मिलना नहीं चाहती थी पवित्र जील के नाम पर ये तो बताओ कि वे लोग तुरंत क्यों नहीं मिले वे लोग सो रहे थे तुम मसकरी कर रहे हो नहीं मैं मसकरी नहीं कर रहा अ और उससे भी बुरी बात क्या है कि जब वे सुबह अंतता मिले तो उन्होंने भगीरत को धर्मखेद और हमारे शिवर के मद्ध की घाटी में निकट ही रहने का आदेश दिया जिसने हमें उनकी गदिविदी को देखने में मदद की परंद युद परिशत ने ऐसा मुर्ख शिद कर देता ये बहुत ही हास्या प्रद है दिलीप अपने ही बेटे पर विश्वास क्यों नहीं करता क्योंकि वो ऐसा मानता है कि भगीरत उसे बेवकूफ और निक्रष्ट समराट समझता है मुझे विश्वास है कि भगीरत वास्तों में ऐसा नहीं सोचता है बात ये है भगीरत पर मर दिया गया कहा गया चुकि वो एक लाग सैनिकों को लेकर चला गया था इसलिए वे युद्ध में पराजित हो गया शिव ने सिरह लाया वो इस बात से दुखी था कि मूर्खों से घिरा एक बुद्धिमान विक्ति कटू अलोचना जहिल रहा था मेरे विचार म पढ़े जिसका अश्व सरपड भागा जा रहा था जबकि उसका साथी काफी पीचे चूड़ गया था और उचे स्वर में चीतकार कर रहा था सहायता कोई मेरी सहायता करो राजकुमार भगीरत सरपड भागते अश्व पर नियंत्रण खो बैठा था और शिखर की और तेज गरता से नापने में मदद की शिव ने एक व्रत्ताकार मार्ग लेकर भगीरत को अश्व के बीच में ही पकड़ने की योजना बना ली थी कुछी चण में शिव भगीरत के मार्ग पर साथ साथ सरपड भाग रहा था वो प्रभावित हुआ कि संहारक परिस्थिती का सामना क करते हुए भी भगीरत शांत एवं उसका ध्यान केंद्रित प्रतीत हो रहा था अपने अश्व को धीमा करने के प्रयास में भगीरत लगाम को बहुत कसकर खीच रहा था लेकिन इससे वह अश्व और बिदकता गया साथ ही अपनी गदी बढ़ा दी लगाम छोड़ दे उच विश्वास करें राजकुमार लगाम को छोड़ दें भगीरत बाद में सुयम को इसकी व्याक्या देगा क्योंकि उसका भागी निलकंट की और उसे मार्क दर्शित कर रहा था एक छड़ उसके बोध ने कहा कि प्रिसिक्शन को भूल जाओ और तिबबत के इस गवार पर व जानत होता जा रहा था शिखर निकट आता जा रहा था अत्यधिक निकट शिव वीरभदर ने चेतावनी दी शिखर कुछ सौ मीटर ही दूर है शिव ने वीरभदर के अश्व की गती के साथ चलते हुए वो चेतावनी सुन ली अश्व पर बैठे राजकुमार ने नियंतर से नीचे उतरे जबकि वीरभदर उनके निकट आ गया था लानत है तीले की चोटी की और जागते हुए वीरभदर ने कहा ये सचमूच ही बहुत निकट था शिव ने पहले वीरभदर को एक और नजर देखा और उसके बाद भगीरत की और मुड़ा क्या ठीक है ये सुनकर भ अश्व की गलती नहीं है शिव ने चिला कर कहा भगीरत ने तेवरी चढ़ा कर शिव के और मुड़कर देखा उधर भगीरत के अश्व के निकट शिव नम्रता से ऐसे पुछकारते उसके चेहरे को डुलाते हुए गया जिससे कोई बच्चा बिना गलती के दंडित हुआ ह उसके बाद उसने साफधानी से उसकी लगाम निकाल दी और भगीरत को निकट आने का संकेत दिया उसके बाद उसने चमड़े में घुसी वो कील दिखाई जो अश्व के मुगे बहुत निकट थी भगीरत ये देखकर सतब्द रह गया निशकर्ष सपष्ट था शिव ने व उस आदमी की और मुड़ा समराट दिलीप से जाकर कहो कि उनका पुत्र एक आसाधारन घुर सवार है उनसे कहो कि जब सब कुछ विप्रीत था उस समय भी एक पशू पर इतना सुंदर नियंतरन करने वाले व्यक्ति को निकंट ने आज तक नहीं रेखा उनसे कहो निकंट क का अनुरोध है कि काशी प्रवास में राजकुमार भगीरत भी चलेंगे तो ये निकंट के लिए सम्मान की बात होगी शिव जानता था कि दिलीप के लिए ये अनुरोध कदाप ही नहीं था बलकि आदेश था संबहता यही एक मातर तरीका था जिससे भगीरत को अंजाने प्राणगार तक संकट से सुरक्षित किया जा सकता था भगीरत का सहयोगी ततकाल ही अपने घुटनों पर जुग गया जैसी आपके आग्या प्रभू भगीरत हत्परभ खड़ा था उसका सामना ऐसे लोगों से हुआ था जिन्हों ने उसके विरुद को योजना बनाई थी ऐसे लोग जिन्हों ने उसके विचारों के श्रे स्वैम ले लिये थे ऐसे लोग जिन्हों ने उसे धुस्त किया था लेकिन ये ये अनोखा था वो अपने सहसवार के और मुड़ा एकांत चाहिए वो विक्ति ततकाल ही वहां से चला गया अभी तक ऐसी अनुकंपा मैंने म पुकारिये शिव मुस्कुराया ये एक ऐसा आदेश है जिसके लिए मैं आपसे प्रातना करता हूं कि मुझे ना माननी के अरुमती दे भगीरत ने कहा उसके हाथ आदर पूरवक नमस्ति की मुद्रा में जुड़ गये थे मैं इसके लावा आपके किसी भी आदेश का पालूंग करूँगा यहां तकि यदि मुझे अपना जीवन भी देना पड़े तो भी अब इतने भी नाट की यह मद्ध हो जाएं इतनी मेहनत कर आपके जीवन की रक्षा करने की तुरंद बाद मैं यह नहीं कह सकता कि आप आत्मातिया कर ले भगीरत हौले से मुस्कुराया आपने मेरे अश्व को क्या गाकर सुनाया था प्रभू कभी मेरे साथ चिलम पीने बैठियेगा तो मैं आपको सिखा दूँगा आपके चरणों में बैठना और सीखना मेरे ले संबान की बात होगी प्रभू मेरे चरणों में नहीं मित्र मेरी बगल में बैठिये गाने का सवर तब बहतर सुनाई देगा शिवन इसके कंधे पर थपकी दी तो भगीरत मुस् कप्तान ने नीचे जुक कर कहा क्या मैं आपसे च्छडबर यहीं रुखने का आग्रह कर सकती हूं तब तक मैं उनसे पूछ लेती हूं जैसे ही कप्तान आनंदमई के कक्ष में प्रविष्ट हुई तो परवतेश्वर पीछे की और मुड़ गया शिव ने उसे काशी जाने वाले परवतेश्वर ने एक सप्ताह में सारी विवस्था देख ली ती दल को मगद नगर तक सर्यू नदी में राजसी नौका पर पूर्व में नीचे की और यात्रा करनी थी जहां नदी शक्तिशाली गंगा में मिल जाती थी वहां से वे पश्चिम दिशा में गंगा की उपर जाने वाली धारा में काशी तक की नौका यात्रा करने वाले थे काशी एक ऐसा नगर जहां दिविप्रकाश चमकता है आयोध्या के कुछ कुलीन लोगों ने मुर्खता पूर्ण आग्रहों ने परवतेश्वर को परिशान कर दिया था जो नीलकंठ के साथ यात्रा क करने के अफसर ढून रहे थे उसने कुछ विचित्र आग्रहों को सम्मान देने की योजना तो बना ली थी जैसे एक अंदविश्वासी कुलीन विक्ति चाहता था कि तीसरे प्रहर के प्रारंब के बार ठीक 32 मिनट पर ही उनकी नौका प्रारंब की जाए किन्तों उनके अल जैसे उसके सौंदर एसनान के लिए एक नौका भर दूद ले चलना कप्तान थोड़ी देर में वापस आई आप अंदर जा सकते हैं सेना पती परवतेश्वार बहुत ही फूर्ती से कदम बढ़ाते हुए अंदर गया अपना सिर जुकाया जैसे राजसी सम्मान में किया जा मालिश करने वाली कानिनी राजकुमारी के सुनम में मोहक बदन पर अपना जादू बिखेर रही थी आनंदमई की कमर मातर एक धीले से वस्तर से लिप्टी हुई थी उसका अनावरत शरीर परवतेश्वार के लिए एका मंत्रा था सुन्दर दृश्य है है ना आनंदमई न नरत्य के प्रारंब में अपने प्रेमी के आगे सिर जुकाता है मानव अपनी जोडिदार की स्रेश्टता स्विकार रहा हो मैं छमा प्रार्थी हूं राजकुमारी मैं अत्यधिक छमा प्रार्थी हूं आपका अनादर करने का मेरा आश्य नहीं था राजसी बाग को देखन में फुस फुस आया उसकी दृष्टी भूमी पर थी आपके लिए क्या कर सकता हूं राज कुमारी वास्तों में यह अतिसाध हरण है सर्यू नदी में दक्षिर की और एक इस्थल है जहां प्रभुराम अपने गुरु विश्वामित्र एवं भ्राता लक्षमन के साथ रुके मैं महां रुकना चाहती हूं और प्रभु की अराधना करना चाहती हूं परभु तक पहुशने की प्रातना के लिए मात्र एक निश्कपठ हिर्दय की आवशकता होती है बस परवतेश्वर ने कुछ पल के लिए सिर उठा कर देखा वो प्रभावित था यद्यपी आनंदमई की आखे उस पर उपहास करती सी प्रतीत हो रही थी वहौले से गरजा कुछ और राजकुमारी जी आनंदमई ने मुह बनाया उसे वो प्रतिक्रिया नहीं मिल पा रही थी जिसकी उसे कामना थी और कुछ नहीं सेना पती परवतेश्वर ने जोशीले ढंग से अभिवादन किया और कक्षित से बाहर चला गया आनंदमई परवतेश्वर को जाते हुई घूरती रही उसने जोरों से आहा भरी और अपना सिर जटक दिया कृपया सभी लोग एकत्र ह हो जाएं हम लोग पूजा प्रारंब करने वाले हैं पंडित ने कहा शिव का दल बल अतिवल कुंड पर था जहां गुरु विश्वामित्र ने प्रभुराम को पौराणी कलाओ की सिक्षा दी थी नील कंठ आप्रसन थे कि आयोध्या के बहुत से कुलीन लोग काशी की इस फिराकर दिये गए तरकों को मना करने में कठिनाई होती थी किंदु शिव इस बात से प्रसन था कि भगीरत ने अपने शांदार तरीके से सदस्यों की संख्या में कटौती कर दी थी बड़ी चतुराई से उसने एक कुलीन विक्ति को सुझाव दिया कि उन्हें जल्द से ज कार हे तुँ वहां से चल पड़ा तो कई अन्य कुलीनों ने भी उसका अनुसरण किया वे सभी चाहते थे कि वे काशी जाकर निलकंट के आगमन के प्रथम संदेश वाहग बने कुछी घंटों में उनका रक्षादल कम होकर उतना ही रह गया जितनी शिव इच्छा कर रहा नदी के तट से कोई 50 मेटर की दूरी पर पूजा की वेदिका बनाई गई थी ऐसी मानेता थे कि जो भी वेक्ति इस पूजा को पूर्ण भक्तिभाव से करेगा वो किसी भी प्रकार के रोग से पीडित नहीं होगा पंडित के बाद शिव सती परवतेश्वर आयुर्वती भगीरत और आनंद मई सबसे भीत्री गेरे में बैठे अन्य जैसे नंदी वीरभद्र द्रपकु क्रतिका और सूरिवंशियों एवं चंदरवंशियों की सेना के लोग उनसे थोड़ी दूरी पर बैठे गंभीर स्वर में ब्रहमर संस्कृत श्लोकों का उच्चारन ठीक उ शीट्री असहज थी और उसे असहज करने वाली ये अनुभूती इसलिए हो रही थी कि उसे लग रहा था कि कोई उसे देख रहा है किसी विचित्र कारण से उसे ये अनुभूती हुई जैसे प्रचंड ग्रणा का वेक उसी की और निर्देशित था इसी के साथ साथ उसे असीम प्रेम और अथा दुख की बेहनुभूती हुई चक्राई हुई सी उसने अपनी आखे खोल दी उसने अपना सिर बाई और घुमाया इस पूजा के मर्ग दर्शान उनसार की प्रतेक व्यक्ति अपनी आखे बंद की हुए था उसके बाद उसने दाई और अपना सिर घुमाया तो देखा कि शिव टक्टकी बांधे उसे निहार रहा था उसके आखे पूरी तरह खुली होई थी और उन आखों से प्रेम का प्रवाह हो रहा था शिव की मुख पर एक हलकी मुस्कान उभरी अपनी आखों से जताते हुए कि उन्हें अपनी पूजा पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए सती ने तेवरी चड़ाई लेकिन शिव ने अपने होठों को संकुचित कर उसकी और हावा में चुम्बन उड़ा दिया आश्यरे चकित सती की तेवरी और भी अधिक चड़ गई उसकी सूरिवन्शी समवेदन शीलता को आगहात लगा कि ऐसा करना तो नियम को भंग करना था शिव ने एक बिगड़ाल बच्चे के तरह मूँ फूलाने की मुद्रा की उसने अपनी आखे बंद की और अगनी की और मुड़ गया सती भी मुड़ गई उसकी आखे बंद थी वो इस बात पर हलके से मुस्कुरा उठी कि उसे एक बहुत ही प्यारे से पती के साथ का आशिरवात प्राप्त हुआ था लेकिन वो अभी भी अनुभाव कर रही थी कि कोई उसे देख रहा था बहुत ही प्रचंड़ता से घूर रहा था नीलकंट की काफिले की अंतिम नौका सर्यू के मौर से मुड़ गई थी शत्रूओं के दरिष्टी से ओजल हो जाने पर वो नागा व्रक्षों के जुर्मुट से बाहर आ गया वो सिस्थल तक तेजी से पहुचा जहां ब्राहमणों ने पूजा का आयोजन किया था उसके पीछे नागाओं की रानी एवं हतियारों से लैस एक सौ सिपाही थे वे उस नागा से थोड़ी दूरी पर रुख गए और उसे अकेला छोड़ दिया नागा रानी के प्रधान मंत्री करकोटक ने समयस जानने के लिए उपर आसमान के ओड़ देखा उसके बाद दूर खड़े नागा को देखकर वो संभ्रमित हो गया उसे ये बात समझ में नहीं आ रही थी कि लोकाधीश जैसा की उस नागा के संबंद में कहा जागा था इस विशेश पूजा में इतनी रुची क्यों दर्शा रहे थे वास्तों में मात्र उसका ही नहीं बलकि अधिकतर नागाओ का मानना था कि उनके नेता के पास इतनी अधिक शक्ती एवं ग्यान था कुछ लोग तो उन्हें नागाओ की रानी से भी बहतर समझा करते थे महरानी करकोटक ने रानी से कहा क्या आप ऐसा सोचती हैं कि लोकाधीश को घर वापस चलने के महत्व पर बल देकर सुझाव देनी की आवशक्ता है जब मुझे तुम्हारे सुझाव की आवशक्ता होगी करकोटक तब मैं तुमसे पूछ लूँगी रानी ने फुस्पुदा कर मात्र इतना कहा करकोटक तदकाल ही पीछे हड़ गया हमेशा की तरह वो रानी की गुस्से से डर गया था रानी उस नागा के और मुड़ी उसके मन में करकोटक की बात घर कर गई थी उसे सुईकारना पड़ा की प्रधानमंतरी सही था नागाओ को अपनी राजधानी तदकाल लोड़ जाना चाहिए था नश्ट करने के लिए समय बहुत कम था राजसभा यानि नागाओ की राजसी परिश्यत की बैठक शीगरी आयूजित होनी थी ब्रंगाओ को स्वास्त के छेत्र में समर्थन देने का मुद्धा पुना उभरने वाला था वो जानती थी कि उस समर्थन के कारण होने वाला अत्यधिक वै अनेक नागाओ को ब्रंगा राजिक के साथ उनकी मित्रता के विरुद्ध करता जा रहा था विशेशकर शांति से जीवन यापन करने वाले और अपना बहिशकत जीवन आराम से वितीत करने की इच्छा रखने वाले नागा क्योंकि जो कुछ भी उनके साथ हुआ था वो उन्ही के बुरे कर्मों का फल था किन्तु जो बदला वो लेना चाहती थी इस मित्रता के बिना वो असंभाव था और सरवादिक महात्पूर्ण बात ये थी कि ब्रंगा राज्य को वो उस समय अकेला नहीं छोड़ सकती थी जब उन्हें नागाओं की मित्रता की आवशकता थी ये भी अन्देखी करने योगी बात नहीं थी कि वे द्रहता पूर्वक उसके साथ अब तक निश्ठावान रहे थे दूसरी और लोगों की इश्वर यानि अपने भांजे को भी वो अकेला नहीं छोड़ सकती थी वो परेशान था उस नीच इस्तरी की उपस्तिती ने सामान तया उसके परशान रहने वाले आचरण को अश्यान्त कर दिया था वो अनावशक जोखी मुठा रहा था जैसे राम जन्मभूमी मंदिल में सती एवम शेव पर मुर्खता पूर्ण हमला करना यदि वो उसे मारना नहीं चाहता था तो उसने स्वयम को उस गंभीर संकट में डाला ही क्यों और यदि वो स्वयम ही मारा जाता तो उससे भी बुरा यदि वो जीवित पकड़ा जाता हाला कि उसने बाद में इस कारेवाही को नायाचित थेहराते हुए कहा था कि वो सती को नगर से बाहर निकालना चाहता था क्योंकि नगर के अंदर उसे बंदी बनाना असंभव था वो इस कारे में सफल भी हो गया था और उसने सती को काशी की यात्रा के लिए नगर से बाहर निकाल ही दिया था लेकिन वो अपने पती और पूरी पल्टन भर सेना के साथ थी उसका अपहरान करना असंभव था रानी ने देखा कि उसका भांजा थोड़ा आगे बढ़ गया वो भी करकोटा को सैनी को सहित वही खड़े रहने का इशारा करते हुए आगे बढ़ गई उस नागा ने अपने कमरबंद में बने हुए खोल से एक चाकू निकाला ये वही चाकू था जिससे सती ने राम जन भूमी मंदिर में उस पर फेका था चाकू की धार को अंगोठे पर चलाते हुए उसने ललक कर देखा तेज धार से उसकी तुचा हलके से कड़ गई थी उसने गुसे में अपना सिर जोर से जटका उस चाकू को रेत पर ही दे मारा जिससे वो उसमें जागड़ा और फिर मुढकर रानी की ओर बढ़ गया अचानक ही वो रुख गया अजीब तरह से हिचकिचाते हुए रानी इतनी दूर थी कि उसका कहा कुछ भी उसके भाजे को सुनाई नहीं पड़ पाया वो अपने विचारों से द्रण निश्चित होकर फुसफुसाई बस अब इसे जाने दो मेरे बच्चे ये इस योग की नहीं है जित छोड़ दो वो नागा उसी इस्थल पर जड़ सा हो गया था अनिश्चितता का बोज उस पर हावी था थोड़ी दूर पर खड़े सैनिक अपनी नेता को ऐसे कमजोर मानसिक इस्थिती में देख स्थब्द थे रानी को तब आश्चर हुआ जब वो पीछे मुड़ा और उसी इस्थान पर गया जहां उसने चाकू को गाड़ा था उसने बहुत ही सावधानी से उसे बाहर निकाला भगती भाव से अपनी ललाट से लगाया और कमरमंद की खोल में वापस रख दिया रानी ने गरणा से भर कर गहरी सास छोड़ी और पीछे मुड़ी उसने करकोटक को आगे आने का संकेत दिया वो जानती थी कि अब उसके पास कोई विकल्प नहीं बचा था अंगरक्षकों के साथ उसे अपने भाज़े को छोड़ना पड़ेगा जबकि उसे स्वयम अपनी राजधानी पंचवटी की और कूच करना होगा माल भाड़ा ये क्या मुर्खता है अयोध्या के प्रधानमंत्री सिया मंतक ने गरच कर कहा ये जल्यान स्वयदीप के समराठ का है इसमें बहुत ही महातपूर वेक्ती है असल में इस प्रिथ्वी के सबसे महातपूर सिया मंतक मगitz के पत्तन्मंत्री अंधक की मारदर्शक नौका में था जो चंद्रबंशियों के विशिष्ट नियाएक पत्र के अतरिक्त हर वस्तु की अंदेखी करता था सियमंतक ने घबरा कर उस विशाल जल्यान को देखा जो नीलकंट को लेकर चल रहा था परवतेश्वर और भगीरत के साथ शिव जंगल में खड़े थे सियमंतक ये बात जानता था कि शिव मगद में रुकना चाहते थे उन्होंने नगर के बाहर इस तिन नर्सिंग मंदिर में जाने की इक्षा प्रकट की थी सियमंतक नीलकंट को किसी भी भाते निराश नहीं करना चाहता था वैसे भी यदि वो उस जल्यान के लिए माल भाड़ा देता तो ये एक नकारात्मक उधारन बन जाता अगर एक समराट का जल्यान अपने ही सामराज में माल भाड़ा देता तो इससे शेश राज भी ऐसा करने लगते और ये एक गलत परंपरा का आरम होता अंधक के साथ कोई सौदेबाजी एक नाजुक मामला था मैं इसकी परवा नहीं करता कि वो जल्यान किसका है अंधक ने कहा और मैं इसकी भी परवा नहीं करता कि उस जल्यान में स्वेम प्रभुर राम है नियम है कि कोई भी जल्यान मगत के बंदरगाँ पर लंगर डालता है तो उसे माल भाड़ा देना पड़ता है एक सहस्त्र सौन मुद्राव की इस छोटी सी धनराशी के लिए समराड दिली क्यों चिंता करें ये धन की बात नहीं है ये सिधान्त की बात है सिया मंतक ने तर्क दिया बिल्कुल ठीक ये सिधान्त की बात है इसलिए कृपया भाड़ा दे शिव अपना धैरे खोता जा रहा था इतने लंबे समय से ये क्या बाते कर रहे है प्रभू भगीरत ने कहा अंधक पत्तन मंत्री है वो अवश्य ही इस बात पर जोड डाल रहा होगा कि माल भाड़े की नियम का पालन किया जाए उधर सिया मन तक मेरे पिता के किसी भी जल्यान के लिए माल भाड़े के अनुमती दे नहीं सकते ये मेरे पिता के सुकुमार अहम का अपमान है अंधक एक मूर्ख वेक्ति है विधी का अनुसरण करने वाले वेक्ति को आप मूर्ख कैसे कह सकते है पर्वतेश्वर ने तेवरी चड़ाई इसके विपरित उसका आदर होना चाहिए कभी कभार परिस्थितियों को भी देखना चाहिए सेनपती राजकुमार भगीरत मैं समझता हूँ कि किसी भी परिस्थिति में विधी के अवहलना नहीं करनी चाहिए शिव नहीं चाहता था कि एक बार फिर उसे सूर्यवंशी एवं चंद्रवंशी तरीके के जीवन शैली से जुड़े तरक वितरकों को सुनना पड़े मगत का राजा किस प्रकार का है राजा महेंद्र भगीरत ने भूचा क्या इसका आर्थ विश्व को जीतने वाला नहीं है हाँ यही है प्रभू किंद्व अपने नाम के साथ न्याय नहीं करता है कभी मगत का महान सामराज्य था असल में एक ऐसा समय था जब वो स्वधीप पर भी अधिपती सामराज्य हुआ करता था और उसके राजा आधरनिय एवं सम्मानिय थे किंद्व जैसा बहुत से राजाओं के साथ होता है कि उनके आयोग वन्शत संपत्ति एवं सामराज्य को टुकडे टुकडे करके गवा बैठते हैं मगत के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ वे मगत की पूर्वकालिन कीरती प्राप्त करने के लिए बहुत प्रयास करते रहे हैं किंद्व बुरी तरह असफल हुए है हमारा संबन्द उनके साथ बहुत ही वहमनस से पूर्ण है सच में? क्यो? बात ऐसी है कि स्वधीब का अधिपती सामराज बनाने के लिए आयोध्या ने मगत सामराज को 300 साल पूरू पराजित किया था वो एक वैभाव पूर्ण अश्वमेध यग्य था तब तक आयोध्या ऐसे आयोगी शाहसक का शिकार नहीं बना था जैसा आज शाशन कर रहे हैं आप कलपना कर सकते हैं कि मगत अपने पद एवं शुलकों और करों से प्राप्त राजस्व की हानी से प्रसन नहीं था हालेकिन 300 सालों तक बैर भाव बनाये रखना कुछ लंबा समय नहीं हो गया भगीरत मुस्कुराया छत्रियों की इसमराड शक्ति चिरायू होती है प्रभू और इसके साथ ही वे आयोध्या द्वारा पराजित होने की कारण अब भी दुग जेल रहे हैं सैधान्तिक रूप से मगत इस तथे से लाभानित हो सकता है कि वो दो नदियों के संगम पर बसा है इस प्रकार सर्यों या गंगा के किनारे बंदरगाहों वाले नगरों में व्यापार करना बहुत सुगम हो सकता था लेकिन ये लाभ उन्हें नहीं मिल पा रहा है क्योंकि वे हम से अश्वमेद में पराजित हो गए थे उनके माल भाड़ों एवं व्यापारिक केंदर प्रभारों आदी में अधिक्तम सीमा बांदी गई है और फिर सो वर्ष पूर्व हमारी शत्रुता को पुनह जीवन दान मिल गया और वो कैसे हुआ गंगा नदी की उपरी धार पर पश्चिम में एक राज्य है जिसका नाम प्रियाग है एतिहासिक दृष्टी से वो मगत का परम मित्र रहा है वास्तों में दोनों ही राज्यों के शास्की ये परिवार एक दूसरे के निकट संबंधी रहे हैं और जब यमुना ने मेलूहा से अपनी दिशा बदल ली और स्वधीप में बहने लगी तो वो प्रियाग में गंगा से जाकर मिल गई भगीरत ने कहा उसने तो प्रियाग को बहुत ही महत्पूर बना दिया होगा शिव ने पूछा हाँ प्रभू मगद के समान ही वो नदी व्यापार के लिए एक महत्पूर संगम इस्थल बन गया और मगद से भिन उनके माल एवं व्यापार प्रभारो आदी को किसी समझोते से बांधा नहीं गया कोई व्यापारी या राज यमना के नयनय खुले भीतरी प्रदेश में निवास या व्यापार करना चाहता था तो उसे प्रियाग को शुल्क देना पड़ता था इसके कारण प्रियाग की सम्रद्धी एवं शक्ति में आशातीत व्रद्धी हो गई अफवाहें भी उठी कि वे आयुध्या के आधिपत्र को चुनौती देने के लिए मगद के अशुमेध यग की योजना में समर्थन देने वाले थे किन्तु जब मेरे परदादा सूरेवंशियों से पराजित हो गए और यमुना पर बांध बनाकर उसे मेलुहा के और मोड दिया गया तो प्रिया का महतु पुना कम हो गया उन्होंने दब से आयुध्या को इसका दोशी मान लिया विवास्तों में ऐसा मानते हैं कि उन्हें एक ध्वनसात्मक आगहाद देने के लिए हम वो युद जानबूच कर हार गए थे ओ, तो ये बात है हाँ, अपना सिर हिलाते हुए भगीरत ने कहा किन्तु यदि इमानदारी से कहा जाए तो हमारे परदादा इसलिए पराजित हुए क्योंकि उन्हें ने बहुत ही बेकार रणेदी बनाई थी इस प्रकर आप लोग हमेशा से एक दूसरे से घ्रणा करते रहे हैं हमेशा से नहीं प्रभू एक समय था जब आयोध्या और मगत्परम मित्र हुआ करते थे तो क्या आपका यहां स्वागत होगा भगीरत ठटा मारकर हस पड़ा सभी लोग जानते हैं कि मैं आयोध्या का प्रतिनिजित्व कदापी नहीं करता हूं यह एक ऐसी जगह है जहां मुझे पर संदेह नहीं किया जाएगा किन्तु राजा महेंद्र बहुत ही शक्की सुभाव के लिए प्रसिद्ध है हमें यह आशा करनी चाहिए कि हर समय गुप्तचर हमारी गतिविदियों पर द्रश्टी रखेंगे वो सभी महादपूर आगंतुकों के साथ ऐसा ही करते हैं यह कहने के बाद भी इतना समझने कि उनकी गुप्तचर व्यवस्था उतनी दक्ष नहीं है मुझे किसी गंभेर समस्य की संभावना नहीं लगती क्या मेरे नीले गले से द्वार खुलने की कुछ संभावना है भगीरत थोड़ा परिशान दिखा राजा महेंद्र उस किसी भी वस्तु में विश्वास नहीं करते जिसमें मेरे पिता विश्वास करते हैं प्रभू चुकि आयोध्या के समराट नीलकंट में विश्वास करते हैं तो मगत के राजा उसमें विश्वास नहीं करते सियमंतक की सीडियों से उपर चड़कर आ जाने से उनके वारतालाप में बाधा पड़ गई वो नीलकंट के पास आया उसने बहुत ही जोशीले ढंग से अभिवादन किया और बोला समझोता कर लिया गया है प्रभू हम नीचे उतर सकते हैं किन्तो हमें यहां दस दिनों तक रुकना पड़ेगा शीव ने तेयोरी चड़ाई मैंने आस थाई ढंग से जल्यान का सौमी तो मगद के राजमहल के विश्राम ग्रह के सौमी को हस्तांतरित कर दिया है प्रभू हम लोग उनके विश्राम ग्रह में दस दिनों तक रुकेंगे हम विश्राम ग्रह को जो किराया देंगे उससे ही अंधब को माल भाड़े का मुक्तान कर दिया जाएगा जब हम यहां से प्रस्थान करने को इक्षा करेंगे तो जल्यान का सौमी तो पुरा महराज दिलीप के नाम पर कर दिया जाएगा हमें यहां दस दिन तक रुकना पड़ेगा ताकि विश्राम ग्रह का सौमी परियाब्त धन कमा सके जिससे उसे लाब भी हो और पत्तन शुल्क का भी मुक्तान कर सके शिव ने विसमे से सिया मंतक को देखा वो नहीं समझ पा रहा था कि उसके विशित्र घुमावदार समझोते पर हसे या इस अधिकारिक समझ से प्रभावित हो जिसके कारण शिव के मगद में ब्रमण के उद्देश को तो पूरा किया ही साथ में अपने समराड का मान भी बनाय रखा बंदरगा का शुल्क दिया जाएगा लेकिन तकनी की द्रिष्टे से समराड दिलीप के द्वारा नहीं वो नागा और उसके सैनिक चुपचाप उस जहाजी बेड़े का पीछा कर रहे थे जिसमें शिव सती और उसके परिचारक गड़ यात्रा कर रहे थे नागाओ की रानी प्रधानमंत्री करकोटक और रानी की अंगरक्षक नागाओ की राजधानी पंचवटी के लिए निकल चुके थे सेना की छोटी पल्टन होने के कारण शिव की तेज गती से चलने वारी जहाजी बेड़े की गती से चलने में उस नागा को मदद मिल रही थी वे बुद्धिमानी से नदी के किनारे से दूर रहे थे इतनी दूर की नौका से निगरानी करने वालों से छुपे रहें और इतने निकट की उन नाकाओं के मार्ग का आसानी से पीछा कर सके मगत से बचे रहने के लिए वे और भी अधिक अंदर की ओर चले गए और उनकी मंशा थी कि जब वे नगर से दूर निकल जाएं तो पुना निकटा जाएं अब थोड़ी दूर और मेरे स्वामी विश्वदिम्न ने कहा उसके बाद हम नदी की ओर पुना जा सकते हैं उस नागा ने सहमती में सिर हिलाया अचानल जंगल की शांती एक तेज चीख ने भंग कर दी नहीं अपने हाथ के संकेतों से विश्वदिम्न को आदेश देता हुआ वो नागा ततकाल अपने घुटनों के बल नीचे जुग गया संकट टल जाने की प्रतीक्षा में समस्त पल्टन शीग रही शांती से नीचे बैठ गई लेकिन संकट का प्रारंब अभी हुआ ही था एक औरत दुबारा चीखी नहीं गृपा करो उसे छोड़ दो विश्यदुम्न ने बिना आवास किया अपने सैनिकों को जुके रहने का संकेत किया जहां तक उसका सवाल था उसे केवल एक ही कारवाही करने के आशकता थी उनके पदचिन्यों को पुना ढोरना उस छेतर का कोई बहुत लंबा गुमावधार रास्ता पकड़ना और नदी की ओर उनके पीछे चल पाड़ना अपना सुझाव देने के लिए वो अपने स्वामी की ओर मुड़ा लेकिन उस नागा की आँखे इस हिरदय विदारक दर्शे पर टिकी हुई इस नंभित थी ये दर्श आंशिक रूप से व्रक्षो एवं जाडियों के जोड़मुट से छिपा हुआ था कुछी दूरी पर एक आदिवासी महिला लेटी हुई थी वो एक 6-7 वर्ष के बालग को अत्यधिक विगरता से जगड़े हुई थी दो हथियार बंद सिपाही जो संभवता मगत के थे उस बच्चे को उससे छीनने का प्रयास कर रहे थे पुमहिला अपनी दुगली पतली काया के बावजूद आश्चर जनक रूप से विस्मैकारी शक्ति का प्रदर्शन कर रही थी और अपने बच्चे को निराशोनमाद में पकड़े हुए थी लानत है मगत सेना का नेता चीखा उस औरत को धपके देकर अलग करो उजड़ों गंगा और नर्मदा के मधे जंगली एवं अशांत भूमी पर जंगलों में रहने वाले आदिवासी इधर उधर रहा करते थे उन महान नदियों के साथ साथ रहने वाले नगरिये सब भी लोगों के लिए ये आदिवासी पिछड़े लोग थे क्योंकि वे प्रकरती के साथ तालमेल बिठा कर रहने का हट करते थे अधिकतर सामराजजियों ने उनकी कोई सुधी नहीं ली और शेथ ने अपनी मनमरजी से उनकी भूमी पर कبज़ा कर लिया था क्योंकि उनकी अपनी जंसंक्या बढ़ गई थी और खेती के लिए भूमी की आवश्चता बढ़ गई थी और कुछ विशेश के करूर सामराज इन असाहाय समूहों पर दबाव डाल इन से बेगार मजदूरी करवाने के लिए दास बना लेते थे मगद के उस नेता ने अपने पैरों से महिला को बहुत जोर से ठोकर मारी तुम दूसरा बेटा जन सकती हो लेकिन मुझे ये लड़का चाहिए ये मेरे बैलो को चला कर मुझे विज़े दिलाएगा पिछले तीन वर्षों से प्रतेग दौर जीत रहे मेरे पिता अंतता अपने इस अंतहीन गौरव को पाने से रुख जाएंगे उस नागा ने उस मगदी नेता को बिना अपनी घ्रणा चुपाए देखा बैलो की दौर चंदरवनशी छेतरों में एक सनक के समान थी जिसमें दाउं लगते थे राजसी रुची होती थी और शड़ेंद्र होते थे सवारों को जानवरों को दौर में बनाये रखने के लिए चीख लें चिलाने और भड़काने के आशकता होती थी साथी साथ यदि सवार बहुत भारी होता था तो वो बैलों की गती को कम कर देता था इसलिए 6-8 वर्ष की आयू के बालक इसके लिए आदर्श समझे जाते थे वें डर के मारे चीख पड़ते थे और उनका भार भी नगर ने होदा था बच्चों को पशों से बान दिया जाता था तो सवार बच्चे या तो गंभी रुप से घायल हो जाते थे या मर भी जाते थे इसलिए अकसर सवार बनाने के लिए आदिवासी बच्चों का आपरहन कर उन्हें दास बनाया जाता था यदि वे मर भी जाते थे तो किजी महात्पूर्ण वेक्ती पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता था उस मगदी नेता ने अपने एक आदमी के और सिरह लाया जिसने अपनी तलवार निकाल ले उसके बाद उसने उस महिला को देखा मैं तुम्हारे साथ यतोचित करने का प्यास कर रहा हूँ अपने बेटे को छोड़ दो अन्यता तुम्हें चोट लग सकती है नहीं उस मगदी सैनिक ने उस मा के दाहिने हाथ को चीरते हुए अपनी तलवार चला दी बच्चे के चहरे पर रक्त की धार फूर पड़ी जिसने उसे इतना अधिक रुला दिया कि वो अब धानने योग्य भी नहीं रहा वो नागा उस औरत को घूर रहा था उसका मुख विसमे से खुला था उस माता का रक्तिम हाथ एक और लटका हुआ जूल रहा था लेकिन उस माता ने अभी भी अपने बेटे को बाएं हाथ से जकर रखा था विशुदमने ने सिर हिलाया वो आसानी से बता सकता था कि बस कुछी देर की बात है वो आउरत अपने प्राण गवा बैठेगी वो अपने सैनिकों की और मुडा उन्हें संकेत दिया कि वे रेंग कर पीछे हट जाए उसके बाद वो अपने सौमी की और मुडा लेकिन वो नागा वहाँ नहीं था वो तौरिद गती से आगे की और बढ़ चुका था उसकी मा की और विशुदिम्न हरवडा गया और अपने सिर को जुकाए हुए ही अपने सौमी के पीछे भागा मा ढालो इस औरत को मगदी नेता ने कहा उसमा के निकट वाले मगदी सैनिक ने तलवार को उचा उठाया वो उसे चलाने के लिए तयार ही हुआ था कि अचानक वो नागा वरक्षो के पीछे से निकल कर सामने आ गया उसके हाथ में एक चाकू था इससे पहले कि वो सैनिक ये जान पाता कि क्या हुआ वो चाकू उसके हाथ में आकर धर्ज गया और उसके तलवार कोई आहित पहुचाने से पूरू धर्टी पर गिर पड़ी जब वो मगदी सैनिक पीड़ा से चिलाया तो उस नागा ने दो चाकू और निकाल दिये लेकिन वो पीछे के और मगदी सैनिकों की पल्टन को देख नहीं पाया था उन में से एक सैनिक का तीर कमान पर चड़ा हुआ था वो तीर उसके बाएं कंदे की हड़ी को तोड़ता हुआ उसके धर के कवच और कंदे की हड़ी के बीच में जाध हसा उस प्रहार का बल इतना अधिक था कि नागा धर्ती पर आगिरा और पीड़ा ने उसे गतहीन कर दिया अपने सौमी को गिरा देख नागाओं की पल्टन जोर से चिलाती हुई दौर पड़ी सौमी विश्युदिम ने रो पड़ा वो उस नागा को खड़े होने में सहायता कर रहा था तुम कौन हो मूर्ख उस करूर मगदी नेता ने चिला कर पूछा इससे पूर वो पीछे हटकर अपनी पल्टन के पास पहुँच चुका था और मुड़कर नागा के उपर भी चिलाया भाग जाओ यहां से यदि तुम जीवित रहना चाहते हो अपने स्वामी को चोटिल देकर क्रोध से चिलाते हुए नागाओ के एक सैनिक ने कहा बंगा वाले बोलने के तनीके से समझ कर मगदी चीख है भगवान इंदर के नाम पर तुम नीच लोग यहां क्या कर रहे हो यह ब्रंगा है बंगा नहीं ऐसा लगता है कि मुझे इससे कोई मतलब होगा मेरे राज इससे भाग जाओ ब्रंगा वालों ने कोई प्रतिक्रिया नहीं की क्योंकि उन्होंने देखा कि विशुद्मने की मदद से उनके स्वामी धीरे धीरे खड़े हो रहे थे उस नागा ने विशुद्मने को संकेत किया कि वो पीछे हट जाए और वो अपने कंदे से उस तीर को बाहर निकालने का प्रयास करने लगा लेकिन वो बहुत ही गहरा धंसा हुआ था उसने उस तीर के डंडे को बीच से ही तोड़ दिया और एक और फेक दिया उस मगदी ने उस नागा की और डरावने धंगे से इंगित करते हुए कहा मैं उगरसेन हूँ मगद का राज कुमार ये मेरा देश है ये लोग मेरी संपती हैं मेरे रास्ते से हट जाओ उस राजिसी बिगडएल की बात पर उस नागा ने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी वो मुड़ा तो उसने एक हिर्दय विदारक दरश्य देखा जो उसने अब तक कभी नहीं देखा था उसके सैनिकों के पीछे वो मा लगबग अचेत पड़ी हुई थी उसके आखे बंद होने की कगार पर थी क्योंकि उसका बहुत सारा रक्त बह गया था शरीर अत्यदी कमपन कर रहा था वो इतनी डरी हुई थी कि उसके मुझे आवाज भी नहीं निकल पा रही थी और तब भी वो हट करती हुई अपने पुत्र को देने से इंकार कर रही थी उसका बाया हाथ अब भी अपने पुत्र के चारो और लिप्टा हुआ था और उसका शरीर अपने पुत्र के सामने उसे सुरक्षा देने वाली स्थिती में था क्या मा है वो नागा पीछे मुड़ा उसके आखे क्रोध से जल रही थी उसका शरीर तना हुआ था उसकी मुठी कस्के बंद थी वो डरावने ढंग से शांत स्वर में फुस पुसाया तुम एक मा को चोट पहुचाना चाहते हो क्योंकि वो अपने बच्चे की रक्षा कर रही है उसको मल स्वर से केवल धंकी ही प्रकट हो रही थी उसने उस वेक्ति को भी प्रभावित कर दिया था जो राजसी अभिमान में लिप्त था लेकिन उग्रसेन अपने चापलूस दरबारियों के सामने पीछे नहीं हट सकता था कोई पागल ब्रंगा जो बेमौसम होली का म भाग जाओ तुम उसक्ति को नहीं जानते तुम एक मा को चोट पहुचाना चाहते हो क्योंकि वो अपने बच्चे की रक्षा कर रही है स्वर इतना प्रचंड और भायानक था कि उग्रसेन चुप हो गया क्योंकि इसकी मोटी बुद्धिवाली खोपड़ी में आतंक घर कर गया था वो अपने अनुचरों की और मुड़ा उन लोगों ने भी वही भै महसूस किया जो उस नागा के स्वर ने उत्पन किया था स्थब्ध विश्वद्म्र ने अपने स्वामी को घूर कर देखा उसने पहले कभी अपने स्वामी को इतनी प्रचंड आवाज में बोलते सामाने हो गई वो तकाल ही जान गया उसके स्वामी ने निर्णय ले लिया था उस नागा ने हाथ बढ़ा कर बगल से अपनी तलवार निकाल ली उसे वो अपने शरीर से दूर पकड़े हुए था अब वो हमला करने के लिए पूरी तरह तयार था उसके बाद उसने अपने आदेश को फुसफुसा कर कहा कोई दया नहीं कोई दया नहीं विश्वास पात्र ब्रणगा साइनिकों ने चिला कर कहा अपने स्वामी के पीछे उन्होंने हमला बोल दिया वे दैनिय मगदियों पर तूट पड़े, कोई दया नहीं अध्याय तीन, मगद का पंडित वो भोर का समय था जब शिव ने नरसिंग मंदिर जाने के लिए विश्राम ग्रह को छोड़ा उसके साथ भगीरत, द्रपकू, सियामंतक, नंदी और वीरभद्र भी गए थे आयोध्या के तुलना में मगद बहुत ही छोटा सा नगर था व्यावसाई के सैनिक सफलता और उसके परणाम सोरूप अधिक संक्या में लोगों के आप्रवासन से तरस्त ना होने के कारण वो इस्थल हरियाले मारगो वाला एक सुन्दर नगर सोरूप बना हुआ था जबकि यहाँ देवगरी के समान शांदार, संस्था, गत, व्यवस्था या आयोध्या के समान गगंचुम भी टालिकाए नहीं थी फिर भी ये मिलूहा की राजधानी के उबाव मानवी करण या स्वधीप की राजधानी की अव्यवस्था के दलदल में नहीं फसा था शिव और उसके अनुयाई दल को नगर से दूर वहाँ पहुँचने में आधे घंटे से अधिक समय नहीं लगा जहां वो भावे नरसिंग मंदिर स्थित था शिव ने उस वैभवपूर मंदिर के आहाते में प्रवेश किया शिव के निर्देशा अनुसार अनुयाई दल के सदसे बाहर ही प्रतिक्षा करने के लिए रुख गये लेकिन तभी जब उन्होंने मंदिर परिसर में किसी संदिक्द की संभावना को दूर कर लिया मंदिर चारो और एक विशालकाय वरगाकार बाग से घीरा हुआ था उस शैली से जो भारत की सुदूर पश्चिमी सीमाव पर प्रभू रुद्र के देश की थी उस बाग के हिर्दय स्थल में बड़ी ही प्रवीरता से एक विशालकाय फवारा और कलात्मक जलमार्ग फूलों की क्यारियां बनी हुई थी और अदुतिय समानता वाली घास मद्ध से बाहर की और जाती हुई बिच्छी हुई थी दूर एक छोर पर नरसिंग मंदिर स्थित था सफेद संगमरमर से बनी विशालकाय सीड़ियां मुख्य मेदिका की और ले जा रही थी वहाँ एक मिनार थी जो कम से कम सतर मीटर लंबी थी उस पर हर और देवी देवताओं की अलंकरत मूर्तियां उतकीर्ण की गई थी शिव को विश्वास था कि उस भवे प्रेरक एवं इस पश्ट रूप से बहुमूली मंदिर का निर्मार उस समय किया गया होगा जब मगद के पास समस्त स्वधीप राज संग के संसाधन उपलब्द थे शिव ने अपनी पादुका सीडियों के पास उतार दी फिर वो सीडियों के उपर चड़ता हुआ मुख्य मंदिर में प्रवेश कर गया मंदिर के दूर किनारे पर मुख्य पवित्र स्थल था जहां एक भवे सिंगहासन पर शिव के इश्ट देव प्रभु नरसिंग विराजमान थे प्रभुरुद्र से भी पूर्व काल में नरसिंग प्रभु का अवतार हुआ था शिव ने चिंतन किया कि यदि प्रभु की मूर्ति का आकार वास्तविक सुरूप का था तो वे अवश्य ही बहुत शक्तिशाली रहे होंगे वे आप्राकरतिक रूप से उचे कदगे दिख रहे थे कम से कम आठ फीट के उनकी मानसलता ऐसी थी कि दानल तक भैबीत हो जाएं लंबे नाकूनों के साथ उनके हाथ आसाधरान रूप से बलवान थे जिसने शिव को ये सोचने पर विवश कर दिया था कि प्रभु के तो हाथ ही किसी संगहारक अस्तर से कम नहीं रहे होंगे लेकिन वो प्रभु का मुख था जिसने शिव को इस तब्द कर दिया उनके मुख पर होट कलपनातीत रूप से अतिविशाल थे उनकी मुचों के बाल आम आदमी की तरह नीचे की और नहीं गए होए थे प्रभु नर्सिंग और कुछ नहीं बलकि मानव शरीर में सिंग मुख वाले थे यदि वे आज जीवीत होते तो अधिकतर जिदर से आवाज आई थी और आश्चेर चकित हो गया कि कैसे किसी ने उनके मन की आवाज को सुन लिया स्तंबो के पीछे एक और वासुदेव पंडित बाहर निकल कर आया शिव अभी तक जितने भी पंडितों से मिला था उनकी लंबाई उन सब पंडितों में सबसे कम थी मात्र पाँच फिट से कुछ ज्यादा लेकिन अन्य दृष्टिकोर से वो पूर तयह अन्य वासुदेवों की तरह दिख रहा था हिम समान सफेद केश और बढ़ती आयू की रेखाएं मुख पर जलगती हुई वो केसरिया रंग की धोती और अंगवस्तरम पहने हुआ था आपको कैसे वो महातपूर नहीं है अपने हाथ को उठाते हुए उस पंडित ने बीच में ही टोग दिया उसने कैसे शिव के विचारों को जान लिया था ये बताना उसके लिए कोई महत्ता नहीं रखता था वो वारतालाब किसी और समय महान निलकंट शिव शपत ले सकता था कि उसने अपने मन में उस पंडित का स्वर सुना था शब्द टूट टूट कर आ रहे थे जैसे कहीं बहुत दूर से आ रहे हो बहुत ही धीमा एवं आसपष्ट लेकिन वो स्वर निश्चित रूप से पंडित का ही था शिव की तियोरी चड़ गई क्योंकि पंडित के होट हिले भी नहीं थे प्रभु वासुदेव ये विदेशी प्रभावशाली है शिव ने पंडित के स्वर को पुनहा सुना पंडित धीरे से मुस्कुरा रहा था वो बता सकता था कि निलकंट उसके विचारों को सुन सकते थे आप व्याख्या नहीं करने वाले हैं है ना शिव ने मुस्कुराते हुए पूचा नहीं आप निश्चित रूप से अभी तयार नहीं है उस पंडित का रंग रूप अन्य वासुदूयवों की तरह ही था लेकिन उसका चरितर इस पश्ट रूप से भिन था ये पंडित ऐसा मुफर था जो अखड़पन की सीमा तक चला जाता था लेकिन शिव जानता था कि उसका प्रतीत होता ये अखड़पन लेश मातर भी पूर्व विचारित नहीं था ये मातर उस पंडित विश्येश के चरितर की अस्तिर प्रकृति का हे प्रतिविंब था हो सकता है कि ये पंडित किसी अन्य जीवन में चंदरवन्शी रहा हो मैं वासुदेव हूँ पंडित ने कहा आज मेरी कोई अन्य पहचान नहीं है मैं पुत्र नहीं हूँ ना पती ना पिता और मैं चंदरवन्शी भी नहीं हूँ मैं मातर वासुदेव हूँ एक व्यक्ति की कई पहचान होती है पंडित जी पंडित ने अपनी आखे संकुचित की क्या आप जन्म से वासुदेव हैं जर्म से कोई वासुदेव नहीं होता प्रभु नीलकंट, आप इसे अर्जित करते हैं, एक प्रतियोगी परिक्षा है जिसमें सूरिवन्शी एवन चंद्रवन्शी भाग ले सकते हैं, यदि आप उसमें उत्तिण होते हैं तो आप कुछ और नहीं हो सकते, आपको अपनी सार पंडित मुस्कुराया, शिव के मन में बहुत सारे ऐसे प्रश्ण थे जिनके उत्तर का वो इच्छुप था, लेकिन एक प्रश्ण सबसे इस प्रश्ण था, जो वो इस वासुदेव से पूछना चाहता था, कुछ महीने पहले राम जन्मभूमी के मंदिर में वासुदेव पंडित ने मुझसे कहा था, कि मेरा कार भूराई का नाश्य करना नहीं, बलकि ये पता करना है कि बूराई क्या है, शिव ने कहा, पंडित वासुदेव ने सहमती में सिर हिलाया, मैं उस विचार को अभी आत्मसाद करने का प्रयात्न कर रहा हूँ, इस प्रकार मेरा कारों से इसका पुरुष और इस्त्री जाती से कोई लेना देना नहीं है आप इससे और अधिक इस प्रेश्ट नहीं हो सकते हैं मित्र आप बिल्कुल सही है इसका पुरुष एवं इस्त्री से कुछ भी लेना देना नहीं है असल में ये सूरिबंशियों एवं चंद्रबंश जीवन शैलियों से संबंदित है जीवन शैली राजकुमार उग्रसें मारे गए भागीरत ने पूछा था राजकुमार सियामंतक ने धीरे से कहा यह समाचार ऐसे स्रोथ से मिला है जिस पर मैं आख मूंद कर विश्वास करता हूं प्रभु राम हमारी सहायता करें हमें इसी क आशकता थी राजा महंद्र सोचेंगे कि आयोध्या ने ही इस हत्या के विवस्था की होगी और आपको तो पता ही है कि वे कितने प्रतिशोधी हो सकते हैं मैं आशा करता हूं कि वे ऐसा ना सोचे राजकुमार सियामंतक ने कहा यह हमारे लिए बहुत बुरा सिध्ध होगा उनके गुप्तचर हमारा पीछा कर रहे हैं नंदी ने कहा मुझे पूरा विश्वास है कि उनके पास हमारे रहने आने जाने इत्यादी गतिविदियों के बारे में सूचना अवश्य होगी क्योंकि हम नगर में प्रवेश कर चुके हैं हमें इसके लिए दोशी नहीं ठहरा रहे जा सकता नहीं नंदी भगीरत ने कहा राजा महेंद्र यह भी सोच सकते हैं कि हमने उनके पुत्र की हत्या करवाने के लिए किराय के लोगों को लगाया होगा थैर ये बताओ कि वे गुप्तचर कहा है उन में से दो वहाँ है गुप्तचरों की और अपनी आखों से संकेत करते हुए द्रपुकों ने कहा ये बहुत ही अनाड़ी है वो पेगड़ वास्तों में उन्हें छुपा नहीं पा रहा है भगीरत धीरे से मुस्कुराया ये सुर्पद मन राजा महेंदर का बहुत ही योगिपुत्र है कुछ राजाओं को जिन्हें मैं जानता हूँ उनसे भी ने राजा महेंदर उसकी गलतियों के बावजूद उसकी योगिता को सम्मान देते हैं वास्तों में सुर्पदमन के पास से सिंगासन है इसके लिए उसे पने भाई क हत्या करने के आशकता नहीं है लेकिन ऐसा कैसे संभव है कि अब तक जनता ने इसका शोक मनाना प्रारंब नहीं किया द्रपकु ने पूछा वे इस सूचना को गोपनी ये रख रहे हैं मुझे नहीं पता क्यों सियामंतक ने कहा संभव है कि वे एक विश्वस्मी कहानी की विवस्था कर सके ताकि उगरसेन की याद को कुछ सम्मान प्राप्थ हो सके भगीरत ने कहा वो मूर्ख तो अपनी ही तलवार पर गिर जाय ऐसा था वो द्रपकु के और मुड़ने से पहले सियामंतक ने सहमती में सिरह लाया प्रभु मंदिर में अकेले ही क्यों इतना समय व्यतीत करना चाहते हैं यह तो बहुत आपरंपरागत है वो इसलिए कि प्रभु स्वयम ही इतने आपरंपरागत है लेकिन आप उनके पहचान को मगद में गोपनी क्यों रख रहे हैं सब ही जो पौराणी गाथा में विश्वास रखते हैं वे निलकंट के अनुयाई नही हैं द्रपो को भगीरत ने कहा मगद के वर्तमान राजा निलकंट को नहीं मानते और यहां के लोग अपनी राजा के विश्वास पात्र अनुयाई हैं प्रभु की पहचान को यहां गुप्त रखना ही उचित है क्या आप जानते हैं कि पशों की तुलना में मनुश्य किस का अंधों का सहारा लेकर अपनी यातरा प्रारंब करती है ना कि प्रारंब से मैं सहमत हूँ लेकिन केवल हम लोग ही ऐसे नहीं हैं जो समूह में काम करते हैं अन्य पशू जैसे हाथी या सिंगे भी ऐसा करते हैं लेकिन हां उतने बड़े स्तर तक नहीं करते जितने बड़े किस तर पर हम करते हैं हां ये सही बात है लेकिन ये हमेशा ही मिलजुल कर काम करने के संबंद में नहीं है ये कभी कभी प्रतियोगिता के बारे में भी है ये हमेशा ही शांति के संबंद में नहीं है कई बार ये युद्ध के बारे में भी होता है शिव मुस्कुराया और उसन सहमत हुआ और यदि हमें एक साथ मिलकर रहना है तो हमारे पास एक जीवन शैली होनी चाहिए क्या मैं सही हूँ हां हम सब के लिए कोई एक तरीका ताकि हम मिलजुल कर रहे हैं या एक दूसरे से प्रतियोगिता कर सकें अधिकतर लोगों का मानना है कि दुनिया में कई सो जीवन शैलिया है पंडित ने कहा प्रतेक संस्कृति सोचती है कि वह किसी ना किसी प्रकार दूसरों से भिन है शिव ने सहमती में सिरह लाया लेकिन यदि आप वास्तों में उन जीवन शैलियों के क्या अर्थ है पूरुश्वाचक जीवन शैली है कानून का जीवन कानून जो महान नेताओ द्वारा बनाया गया हो संभावत एक विश्णु द्वारा जैसे प्रभुराम या फिर कानून जो धार्मिक परंपराओ द्वारा निर्धारित हुआ हो या ऐसा जीवन पूर्वान में होता है क्योंकि जन साधारण वही करेगा जो विधी द्वारा उनके लिए नियत किया गया है मेलुहा इस प्रकार की जीवन शैली का एक आदर्श उधारण है इसलिए इस पश्ट है क्यों ऐसे जीवन शैली वाले लोग सत्य करता वे एवं सम्मान के नेमों से बंधे जीवन यापन करते हैं क्योंकि उन्हें व्यवस्था में सफल होने के लिए इनकी ही आवशक्ता होती है और स्त्रीवाचक स्त्रीवाचक जीवन शैली है संभावना का जीवन कुछ भी परम सिधानत नहीं है कोई काला या सफेद नहीं है लोग पूर्व में आदेशित किसी कानून के अनुसार कारे नहीं करते हैं बलकि उस समय विभिन प्रकार की संभावनाओं पर आधारित परिणामों के अनुस करण करेंगे जिसके बारे میں कि सोच होगी कि कि सत्ता में रहने कि उनकी सम्भावना सबसे अधिक है जैसे ही संभावना बदलती है तो इनकी निष्टा भी बदल जाती है जब विवस्था में सफलता का नियम क्या होता है बिना किसी तुर्टी के अनुराख सुंदरता और सुंदरता और कोई भी जीवनशेली दूसरे से टृष्ट नहीं है सुथा यही सत्य है दोनों ही तरह की संस्कृतियों का अस्तित्व होना चाहिए क्योंकि वे एक दूसरे को होती है एक व्यवस्था कारे करती है और समाज निश्चित पूर्व आदेशित दिशा में सामंज से पूर्ण प्रगति करता है आज आप सुर्वेंशियों को देखिए लेकिन जब पूरुष्वाचक संस्कृति पतन के और अगरसर होती है तो वे कट्टरवादी एवं कठ फोर बनकर प्रलय का काराण बन जाते हैं वे किसी भी अपने से भिन पर हमला करते हैं और उन्हें वे अपने सत्य में परिवर्तित करने का प्रयत्न करते हैं जिसके परिणाम सरूप हिंसा एवं गडबड़ी उत्पन होती है यह विशेशकर तब होता है जब यूग परिव वे कानून संभवतया उस युक के योग ना हो फिर भी पुरुषवाचक संस्कृति द्वारा लगो की गई वैवस्था का तब तक स्वागत होता है जब तक वे शक्तिशाली होते हैं लेकिन जब वे अवनतिकी और अग्रसर होते हैं तब वे घुढण उत्पन्न करते हैं असूर जो पुरुषवाचक जीवनशेली के अनुयाई थे उन्होंने इस प्रकार की कठनायों का सामना किया था तब ही उनकी शक्ति अवनतिकी और अग्रसर हो गई थी इस प्रकार जब कटरवाधिता कुंठा से उत्पन्न विद्रोह का कारण बनती है तो स्त्रीवाचक साधिगी के माध्यम से ताजगी लेकर आती है बिल्कुल सही स्त्रीवाचक जीवनशेली सभी प्रकार के विभेदों को समाविष्ट कर लेती है विभे ने प्रकार की आस्थाओं एवं विश्वास का शांती के एक साथ अस्त्रतु बना रह सकता है कोई भी अपने प्रकार के सत्य को लागू करने का प्रयास नहीं करता है विविदता एवं सतंत्रता का उत्सा होता है जिसके कारण समाज को अत्यधिक लाप पहुचता है देव जो इस्त्रीवाचक जीवनशेली के अनुयाई थे उन्होंने जब असूरों को पराजित किया तब विस सारी विश्ष पुरुष्वाचक जीवनशेली का सौगत करते हैं हां प्रभुराम के काल में इस्त्रीवाचक देवों की शेली पतोन मुक थी सामराज ये भ्रष्ट अनयतिक और पथ भ्रष्ट था लोगों में व्यवस्था एवं सभिता की मांग बहुत उठी थी प्रभुराम वो लेकर पराये थे क्योंकि उन्होंने नई पुरुष्वाचक जीवनशेली की रचना की आणवश्यक रूप से विद्रो हो को रोकने के लिए उन्होंने भुखत ही बुद्धीमत्ता से देवों कि शेली की कभी भी निंदा कीस उन्होंने केवल शिव इदमान नहीं होता उनका तच संबंदी प्रभाव किसी व्यक्ति में उन परिस्थितियों पर निर्भर करता है जिनका वह सम्मान करता है और क्या यह परिबर्थे नहीं होते हैं अब बिल्कुस सही है लेकिन अधितर लोगों में कोई एक विश्ष्षता प्रबल होती ह या तो वो पुरुष वाचक होता है या फिरस्त्री वाचक शिव ने सहमती में सिरह लाया जीवन यापन की इन दोनों शैलियों को जानने की आवशकता से जुड़ा कारण ये है कि जब आप बुराई को जान जाएंगे तो अपने संदेश को जिस प्रकार के लोगों से बा परेगी मेरे विचार से सूर्वंशियों एवं चंद्रवंशियों में साहस का तनिख भी आभाव नहीं है इसका साहस से कुछ लेना देना नहीं है मित्र साहस की आवशकता तभी है जब युद्ध का प्रारंब हो चुका हो सर्व प्रथम आपको बुराई के विरुद्ध युद्ध में लोगों को सम्मिलित होने के लिए मनाना पड़ेगा आपको उन्हें प्रभावित करने के आशकता होगी ताकि वे बुराई के साथ अपनी आसकती को छोड़ सके आसकती बुराई से बहुचका हुआ शिव ने पूछा पवित्र जील के नाम पर बताएं कि गहरी सांस छोड़ी अब क्या इस पलवारतालाप रोकने की क्या व्याक्या है मैं तयार नहीं हूँ अभी उचित समय नहीं है पंडित हसा मैं अभी आपको इसकी व्याक्या नहीं कर सकता है निलकंट आप नहीं समझेंगे और जब आप बुराई को खोज निकालेंगे तो आपको उसे समझने के लिए मेरी व्याक्या की आवशक्ता नहीं होगी जै गुरु विश्वामित्र जै गुरु अशिष्ट अध्याय चार वो नगर जहां दिव्य प्रकाश चमकता है राजकुमार सुर्पदमन आश्यरेचिकेद भगीरत ने पूछा यहां हां राजकुम सुर्पदमन को अंदर आने दिया जाए कुछी चड़ो बाद ही एक जोशीला विक्ति तेजी से अंदर आया लंबे कद सुगटित शरीर और सामले रंग वाले सुर्पदमन की तेल से चिकनी मोटी मोटी मूचे थी जो किनारे पर उंठी हुई थी उसके बाल खूब सहेजे हुए लंबे थे और अतिव्याई फिर भी रुचिकर मुकुट के नीचे सुगरता से विवस्थित थे शुएत अंगवस्तरम के साथ उसने गेरुए रंग की धोती पहनी हुई थी जो किसी चंद्रवंशी कुलीन के लिए साधा पहनावा था उसके शरीर पर युद्य से मि की उपस्थिती बड़े सम्मान की बात है आश्चरे चकित शिव में सहज बोत था कि वो पीछे ना हटे अनिथा आवशी इसे अनावदर के रूप में देखा जाता उसने सुर्पदमन को आशिरवात दिया आईश्मान भवराज कुमार आपको कैसे मता चला कि मैं कौन को अपनिये नहीं रखा जा सकता प्रभू सुर्पदमन ने भगीरत के और मुरते हुए किसी जानकार सा मुस्कुराते हुए कहा इससे कोई अंतर नहीं पड़ता चाहे उस पर कितना ही गहन आवरार डाला गया हो भगीरत मुस्कुराया और उससे सहमते जताते हुए अपना के दिशा बदल दी शिर प्रतिक्षित नीलकंट को जो सम्मान अप्रिक्षित था उस विदिवत सम्मान के साथ आपका स्वागत नहीं करने के लिए मैं आपसे करबद च्हमा मांगता हूँ लेकिन मेरे पिता थोड़े हटी है कोई बात नहीं मैंने अभी तक किसी को ऐसा को कर सकें सुर्पदमन आप उस बारे में बात क्यों नहीं करते जो आप करने के लिए आए हैं प्रभू मेरा मानना है कि आपसे कोई बात छुपी नहीं है अपने कुछ मित्रों एवं अंग्रक्षकों के साथ मेरा भाई कुछ दिनों पूर्व जंगल में मारा गया ऐसा माना जा रहा है कि ऐसा कायरता पूर्ण क्रत्य संभवता आयोध्या द्वारा ही किया गया होगा मैं आपको इश्वास दिलाता हूं कि हमने ऐसा कुछ नहीं किया भागीरत ने कहना प्रारंब किया सुर्पदमन ने अपने हाथ से चुप रहने का आग्रह किया मैं जानता हूं र मागा से प्राप्त किया था जिसे लोकाधीश कहा जाता था प्रभू सुर्पदमन ने कहा यह है जो मुझे अपने भाई के शरीर के निकट मिला मेरा मानना है कि जब आप आयोध्या में थे तो आपको एक स्वर्ण मुद्रा मिली थी कैये मुद्रा उसी की तरह है भगीरत ने सुर्पदमन को स्थब्दो कर घूरा वो विचार कर रहा था कि सुर्पदमन को कैसे पता चला कि निलकंट को कुछ मिला था सुर्पदमन द्वारा गुप्तचरों का जाल बनाने वाली अफवाह अवश्य ही सत्य होनी चाहिए मगद की अत्यधिक अक्षम गुप्तचर व्य गया होगा शिव का प्रचंड क्रोध और उसके वचंद सुर्पदमन हत्प्रब्द रहे गया नहीं प्रभू खेद है कि ऐसा नहीं हुआ मुझे भय है कि वो उस बिल में दुबग गया जहां से आया था शिव ने वो मुद्रा सुर्पदमन को लोटा दी अब वो शान्त थ सुर्पदमन भगीरत की और मुड़ा मुझे मात्र इसकी पुष्टी की आवशक्ता थी राजकुमार मैं राजा को बताऊंगा कि मेरा भाई राजकुमार उग्रसेन एक नागा के हमले से मगत की रक्षा करते हुए वीरगति को प्राप्त हुआ था मैं उन्हें ये भी बता हास उड़ाने वाली थी धर्म खेत में मेलुहा के विरुद्ध युद्ध में अपने नेत्रत्व के कारण आयोध्या ने चंद्रवंश्यों के मद्य अपनी साक हो दी थी आपके कथन ने मेरी गहन चिंता को कम किया है राजकुमार भगीरत ने कहा मैं मगद के प्रती शिव की और मुड़ा प्रभू मैं समझ सकता हूँ कि आपको भी नागा से हिसाब चुकाना है मैं आपसे प्रातना करता हूँ कि जब इस विशेश दानव से युद्ध हो तो मुझे आपकी सेवा करने का आउसर आवश्य दे शिव ने सुर्पदमन को आश्यर से तेयोरी च चाहिए सुर्पदमन ने कहा उस नागा ने मेरे भी भाई की हत्या की है सुर्पदमन शिव ने मेलुहा के प्रमुक वैग्यान एक ब्रहस्पति का संदर्ब देते हुए कहा जो उसके भाई समान था जब उचित समय आएगा तो मैं आपको युद्ध करने के लिए अवश्य बुलाओंगा शिव का उन्याई दल्स शांतिपूरवक मगद से बाहर निकल गया अन्यनेग्रो अर्थात मेलुहा एवं स्वधीब सिभी ने जहां शिव का जाना हुआ यहां उसकी बिदाई के लिए किसी समारों का आयोजन नहीं किया गया था अधिकतर मगदवासियों से उसका आना और जाना दोनों ही गोपनी रखा गया था हाला कि सुरुपदवन मगद राजी के बंदरगाँ पर गुपत रुप से निलकंट के प्रस्थान पर उन्हें नमस्ते करने के लिए आया था जल्यान मेलुहा के काफिले की माने बनावाट में चल पड़ा था मुख्य जल्यान जिसमें निलकंट एवमन के अन्य सहियोगी थे वे चारो और से चार जल्यान से घिरा हुआ था चाहे जिस और से भी शत्रुआए उन्हें शिव के जल्यान तक पहुँचने के पहले एक पूरे की पूरे युदपोत से युद़ करना ही था इस बनावट में सबसे प्रमु भूमिका उस जल्यान की थी जो सबसे आगे चल रहा था वो समस्ते काफिले का गती नियंतरक था उसे इतना धीमा चलना था ताकि वो निलकंट के जल्यान की सुरक्षा सुनिश्चित कर सके लेकिन यदि आवश्यक हो तो वो इतनी तीवर गती से भी चल सके ताकि उनके जल्यान को मार्ग दे कर बश निकलने का अवसर प्रदान कर सके वो अग्रणी जल्यान एक चंदरवन्शी कप्तान के नेतरत्व में था जो बड़े ही अजब धंग से किसी अनाडी सा कारे कर रहा था संभावताया अपने जल्यान की शक्ति दिखाने के लिए वो उन्मत गती से बढ़ता जा रहा था इसके कारण नेतरत्व जल्यान एवं शिव के जल्यान के मद्ध दूरी बढ़ती जा रही थी परवतेश्वर को नेतरत्व नौका के कप्तान को साफधान करने एममों से धीमा करने के लिए जल्यान की सीटी को लगातार बजाना पड़ रहा था उसकी अकुशलता से ठककर परवतेश्वर ने निर्णे लिया कि वो नेत्रत्व नौका में ही यात्रा करेगा ताकि वो उस चंदरवन्शी को नौकी इस रक्षा बनावट के आधार्बू सिद्धान सिखा सके अपने काम की महत्ता को समझते हुए परवतेश्वर तब व्यथित हो गया जब आनन्दमई ने अवरणी ये कारान से निर्णे लिया कि वो भी उस नेत्रत्व नौका में ही यात्रा करेगी हम लोग इतने धीमे क्यों चल रहे हैं आनन्दमई ने पूछा जल्यान के अगर भाग के जंगले से परवतेश्वर मुणा दबे पाउं उसका अपनी बगल तकाना इसका आनन्दमई को भान नहीं हुआ वो जंगल की ओर अपनी पीठ के खड़ी थी और हलके से कोहनी जंगले पर टिकाई हुई थी उसकी एक एड़ी जंगले के सबसे नीचे वाले खंड पर रखे हुई थी ऐसी मुद्र से पहले से ही छोटी उसकी धोती दाहिने पैर पर और उची उठ गई थी वक्ष स्तल्बे खिचकर उतेजक स्थिती में आ गय थे परवतेश्वर किसी कारण से असुधा महसूस करता हुआ कुछ समझ नहीं पाया और थोड़ा पीछे की और हड़ गया ये एक नौकिय सुरक्षा बनावट है राजकुमारी परवतेश्वर ने बड़ी मेहनत से बताया जैसे किसी ऐसे बच्चे को जटिल गडित समझा रहा हो जो समझने के लिए तयार ना हो आपको ये समझाने के लिए मेरा पुरा जीवन भी कम पड़ेगा कि आप मुझसे अपने साथ पूरा जीवन बिताने के लिए कह रहे हैं अरे बुड़े धाना वापना प्रवतेश्वर शर्म से लाल हो गया ऐसा है आनंद महीं ने कहना जारी रखा आपको कुछ बहुत ही मौलिक बाते बताने में निश्ची तरुप से मुझे अपना पूरा जीवन नहीं लगेगा हमारी नेतरत नौका को सीमा से अधिक धीमा करने के बजाए हम इस नौका को मुखे जल्यान से एक उजित लंबाई वली रसी से बांग सकते हैं उसके बाद पीछे एक सैनी को निउक्त कर सकते हैं जो हमें संकेत देता रहे हैं यदि कभी भी वो रसी जल में डूपती है तो उसका आर्थ होगा कि निश्ची तरुनौका धीमी है और उसे गती बढ़ानी चाहिए और यदि रसी तन जाती है तो सैनी को संकेत देना चाहि अंतर मिलेगा परविदेश्वर उसकी चतुराई भरे सुझाव से चकित हुआ बहुत ही सुंधर विचार मैं अभी कप्तान को बताता हूँ कि वह इस सिचार का पालन करें आनंद मई ने आगे बढ़कर अपने कोमल हाथों से परवदेश्वर को पकड़ा और पीछे के और खीच लिया इतनी भी जल्दी क्या है पर्म कुछ छणों से कोई अंतर नहीं पड़ेगा थोड़ी दिल मुसे बात कीजिए अपनी नाम को तोड़ने मरोडे और अनंद मई का अपनी भुजा पर ऐसी हटी पकड़ पर प्रवदेश्वर शर्म से सुर्क हो गया उसने नीचे उसके हाथ हो की और देखा आनंद मई ने तेवरी चड़ाई और अपना हाथ वापस खीच लिया कि गंदे नहीं है सेनपती मेरा ततपर यह नहीं था राजकुमारी तो फिर क्या था आनंद मई ने पूछा उसका स्वर थोड़ा रूखा था मैं किसी इस्त्री को छू नहीं सकता राजकुमारी विशेशकर आपको मैंने आजीवन ब्रह्मचरे का वरत लिया है आनंद मई हक्की भक्की रह गई वो परवतेश्वर को ऐसे घूर रही थी जैसे वो किसी दूसरे ग्रह का प्राणी हो रुकिये आप ये बता रहे हैं कि आप 180 साल के कुवारे हैं परवत पेश दिये राजकुमार उग्रिसेन और उसकी पर्टन के साथ मुठ्भेड के बाद उनकी पर्टन मगद के दक्षर में और घने छेत्रों के और चली गई थी वो नागा गंभी रूप से घायल था और इस विस्तिती में नहीं था कि अधिक दूरत क्यात्र कर सके उस नाग तो जब तक तुम अपनी तलवार निकाल पाते उससे पहले ही में अपना काम कर चुकी होती विशुद्म ने उस रूखी फुसपसाहट को पहचान नहीं पाया संभवतया लंबी यात्रा के ठकान निया शीतकाल की ठंड ने आवाज को रूखा बना दिया था लेकिन उसने इस लहजे को अवश्य पहचान लिया था उसने ततकाल ही अपनी तलवार नीचे कर लिया और सिर जुका लिया चुपचाप अपने अश्व को आगे बढ़ाते हुए नागाओ की राणी व्रक्षों के पीछे से प्रकट हुई उसके पीछे उसके विश्वासी प्रधान मंत करकोटक और सर्वोत्तम पचास अंग्रक्षकों का दल था मैंने तुम्हें एक सरल सा कारेमात्र सौपा था राणी ने फुपकार कर कहा क्या तो अपने सौमी की सुरक्षा तक नहीं कर सकते क्या ये काम इतना कठिन है देवी हडबढाया हुआ विश्विदम ने फुसपु प्रमात्मा के लिए मुझे ये बताओ कि किसी जंगल वासी की रक्षा करने के लिए तुम अपना जीवन क्यों संकट में डालते हो तुम मेरी पीड़ा क्यों बढ़ाते हो क्या वे मेरे भागे में पहले से ही परियाप्त नहीं है मुझे च्छामा करो मौसी लेकिन क्या मैंने आपके सबसे बड़े तनाव का निप्टारा नहीं किया हाँ तुमने किया है और इसी एक मात्र कारण स मैं इतनी दूर से तुम्हारे लिए आई हूँ तुमने सभी नागाओं के भक्ति अर्जित कर ली है लेकिन तुम्हारा कारे अभी पूरा नहीं हुआ है तुम्हें अभी और बहुत से कारे करने है और किसी बिगडायल राजवन्शी को रोकना और किसी बिगडायल राजवन्शी को रोकना चुकि तुम समझते हो कि वो गलत है ये कारे उस सूची में कोई प्राक्मिता नहीं रखता ये देश ऐसे घिनोने राजवन्शीों से भरा पड़ा है जो अपने ही लोगों पर अत्याचार करते हैं क्या तुम ऐसे प्रतेग वेक्ति से लड़ोगे ये बात इतनी सरल नहीं है मौसी हाँ है वो मगत का राजकुमार कुछ गलत कर रहा था लेकिन ये तुम्हारा करतव नहीं कि तुम उनको रोकते फिरो जो गलत करते हैं तुम प्रभू रुद्र नहीं हो वो एक बालक का अपहरन बैलो की दौड के लिए करना चाहता था रानी ने गहरी सास ली ऐसा हर जगा होता है ऐसा हजारों बच्चों के साथ होता है ये बैलों की लड़ाई एक व्यसंकारी बीमारी है तुम कितने लोगों को रोकोगे लेकिन वो वही नहीं रुक रहा था वो नागा फुस्पुसाया वो उस बच्चे की मा की हत्या करने वाला था क्योंकि वो अपने बच्चे की रक्षा करना चाहती थी रानी का शरीर तन गया शीगरी वो क्रोध से तम-तमा उठी वैसी माताएं कम ही होती है विरल भाववेश के साथ उस नागा ने फुस्पुसा कर कहा उन्हें सु रक्षा क्या वशकता है बहुत हो गया कितनी बार मैंने तुमसे कहा है कि इसे भूल जाओ रानी ने शीगरता से अपने मुखाटा पहना और तीर सी बाहर चली गई उसके सेवक से जुकाय खड़े थे क्योंकि वे उस भयंकर क्रोध से डरे हुए थे करकोटा आग गया थे देवी हम एक घंटे की भीतर यहां से प्रस्थान कर रहे हैं हम घर जा रहे हैं तयारी करो लोका धीश ऐसी स्थिती में नहीं था कि यात्रा कर सके करकोटा के जानता था लेकिन महरानी रानी ने जिस प्रचंडता से उसे घूरा करकोटा क बोलते बोलते बीच में ही रुक गया शिव का काफिला जब काशी के निकट पहुचा वो नगर जहां दिवी प्रकाश चमकता है तो उसे यात्रा करते हुए तीन सप्ता से अधिक हो चला था पवित्र रदी गंगा के चिता कर्शक मोड पर वो नगर इस्थित था नदी ने फिर पूर्व दिशा की और बहने के पहले अलसाय से उत्तर दिशा की और से एक घुमावदार मार्ग अपनाया था यदि आकाश से देखा जाये तो यह गुमावदार मोड नवचंदर के प्रतीक के समान दिखाई देता था जो संग्योंग से चंदरवन्शियों का राजिसी चिन्नमी था इसलिए सुधी पासियों की दृष्टे में काशी प्राकृतिक रूप से एक चंदरवन्शिय नगर था काशी का एक अपना ही अंधविश्वास था नदी के उस गुमावदार मोड के केवल पश्चिमी तटपर ही वो नगर बसा था और पूरवी तटपर पूरी तरह से खाली पड़ा था ऐसा कहा जाता था कि यदि कोई काशी के पूरवी तटपर अपना घर बनाएगा वो दारुन भागे से पीडित होगा काशी के राजपरिवार ने इसी कारण पूरवी दिशावाली समस्त भूमी खरीद ले थी ताकि कोई गलती से भी इश्वर के प्रचंड क्रोध का भागी ना बने जैसे जैसे शिव का जल्यान उस प्रसिद असी घाट के और बढ़ता जा रहा था जो सम्रद नगर के सरोप्रमुक पोत गोदामों में से एक था तो आनुष्ठानिक स्वागत आरती के लिए सीडियों पर खड़ी भीड़ दोल नगारे बजाने लग गई थी ये बहुत ही सुन्दर नगर है अपने उभरते हुए पेट को सहलाते हुए सती फुसपुसाई शिव ने सती के और देखा और मुस्कुराया उसका हाथ अपने हाथ में लेकर हलके से चूमते हुए कसकर अपने सीने से लगाते हुए कहा कोई तो कारण है जो यहां घर जैसी अनुभूती हो रही है ये वो इस्थल है जहां हमारी संतान को जन्म लेना चाहिए सती ने भी मुस्कुरा कर प्रतियुत्तर दिया हाँ यही वो इस्थल होगा अतनी दूर से भी भगीरत देख पा रहा था कि अयुद्या के कुलिन काशी के भदर जनों से धका मुकी कर रहे थे वे अपनी स्वागत मशालों को उपर उठाने का प्रयास कर रहे थे जबकि अपने सहायकों को उनकी पारिवारिक पताकाओं को उचाणना पकरने के लिए जड़क रहे थे वे चाहते थे महादेव उनकी सुधिले और उन पर प्रपा करे लेकिन नीलकंट ने कुछ आसामा नहीं देख लिया था भगीरत अपनी बाई और मुरते हुए शिव ने पूछा इस नगर में कोई दुर्गी करण नहीं है पवितर जील के नाम पर ऐसा क्यों है कि इन्हें किसी सुरक्षा के अवशक्ता नहीं है ये एक लंबी कहानी है प्रभू भगीरत ने कहा मेरे पास समय ही समय है मुझे पूरी कहानी बताएं क्योंकि भारत देश में मैंने ये सबसे विचित्र दृष्य देखा है बात ऐसी है प्रभू की ये कहानी असी घाट से प्रारम होती है जहां हम रुकने वाले हैं इस घाट का ये अनुखा नाम इसलिए नहीं पड़ा क्योंकि इसके असी सीडिया है ना ही इस कारण से की एक असी नाम की छोटी धारा इसके बगल में बैती है इसका नाम 80 इसले पढ़ा क्योंकि यहां 80 वध हुए थे वास्तों में 80 वध मात्र एक दिन में हुए थे प्रभुर राम दया करें हैरान सती ने कहा वे अभागे कौन थे वे लोग अभागे नहीं थे देवी भागीरत ने कहा वे लोग इतिहास के सबसे बड़े अपराद ही थे युद्ध अपराद के लिए असुर राजवन्ष के 80 सदस्यों को प्रभुर रुद्र द्वारा मृत्यु दंड दिया गया था अनेक लोगों का माना है कि देवो एवं असुरों के मत अत्यधिक ठकाव युद्वो नहीं था जिसने असुरों की धमकियों का अंत किया था बलकि अवर्णिय नयाय था जो प्रभुर रुद्र ने किया था उनके महातपूर नेताओं के अनुपस्थिती में देवों के विरुद असुरों का विद्रो असफल हो गया था किसने कहा कि असुर बुरे थे और उसके बाद बहुत विचितर घटा उसके कुछ दिनों बाद ही प्रभुरुद्र ने हिंसा छोड़ दी जो तिहास के सबसे महान एवं सबसे भयंकर युद्धा थे उन्होंने देवी अस्तरों को प्रतिवंधित कर दिया जिसने देव असुर युद्ध में अत्यधिक विद्वन्स किया था कोई भी उनके आदेश के अवहिलना करे तो उन्हें प्रभुरुद्र के कोप का भाजन बनना पड़ सकता था उन्होंने कहा था कि यदि ऐसा कुछ हुआ तो वे अपनी अहिंसा की प्रतिग्या भी छोड़ सकते हैं और यदि कोई देवी अस्तर का प्रियोग करता है तो वे उस वेक्ति की साथ पुष्टों तक का सरवनाश कर देंगे देवी अस्तरों पर प्रभुरुद्र के आदेश के बारे में मुझे पता है सती ने कहा क्योंकि मेलूहा वासी महादेव के दैवी अस्तरों के प्रतिबंदि के बारे में भी जानते थे लेकिन इसके पीछे की कहानी नहीं जानती किस कारण से उन्होंने ये आदेश दिया था मैं ये नहीं जानता देवी भगीरत ने कहा मैं जानता हूँ श्रीव को ध्यान आया, ये वो छण रहा होगा जब प्रबुरुद्र ने अनुभव किया होगा कि असुर बुरे नहीं थे, वे मात्र भिन्न थे, अवर श्री गलानी का दंश उन्हें चुपा होगा, लेकिन कहानी यहीं पर समाप्त नहीं होती, प्रबुरुद्र ने ये भी थल को सम्मान देना चाहिए उन्होंने ये भी कहा था कि यदे असी घाट और काशी में अंतिम संसकार किया जाता है तो बड़े से बड़े पापी को भी छहमादान और उनकी मुक्तिकले मारदर्शन मिलेगा मनुरंजक सती ने कहा काशी के राजाओं ने जो प्रभुरुदर के महान अनुयाइत है असी घाट पर ना केवल किसी भी प्रकार के वद या हत्त आ को पुर्टिक अधर कर दिया बल्कि किसी भी सामराज के लोगों की अंतियश्टी के लिए इसे सारवजिनिक कर दिया जहां बिना जाती समुदा या लिंग विभेत के कोई भी आ सकता था समय के साथ काशी के बारे में लोगों की ये आस्था बन गई कि ये वो इस थल है जो आत्मा की मुप्तिक अद्वार है इसे अत्यधिक संख्या में लोग अपने जीवन के अंतिम दिलों में यहां आकर रहने लगे थे इस लगू असी घाट में उतनी बड़ी संख्या में मृतिकों की अंतियष्टी करवा पाना असंभव था अता असी घाट पर अंतियश्टी कर्म बंद कर दिया गया और नगर ने एक अन्य घाट को अंतियश्टी कर्म के लिए तयार कर लिया गया जिसका नाम है मनी करनिका जो एक विशालकाय शवदाहग रहे हैं लेकिन इसका इससे क्या लिना देना है कि यहाँ कोई दुर्ग की द हो यह राजिसंग के युद्धों से यह किसी भी प्रकार से प्रभावित हो इसके अत्रिक तिकाशी के राजाओं ने प्रगुरुद्र के आहिंसा के आदेश का पालन किया क्योंकि उनका विश्वास था कि यही तर्क सम्मत निश्कर्ष हो सकता था राज परिवारों ने आम यहात्मी परिवेश बनाने के लिए सभी सड़कों के किनारे अनेक बड़े-बड़े मंद्रों का निर्माल करवाया तो क्या काशी पर हमला नहीं हुआ और उससे जीता नहीं गया इसके विप्रीत प्रभु भगीरत ने आगे कहा प्रभु रुद्र के सिक्षाओं के प्रत शांति एवं सदीव सामराजे में किसी भी राजसे गुटनेर पेक्ष्टा ने काशी को वास्तों में इस थिर्ता के कारण एक सुखदायक स्थान बना दिया क्या इसी कारण से यहां बहुत से ब्रंगा लोग मिल जाते हैं हाँ प्रभु और कहां वे सुरक्षित रह सकेंगे काशी में सभी लोग किसी भी प्रकार की हानी से बस सकते हैं लेकिन ब्रंगा वालों ने काशी के धैर एवं अतिती सतकार की भी परिक्षाली है क्या सच मु काशी के राजपरिवार ने अपने नागरिकों को सुझाव दिया कि चुकि ब्रंगा वाले स्वदेश में बहुत प्रतार्णाव से गुजरे हैं अधा काशी निवास्यों को उनके साथ साहनबूती शील रहना चाहिए लेकिन अधितन लोगों को यह बहुत कठिन लगा वास् आज सबसे अधिधनी राज है प्रकट रूप से ब्रंगा के राजा ने काशी के दस वर्षों की करवसूली के बरावर मूले का सोना भेजा और परिणाम सुरूब निशकाशन आदेश को भूला दिया गया फाला ब्रंगा का राजा अपना धन उन लोगों की साहयता के मैं नहीं जानता प्रवो मेरे विचार से हम इसे ब्रंगा वालो की एक विशिष्ट गुड के रूप में देख सकते हैं असी घाट पर जलियान धीरे से किनारे लग गया और शिव ने उनके स्वागत के लिए वहां जमा हुए जनसाधारान की ओर देखा परवतेश्वर पह शिव ने उस दिशा में देखा जिदर सती ने संगेत किया था उस अंगामे से कुछ दूरी पर एक शालीन छत्री के नीचे गंभीर व्रद खड़ा था जिसने अपने कुलीनों और आयोध्या के अभिजात वर्ग के लोगों को निलकंठा के स्वागत के लिए आगे रहने शिव ने अपने हाथ विनम्रता से नमस्ति की मुद्रा में जोड़े और थोड़ा जुकर काशी के नरेश अठिथिग्व का अभिवादन किया प्रतियुत्तर में अठिथिग्वने नीलकंठ के सम्मान वे पूरी तरह से जुकर अभिवादन किया सती उस दूरी से या फिर तुम सचमुझ दिन प्रति दिन सुन्दर होती जा रही हो। अपने पेट को सहलाते हुए सती मुस्कुराई। इतनी सुबह सुबह बाते बनाना छोड़ दो। फिर से उसे चूमते हुए शिव अपनी कोहनी के बल उठा। तो इसका आशा है कि अपसे प्रशंसा करने का समय भी निश्चित समझा जाए। सिद्ध मेखला मार्ग जो पवितर मार्ग भी कहला था वहां से सपष्ट दिखाई दे रहा था। वो एक बहुती भवे प्रेणा स्प्रद दृष्य था। संकुलित भीर्ण भरी काशी नगरी से भिन वो मार्ग काफी चोड़ा था। जिसमें 6 रत एक साथ चल सकते थे। उस मार्ग के दोनों और व्रक्षों का आसाधरन प्राचुर्य था। ऐसा प्रतीत होता था जैसे वहां भारती उप महादीब की समस्त प्रकार की वनस्पतियों का अस्तित्व हो। उन व्रक्षों के बाद अनीका अनीक मंदिर बने हुए थे। पर स्थापित थे और जो सबसे अधिक भावे मंदिर था, वो सबसे प्रशंसित महान महादेव प्रभुरुद्र को समर्पित था। यही वो मंदिर था जिसे सदी अपलक निहार रही थी। यह मंदिर ब्रह्म घाट के निकट निर्मित किया गया था। पौरानिक कथाओं में ऐसा प्रमाण मिलता है कि प्रभुरुद्र के जीवनकाल में ही देवों ने उनके लिए मंदिर बनाने की योजना बना ले थी और वे इसे असी घाट के निकट बनाना चाहते थे जो प्रभुरुद्र के न्याय प्रदान करने का इस्थल था लेकिन महान महादेव असुर संघारक ने आदेश दिया था कि उनका कोई भी इसमारक असी घाट के निकट ना बनाया जाए उनकी सरवादिक गहन पंक्तिया थी यहां नहीं और कहीं भी लेकिन यहां नहीं किसी को भी यह समझ में नहीं आया था ऐसा क्यों था लेकिन फिर भी किसी ने भयंकर प्रभू रुद्र से तर्क करने का प्रयत नहीं किया इसे विश्वनात का मंदिर कहते है अचानक ही वहां आकर सती को आश्यर चकित करते हुए शिव ने कहा इसकार्थ होता है जगत का स्वामी वे बहुत ही महान थे एक सचे इश्वर सती फुस फुसाई हाँ प्रभुरुद्र को नमन करता हुआ शिव सहमत हुआ ओम रुद्राय नमा ओम रुद्राय नमा राजा अधितिग्व ने अच्छा किया जो पिछली रात हमें अकेला चोड़ दिया असी घार पर उन आयोजनों के बाद हमें निश्चिती विश्राम करने के आवशकता थी हाँ वे भले विक्ति प्रतीत होते हैं लेकिन मुझे ये भै है कि आपको वे अकेला नहीं छोड़ने वाले मुझे लग रहा था कि उन्होंने आपसे बहुत सरी बाते करनी है शिव हसा लेकिन ये नगर मुझे पसंद है जितना अधिक निहारता हूँ उतनी ही मुझे घर जैसी अनुबूती होती है चलिये जल्पान कर लेते हैं सती ने कहा मेरे विचार से हमें बहुत से कारे करने है विशेशकर तुम नहीं कानिनी ने पूछा क्या उन्होंने सचमुछे ऐसा कहा यही शब्द थे आनन्दमई ने कहा कि वे किसी इस्तरी को इस पर्ष नहीं कर सकते विशेशकर मुझे कानिनी ने विशेशग्यों की भाती पुनर्योवना वाला तेल आनंदमाई के सिर पर डालते हुए मालिश करते हुए कहा इसका आर्थ है राजकुमारी आजीवन ब्रह्मचरी के व्रत को तोड़ने पर विवश कर देने वाली मातर दो ही महिलाए है या तो वो अपसरा मेनका है या फिर आप दो देवी अपसरा से समानता करने पर आनंदमाई की भाहतन गई मेरी छमा प्रात्ना सुईकार करे नेवी कानीनी ने चहकते हुए कहा आपके तुलना में मेनका क्या है आनंद मही हसी लेकिन ये तो मेनका की चुनौती से कहीं अधिक चुनौती है राजकुमारी कानीनी ने कहना जारी रखा मुनि विश्वामित्र ने अपने जीवन के उत्रार्ध में प्रतिग्या ली थी उन्होंने प्रेम के आनंद का पूर्व में अनुभाव किया था मेनका को उन्हें मातर याद दिलाना था उनके लिए रचना नहीं करनी थी दूसरी और सेनपती बाल ब्रह्मचारी है मैं जानती हूँ लेकिन जब कोई वस्तु बहुत अधिक सुन्दर हो तो उसे प्राप्त करना आसान नहीं होता है कैसा हो सकता है कानिनी ने अपनी आँखे संकुचित की आप विजैश्री प्राप्त करने से पूर्व यू निराश ना हो राजकुमारी आनन्दमई ने तेवरी जड़ा ली निसंदे मैं नहीं हूँ कानिनी ने आनन्दमई को घुरा और मुस्कुराई इस पश्ट था राजकुमारी का हरदे प्रेम से स्पंदित हो रहा था उसने आशा की थी कि प्रवते इश्वर को अपने अच्छे भोईशे का भान समय रहते हो जाए आपकी राजधानी बहुत ही सुन्दर है महराज शिव ने कहा सूरी ने दिनकी अपनी यातरा का तीसरा हिस्सा तै कर लिया था शिव काशी नरेश अथित्धिग्व के विक्तिगत कक्ष में सती के साथ बैठा हुआ था दरपुकु नंदी और वीर्भदर काशी के लठैत राजसी पहरदारों में सेयोग के दौर पर ख़ड़े थे दरपुकु के लिए ये रहस्य था कि लठैत पहरदार कैसे राजपरिवार की सुरक्षा कर सकते थे यदि कोई गंभीर हमला हो जाए तो इसमद्य परवतेशर काशी के पुलिस प्रमुक के साथ यातरा पर निकल गया था वो राजमहल से काशी विश्वनात मंदिर तक के मार्ग की सुरक्षा को सुनिशित करना चागता था जिस मार्ग पर निलकंट की उस मंदिर तक जाने की योज़ना थी इसके संभावना थे कि नीलकंट के मारदर्शन के लिए संपूर नगर पर उस पवित्र मारग पर पंक्तिबध होने वाला था क्योंकि उनके आगमन पर किवल कुलीनों को ही असीगार पर उनसे मिलने का उसर प्रदान किया गया था वास्तों में ये आपका ही नगर है प्रभू जुकर नमन करते हुए अतिथिग्व ने कहा शिव ने तियोरी चड़ाई भगवान रुद्र ने अपना अधिक्तम समय काशी में ही बिदाया था जिसे वे अपनाया हुआ आवास कहते थे अतिथिग्व ने व्याक्या की पश्च शिव दीरे असाहज अनुभाव कर रहा था अब जब भगवान रुद्र के उत्रादिकारी यहाँ तो यह उचित समय है कि जब उन्हें सिंगासन ग्रान कर लेना चाहिए अतिथिग्व ने कहना जारी रखा आपकी सेवा करने में मुझे गर्व होगा प्रभू आश्चर ए दूसरी बात ये कि मैं निश्य त्रोप से प्रभूरुद्र का उत्राधिकारी कहलाने की योगेदा नहीं रखता हूँ। फिर आप एक अच्छे राजा हैं और मैं आपसे निवेदन करता हूँ कि आप प्रजा की सेवा करते रहें। लेकिन प्रभू वैसे मैं कुछ प्रभू मीरा पूरा का पूरा राजमहल आपका है। दिवी सती और आप सवैव के लिए यहां निवास कर सकते हैं। शिव धीमे से मुस्कुराया। नहीं। मैं नहीं समझता कि हम इतनी लंबी अवधी के लिए यहां रुगेंगे। साथ ही मैं आपके नगर में ब्रंगा की आतरा पर गया है। और आज राज तक उसे वापस आ जाना चाहिए। मैं सुनिशित करूँगा कि उसे आपके समक्ष शीगराती शीगर उपस्तित किया जाए। बहुत बढ़िया। ऐसा प्रतीत हो रहा है कि वहां पर एकत्रित भीर नियंतर से बाहर जा रही है दर्पक थी। में लोग इतने विनम्रते की लगता था कि गलती पुलिस वालों की हो। सामान तया उसका असर काशी के सभी नागरिकों पर ही काम करता था। लेकिन ऐसे आउसर जहां पर प्रतेइक विक्ति आगे आने और प्रभु को इस परश करनी की होड में था ऐसे में वहां सू भाल लोंगा सेनपती। द्रपकु ने नीचे प्रतिक्षा कर रहे हैं नंदी को आदेश देने के लिए वेदिका से छलांग लगाते हुए कहा। लेकिन वो बल प्रियोग बिल्कुल ना करें। त्रात्या ने कहा। वो जैसी परसिती होगी उसी के अनुसार वेभार करेग द्रपकु का आदेश सुनने के बार नंदी एक पल्टन के साथ उस दिशा में बढ़ गया। द्रपकु को अपने कटे हुए हाथ के कुंदे का प्रियोग करते हुए आशर जनक फूर्ति के साथ वेदिका पर पुना चड़ गया। कारे हो गया सेनपती। द्रपकु ने कहा भीड को पीछे ढगेल दिया जाएगा। परवतेश्वर ने सहमती में सिर हिलाया और शिव और उसके दल के सदस्यों को देखने के लिए मुड़ गया। भीड का नाम पुकार रही थी और शिव भीड में उपस्तित प्रते एक विक्ति का अभिनंदन सुईकार कर रहे सती का हाथ पकड़े चोड़ी मुसकान विखेरते शिव धीरे धीरे टहलते हुए चले आ रहे थे। सती की सहचली कृति का सती से कुछ कदम पीछे थी जबकि अथी थिग्व एक सच्चे भक्ति की निष्ठा से अपने परिवार एवं मंत्रियों संग पीछे पीछे चल रह हैं मुझे बताओ कि वास्तों में क्या हुआ है उन्होंने एक बार फिर से एक मोर की हत्या कर दी है लेकिन इस बार ये काम करते हुए उनके कुछ पडोसियों ने रंगे हाथों पकड़ लिया इस पाप कवे लोग प्रतिशोध लेने के प्रतिग्या कर रहे हैं मुझे इस पता है कि काशी में मोरों को मारना प्रतिबंदी थे क्योंकि वे भगवान रुद्र के सबसे पसंदीदा पक्षियों में से एक है एक व्यापक मानेता है कि वे अपनी बस्ती में किसी विचित्र अनुष्ठान में मोर की बली देते हैं अब जब रंगे हाथों पकड़े गय लेकिन ब्रंगा वाले जान बूज कर हम सबको करोधित करना चाहते हैं यह दंगा वास्तों में अच्छे अंत के लिए बुरा मार्ग है बस इसे हो जाने दे परवतेश्वर उस पुलिस अधिकारी की बास सुनकर इस्तब्द था जो कुस समय पूर भी आहिंसा के गुड़ो कि परवतेश्वर से मुक्ति मिल जाती है तो इतनी छोटी आहुधी देने कोई समस्या नहीं इस विशय में मैं कुछ नहीं कर सकता और नाहीं कुछ करूंगा और आपको मेरा आदेश है पर्वतेश्वर ने कहा सुनिशित करें कि जैसे ही प्रभु विश्वनात मंदिर पहुंचे भीण छड़ जाए राजकुमार भगीरत के आप मेरे साथ आएंगे मुझे सहायता क्या आवशक्ता होगी क्योंकि मैं चंद्रवंशी रित्रिवाजों को नहीं जानता यह मेरे लिए गर्व की बात होगी सेनपती बगीरत ने कहा पहली बार तृत्रतिया ने अप आवाद उची करते हुए कहा आपको हमारे आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप करने का कोई अधिकार नहीं आ उनके पास सारे अधिकार है भगीरत ने बीच में टोकर ऐसे दर्ब से कहा जो किसी राजवन्शी के पास ही होता है क्या आप प्रभुराम के शब्दों को भूल गए हैं? जब कोई पाप किया जा रहा हो तो उसे देखना और कुछ ना करना उतना ही बुरा है जितना कि वो पाप करना सेना पती आपका ही कारे करने जा रहा है आपको तो उसके लिए कृतिक ग्यता ग्यापित करनी चाहिए परवतेश्वर एवं भगीरत कावस के साथ शीगरता से उस वेदिका से नीचे उतरे उन्होंने वीरबदर को आदेश दिया कि वो सौ साइनिकों के साथ उनके पीछे आया और वे ब्रंगाओं की बस्ती की और तुरंत कूछ कर गए ये तो कठिन है और जटिल भी भगीरत ने कहा वे ब्रंगाओं की बस्ती की सामने पहुच चुके थे शरणार्थियों दोरा पूरदिशा से लाए गया प्रसिद स्वर्ण कोश ने इस विशेश चेतर के भील भरे भाग को बड़े बड़े निवासे स्थलों में परिवर्दित कर दिया था ब्रंगा के लोग अतिधिक अलंकरत और कलात्मक बूटों से उतकीन हुए बहुतलिया आवास में रहते थे पूरे काशी एवं विश्वनाथ मंदिर में राजमहल के अलावा कोई अन्य अवसरों से बड़े नहीं थे आवास के चारों और बाग मगीचे थे जो रूची पूर्ण भूदरशे वाले एवं रूड़ बादे ढंग के एक समान थे ये विचितर रूप से लगव मगद के नरसिंग मंदिर जैसे थे प्रवेश द्वार पर एक पटे लगा हुआ था जो वहाँ के निवासियों की निष्ठा की गर्व की घोशला करता था ब्रंगा की सरवादिक दैवी भूमी पर भगवान रुदर करबा करें उस बार लगे बागान की सीमा की ततकाल बाद ही नगर की भीरबार और अस्तवेस्ता का प्रारंब हो गया वितंग रास्ते उस नगर परिसर की और चले गए जहां आयोध्या मगत प्रियाग और चंदरवंशी राज संगा के अने हिस्सों से आये शरणार्थियों की बहुलता थी बहुत ही कम लोग इस बात को जानते थी कि अपने देश की अत्यधिक अनुशासित जीवन शैली एवं अपने बच्चों को उस मैका में दिये जाने के भैसे मेलुहावासी भी काशी में शरणार्थी बने हुए थे अपने बच्चों को अपनी आखों के सामने बड़े होते देखने के आनंद के लिए विचंदरवंशी शैली की अवैवस्था को जेल रहे थे मैं निश्चित तोर पर कह सकता हूँ कि ये उनकी प्रताओं के प्रती क्रोध मात्र नहीं है काशी के जन साधाराण एवं ब्रंगा वालों की जीवन शैली के मूलबूतर अंतर को समझाते हुए वीर्भद्र ने कहा उनकी सम्रध्धी की प्रती इर्षया ने भी ब्रंगा वालों के विरुद इस ग्रणा को उत्पन किया होगा पर्वतेशोर परिस्थिती का आंकलन कर रहा था उसकी ओर बुर्णे से पहले भगीरत ने सहमती में सिरह लाया आप क्या सोचते हैं सेना पती सुरक्षापमक दरश्टी से वो इस्थल आपदाकारी था ब्रंगा लोग एक और तुकुआ दूसरी और खाई के नियम से घिरे हुए थे चारों और से लोग उनके प्रतिशत तुरुता भूर भावनाओं से उत्परोत थे भीर भाड भरी गलियों से होते हुए सघंजन संक्या वाला ये छेतर ब्रंगा वालों की बस्ती की और चला जाता था वहां से निकल भागना असंभा हुई था उन संक्री गलियों में भी वे आसानी से घेरे जा सकते थे विबागान ब्रंगा वालों को कुछ सुरक्षा आवश्य प्रदान करते थे क्योंकि हमलावर भीर को ब्रंगा वालों की आवास तक पहुशने के से पहले उस खुले स्थान से आवश्य गुजरना पड़ता था जिसमें कम से कम एक मिनट का समय लगी जाता था संभवतेया काशी में अपनी स्थिति का आकलन करते हुए भैक के काराण ब्रंगा लोगों ने अपने अपने कमरों की जहतों पर पत्थरों के धीर रख्या हुए थे उस उचाई से फेके जाने पर वे पत्थर पिछे पास्त्रों की तरह कारे करने और गंभी रूप से घायल करने में सक्षम थे यहां तक कि यदिवे शरीर के सम्वेदन शील हिस्सों पर लगे तो प्रणगा तक भी सिद्ध हो सकते थे इस बीच काशी की भीर ने उनके घीरे आहाते में कुटे छोड़ दिये जिने ब्रंगा लोग गंदा मानकर घ्रणा करते थे उन्हें पता था कि उन पश्वों को भागाने के लिए ब्रंगा वाले पत्त्रों से बाहर करेंगे परवतेश्वर ने अनुभाव कर लिया थे कि इस ठकाव लड़ाई में मात्र कुछी समय की बात है ब्रंगा वालों के पत्त्रों के लिए समाप्त होने वाले थे और पत्त्र समाप्त होते हैं उन्हें सीधी लड़ाई करनी ही पड़ेगी उनके शत्रो रसोई घर में काम आने वाले चाको और कपड़े धोने वाले डंडो से लैस थे साथ ही उनके संख्या ब्रंगा वालों की तुलना में एक पर सो के बराबर थी ऐसे में उनके बचने की संभावना बहुत ही कम थी ये सब ब्रंगा वालों के लिए कुछ अच्छा नहीं लग रहा परवत इश्वर ने कहा क्या काशी की भीड को मना कर सकते हैं मैंने पहले ही प्रियास कर लिया है सेनपती भगीरत ने कहा वे नहीं सुनेंगे उनका मानना है कि ब्रंगा वाले अपने सुने के दम पर नियायले को खरीद लेंगे संभावतिया ये सच है काशी का सेनपती कावस चुपके से अपना जुकाव रकट करते हुए बुदबदाया महगीरत कावस की और मुणा तो वो ततकाल ही डरकर घबरा गया क्योंकि काशी में महगीरत का बहुत यश था आप भीर से सहमत नहीं है है ना महगीरत ने पूछा कावस ने कुरुद दृष्टी डाली मैं ब्रंगा के लोगों से घ्रणा करता हूँ वे नीच लोग है वो अपनी स्वर्ण फेक कर किसी भी कानून का उलंगन करते रहते हैं इतना कहने के बाद कावस शान्त हो गया उसने दृष्टी नीचे की और फुस फुसाया लेकिन क्या उनके साथ इस प्रकार का वेभार करना चाहिए क्या प्रभुरुरुद्र ने ऐसा किया होगा नहीं राजकुमार नहीं तो फिर हमें इसका समधान बताए उन्हें घेरे हुए काशी के कुरुद नागरिकों की और संकेत कर कावस ने कहा ये जुन्ड तब तक पीछे नहीं हटेगा जब तक ब्रंगावाले किसी ना किसी प्रकार से दंडियत नहीं किये जाएंगे राजकुमार भगीरत ब्रंगावालों के जीवित एवं सुरक्षित रखते हुए हम ये कैसे सुनिश्यत कर सकते हैं मैं नहीं जानता और ये सुरिवंशी उन पर आकरमण कर दे तो प्रवतेश्वर ने पूछा इस प्रभावी लेकिन नैतिक रूप से विवादित समधान पर वो स्वयम इस्तब्द था भागीरत ततकाल मुस्क्राया लेकिन वो समध चुका था कि प्रवतेश्वर का आशय क्या था हम लोग काशी के लाठियों का प्रियोग करेंगे ना कि अपने हत्यारों का हम लोग उन्हें केवल घायल करेंगे जान से नहीं मारेंगे बिल्कुल सही प्रवतेश्वर ने कहा भीड को न्याय मिल जाएगा और वे पीछे हट जाएगे ब्रंगा वाले घायल होंगे लेकिन जीवित रहेंगे मैं जानता हूँ ये पूर्टया उचित नहीं है लेकिन कभी कभी गंभीर गलती को रोकने के लिए सुटी सी गलती करना ही एक मात रूपाय रह जाता है मुझे इसका पूरा उत्तरदायत लेना होगा और परमात्मा को उत्तर देना होगा भगीरत हलके से मुस्कुराया परवतेश्वर के चित्त में कुछ चंद्रवंशी शैलिया प्रवेश कर गई थी उसकी दृष्टी से नहीं चुपा था कि उसकी बड़ी बहन मेलुहा के सेनपती का अतिधिक ध्यान रख रही थी परवतेश्वर कावस की और मुझे सौ लाठियों की आवशक्ता होगी कावस के साथ भगीरत पवित्रमार की और दौर पड़े वे कुछी समय में वापस आ गए इस बीच परवतेश्वर ने काशी की भीर से बात कर ली थी उसने उन्हें ये वचन दिया था कि यदि वे अपने हथिहार डाल देंगे तो उन्हें नयाय मिलेगा वो सूरिवन्शों के इस नयाय की आशा में प्रतिक्षा करने लगे परवतेश्वर ने अपने सामने सूरिवन्शों को एकत्रित किया मेलुहावासियों अपनी तलवार का प्रयोग मत करना इन लाठियों का प्रयोग करो उनके सिर्चोड शरीर के अन्य अंगों पर चोट करो अपनी धाल को सक्ती से कच्छुए की बनावट में रखो उस चाही से पत्थर प्राणगा तक सिध्ध हो सकते हैं सुरवंशियों ने अपने सेनपती को एक टक देखा यही एक तरीका है जिससे ब्रंगा वालों की जान बचाई जा सकती है परवतेश्वर ने कहना जारी रखा परवतेश्वर भगीरत और वीर भदर के नेतरतों में मेलुहा वासे शीगरता से युद्ध की बनावट में आ गए कावस को जो इस प्रकार के व्यूग कोशल से अन्भिग गिता मद में रखा गया जहां वो सबसे सुरक्षित था जैसे ही सैनिकों ने ब्रंगा के बागान के और कूच किया तो पत्थरों की ओला वरिष्टी होने लगी अब निढालों से वे पूर्टे हैं सुरक्षित रहे थे और लेकिन धीमे धीमे निशित गती से वे उसी भवन के प्रवेश द्वार के और बढ़ते जा रहे थे सहज रूप से प्रवेश द्वार बागान के मार्ग से भी अधिक संकरा था कच्छुए की बनावट को यहां तोड़ना पड़ा परुतेश्वर ने सैनिकों को दूरी पंक्ती में भवन के में प्रवेश करने का आदेश दिया धालों को बाएं एवम दाय रखा गया ताकि हमले से बचाओ हो सके उसने सोचा था कि भवन के अंदर पत्रों का प्रयोग नहीं हो सकता यहीं पर अनुमान लगाने में भैंकर गलती हुई कितनी सुन्दर मूर्ती है प्रभुरुद्र की विस्टमैकारी लेकिन प्रिणादाई मूर्ती को देखका सती हलके से काप उठी शिव एवम सती उस विशालकाई विशुनात मंदिर में अभी भी प्रविश्ट होए थे ब्रह्म घार्ट से कुछ दूरी पर बना हो मंदिर भवे था उन्ना केवल सौ मीटर की विशालकाई उचाई वाला था उध्याद के एक सबसे दूर छोड से लगभा 20 मीटर उची विशालकाई वेदिका विवन चूम रही थी उस पर अन्य मंदिरों से भिन कोई नकाशी या अलंकराण नहीं था जैसा कि शिव ने अब तक के मंदिरों में देखा था वेदिका पर उपर जाने के लिए सो सीडिया बनाई गई थी जो भगतगर वेदिका के उपर पहुचेंगे वे मंदिर के शिखर को देकर हैरान रह जाएंगे जो पुना लाल बलुआ पत्र का बना हुआ था और असंभवे 80 मीटर रुचा था वेदिका के समान ही मुख्य मंदिर में कोई भी नकाशी नहीं थी उस शिखर को इस्तिर रखने के लिए सोस्तंभ बनाए गए थे आनि मंदिरों से भिन पवित्र पुन्यागार केंदर में था ना कि दूर एक छोर पर उस पवित्र स्थान के अंदर ही एक मूर्ती थी जो पूरे भारत के भक्तगणों को आकर्शित करती थी और वो मूर्ती थी दुर्जे प्रभूरुद्र की पौराणी गठाओं में ऐसा वर्णन मिला था कि प्रभूरुद्र अधिकतर अकेले ही कारी किया करते थे उनके कोई ग्यात्मित्र नहीं थे जिनकी कथाय मंद्रों की दिवार पर भित्तिचित्रों के रूप में अमर की जाती उनका कोई कृपापात्र भाक्त भी नहीं था जिसके मूर्ती उनके चर्णों पर बनाई जाती प्रभुरुद्र की एक मात्र संगिनी जिसकी वे सुनते थे वो थी देवी मोहिनी इसलिए कृतिका को ये कुछ जचा नहीं कि उस प्रसिद सौनदरी को मूर्ति स्वरूप गढ़ा नहीं गया था देवी मोहिनी की मूर्ति यहां कैसे नहीं है कृतिका अतितिगुव के एक सहायक से पुस्पसा कर बोली आप प्रभु की कहानी अच्छी तरह से जानती है उस सहायक ने उत्तर दिया आएं वो कृतिका को उस पवितर इस्थल के दूसरी ओर ले गई कृतिका को तब आश्यर हुआ जब उसने देखा कि कि उस पवितर इस्थल का एक और प्रभुष द्वार था जो पीछे की ओर से बना हुआ था कोई भगत उस प्रभुष द्वार से अंदर आता तो वो देवी मोहिनी की मूर्ति देख सकता था ऐसा कहा जाता था कि देवी मोहिनी समस्त इतिहास के सबसे सुन्दर इस्तिर थी जो वहाँ एक सिंगासन पर विराजमान थी उनकी सुन्दर आखे मोहाक रूप से अध्गुली ध्यान लगाये हुए किसी थी लेकिन क्रतिका ने देख लिया था कि उनके हाथ करतिका ने देवी मोहिनी को शाष्टांग प्रणाम किया जब कि कुछ लोगों ने विष्णू के रूप में सम्मानित करने से इंकार कर दिया था लेकिन क्रतिका न अधिसंख्यों को में से थी जो एमानती थी कि देवी मोहिनी अच्छाई की प्रचारक उपादी की सुपात रहे पवितर इस्थल के दूसरी और शियो प्रभुरुद्र की प्रितिमा को टक्टकी लगाये देख रहा था प्रभु प्रभु प्रभाव शाली एवं असंभवी रूप से सुडॉल मानस्पेशियों वाले थे उनके रोएदार सीने पर एक लॉकेट लटका हुआ था निकट से देखने पर शिव ने पाया कि वो शेर का एक पंजा था सिंगहासन के बगल में उनकी ढाल रखी हुई थी उनकी तलवार भी सिंगहासन पर ही एक और रखी हुई थी जबकि प्रभु रुद्र का हाथ उसके मूट के पास था स्पष्चतया शिल्पकार इस बात का महत्व दर्शाना चाहता था वैसे तो इतिहास के सबसे भायाना की उधाने हिंसा त्याग दे थी लेकिन उनके बनाए नियमों को तोड़ने का साहस करने वालों को पार्ट पढ़ाने के लिए उनकी तलवार उनके हाथ के निकट ही थी शिल्पकार ने विश्वास्तनी ये ढंग से प्रभूरुदर के शरीर पर उन्हें सुशोभित करने वाले युद्ध के गर्वेले निशानों को उब होई रहा था उनमें से एक निशान उनके मुख के आरपार उनकी दाइं कनपटी से लेकर उनके बाएं जबड़े तक चल सीमा से बहुत दूर और हमारे महान हिमाले से बहुत तूर ये भूमी स्थित है, शिव प्रभु की प्रतिमा की और मुड़ गया, उस मंदिर में जो बहा उस मंदिर में सिवह प्रबल भाव प्रदर्शित हो रहे थे बहुत प्हाई के अगरत था था? कि सत्ये औ प्रिम का चाहिए सम्मान या विस्मे भै क्यों कि कभी कभी भै के सिवाय मन को कुछ भी इस पश्ट या के इंद्रित नहीं कर सकता प्रभु रुद्र को अपने लक्षियों की प्राप्ति के लिए भै का वातवरन बनाना था शिव ने अपने मन में स्वर सुना ऐसा प्रतीत हुआ कि व आप मुझे सुन सकते हैं तो अपने सर्वाधिक सिध्धांतवाधी अन्युयाई कि हताश पुकार को आप क्यों नहीं सुन सकते 트ौद्भ सिध्धांतवाधी अन्युयाई स्वर मूग हो चुका था शिव पीछे मुड़ा चिंतित पुस्तक के अध्याय पथन की यात्रह मे आप सभी का धन्यवार यदि आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए अपने मित्रों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अलविदा आप सभी का मोटिवेशन टू रीड में स्वागत है आज हम जिस पुस्तक का सास्वर पठन करने वाले हैं वो शिव रचनत्रही की दूसरी पुस्तक नागाओं का रहसे है जिसके रचनाकार हैं अमीश्त्रिपाठी और अनुवादक हैं विश्वजीत सपन अध्याएच है पहाड भी तूट सकता है आण लो परवतेश्वर चिलाया भगीरत और परवतेश्वर जब ब्रवतेश्वर जब ब्रंगों के भवन में गुसे तो उनका स्वागत पत्थरों की बहुचार से हुआ एक रोशंदान सहित उस भवन के प्रवेश द्वार पर एक बहुत बड़ा प्रांगर था बनावट बहुत युद्कृष्ट थी जिसमें प्राकरतिक रूप से सूरी की रोशनी एवं ताजी हवा का बाधा रहित आवागमन होता रहता था उस प्रांगर को वर्शा से बचाने के लिए बड़ी चतुराई से सिकुड जाने वाली एक छट का निर्मार किया गया था यद्यपी वर्तमान में वो प्रांगर सूरीवंशियों के लिए मृत्य की नदी के समान था वो चारों और से छज्जों से घिरा हुआ था जहां से ब्रंगा वाले उन पर पत्थरों की वर्शा कर रहे थे एक तीखे प्रचेपास्त्र ने परवतेश्वर के बाएं कंधे को आगात पहुँचाया उसे अनुभाव हुआ जैसे उसके गर्दन की हडडी चटक गई हो क्रोध से आगबबुला हो उसने अपना डंडा उचा उठाया और गरज उठा हर हर महादेव सूरीवंशियों ने चिल्ला कर कहा वे इश्वर थे मात्र पत्थर उन्हें रोक नहीं सकते जो भी रास्ते में आये चाहे वे औरते ही क्यों नहों उन सब को डंडो से पीटते हुए सूरीवंशियों सीडियों पर बढ़ गए किन्तु वे उस गुस्से में भी पर्वतेश्वर के निर्देशों को भूले नहीं थे सिर पर वार नहीं करना है उन्होंने ब्रंगावालों को घायल किया लेकिन किसी के प्रार नहीं लिये सूरीवंशियों के अन्वरत एवं अनुशासे थमले के सामने ब्रंगावाले टिकना सके और पीछे हटने लगे बस कुछ समय की बात थी कि सूरीवंशियों भवन के उपरी हिस्से तक पहुँच चुके थे पर्वतेश्वर को ये देखकर विचितर सा लगा कि वहां कोई नेता नहीं था ब्रंगावाले किसी अन्यमित भीड की तरह थे वो भी 83 रूप से पूर्ण रोपेंड अक्षमों की तरह जब तक सूरीवंशियों सबसे उपरी तल पर पहुँचे वास्तों में सभी ब्रंगावाले भूमी पर पीड़ा से छट पटाते हुए पड़े हुए थे घायल किंतु जीवित और उसके बाद ही परवतेश्वर ने शोरगुल सुना अनेका अनेक ब्रंगावालों की पीड़ा से चीखने चिलाने की आवाज हो हलने के बीच भी भय उतपने कर देने वाले उस कोलाहाल को इस पश्ट सुना जा सकता था ऐसी आवाजे मानो सेकडो शिशु हताशा में चीख रहे थे जैसे उनका जीवन उसी पर निर्भर था परवतेश्वर ने अत्यधिक विकट प्रकार के बलिदान के अनुष्ठानों के बारे में अफवाहें सुनी हुई थी जो ब्रंगावाले किया करते थे उसकी भयावहता की कलपना करते हुए किसी आशंका से वो उस द्वार की ओर दोड़ पड़ा जहां से वे आवाजे आ रही थी सेनापती ने पैर के एक ही धक्के से उस द्वार को तोड़ कर खोल दिया उसने वहाँ जो देखा उससे वो घ्रणा से सिहर उठा सिर कटे मोर का धर कक्ष के एक नीचे कोने में टंगा हुआ था और उसका बहँ हुआ रक्त एक बरतन में कत्र था उसके चारों और कई औरते जमा थी सभी पीड़ा से छट पटाते हुए शिशों को पकड़े हुए थी कुछ शिशों के मुख पर रक्त लगा हुआ था बायाकरांत परवतेश्वर ने डंडे को गिरा दिया और अपनी तलवार उठा ली अचानक ही उसके बाई योर से एक दुनली सी जलक देखी इससे पहले कि वो कोई प्रतिक्रिया कर पाता उसे अपने सिर पर तीवर पीड़ा अनुभा होई दुनिया अंधकार में हो गई भागीरत अपनी तलवार निकालते हुए चीख पड़ा सूरिवन्शियों ने भी ऐसा ही किया जिस व्यक्ति ने परवतेश्वर को डंडे से मारा था उस पर वो अपनी तलवार से प्रहार करने ही वाला था कि एक इस्त्री चीखी कृपया ऐसा ना करे भागीरत रुप गया सपश्ट रूप से वो इस्त्री गर्वती थी वो ब्रंगा व्यक्ति अपने धंडे को फिर से उपर उठाने ही वाला था कि वो इस्त्री फिर से चीखी नहीं भागीरत को ये देखकर आश्चरी हुआ कि उस व्यक्ति ने उस इस्त्री की बात मान ली अन्य ब्रंगा इस्त्रियां पीछे की और उस घणासपद करमकांड को करने में अब भी जुटी हुई थी रुको भगीरत ने चीफ कर कहा वो गर्वती इस्त्रि भगीरत के पैरों में गिर गई नहीं नहीं हे वीर हे वीराजकुमार हमें ना रोकें मैं विंती करती हूँ हे पुजारिन आप ये क्या कर रही है उस ब्रंगा वेक्ति ने कहा सुयम को अपमानित ना करें भगीरत ने उधर पुना देखा और वास्तविक अनुमान तक पहुचा वो भौचक्का था वही शुशु रो रहे थे जिनके मुँ में रक्त नहीं था उनके अंग पीड़ा दायक संताप से अकड़े हुए थे मानो उनके नन्हे शरीर को डरावनी ताकते नीचोड रही थी जैसे ही मौर का रक्त उस शुशु के मुँ में डाला गया वो शान्त हो गया भगीरत इस्तब धो कर फुस पुझाया ये क्या है? कृपया, ब्रंगा की पुजारी ने प्रात्ना की हमें अपने शिश्वों के लिए इसके आवशकता है इसके बिना वे मर जाएंगे मैं भीक मांगती हूँ, हमें उनकी जान बचानी चाहिए भगीरत मूख खड़ा था, आश्यरे चकित राजकुमार, विर्भद्र ने कहा सेनपती, भगीरत ततकाल ही प्रवतेश्वर का परिक्षर करने के लिए जुग गया उसके हिर्दय की धड़कन चल रही थी लेकिन आणी कमजोर थी सूरिवंशियों हमें सेनपती को अयुराले ले जाने के आवशकता है जल्दी, हमारे पास समय बहुत कम है अपने सेनपती को उठा कर सूरिवंशी बाहर के और दोड़ पड़े परवतेश्वर को चिकितसाले ले जाया गया आयुरुवती शल्य चिकितसाले से बाहर आई, चंदरवन्शी वैद्यों को प्रवतेश्वर के चोड से निपटने के बारे में कुछ ग्यात नहीं था आयुरुवती को अविलंबु बुलावा भीजा गया था, शिव और सती ततकाल उठ खड़े हुए आयुरुवती के मुख पर उदासी देखकर सती का हरदय डूब गया, वे कितनी जल्दी ठीक हो जाएंगे आयुरुवती, शिव ने पूछा आयुरुवती ने एक गहरी स्वास ली, प्रभू, डंडे से सेनापती के सबसे अहितकारी स्थल कनपटी पर प्रहार किया गया है, वे गंभीर रूप से आंतरिक रक्त स्राव से पीडित है, रक्त की हारी उनके लिए प्रानगा तक सिद्ध हो सकती है, शिव ने अपना सकती जिब तक रोगी अचेत हो, उस शल्य चिकित्सा में अंग विशेश पर पीड़ा हार को का प्रियोग किया जाता है, ताकि चेतना युक्त वेक्ति हमें अपनी हल्चल से मार्ग दर्शन दे सके, जब परवतेश्वर अचेत हैं तब उनके मस्तिश्की की शल्य चिकित् जगत की सर्वोचितम वैद्य, मेरे पास एक मात्र समाधान है प्रभू, आयुर्वती ने कहा, लेकिन मैं नहीं जानती कि वो काम करेगा भी या नहीं, हाँ हमें प्रयत्न करना चाहिए, आयुर्वती तेजी से अपने सहायकों को ढूमने चली गई, शिव चिंतित्मुद् आयुर्वती ने कहा, लेकिन हमारे पास अधिक मात्रा में सोमरस नहीं है, हम अयुराले में इसे नहीं रख सकते हैं, आ रहा है प्रभू, आयुर्वती ने धानस बदाया, मैंने मस्तरक को अपनी निवास से लाने के लिए भेज दिया है, शिव जुझलाहट में फुप्ख परवतेश्वर के कक्ष के सबसे दूर छोर पर लेटा हुआ था, आयुर्वती के सहायक मस्तरक और दुरुविनी शया की बगल में बैठे हुए उसके नाखूनों के भीतर नीम के पत्तों के रसकी मालिश कर रहे थे, सेनपती की नाख से हवा भरने वाला एक उपकरण उसक असाहाय इस्तिती में देखना उसके लिए कठिन था, तो फिर उसकरण की क्या वशकता है? रग्तसराव ने उनके मस्तिश्क के उन हुस्सों को हानी पहुचाई है जो उनके श्वास को नियंद्रत करते हैं प्रभू, आयुर्वती ने शांत भाव से कहा, जब कभी भी चिक जितावस्था में मस्तिश्क की शले चिकित्सा नहीं की जा सकती, ये बहुत ही जोखिम भरा है, मेरे उकरणों से उनके किसी महतबून कारपणाली को हानी पहुच सकती है, सुम्रस, उसने रग्तसराव तो बंद कर दिया है प्रभू, उनकी इस्तिती अब इस्तिर है, लेक ये वास्तों में सुम्रस के सामगरियों में से एक है, एक घुली हुई सामगरी, तो हम उसका प्रयोग क्यों नहीं करते हैं, ये बहुत ही आस्थिर है, छाल बहुत तेजी से चून हो जाती है, उसे किसी जीवित संजीवनी व्रक्ष से निकाला जाता है, और मिनट भर में उसका उप्योग किया जाता है, तो फिर एक व्रक्ष वो यहां नहीं होता है प्रभू, वास्तों में ये व्रक्ष हिमाले की तलहटी में प्राकृतिक रूप से पाये जाते हैं, मेलुहा में हमने उसके उद्यान लगाए हैं, लेकिन उसे प्राप्त करने में महीनों लग ज कहा, क्या आप क्रपक करके मेरे साथ आ सकते हैं, कहां, ये महातपूर्ण है राजकुमार, भगीरत को अजीब सा लग रहा था कि जब परवतेश्वर अयुराले में अपनी मृत्य से लड़ रहा थे तब नंदी उसे बाहर चलने के लिए कह रहा था, लेकिन वो जानता था क नंदी नीलकंड का निकट मित्र था, सबसे महातपूर्ण बात ये थी को एक इस्तर दिमाग वाला वेक्ति था, यदि वो उसे कहीं जाने के लिए कह रहा था, तो अवश्य कोई महातपूर्ण बात होगी, भगीरत नंदी के पीछे चला गया, भगीरत अपने आश्चरे को अपने लंबे वालों को जूड़ा बना रखा था, उसकी हिरन जैसी आखे थी, गालों की हड़िया उबरी होई थी, चेहरा बेदाग था और अपने दूबले पतले शरीर पर उसने कलफ लगी सफेद धोती लपेट रखे थी, साथ ही वो एक दूधिया रंग का अंगवस्त स्क्रम भी कंदे पर डाले हुए था, उसके चेहरे के भाव ऐसे थे, जैसे उसने अपने जीवन में बहुत दुख जहले थे, कौन हो तुम, मैं दिवोदास हूं, यहां के ब्रंगा वालों का प्रधान, भगीरत ने दान पीस्ते हुए कहा, सेना पती ने तुम सब की जन ब लेने से सेना पती के जीवन की रक्षा हो जाएगी? नहीं, जीवन की रक्षा नहीं होगी, मैं जानता हूँ, उन्होंने अटल विश्वास से मेरे समूचे कबीले की रक्षा की है, उन्होंने मेरी पत्नी और मेरे अजन में शिशु की रक्षा की है, यह उनका एक बहुत ब एक एक को समझे तुम दिवदास ने चुप्पी साद ली उसका चेहरा भाव शून्य था राजकुमार नंदी ने कहा पहले इनकी बात तो सुन ले भगीरत जुझलाते हुए भुन-बुनाया स्वर्ण का कोई अर्थ नहीं होता है राजकुमार दिवदास ने कहा हमारे राज प्रवतेश्वर एक वीर एवं समानिय वेक्ति हैं उनके लिए मैं अपनी वो प्रतिग्या तोड़ दूगा जो मैंने अपनी पूरवजों के नाम पर ली थी चाहे वो मेरी आत्मा को जीवन भर लानत देता रहें भगीरत ने तेवरी चढ़ाई मैं किसी अबरंगा को या अवशदी दूई या पेक्षित नहीं है लेकिन मैं आपको ये सेनपती प्रवतेश्वर के लिए दूगा आप वैद इससे कहिए कि उनकी कनपटी और नासा पुटों में इसे लगा दे वे जीवित रहेंगे भगीरत ने एक छोटे से रेशम की थैली को संदेह की ने कहा उनकी कनपटी और नासा पुटों पर लगा दे बस संभावतिया इससे उनकी जान बच जाए आयरुवती ने अपनी तेवरी चड़ाई देवी आयरुवती प्रयास करने में हानी ही क्या है भगीरत ने कहा आयरुवती ने उस थैली को खोल तो उसमें एक रक्तिम पहले कभी नहीं देखी थी उसने उस लेप को सूंगा और ततकाल ही भगीरत की और हैरानी से देखा आपको ये कहां से मिली उससे कोई अंतर नहीं पड़ता क्रिप्या इसका प्रयोग करें आयरुवती टक्टकी लगा कर भगीरत को देखती रही उनके मन में सैक्ड़ो प् प्रवतेश्वर ने धीमे से अपने आखे खोली और उसकी स्वास आस्थिर थी मित्र शिव ने धीरे से कहा प्रभू उठने का प्रयास करते हुए प्रवतेश्वर भी फुसपुसाया नहीं उठिये मत प्रवतेश्वर को हलके से लिटाते हुए शिव ने कहा आपको आराम क्या आवशक्ता है आप सशक्त नित्रत्व करने वाले हैं लेकिन उतने भी शक्तिशारी नहीं परवतेश्वर फीकी सी मुस्कान मुस्कुराया शिव जानता था वो प्रश्ण जो सेनपती के मन में सबसे पहले आएगा सभी ब्रंगा वाले सुरक्षित हैं आपने आसाधारा सिध हमक रहा था उनका कोई बहुत ही भयाना कर्मकान चल रहा था उसके बारे में मत सोचे मित्र इस समय आपको आराम करने के आवशक्ता है आईर्वती ने कठोर आदेश दिया है कि कोई विग्ण ना डाला जाए मैं आपको एकांत मैं केला चोड़ दूँगा आप भर बाहर थी वो दोड़ते हुए उने भाई की बाहा में समा गई क्या वे ठीक है हां मगीरत ने कहा आनंद मैं ने कुरुद द्रश्टी से देखा वो कौन हरामी है जिसने यह किया मुझे आशा है कि तुमने उस कुत्ते को मार दिया होगा हम लोग पर्वतेश्वर को निर बचा लिए ब्रंगा वालों की पहले वे उन्हें जान से मारते हैं और फिर उनकी जान बचाने के लिए औशदी देते हैं क्या उनके पागलपन के कोई सीमा नहीं है वो औशदी उनके प्रधान दिवोदास ने दी थी उसका काशी में आगमन कुछ घंटे पूर भी हुआ और तभी उसने इस घंटना के बारे में सुना बहुत दयालू प्रतीत होता है आनंदमई ब्रंगा के प्रधान में रुची नहीं रखती थी क्या परवतिश्वर जाग गए हैं हाँ प्रभु नीलकंठ उनसे मिल चुके हैं अब वे पुना सो गए हैं और खत्रे से बाहर है तुम चिंता मत करो आनंदमई ने सहमती में सिर्ह लाया उसकी आखे नम थी और वैसे भगीरत ने कहा मैं भी अपने घावों से स्वस्थ हो चुका हूं आनंदमई खिलकिला कर हस पड़ी मुझे शमा करना मेरे भाई मुझे तुमसे पूछना चाहिए था भगीरत ने एक न करने दोड़ा आनंदमई ने अपने छोटे भाई को खीच कर अपनी वाहों में भर लिया जाओ भगीरत ने कहा उनको देखकर तुम्हें संभवतेयर आहत मिलेगी आनंदमई ने सहमती में सिर्ह लाया जैसे वह प्रवतेश्वर के कख्ष में गई आयुरवती तभी दूसर प्रभू सदेव ही शांत प्रतीत होते थे अभी वेस नहीं हीन लगे क्रोधित क्या बात है प्रभू भगीरत ने चिंतित होकर पूछा मेरे प्रश्णिका उत्तर देराजकुमार आपने वो औशदी कहां से प्राप्त की ब्रंगा वालों से शिव ने कठोरता से भगीरत की आँखों में देखा भगीरत अनुमान लगा सकता था कि निलकंट को उसके शब्दों पर विश्वास करने में समस्या रही थी मैं जूट नहीं कह रहा हूं प्रभू भगीरत ने कहा फिर मैं जूट क्यों बोलू इस औशदी ने सेनपती के जीवन की रक्षा की है शिव संजीवनी औशदी के साथ समस्या यह है कि वह बहुत तेजी से खराब हो जाती है जब तक कि उसे किसी जीवित संजीवनी व्रक्ष से ताजा ताजा ना बना लिया गया हो इसका उपयोग नहीं किया जा सकता यह औशदी स्थिर की हुई थी वह एक मिश्रण के रूप में थी हम उसका उपयोग कर सकते थे मुझे शमा करें देवी आयरपती किन्तु मैं अभी समस्या नहीं समझ पाया केवल एक तत्व है एक विशेश व्रक्ष की चूण की हुई लकड़ी जो संजीवनी के साथ मिश्रित हो सकती है और उसे इस्थिर बनाया रखती है पर वो व्र प्रणगा के प्रधान दिवदास से मिली थी मैं अयोध्या की सौगंद खाकर कहता हूं मैं अपनी प्यारी बहन की सौगंद खाकर कहता हूं मेरा नागाओं से कोई लेना देना नहीं है शिव लगातार भगीरत को घूरे जा रहा था मैं दिवदास से मिलना चाहता हूं प् प्रप्या दिवोदास को बुलाएं शिव ने कहा मुझे पता चला है प्रभू की समराथ अथितिक्व ने पहले से ही दिवोदास को कल प्राता आपकी सेवा में उपस्तित होने का आदेश दे दिया है शिव ने भगीरत को गूरा उसके आँखे थोड़ी संकुचित हुई मैं दिवोदास के यहां आने का प्रबंद अभी इसी समय करता हूं प्रभू भवीरत ने कहा और कक्षित से बाहर के और दोड़ पड़ा प्रवतेश्वर की शया के निकट आनंद मैं चुपचाब बैठी थी सेनपती गहरी नींद में थे स्वास धीमे धीमे चल रही थी राज कैसे किसी सहज प्रवर्ति से चालित हो प्रवतेश्वर ने अपना हाथ खेच लिया वो नींद में कुछ बुदबुदाया उसका स्वर स्पष्ट नहीं था कि आनंद मैं के कानों तक पहुँच सके वो सामने की और जुकी मैं अपनी प्रतिग्या कभी नहीं चोड़ी प्रवतेश्वर एक बार फिर अपने ब्रह्मचारे की प्रतिग्या को दोहरा रहा था मैं कभी नहीं तोड़ूँगा अपनी प्रतिग्या आनंद में मुस्कुराई हम देखेंगे प्रभू ततकाल ही जुक कर निलकंट के पाउँ छूते हुए दिवदास पुला आयुश्मान भवदिवदास शिव ने उसे लंबी आयू का आशिरवात देते हुए कहा आप से मिलने का इतना बड़ा सम्मान मुझे मिला है प्रभू हमारे बुरे दिन बीद गए आप तो हमारी सारी समस्याओं का समधान कर देंगे हम अपने घर जा सकते हैं घर जाना चा ब्रंगा मेरी आत्मा है प्रभू यदि महामारी नहीं फैली होती तो मैं अपने देश को कभी नहीं छोड़ता शिव ने तेवरी चड़ाई उस बिंदू पर आने से पहले जो उसकी चिंता का विश्य था तुम्हें एक अच्छे विक्ति हो दिवदास तुमने मेरे मित्र क जान बचाई है यहां तक कि अपना जीवन खत्रे में डाला यह तो सम्मान की बात थी प्रभू वहां जो कुछ भी हुआ मुझे पता है सेनापती परवतेश्वय ने मेरे कभीले के लोगों की अटल मृत्यू से रक्षा की है हमें उनके लिए कुछ तो करना ही था और इसके गया मुझे उत्तर दो दिवदास शिव ने धीमे से पूछा प्रभू मैं जानता हूं कि वो आफशदी केवल नागाओ दोरा बनाई जा सकती है प्रश्ण यह है दिवदास कि तुम उस तक पहुंचे कैसे दिवदास निलकंट को जूट नहीं बोलना चाहता था फिर भी व नहीं जानता कि मैं ऐसा कर सकता हूं या नहीं मेरे कभीले वालों को प्रतेएक वर्श इस आवशदी की आवशदी की आवशदी पड़ती है कुछ दिनों की देरी से कैसी अव्यवस्ता फैल जाती है वो तो आपने देखा ही है वे सब इसके आभाव में मर जाएंगे कभी औशदी के अभाव में तुम्हारे कभीले का कोई विवक्ति मरने नहीं दिया जाएगा दिवदास जिजका फिर निलकंठ से जुड़ी दंतकता में उसके आस्था ने उसे अंजान भै को जीत लिया मैं किसी नागा से कभी नहीं मिला प्रभू हम में से अनेग लोग ऐसा मानते हैं कि उन्होंने ब्रंगा राजे को शापित किया हुआ है हमारे देश में प्रतेक वर्ष ग्रिश मृतों में निरफवाद महामारी फैलती है एक मात्र आउशदी जो हमारे जीवन की रक्षा करती है वह वही आउशदी है जो नागा लोग हमें देते हैं राजा अंधक है वह एक धर्मात्मा राजा है प्रभू यहां तक कि हम जैसे कुछ लोग जो वहां से बच निकले हैं और ब्रंगा के बाहर श्रणरार्थी बने हुए हैं हमारे राजा उन्हें भी जीवन यापन करने के लिए स्वर्ण देकर सहायता करते हैं हम प्रतेक वर्ष यह मात्र ऐसे विक्ति हैं जो नागाओं से सवदा करते हैं मेरी सूचना के अनुसार वे स्वयम और कुछ उनके विश्वासी सलाकार है प्रभू कोई अन्य नहीं मेरे शुशू के जन्मे के बाद हम ब्रंगा राजी के लिए रवाना होंगे मेरे साथ तुम्हें चलना होगा प्रभू दिवदास चौकर चीख पड़ा हम अपनी भूमी पर अबरंगा लोगों को नहीं ले जा सकते हमारे रहसे हमारी सीमा के अंदर ही रहने चाहिए मेरे कबीले का भावशिदाओं पर है मेरी जन्मे भूमी का भावशिदाओं पर है ये तुमसे तुम्हारे कबीले ये भारत वर्ष के बारे में हमें नागाओं को ढूरना ही होगा दिवदास ने शीव पर एक गहरी दृष्ट जाली वो तूटा हुआ और चक्राया सा था मेरा विश्वास है कि मैं सहायता कर सकता हूं शीव ने कहा क्या ये जीवन जीने योग्य है प्रतेक वर्ष हरताशा कि हद तक आउशदियों के लिए भीक मागना ये भी ना जानते हुए कि तुम्हारे कबीले को क्या बीमारी है हमें इस समस्या का समधान करना है मैं ये कर सकता हूं लेकिन तुम्हारी सहायता के बिना नहीं प्रभू दिवदास सोचो मैंने सुना है कि मोर के रक्त के कई अन तो फिर मुझे अपने राज्य में ले चलो हम तुम्हारे प्रजा को और ब्रंगा की भूमी को नागाओं के चंगुल से मुक्त करा देंगे ठीक है प्रभू मैं सोगंद खाकर कहता हूं कि मेरा नागाओं से कोई लेना देना नहीं है प्रभू भगीरत ने कहा उसका सिर ज आउशदी की उपस्थिती से मैं विचलित हो गया था नंदी ने पहले ही मुझे बता दिया था मुझे पता चल चुका है कि आप कैसे आउशदी तक पहुचे थे मुझे शमा करें जो मैंने आप पर संदेह किया प्रभू भगीरत रो पड़ा आपको छमा मांगनी के आउश ने महार्शी ब्रगू के चरणों को इसपर्श करते हुए कहा मुझे अब आग्या दे आउश्मान भव पुत्री ब्रगू ने हलके से मुस्कराते हुए कहा मेलुहा की राजधानी देवगिरी में एकांध प्रिये महार्शी के अचानक आगमन पर कनकला अचंभित थी लेक एक पत्थर की शया के जिस पर अभी महार्शी बैठे हुए थे कोई अन्यवस्तु वहां नहीं थी पहाड़ों की कष्टकारी ठंड और नम वातावरान जैसी अनुरूपता देने के लिए जमीन और दिवारों पर ठंडे जलका छिड़काव किया गया था सभी खड़कियों पर मोटे मोटे परदे डालकर सूरी के प्रकाश को मध्यम कर दिया गया था फलों से भरी हुई एक टोकरी उस कक्ष में रग दी गई थी महार्शी मात्र उसी का भोजन करते थे और सबसे महात्वपूर्ण भगवान ब्रह्मा की एक मोर्ती कक्षी की एक दीवार के कोने में उत्तर दिशा में थापित कर दी गई थी महार्शी भ्रगु ने कनकला के वहां से चले जाने के प्रतिक्षा की और फिर वे अपने शांत सुम्धुर स्वर में दक्ष से बात करने के लिए मुड़ गये क्या आप निशित रुप से ये कह सकते हैं राजन दक्ष धरती पर ब के कारण कई राजा राश्रक्रहटी अपने धर्म बुला देते हैं पर मैं आपसे आशा करता हूं कि आप पुत्री मोह में अतिधिक अनुरागी होकर भी राश्रक्रहटी अपने कर्तव्यों को नहीं बूलाएंगए नहीं मुनिवर सती मेरे लिए इस दुनिया में सबसे मह महात्पूर्ण हैं लेकिन मैं अपने देहे के लिए अपने कर्तव्यों को नहीं भूलूंगा अति उत्तम राजन यही कारण था कि मैंने आपके समराड मैं जानता हूं मुनिवर यह से अधी कुछ हैं भारत से अधी कुछ भी हतरों नहीं करेंगे कि आपके दामाद इतने मुद्धिमान हैं कि जब वे उसे देखेंगे तो प्रश्ट नहीं पूछेंगे नहीं मुनिवर वे मेरी पुत्री से प्रेम करते हैं वे भारत से प्रेम करते हैं वे उद्देश को हानी पहुचाने वाला कोई कार्य नहीं करेंगे वासुदेवों ने उन्हें प्रभावित करना प्रारंब कर दिया है राजन दक्ष इस्तब्द रहें गया कि उसे कोई शब्द सूजा ही नहीं भ्रगु ने अनुभव किया कि इस वार्ता को आगे बढ़ाने का कोई लाब नहीं नहीं तार्थों को समझने के लिए दक्ष सरल मना थे उन्हें उस धेय के लिए स्वयम ही संगर्ष करना होगा यदि आपका मत यही है तो फिर कार्य को आगे बढ़ाएं महार्शी ने कहा लेकिन आप किसी भी प्रशने का उतर नहीं देंगे कि वे कहां से आएं किसी को भी नहीं ये स्पष्ट है न दक्ष ने सहमती में सिरह लाया वो महार्शी भ्रगु के शिव एवं वासुदेवों से जुड़े उस कथन से अभी भी स्थब्ध थे अपनी पुत्री को भी नहीं राजन भ्रगु ने कहा जैसी आपके आगया मुनिवर भ्रगु ने सिरह लाया उन्होंने गहरी स्वास ली ये उन्हें परिशान कर रहा था दक्ष को अपनी विरासत की रक्षा करने के लिए कड़ा संगर्श करना पड़ा ये आवश्यम भावी था भ्रगु का मानना था कि भारत का भविशी ही दाओं पर था वैसे किसी भी हालत में डरने वाली कोई बात नहीं है मुनिवर दक्ष ने चतुराई से कहा जैसा वो स्वयम महसूस नहीं कर रहा था ब्रहस्पती के साथ चाहे जो भी हुआ हो गोपनियता सुरक्षित है वो सैकड़ो वर्षो तक जीवित रहेगा भारत सम्रद्ध होता रहेगा और विश्व पर साशन करता रहेगा ब्रहस्पती मूर्ख था भ्रगु ने कहा उसका स्वर तीखा हो रहा था वस्तुता इससे भी हदिक कहा जाए तो संभवताया वो देश द्रोही था दक्ष ने कुछ नहीं कहा सदयव की तरह वो ब्रगु के रोध से भेवीत था ब्रगु शान्त हो गया मैं विश्वास नहीं कर सकता कि मैं अपनी शिश्या तारा का उसे विवाह तक करने का मन बनालिया था उस बेचारी बच्ची का जीवन बरबाद हो गया होता मैं आशा करता हूं कि वो सुरक्षित ओर प्रसंद है वो सुरक्षित हैं मैंने उसे प्रभुरूद्र के देश में रखा है उन में से कुछ लोग मेरे परती सचे बने रहे किनतो प्रसंदता की जहां तक बात है भ्रग ने थकावर्ट से अपना सिर हिलाया वो अभी भी उससे प्रेम करती है मुर्कतावश हाँ तब भी जब वो जीवित नहीं है ब्रहस्पती के संबंध में बात करने का कोई अर्थ नहीं है दक्ष ने कहा अनुमती देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद मुनिवर हर्दय की गहराई से मेरा बहुत बहुत धन्यवाद ब्रगु ने सिर हिलाया और नीचे जुकते पे फुसफुसा कर कहा सावधानी बरते राजन युद्ध अभी समाप्त नहीं हुआ है ये ना सोचे कि आप एक मात्र ऐसे हैं जो निलकंट का उप्योब कर सकते हैं खड़े हुए थे वे बहुत उत्साहिद नहीं थे जबसे निलकंट ने उस नगर को अपना आस्थाई निवास बनाया था तबसे निरंतर उनका नगर आकरशन का केंद्र बना हुआ था जिसके कारण अब उन्हें आदत सी पड़ चुकी थी काशी के कूटनी दग्यों के लिए वो एक व्यस्त दिन था दिलीप का आगमन प्राताकाल ही हुआ था स्वधीप के समराट के लिए सभी मान किये सिष्टाचारों का पालन किया गया था उसी के अंतरगत राजिसी प्रांगण के ऊपर एकल श्वेत पताका जिस पर नव चंद्र बना हुआ था उसे लगा दिया गया था अब भारत के समराट दक्ष के प्रतिक्षा कर रहे थे शिष्टाचार प्रकरिया बहुत जटिल थी अंतता ये निर्णे ले आ गया कि लाल सूर्यवंशी पताका राजिसी प्रांगण के सबसे उच्चस्थ इस्थान पर लगाई जानी चाहिए आखिरकाल नीलकंठ ने दक्ष को भारत का समराट घोशित कर दिया था दिलेप की सम्वेदन शीर्ता का समान करते हुए काशी के शिष्टाचार अधिकारियों ने चंद्रवंशी पताका को भी प्रांगण में सूर्यवंशी पताका से थोड़ा नीचे की और लगा दिया था शिवकों निस्वंदे इन समारोहों से कोई लेन देना नहीं था वो नदी के उस पार बने आस्थाई नौका घार्ट के मजदूरों में रुची ले रहा था जहां दिवोदास के नेतरत्व में ब्रंगा के लोग पिछले तीन महीने से जी जान से काम में जुटे हुए थे गंगा की लहराती धारा के पूर्वी हिस्से में निवास ना करने के अंधविश्वास के कारण वो इस्थान ब्रंगा लोगों के काम करने के लिए प्राक्रतिक रूप से सरवाधिक सुरक्षित था वो एक विशेश प्रकार के जल्पोत का निर्मान कर रहे थे जो ब्रंगा के नदी के आरपार बनाए गए विशालकाय द्वारों को पार कर उनकी भूमी में प्रवेश कर सकता था शिव इसकी कलपना नहीं कर सकता था कि गंगा जैसी चोड़ी नदी के आरपार कैसे बांध बनाया जा सकता है लेकिन दिवधास ने कहा था कि उन विशेश प्रकार के जल्पोतों क्या उशकता होंगी शिव को याद था कि शंशेई अथिथिक्व ने ब्रंगा वालों की इस योजना का विरोध किया था उसने कहा था मात्र इसलिए कि आप कलपना नहीं कर सकते इसका ये अर्थ नहीं कि वो अस्तित्व में नहीं है लेकिन अतितिक्व ने इस कारे के लिए ब्रंगा वालों को पूरवी घाट पर राजभवन या उनके मैदानों का उप्योग कर लेने से मना कर दिया था इसलिए ब्रंगा वाले एक खतरनाक हाल ही में सूखे नदी के तट पर काम कर रहे थे दिवदास ने निलकंट को जैसे ही वचन दिया कि वो उनके साथ ब्रंगा देश को जाएगा ठीक उसी के दूसरे दिन से कारे आरंब कर दिया गया दिवदास अपने वचन का पका है वो एक नेक आदमे है अंतता दक्ष के जलियान के घाट पर रुखने की आहट ने शिव को फिर वर्तमान में लाकर खड़ा किया था उन्होंने देखा कि सीड़ियों को रसी वाली गिर्री से नीचे किया जा रहा था राजिस्ती सिटाचार आदी के बारे में सोचे बिना ही दक्ष त्वरित गती से मार्क पर उद्रा और भागता सा शिव की ओर बढ़ा उसने जुक कर अभिवादन किया और हाफते हो पूछा पुत्र हुआ है प्रभू भारत के समराट का स्वागत करने के लिए शिव उठ खड़ा हुआ उसने एक आपचारी नमस्ते किया और मुस्कुराता हुआ बोला हमें भी पता नहीं है महराज जन्मी की बेला कल तक ही आपाएगी ओ अती सुन्दर तब फिर मुझे देरी नहीं हुई मैं बहुत डरा हुआ था कि आनंद भरा दिन नहीं देख पाऊंगा शिव ठाहा का मारकर हस पड़ा ये कहना बहुत कठिन था कि कौन अधिक रोमाचित था पिता या पिता महा आपको पुर्णा देखकर बहुत प्रसनता हो रही है पूर्वक जी अपनी कूर्शी से उठकर उस अंधे वेक्ति के पाऊंच होने के लिए जुकते हुए शिव ने कहा बलकि उन्होंने विकर्म से आशिरवात की इच्छा भी प्रकट कर दी थी पूर्वक समराठ दक्ष के काफिले के साथ काशिया हुआ था वो ततकाल पीछे हड़ गया जैसे उसे इंद्रिय अबोध हो गया हो कि शिव क्या करने वाले थे नहीं नहीं प्रभू आप नील हुए शिव ने कहना जली रखा आप मुझसे बड़े हैं आशिरवात प्राप्त करने के अधिकार से आप मुझे बंचित नहीं कर सकते अता आप कृपया शिगरता करे इतनी देर जुके रहने से मेरी पीठ में दर्द होने लगा है शिव के सिर पर अपना हाथ रखते हुए पूरवक हास पड़ा आपको कोई इंकार नहीं कर सकता है अधितुया आईश्मान भव दिरगायू होने का आशिरवात पाशिव संतुष्ठ खड़ा हो गया तो अब आप अपने पुत्र के साथ समय बिताना चाहते हैं जी हाँ प्रभू किन्तु हम एक बहुत ही संकट पू मौहें उठी अपने हाथ से संकेत देते हुए कि वो उसकी सुरक्षा करेगा द्रप को भी मुस्कुराया मिरे बेटे ऐसा मत समझो कि मुझे इंद्रिय बोध नहीं कि तुम क्या कह रहे हो पूरवक ने कहा चाहे मैं अंधा हूँ लेकिन तुमने मेरा हाथ पकड़कर ही तल राजित बान दबा दिया था किन्तु आज उतमें फिर से वही उत्साह जलकने लगा था आप अपने पुत्र को भूल जाए पूरवक जी शिव ने कहा आपको अपना अंगरक्षक बनाकर मुझे अती प्रसंदता होगी मुझे डर लग रहा है शिव अपनी कक्ष में सती शय मेरे कहने का ये अर्थ नहीं था शिव निकट आया और मुस्कुराया मेज पर थाली रखने के बाद उसने सती के मुख पर लाट से हाथ फैरा मैं जानता हूँ मैंने हट की है कि आयरुवती ही प्रसंदता करें वो विश्व में सबसे अच्छी वैद्ध है कुछ भी बुरा नहीं होगा लेकिन यदि ये बच्चा भी म्रत पैदा हुआ तो यदि मेरे विगत पाप हमारे बेचारे शिशु को प्रवावित करें तो विगत पाप जैसा कुछ भी नहीं होता है सती केवल एक ही जीवन होता है एक ही सत्य होता है इसके अत्रिक्त बाकि सब बस सिध्धा उस सिध्धान्त को मानो जो शांती देता है और जो अस्विकारों को पीड़ा देता है ऐसे सिध्धान्त पर क्यों विश्वास करो जो दुख दे तुमने अपनी और अपने शिशु की दिखभाल करने के लिए वो सब कुछ किया है जो किया जाता है अब आस्था रखो सती पूरवभासों की परचाई जिल मिला रही थी जो से अनबूत हुई थी शिव ने सती के मुख पर पुना हाथ फेरा प्रियो मिरा विश्वास करो तुम्हारी ये चिंता तुम्हें कोई साहता नहीं देगी सकारात्मक और सुकारी सोचो हमारे बच्चे के लिए सबसे अच् पैदा होगी अरे हाँ इसके बारे में तो मैं भूली गई थी सती मुस्कुराई लेकिन मुझे पता नहीं क्यों ऐसा अनुभाव हो रहा है कि बेटा होगा नहीं शिव हसा सती भी सात में हसी और उसने शिव के हाथों से अपना मुख सटा दिया शिव ने रोटी तोड़कर उसे थोड़ी सी सबजी में लपेटा और कौर सती को खिलाते हुए पूछा क्या नमक ठीक है क्या सचमुझ पूर्व जीवन के पाप होते हैं शिव ने पूछा नीलकंट काशी विश्वनात मंदिर में थे उनके सामने वासुदेव पंडित बैठे हुए थे मंदिर के स्तं उपर तब तक विश्वास नहीं करता जब तक कि उसका प्रमार ना देख लो मेरे विशार से बिना प्रमार वाले सिधानतों में से ंसिधानतों को मानना चाहिए जो हमें शान्ती ब्रदान करते हैं इसे कोई अंतर नहीं पढ़ता कि वो सिध्धान सत्य है या नहीं ये सुखी जीवन जीने के लिए एक बहुत अच्छी रणनीती है इसमें कोई संदे नहीं है शिव ने पंडित के और भी कुछ बोलने के प्रतिक्षा की जब ये नहीं बोले तो शिव ने पुना कहा आपने मेरे प्रशने का उत्तर अभी भी नहीं दिया क्या सचमुझ ही पूर्व जीवन के पाप होते हैं जिनके लिए हम इस जीवन में दुख पाते हैं मैंने आपके इस प्रशने का उत्तर नहीं दिया यह यह लोग मातर प्रतिभावान लेखक हैं यह कोई महांदार्शनिक पंडित प्रतियुत्तर में मुस्कुराया पुना मेरे पास उत्तर नहीं है शिव्ठ हाका मार कर हस पड़ा वो भूल गया था कि पंडित उसके मन की सोची होई बात को सुन सकता था और वो भी पंडित के लिग्ट मुस्कुराया चे निश्चिति सिद्धांत नहीं है यह एक तथ हैं जिस प्रकार प्रकाश आपको देखने में सहायता करता है उसी तरह रेडियो तरंगये आपको सुनने में सहायता करती हैं यह भी सच है कि सारी वानावजाती प्रकाश के गुड़ों को देख सकती है किन्तु अधिकतर लोग रेडियो तरंगों को सुन नहीं पाते हम लोग सुनने के लिए ध्वनी तरंगों पर निर्भर करते हैं ध्वनी तरंगे हवा में तुलनात्मक दृष्टी से कम गत अब वो समझ गया था किसके पीछे क्या विग्यान है यह बहुत ही मनुरंजक है तो फिर आप ऐसे मशीन का लिमार क्यों नहीं करते जो रेडियो तरंगों की ध्वनी तरंगों में बदल सके यह कठीन प्रशन है अभी तंग हम इसमें सफल नहीं हो पाए हैं किन्तु हम भागी की कोई बात नहीं है आप जन्म जाथ ही विशेश हैं शिब ने तियोरी चड़ा ले मैं ऐसा नहीं समझता वैसे भी एक ऐसे काम करता है आप रेडियो तरंगों की सुन पाते हैं मैं सभी लोगों के मन की बाते क्यों नहीं सुन सकता अपने मन की बात को इस पष्ट रूप से रेडियो तरंगों के रूप में प्रसारित करने में भी प्रियास के आशकता होती है कई लोग अंजाने में बिना प्रसिक्षन के ही कर लेते हैं किन्तु रेडियो तरंगों को पकड़ना और दूसरे के मन की बात को पढ़ना ये पूरी तरह से भिन होता है ये सरल न दूसरे वासुदेवों के मन की बात को पकड़ने और वापस मेरी बात उन तक प्रसारित करने में ये सहायक होता है। आपके कहने का अर्थ है कि अन्य वासुदेव सदयव हमारी बाते सुनते रहते हैं पंडी जी। हाँ, जो भी हमारे मध्य हो रहे है वारतलाप को सुनना च चाहें शिव के तेवरियां चड़ गई पंडी जो कह रहे थे यदि वह सच था तो वह पूरे भारत वर्ष में किसी भी मंदिर के किसी भी वासुदेव से बात कर सकता था मगत के वासुदेव पंडित कृपा कर ये बताएं कि आपके ये कहने का क्या आर्थ है कि लोग बुरा ठाहा का सुना ऐसा प्रतीत हुआ कि वह स्वर थोड़ी दूर से आ रहा था मगत के नरसिंग मंदिर के वासुदेव ने कहा आप अत्यधिक प्रतिभावान और चतुर हैं प्रभु नीलकंट शिव मुस्कुराया हे महान वासुदेव मुझे इस खुशामत के बजाए आपक बहुत ही उत्तम सोच थी उसका मेरे प्रशन से क्या लेना देना है मैंने पूछा था कि लोगों को बुराई से आ सकती क्यों रखनी चाहिए इसका लेना देना है इसका उससे पोड़ताया लेना देना है हम सब में एक विश्वर है इसका इस पर शुरूप से उपसिध्धा सबस्द्धर्ण के अवशकता होती है इता विचार करें हर हर महादेव इसका उपसद्धांथ क्या है गधन को क्या संतुलिक करता है शिव ने तेऊरी चड़ा ली एक विचार उसके मन में उभरा उसे वो पसंद नहीं आया अयोध्या के वासुदेव ने शिव से आग्रह किया अपने विचारों को आने से नरों के मित्र उन्मुक्त प्रवाही सत्य को पहचानने का एक मातर उपाय है शिव ने मुँ बनाया लेकिन ये सत्य नहीं हो सकता सत्य को पसंद करना आवश्यक नहीं होता है इसे मातर बूला जाता है आप इसे बूले सत्य आपको पीड़ा दे सकता है किन्तु वो आपको मुक्त कर देगा लेकिन मैं नहीं मान सकता सत्य किस्ती को विश्वास करने के लिए कहता नहीं है वो मात्र अस्तित्व में रहता है मुझे बताए कि आप क्या सोचते है हम में से प्रतेक में एक ईश्वर का वास है उसका उपसिधान्त क्या है? हम में से प्रतेक में बुराई भी है बिल्कुल सही हम में से प्रतेक में एक वीश्वर है और हम में से प्रतेक में एक दुष्ट है अच्छाय और बुराई का सचा युद्ध तो अपने अंदर ही लड़ा जाता है और बड़ी बुराई हमारे अंदर छिपी बुराई से संबंध बना लेती है यही कारण है कि लोग बुराई से अनुरक्त होते है मेरा ऐसा विश्वास है कि जब आप हमारे इस काल की सबसे बड़ी बुराई को खोज लेंगे तब आपको इस व्याक्या की आवशक्ता नहीं रह जाएगी कि बुराई आखिर इतनी गहराई से हमसे जुड़ी है अपने सामने उपसित पंडित को शिव ने टक्टकी लगा कर देखा इस वारतलाप ने उसे हिला कर रख दिया था उसका कार एकिवल बुराई को खोजने तक ही सीमित नहीं था संभवतया वो तुलनात्मक दृष्टी से सरल होता आखिर वो कैसे बुराई के प्रती आसकती से लोगों को मुक्ती दिलवा सकेगा आपको सभी प्रश्णों के उत्तर अभी के अभी प्राप्त करने के आवशकता नहीं है मित्र काशी के वासुदेव ने कहा शिव हौले से मुस्कुराया वो असहज था उसके बाद उसने दूर से आता एक स्वर सुना जिसे वो पहचान नहीं सका एक प्रभाव शाली स्वर जिसे सुनकर ऐसा प्रतीत हुआ कि कभी तेजस्वी रहा होगा तेजस्वी फिर भी प्रशांत और शदी निसंदे काशी के पंडित ने कहा और शीगरता से उठ खड़ा हुआ वो एक रिश्मी थैले थामे शीखरी वापस आ गया शिव की तेउरियां चड़ गई अपनी पत्नी के पेट पर इसे लगा देना मित्र काशी के पंडित ने कहा आपका बच्चा जन में से ही तंदुरुष्ट एमम शक्तिशाली होगा ये क्या है इसकी पहचान का कोई माहत्व नहीं है माहत्वपूर्ण ये है कि ये प्रभावकारी सिद्ध होगी शिव ने उस थैली को खोला उसके अंदर गाढ़ा रक्तिम भूरे रंग का लेप था धनिवाद यदि ये मेरे बच्चे की सुरक्षा सुनिश्चित करता है तो मैं आपका सदा भारी रहूँगा वो स्वर जिसे शिव पहचान नहीं सका था वो स्वर जिसने काशी के पंडित को आदेश दिया था बोला आपको करतक गिता प्रकट करने की कोई आवशकता नहीं है प्रभु नीलकर्ट आपके किसी भी काम आना हमारा करतव और हमारा सम्मान है जै गुरु विश्वामित्र जै गुरु वशिष्ट शिव खिड़की के पास खड़ा था राजभवन की उस उची देवार से वो भीड़ भरे नगर और उससे दूर चोड़े पवित्र मारकों को देख पा रहा था उसी के किनारे ब्रह्म घाट के निकट वो व्रहत विश्वनात मंदिर खड़ा था शिव उसे टक-टकी बांधे देख रहा था उसके दोनों हाथ प्रात्ना करने की मुद्रा में जुड़े होए थे भगवान डुद्र मेरे बच्चे की रक्षा करें कृपा करें कुछ भी अघटे तना घटे उसने हलके से खासनी की ध्वनी सुनी तो पीछे मुड़ा भारत का सबसे महातपूर्ण वेक्ति सती एवं शिव के बच्चे का समाचार सुनने के लिए सांस रोके प्रतिक्षा कर रहा था दक्ष घबराहाट में व्यगर हो रहा था वो बहुँद डरा हुआ था देख रहे थे पिछले तीन महीनों में स्वस्थ हो चका परवतेश्वर उसी कक्ष के एक कोने में खड़ा था राजा अथित्यक्व कक्ष में एक छोड से दूसरी छोड तक चहल कदमी कर रहे थे वे इस बात से दुखी थे कि नीलकंटी की प्रथम संतान के प्रसव का उत्तरदाईत वो उनके वैद्यों को नहीं दिया गया था लेकिन शिव कोई जोखिम नहीं उठाना चाहता था केवल आहिर्वती ही देख भाल कर सकती थी शिव पीछे मुड़ा उसने नंदी को दीवार से सट कर देखा तो उसे अपनी आखों से संकेत किया जी प्रभू शिव के पास आते हुए नंदी ने पूछा मैं बहुत असहाय अनुभाव कर रहा हूँ मुझे घबराहाट हो रही है नंदी ततकाल कक्षे से भाग कर बाहर गया थोड़ी देर में वो वीर्भद्र के साथ वापस आ गया दोनों मित्र खड़के के निकट चले गए ये सच बहुत ही अच्छा है वीर्भद्र ने कहा सच में शिव ने पूछा वीर्भद्र ने चिलम जलाई और शिव को दी उसने गहरा कश्की जा हम शिव फुसफुसाया हाँ मुझे अभी भी घवराहट है वीर्भद्र ने हसना शुरू कर दिया आपको क्या लगता है क्या होगा लड़की लड़की सच में लड़की योद्धा नहीं हो सकती क्या बकवास करते हो सती को देखो वीर्भद्र ने सिरह लाया बात तो सही है और नाम कृतिका कृतिका आपको मेरे लिए ऐसा कुछ करने की कोई आवशक्ता नहीं है मित्र मैं तुमारे लिए नहीं कर रहा हूँ मूर्क शिव ने कहा यदि मुझे ऐसा करना होता तो मैं अपनी बेटी का नाम भद्र रखता समझे मैं ये कृतिका और सती के लिए कर रहा हूँ मेरी पत्नी के जीवन में कृतिका एक स्थर आधार रही है मैं उसकी प्रिशनसा करना चाहता हूँ वीर्भद्र मुस्कुराया वो एक भद्र मैला है है ना वो तो है तुम भागेशाली हो अरे भाई वो भी कम नहीं है मैं कोई बेकार पती थोड़े हूँ वास्तों में उसे और अच्छा पती मिल सकता था भद्र ने हासी हसी में शिव की कलाई पर थपकी दी और दोनों मित्रों ने ठाहा का लगाया शिव ने चिलम पुना वीरभद्र को वापस पकड़ा दी अचानक भीत्री कक्ष का दौर खुला आयर्वती भाग कर शिव के पास गई पुत्र हुआ है प्रभू एक बल्वान सुंदर और तेजस्वी बालक शिव ने आयर्वती को अपनी बाहों में उठा कर घुमा दिया और प्रसनता से हस पड़ा बालक भी चलेगा लजाती सकुचाती आयर्वती को नीचे उतार शिव आंतर कक्ष के और दौर पड़ा आयर्वती ने किसी और को उस कक्ष में जाने से मना कर दिया सती अपनी शिया पर लेटी हुई थी उसके निकट दो परिचारिकाएं घूम घूम कर काम कर रही थी सती का हाथ पकड़े हुए बगल में एक कुरसी पर कृतिका बैठी हुई थी शिव ने अब तक जितने नौजात शिशु देखे थे उन सबसे सुन्दर शिशु सिती के पास लेटा हुआ था सफेद कपड़े के एक छोटे से टुकड़े में उसे कस करला पेटा गया था और वो सो रहा था सती हलके से मुस्कुराई ये पुत्र है लगता है कि मैं जीत गई प्रियतम ये सच है शिव फुस्फुसाया वो अपने पुत्र को छूने से डर रहा था लेकिन मैं भी कुछ हारा नहीं सती हस पड़ी लेकिन शीगरी शान्त हो गई टाके पीड़ा दे रहे थे हम इसे क्या कहकर पुकारेंगे निश्चित ही इसे क्रितिका तो नहीं बुला सकते है हाँ उसका तो प्रेश्ट भी नहीं उड़ता सती की दासी मुस्कुराई क्रितिका तो इस्त्री का नाम होता है लेकिन मैं अभी तुमारे नाम पर ही इसका नाम रखना चाहता हूं क्रितिका शिव ने कहा मैं सहमद हूँ सती ने कहा लेकिन नाम होगा क्या शिव ने कुछ छड़ के लिए सोचा मिल गया हम लोग इसे कार्तिक बुलाएंगे अध्याए आठ अभिसार नरत्या जैसे ही जाने की अनुमते मिली दक्ष उस आंतरक कक्ष के और दौल पड़ा वीरिनी उसके पीछे पीछे थी पिता जी आपका पहला पौत्र सती धीमे से बोली दक्ष ने उत्तर नहीं दिया उसने धीमे से कार्तिक को उठाया और सती की जुझलाहट की परवाह किये बिना उस सफेद कपड़े को खोल कर शैया पर गिरा दिया जिससे उस शिशु को कसकर लपेटा गया था दक्ष ने उसे उपर उठा लिया और उलट पुलट करके देखने लगा वो अपने पौत्र की हर छवी को प्रशंसा भरी द्रश्टी से निहार रहा था भारत के समराट की आँखों में आसु धारा प्रवाह बह रहे थे शी बहुत ही सुन्दर है आत्यधिक सुन्दर है सती को तब आश्चर हुआ जब कार्थिक वीरिनी की बाहों में जाते ही शान्त हो गया रानी ने कार्थिक को उसी सफेद कपड़े पर रखा और पुनाह लपेट दिया फिर उसने उसे सती की बाहों में दे दिया उसका नन्ना ससिर सती के कंधे पर विश्राम कर रहा था कार किलकारी मार कर पुनास हो गया ऐसा प्रतीत हो रहा था कि जैसे दक्ष के आसुओं को बहने का कोई कारण मिल गया हो उसने शिव को कसकर आलिंगन बद्ध कर लिया मैं समस्त इतिहास में सरवाधिक प्रसंड वेक्ति हो प्रभू इतना प्रसंड जितना आज तक कोई नहीं हु कर दिया एक बार फिर से सब कुछ ठीक है वीरिनी ने दक्ष को भूरा उसकी आँखे संकुचित थी श्वास तेज थी उसने अपने दाथ पीसे लेकिन चुप रही दिवदास के आदमियों दौरा बनाये जा रहे हैं जल्पोत की प्रगति का परिक्षर करने के बाद भगी में मौत का सनाटा चाया हुआ था सनाटा इतना गहरा था कि उसने अपने पीछे हुई हलकी सी चर्मराहट को भी इस पश्ट सुन लिया था उदासींता जताते हुए आयुद्या का राजकुमार चलता रहा उसका हाथ तलवार पर था कान आहट पर कोई धीमे पक धरता थिल करने के लिए परियाब्त था वह अत्यधिक पीड़ा में हो सकता था लेकिन मृत नहीं कनखियों से भगीरत ने एक और आकरते देखी वह अपने दूसरे चाकु तक पहुचा लेकिन वह खत्रा तो दीवार के पास जागिरा था एक छोटी तलवार उसके सीने में भगीरत ने पूछा किसने भेजा है तुम्हें वह हमलावर्ट चुप रहा भगीरत ने चाकू को उस पेट के वेक्ति में मरोड दिया किसने उस वेक्ति के मुझ से अचानक ज्छाग निकलने लगा उस चूहे ने विश्खा लिया था वो कुछ सेकेंड में ही मर गया लानत है जुलाए हुए भगीरत ने कहा नंदी ने आयुद्या के राजकुमार को देखा उसने तलवार निकाली हुई थी और कोई भी नए हमले से दोचार होने के लिए सावधान था भगीरत ने सीर हिलाया और उठ खड़ा हुआ धनिवाद नंदी मैं भागिशाली था जो आप चिंतित हो रहे हैं कोई पिता अपने पुत्र के जीवन पर हमला नहीं करेगा मेरा अनुमान है कि मैं गलत था भगीरत ने सिर्ह लाया ये मेरे पिता नहीं थे कम से कम सीधे तौर पर तो नहीं ही सीधे तौर पर नहीं आपके कहने का क्या आर्थ है उनके पास हिम्मत नहीं हैं लेकिन वे इस बात को उजागर करते रहते हैं कि मैं उनके पक्ष में नहीं हूँ इस सपस्ट रूप से उनकी सभा में रहने वाले सिंगहासन के प्रतिद्वंदी दावेदारों को बढ़ावा मिलता है उन्हीं केवल इतना करना है कि मुझे इस समीकरन से बाहर निकाल फिकना है ऐसा प्रतिद कराएं जैसे कि मेरी मृतियों दुरगटना थी ये नंदी ने उन मृतक हमलावरों की और संकेत करते हुए कहा कभी भी दुरगटना की तरह नहीं दिखेगा मैं जानता हूँ इसका अर्थ केवल इतना ही है कि वे हताश हो रहे हैं क्यों? मेरे पिता का स्वास्त अच्छा नहीं है मेरे विचार से उनका सोचना है कि उनके पास समय नहीं है यदि मेरे जीवित रहते उनकी मृति हो जाती है तो मैं ही सिंगासन की बाग रोर समभा लूँगा नंदी ने सिरह लाया भगीरत ने नंदी को थप थपाया मैं आपका रिण हुमित्र सदैव के लिए करतग्य जब तक मैं जीवित हूँ नंदी मुस्कुराया और आप लंबी आयू तक जीवित रहेंगे राजकुमार जब तक मैं आपके आसपास हूँ आपको कुछ नहीं होगा आप पर जो भी हमला करेगा उसके और आपके बीच मैं खड़ा रहूँगा और आपको छुपाने के लिए मेरा शरीर ही काफी है अपनी भारी भरकम कमर पर मस्खरी करने के लिए नंदी के प्रयास पर भगीरत हज दिया क्या आपको किसी का नाम मिला? किसने उन्हें भेजा था? मैं नहीं जानता प्रभू भगीरत ने कहा इससे पहले कि मैं कुछ जान पाता वे मर चुके थे शिव ने आँ भरी म्रतदेह काशी पुलिस को सौप दी गई है भगीरत ने कहा लेकिन मुझे कोई आशा नहीं है कि वे कोई सुराख प्राप्त कर सकेंगे हम शिव के मूँ से निकला दूसरी बाए मेरे जीवन की रक्षा करने के लिए मैं आपका रिड़ी हू प्रभू मेरा कोई रिड़ नहीं है शिव ने कहा फिर नंदी के ओर मुड कर बुला धन्यवाद मित्र वो आप हैं जो इस आभार के पातर है नंदी नीचे जुका आपकी सेवा करना मेरे लिए सम्मान के बात है प्रभू शिव भगीरत की और वापस मुडा आप आनंद महीं से क्या कहेंगे भगीरत ने तेवरी चड़ाई कुछ नहीं मैं नहीं चाहता कि वो अनवश्चक परिशान हो मैं ठीक हूँ किसी को भी इस बार में जानने की कोई आवश्चकता नहीं है क्यों? क्योंकि मुझे विश्वास है कि मेरे पिता इसकी जाच करवाने का प्रयास भी नहीं करेंगे अने कुलीन इसे उनकी मौन स्विक्रती के रूप में देखेंगे वे मेरे उपर अधिक आक्रमक प्रहार करेंगे ना कि दुरगटना जैसे दिखने वाले प्रहार इस समचार के बाहर जाने से प्रतिदुन्दी दावेदार को सिवाए उकसाने के और कुछ नहीं होगा लगता है अनेक कुलीन आपके पीछे पड़े हैं राजसभा के आधे लोग मेरे पिता के संबंधी हैं प्रभू मैं सभी सोचते हैं कि सिंगाजर पर उनका अधिकार है शिव ने गहरी सांस ली जब तक आपके पिता यहां है आप अकेले मत रहिए और आप मेरे साथ ब्रंगा की यातरा पर आ रहे हैं जो यहां से बहुत दूर है भगीरत ने सहमती में सिरह लाया शिव ने भगीरत के कंधे पर थप थपाया सुनिश्चित करें कि आप स्वयम को जीवित रखेंगे आप मेरे लिए महातुपूर है भगीरत मुस्कुराया मैं आपके लिए जीवित रहने का प्रयास करूँगा प्रभू शिव धीमे से मुस्कुराया और नंदी भी महाराज मैंने ही समझता कि इतना अधिक सोमरस चूर्ण दे देना अच्छी बात है शिव ने कहा शिव एवं दक्ष शिव के भवन में थे कार्तिक का जन्म हुए एक सप्ताह बीच चुका था कृतिका और परिचारिकाओं के एक जुन्ड के साथ सती और कार्तिक बगल वाले कक्ष में सो रहे थे कार्तिक के उपहार के रूप में दक्ष बहुत अधिक मात्रा में सोमरस चूर्ण को देकर शिव स्थ तब्द था दक्ष चाहते थे कि जन्म से ही प्रतिक दिन कार्तिक को सोमरस दिया जाये ताकि वो शक्तिशाली बल्वान युद्धा के रूप में बढ़ा हो वे इतनी मात्रा में चूरूण लाये थे जो कार्तिक के अठारवे जन्म दिन तक परियाप्त था प्रभू दक्ष ने का प्रभू एक अत्यधिक वत्सल नाना को ये बताना कि वो अपने नाती को क्या दे सकता है या क्या नहीं ये उचित नहीं है लेकिन महराज मंदार परवत के विध्वन्स के बाद सोमरस की आपोर्ति में अवश्य कमी आई होगी मैं नहीं समझता कि ऐसे में मेरे बेटे को इतना सोमरस देना उचित होगा जिबकि आपका पूरा सामराज ये इस सिलाभानवित हो सकता है मुझे उसकी चिंता करने दे प्रभू ग्रभया ना मत कहे शिव ने आत्म समारपड़ कर दिया मंदार प्रवत के पुर्वर निर्मार की योजना कैसी चल रही है ये बहुत समय ले रहा है दक्ष ने अपने हाथों को उपेक्षा से हिलाते हुए कहा उसके बारे में अभी भूल जाते हैं ये इतनी सुखत घटना है मेरा अब एक नाती है एक स्वस्त संपूर्ण सुंद नासन पर बैठे हुए थे सहानुबूती अनुपयुक्त थी बहुत संभौता की उत्तंक्त मंच पर अपमानित होगा जिस निर्त्यनाटिका की प्रदर्शन की बात कही गई थी वो थी शप्तरशी विश्वामित्र और अवं अपसरा मेंका के मध्ध होने वाले प्रेम प्र करने की एक मानकी दूरी से बहुत अधिक थी संभवतेया एक आवश्यक समझोता था क्योंकि उत्तंक का हाथ उतनी दूर तक नहीं पहुत सकता था शिव ने एक बार फिर से परवदेश्वर के और मुड़ कर देखा उसने अपनी आखे थोड़ी संकुचित की और लगा कि अपनी सांसे रोके हुए था किया वो इर्श्या कर रहा है आयोध्या की राजकुमारी ने निर्ट निर्देशन बहुत ही अच्छी तरह से किया था उसने इस विशेश अभिने के लिए प्राचीन नियमों को थोड़ा बदल दिया था ताकि उत्तंग के कम चलने वाले हाथ से निर्टे के अभिने में कोई परिशानी ना हो लेकिन इस परिवर्तन ने इस चीज़ को भी सुनिश्चित कर दिया था कि निर्टे अभिने के दौरान उन्हें एक दूसरे के निकट ही रहना था जो गहन कामुक्ता की रचना कर रहा था वर्श्यकों ने पहले तो इस मुक्ता से भरा नहीं देखा था जैसे ही निर्टे समाप्त हुआ सारे दर्शगन तालिया बजाते हुए और सीटिया मारते हुए खड़े हो गए वो सचमुच ही विलक्षार प्रदर्शन था आनंद मैं नीचे जुकी और उसके बाद उसने उत्तंक की और संकेत करते हुए सारा श्रे उस शारेरिक रूप से विक्रत पूर्व सैनिक को दे दिया उत्तंक ने जो प्रशिंचा पाई उससे वो बहुत खुश हुआ पहली बार उसे लग रहा था कि उसके जीवन का भी कोई अर्थ था उपस्तित लोगों में परवतेश्वर एक मात्रवेक दे था जिस से परवतेश्वर के प्रहारों को पहचान पा रहा था और बहुत ही शांदार धंग से प्रतिक्रिया कर रहा था परवतेश्वर बहुत खुश था मुक्यबाजी को रोकते हुए परवतेश्वर द्रपुक की और मुड़ा और उसने अपना सिर्ह लाया उसके बाद वो पू निलकंट के साथ यात्रा करने वाले सुर्वंशी दल में आपको सम्मृत करना सम्मान की बात होगे दलपती पूर्वक पुर्वतेश्वर ने कहा। पूर्वक मुस्कुराया। दर्शकों में ये पहली बार था जब उसे दलपती कहा गया था। सम्मान मेरा हुआ है सिनपती और चंद्रवंशी के दल में मुझे ना भेजने के लिए बहुत बहुत धनेवाद। मुझे नहीं लगता कि मैं उनकी अक्षमता को जेल पाऊंगा। कक्ष के एक खिनारे खड़ा भगीरत अपनी हसी को रोक नहीं पाया। हम लोग देखेंगे कि नीलकंट के लिए कौन अधिक श्रम करता है पूरवग जी। भूले नहीं कि आप चंद्रवंशी छेतर अधिकार में हैं। यहां युद्ध दूसरे तरीकों से लड़ा जाता है। पूरवग में कोई प्रतिक्रिया नहीं दी। उसका प्रसिक्षन किसी राजिसी विक्ति को प्रतियुत्र देने से रोगता था। उसने सहमती में सिर हिला दिया। ठीक उसी समय आनंदमई ने कक्षम प्रवेश किया। भगीरत मुस्कुराया और उसने प्रवतेश्वर को एक टीक शुन दृष्ट्री से देखने के बाद आनंदमई की और देखा। वो एक चमकीली हरी चोली और छोटी सी धोती पहने हुई थी। वो रंग इतना चटक था कि आनंदमई जैसे एक सुन्दर और आत्म विश्वा से इस्तरी ही उसे पहन सकती थी। उसे संदे था कि परवतेश्वर का ध्यान आकर्शित करने के लिए आनंदमई दिन प्रतिदिन निर्लज बंती जा रही थी। उसने अपनी बहन को इतना व्यकुल कभी नहीं देखा था वो निर्णे नहीं कर पा रहा था कि आनंदमई से बात करे या फिर परवतेश्वर से अलग से पूछे कि आखिर वो चाहता क्या है। भाई की ओर दूर से अभिवादन करते हुए आनंदमई सीधे परवतेश्वर के पास गई। तंक उसके पीछे था। वो परवतेश्वर के अत्यथिक निकटा गई। जिसकी कारण उसे पीछे हट जाना पड़ा। करने का उसर नहीं है क्योंकि मेलुह का केवाल एक सिनपती है। मैं मानती हूं परवतेश्वर केवाल एक है। परवतेश्वर लाल हो गया। द्रपकुने अरुची से मूँ बनाया। कोई ऐसी सेवा है जो मैं आपके लिए कर सकता हूं राज कुमारी। परवतेश्वर जल्द से जल्द इस वारतलाप को सवाप्त करने का तरीका ढोना चाता था। मैंने सोचा था कि आप कभी नहीं पूछेंगे। उत्तंक के और संकेत करते हुए आनंद में मुस्कुराई। वो नव्युवक मगद से आया हुआ एक शरणार थी है। इसका नाम उत्तंक है। ये सदेव ही एक युद्धा बनना चाहता था। लेकिन घुर सहवारी में चोट लग जाने के कारण इसका कंधा चोट गरस्त हो गया। मुर्खता पूर्ण गुडों से आसकत राजकुमार सुपर्दमन ने इसे सीना से निकाल दिया। अधिकतर दुखी आत्माओं की तरह ये भी काशी आ गया। मुझे विश्वास है कि आप निकल इसका नर्त दिखा होगा। मैं चाहती हूँ कि आप इसे निलकंट के दल में शामिल कर ले। एक नर्तक की रूप में हक्के बक्के परवतेश्वार ने पूछा क्या आप जान बुचकर मुर्ख बनना चाहते हैं या फिर मात्रे कभी नहीं है। परवतेश्वार ने तिवरी चड़ाई। सपश्ट है कि नर्तक की रूप में नहीं। रोश में कंदे सी कोड़ते हुए आनंदमाई ने कहा एक सैनिक के रूप में परवतेशवर उत्तंक की और मुड़ा, उसके पैर खुले हुए थे, उसके हाथ हधियार के निकड़ थे, वो युद्ध के लिए तयार था, इस पश्रूप से उत्तंक को अच्छा प्रसिक्शन द लिया गया था, उसके बाद परवतेशवर के आँखे उसके कंधे पर आकर ठहर गई, चोट के कारण खूबर बन जाने से उसके दाहिनी हाथ को चलाने में कटिनाई थी, तुम लंबे आदमियों के साथ युद्ध नहीं कर पाऊगे, मैं मर जाओंगा लेकिन पीछे नहीं ह अतरास किया, परवतेशवर ने आखे तरेर कर देखा, प्रभु नीलकंठ एक विख्यात नर्तक थे, और साथ ही प्रिचंड युद्धा भी, वो पीछे मुड़ा और उसने लकडी से बनी दो तलवारे और धाले उठा ली, एक उसने उत्तंक की और उच्छाल दी, उसने अ हमारे साथ ऐसे ही क्यों नहीं आ सकता, भगीरत ने आनंदमई को पीछे से टोका और वो चुप हो गई, भगीरत ने उसे पीछे खीच लिया, पूर्वक और द्रप को भी पीछे हट गए, तुमारे पास अभी विकल्प है सैनिक, परवतेशवर ने कहा, पीछे हट जाओ, दीरे दीरे आगे बढ़ा, वो उत्तंक के प्रहार के आशा कर रहा था, लेकिन वो विक्ति खड़ा रहा था, परवतेशवर ने महसूस कर लिया था, कि वो मगदवासी सुदक्षात्मग नीती अपना रहा था, उत्तंक के कंधे की चोट उसे उपर की और उचे प्रहार से परतिबंधित करती थी जो पर्वतेश्वर के समान उचे विक्ति पर प्रहार करने के लिए आवश्यक था सेनपति ने हमला बोल दिया वो पूरी तरह आपारम पर एक हमला था अपनी ढाल को मद्यम उचाई पर रखते हुए वो केवल उपर की दिशा में वार करता जा रहा था उत्तंक को पीछे की और हटना पड़ रहा था वो अपनी ढाल को बाएं हाथ से उचा पकड़े हुए था ताकि उन शक्तिशाली प्रहारों से स्वैम को सुरक्षित रख सके यदि वो अपने दाहिने हाथ को उचा उठा पाता तो वो परवतेश्वर के खुले सिर एवं कंधे पर प्रहार कर सकता था लेकिन वो ऐसा नहीं कर पा रहा था इसलिए वो सीने की उचाई पर ही वार करता जा रहा था परवतेश्वर आसानी से अपनी ढाल से उन प्रहारों का बचाओ करता जा रहा था दीरे दीरे लेकिन निश्ची तरूप से परवतेश्वर उत्तंकों को दिवार की और धकेलता जा रहा था कुछी छड़ों में उत्तंक के पाथ भागने के सभी मार्क बंद हो जाने वाले थे आनंद में जहां एक और खुश थी कि मिलूहा वासी सेनपती को इर्शिया हो रही है वहीं दूसरी और उत्तंक के बारे में चिंते थे वे कुछ दया क्यों नहीं दिखा रहे मगीरत अपनी बहन के और मुणा परवतेश्वर सही कर रहे है युद्ध के दौरान श्रत्रू सानबूती नहीं दिखाता है उसी समय उत्तंक की पीड दिवार से टकरा गई उसकी ढाल हिली तपी परवतेश्वर ने दाई और से लाने की कोशिश नहीं की परवतेश्वर शांती से चहल कदमी करता हुआ कक्षि के मध में पहुंचा और जोर से उसे पिकारा एक बार फिर उत्तंक किसी प्रकार पैर घसीरता हुआ तयारी की स्थिति में पहुंचा परवतेश्वर ने एक बार फिर से हमला कर दिया पुना को यहां क्यों लाई बगीरत ने पूछा उत्तंक सुंदर निरते करता है मैंने सोचा था कि ब्रंगा राज की यात्रा के दौरान उसके होने से थोड़ी मस्ती रहेगी बगीरत आखे सिकोर्टे वे बहन क्यों मुणा यह पूरा सत्य नहीं है मैं जानता हूं कि तुम क्या कर हो और यह उचित नहीं है प्रेम और युद्ध में सब कुछ उचित है बगीरत लेकिन मैं सचमुष ही नहीं चाहती कि उत्तंक को चोट पहुंचे तो फिर तुम्हें यहां लाना ही नहीं चाहिए था परवतेश्वर पुना मद्ध में आ चुका था फिर से उत्तंक लड़ युद्ध होता तो उत्तंक अब तक दो बार मर चुका होता उसने उत्तंक पर पुना प्रहार किया उसे तवाश्र हुआ जब उत्तंक एक और हड़ गया जिसके कारण प्रवतेश्वर अपनी ही गती में आगे की और बढ़ता चला गया उसके बाद उत्तंक मुणा और उसन दाया हाथ घूम गया इसके कारण उसकी तलवार उसके घायर कंदे की उचाई से अधिक हो गई जैसा सामाने तया संभव नहीं था इस प्रकार उसने प्रवतेश्वर की गले पर चोट कर दी वो प्रहार घातक था यदि वो अभ्यास वाली तलवार ना होकर असली तलवार ह जाय गया उत्तंक ने ऐसे कैसे कर लिया उत्तंक स्वयम अस्तब्द था चोट लगने वास से आज तक उसने इतनी उचाई से कभी भी प्रहार नहीं किया था कभी नहीं प्रवतेश्वर के मुख पर एक हलकी सी मुस्कान थी उत्तंक अपनी सुरक्षात्मक शैली को छोड़ प्रवतेश्वर ने कहा जब तुम कड़ा प्रहार करते हो तो तुम्हारे पास प्राण हरण करने की छमता है उत्तंक अभी भी हाफ रहा था वो हलके से मुस्कुराया है बहादूर सैनिक तुम्हारा मेलूहा की सीना में स्वागत है उत्तंक ने तत्काल ही अपनी तलवार गिरा दी और प्रवतेश्वर की चरणों में गिर गया उसकी आंखे नम थी प्रवतेश्वर ने उत्तंकों को उठा कर खड़ा किया तुम अब मेलूहा के एक सैनिक हो और मेरे सैनिक रोते नहीं है मेलूहा के सैनिकों की तरह व्यवहार करो भागीरत ने लंबी स्वास लिय और आनंदमई की और मुड़ा इस बार तुम भागिशाली रही आनंदमई ने सहमती में धीरे से अपना स्विरी लाया किन्तों उसका हिला बहुत तेजी से आगे की योजना की और भागता चला जा रहा था प्रवतेश्वर को जो प्रभावित करता है वो है सैनिवीरता आन पराड दिलीप और उसके अन्युआई के दल अयुद्या के लिए रवाना हो चुके थे शिव गंगा के तर्ट पर जल्पोत के निर्माळा को देखने के लिए गया हुआ था दक्ष और वीरिनी सती के व्यक्तिकत कक्ष में बैठे हुए थे मां गर्व से कार्तिक के पलने क जुला रही थी वीरिनी ने दक्ष की और देखा लेकिन कुछ कहा नहीं मेलुहा की चिंता मुझ पर छोड़ो पुत्री दक्ष ने कहा तुम केवल कार्तिक की देखभाल करो सती को इस प्रकार के क्रपादरश्टी वाले बोलों से चिरती पिता जी ने संदेह में कार्तिक के बारे में सोच रही हूँ मैं उसकी मा हूँ लेकिन मेलुहा के परती अपने करतवे को भूल नहीं सकती मेरी बच्ची दक्ष मुस्कुराया मेलुहा सुरक्षित है इतना सुरक्षित जितना पहले कभी नहीं था मैं नहीं समझता कि अपने लोगों की देखभाल करने की मेरी योगिता पर तुम्हें संदेह करने की कोई आवशक्ता है पिता जी मैं आपकी योगिता पर संदेह नहीं कर रही या आपकी निश्ठा पर मैं बस इतना कहना चाह रही हूं कि कार्तिक द्वारा सोमरस का इतना हिस्सा प्राप्त करना गलत है जो वास्तों में मेलुहा के लोगों का अधिकार है मुझे विश्वास है कि मंदार परवत के विध्वन्स के बाद सुम्रस की अतधिक कमी हो चुकी है फिर मेरे पुत्र को इतना क्यों देना केवल इसलिए क्योंकि ये समराट का नाती है यह प्रभुराम के नियमों के विरुद्ध हैं दक्ष जोर से हसा मेरी प्यारी पुत्री प्रभुराम के नियम जी कही नहीं कहते हैं कि एक समराट अपने लाती को सुम्रस चून नहीं दे सकते हैं निसंदे बिल्कुल वैसी ही शब्दावली नहीं होगी पिताजी होते हुए दक्ष ने पूछा क्या तुम मुझे नियमों को उलंगन करने वाला बता रही हो पिता जी कृप्रे अपना स्वर धीमा रखें कार्तिक जाग जाएगा और यदि आप कार्ति को एक सामानी मिलुहा वासी की तुलना में अधिक पसंद कर रहे हैं तो हां आप प्रभ वंशू के लिए परियाप्त मात्रा में सोम्रस उपलब्द है और कार्तिक को एक अन्यकम सौभागिशाली मिलुहा वासी की तुलना में अधिक लाप नहीं पहुचा रहा है जब तक आप ऐसा वचन नहीं देते ये सोम्रस दिंगी पड़ा पड़ा सड़ जाएगा मैं इसे किसी को भी कार्तिक को देने नहीं दूंगी तुम अपने ही बेटे को चोट पहुचाओगी दक्ष ने आखे तरेर कर सती को देखने से पहले अपने सोते हुए नाती को एक जलक देखकर कहा कार्तिक मेरा बेटा है वो दूसरों की कीमत पर लाब उठाना पसंद नहीं करेग कार्तिक रोता हुआ जग पड़ा सती खड़ी हुई और उसने कार्तिक को अपनी गोद में उठा लिया जो अपनी मा की जानी पहचानी सुगंध पाकर जल्दी ही शान्त हो गया सती अपने पिता की और मुड़ी और उसने तीक्ष्र दृष्टी से देखा मैं तुमें यही प्रवत नहीं रहे था तो भी सोम्रस के आपोर्ती सुचारू रूप से होती रहे हमने इसे गोपनी रखा था क्योंकि हमारे मध्य अनेक देश द्रोही मौजूद है सती ने सदमे की स्थिति में अपने पिता को एक टक देखा वीरी नी अपना सिर पकड़े हुए थी इस प रिक्ती के रूप में विख्यात होगा सती ने कुछ नहीं कहा वह सोम्रस के गोपनी उद्यम के समाचार के सदमे से उबर नहीं पाई थी उसके मन में सैकड़ों प्रश्ण गूम रहे थे क्या तुमने मेरी बात सुनी दक्ष ने पूछा तुम कारतिक को प्रति दिन सोम्रस के समुद्री बंदरगा कर्चप पर बनाये जा रहे विशाल का जल्यानों को बंते शिव ने देखा था लेकिन ब्रंगा वारो द्वारा बनाये जा रहे उस पूरी तरह से भिन प्रकार के जल्यान को देखकर वो विसमित था और परवते शुर भी वे दोनों ही एक साथ लक पेंदी को अत्यधिक संक्रा बनाया गया था जो नीचे की ओर दो-तीन मीटर तक गई हुई थी इसका क्या अर्थ हो सकता है प्रवतेश्वर शिव ने पूछा मैं नहीं जानता प्रभू परवतेश्वर ने कहा आज तक मैंने जितने भी जल्यान देखे हैं यह उनसे सबसे विचित्र है आप सोचते हैं कि यह पानी में जल्यान को तेज़ चलने में सहायता करता है मैं कुछ निश्चित रूप से नहीं कह सकता लेकिन क्या यह जल्यान के स्थिरता को कम नहीं कर देता है इसके उपर चढ़ाया गया यह अतरिक्त भार इसे वजनी बना देगा शिव प्रभू यह लोहे के समान ही प्रतीत होती है तो फिर इसका भारीपन इसकी स्थिरता को बढ़ा देता है लेकिन यह भार जल्यान की गति को भी कम कर देगा हाँ यह बात तो है ना जाने यह विचित्र खाचे किसलिए बनाए गये हैं परवतेश्वर ने उन गहरे खाचों पर हाथ फिरते हुए पूछा जो पेंदी के बढ़े हुए हिस्से में धातु की चादरों पर हर जगह बने हुए थे या फिर इन खूटियों को देखें शिव ने अनिक खूटियों की और देखा जो उन खाचों के लगबं दो मीटर उपर की और हर जगह बनी हुई थी ठी के सदस्यों दौरा तयार किया हुआ उर्जा प्रदायक पे दिया था प्रभू दिवदास ने मुस्कुराते हुए कहा देवी आयरुवती अत्यधिक निपुर्ण है उनके औशदी को पीने से शुद उर्जा ग्रहन करने के जैसा लगता है पिछले कुछ दिनों में मेरे आयरुवती जोर से हस पड़े परवतेश्वर को इसमें हसने वाली कोई बात नहीं लगी प्रभू राम ने कहा था कि विनम्रता ही महान विक्ति की पहचान है यदि हम अपनी विनम्रता भूल जाते हैं तो हम प्रभू राम का अनाधर करते हैं परवतेश्वर ऐसा मत को बदलते हुए कहा कि मुझे इस जल्यान के तल के इन विचित्र अत्रिक्त बढ़े हुए हिस्से के बारे में जानने की अधिक्रूची है सबसे पहली बात ये कि इसकी सरनशना करना बहुत ही कठीन कारे होगा आपको भार एवा माकार को बिल्कुल सही रखना होगा अने शिवे शांदार हैं लेकिन इस विस्तार का उदेश क्या है कि ये काम करता है ये तालों को खोलता है प्रभू क्या ये एक चाबी है जब आप ब्रंगा के द्वारों पर पहुचेंगे तो आप देखेंगे कि ये कैसे काम करता है शिव ने तेवरी चड़ा ली इसके वाली नदी के आरपार द्वार कैसे बनाया जा सकता है दिवदास मुस्कुराया मिधक से वास्तविक निर्माण करने के लिए आपको विख्यात अभियनताओं के आवशक्ता होती है तो वो द्वार कैसे काम करता है शिव ने पूछा अच्छा यही रहेगा कि आप उसे काम करते देखें प्रभू दिवदास ने कहा वैसी भवे संरशनाओं के वर्णा नहीं किया जा सकते वे मातर देखे जा सकते हैं ठीक उसी समय एक इस्तरी अपने एक महीने के बच्चे को गोद में ले वहाँ आई वो ब्रंगा की पुजारिन थी वो इस्तरी जिसने भगीरत को ब्रंगा के भवन में हमला करने से रोका था शिव ने उस बच्चे को देखा और मुस्कुराया इतना प्यारा बच्चा है वो मेरी बेटी है प्रभू दिवदास ने कहा और ये यशिनी है मेरी पत्नी यशिनी शिव के चराल सपर्ष करने के लिए जुकी और उसके बाद उ हूँ गया और उसने उस बच्ची को उठा लिया इसका क्या है देव य प्रभू याशिनी ने कहा शिव मुस्कुराया इसका नाम प्रसिद आचारे शुक्र की पुत्री के नामपर रखा गया है या शिर प्रव यह बखत ही संदर नाम है जो यह बड़ी होगी तो मेरा ने कहा हम लोग बस इतनी ही आशा कर सकते हैं कि वे भविश्य को देखने के लिए जीवित रहें शिव ने सानभूति में सिरह लाया जब तक मैंसे बदल नहीं देता मैं रुकने वाला नहीं यशिनी धनिवात प्रभू दिवदास ने कहा मैं जानता हूं कि आप सफल होंगे ह हम अपने जीवन की परवाह नहीं करते लेकिन हमें अपने बच्चों को सुरष्षित रखना है जब आप सफल होंगे तो हम सदैव के लिए आपके क्रतग्ये हो जाएंगे लेकिन दिवदास स्वयम प्रभू भी तुम्हारे क्रतग्ये हैं आयुर्वती ने बीच में ही टो कुछ मामलों में शिशु जिनम तक की यात्रा नहीं कर पाता उसका दम घुट जाता है और वो मर जाता है मैंने इस चित तोर पर नहीं बता सकती क्योंकि मैं वह नहीं थी लेकिन मुझे लगता है कि राजकुमारी सती के प्रथम शिशु के साथ संभवता यहीं हुआ होगा कार्तिक के गले में भी ना भी रज्जु लिप्टी हुई थी लेकिन इस बार मैंने तुमारी आउशदी राजकुमारी सती के पेट पर मल दी थी चाहे जैसे भी हो वो आउशदी गर्ब के अंदर तक फैल गई और उसने कार्तिक को उन कुछ पलों के लिए परियाप्त शक जान गई केवल तुम ही वो दे सकते थे सही है ना लेकिन मैंने नहीं दिया था तुमने नहीं दिया था शिव के और मुड़ते हुए आयुर्वती ने स्तब्धोकर कहा तो फिर आपने वो अशदी कहां से प्राप्ति की प्रभू शिव भौचक्का रह गया था जैसे किसे उसकी सबसे मूलेवान याद को क्रोरता से कुचल दिया था प्रभू ये क्या है शिव ने पूचा आयुर्वती ने पूचा शिव अत्यधिक क्रोध में था वो अचानक ही मुड़ गया नंदी भद्र मेरे साथ आओ प्रभू आप कहा जा रहे हैं प्रवतिश्वन ने पू और उसके बाद शिव को अनुभा हुआ कि उसे चिलाने की कोई आवशकता नहीं थे उसे केवल इतना करना था कि अपने विजारों को प्रसारिद करना था वासुदेव क्या आप मेंसे कोई सुन रहे हैं कोई उत्तर नहीं शिव का क्रोध और बढ़ चुका था मैं जानता ह किसी वासुदेव ने प्रतिक्रिया नहीं दी पविद्र जील के नाम पर उत्तर दें या मैं आपका नाम ईश्वर के शत्रों में जोड़ दू शिव ने एक शब्द भी नहीं सुना वो प्रभुरुद्र की प्रतिमा की और मुड़ा किसी विचित्र कारण से वो प्रतिमा उतनी भायानक प्रतित नहीं हुई जितनी उसे याद थी वो शांत प्रतित हुई निर्मल लगभग ऐसी ही कि वो शिव से कुछ कहना चाहती हो शिव पीछे मुड़ा और उसने अंतिम बार चिला कर पूछा वासुदेव अभी उत्तर दे या मैं कुछ बुरा ही अनुमान लगा लो कोई उत्तर ना पाकर शिव मंदिर से आंधी तूफान सा बाहर निकल गया अध्याए नौ आपा कर्म क्या है क्या हुआ शिव वो चोटा बालक पीछे मुड़ा तो उसने देखा कि उसके काका पीछे खड़े थे उस बालक ने जल्दी से अपने आसु पोच लिये क्योंकि गुण कभीलों में आसूं को कमजोरी की निशानी माना जाता था उसके काका मुस्कुराए वे शिव के पास बैट गए और उन्हें बाहों में भर लिया वे कुछ समय तक यूँ ही चुपचाब बैठे रहे उनके पावों में मान सरोवर का जल हिचकोले लेता हुआ इस पर्ष कर रहा था बहुत अधिक सर्दी थी किन तूने परवाह नहीं थी तुम्हें क्या कष्ट है मेरे बच्चे काका ने पूछा शिव ने उपर के और देखा उसे सदैव आश्चरे होता था कि उसके काका जैसे इतने भैंकर युद्धा कैसे इतने शान्त होकर मुस् बालक ने सहमती में सिरह लाया और तुम क्या सोचते हो मैं नहीं जानता कि इससे अधिक क्या सोचना है हाँ तुम जानते हो अपने हिर्दे की सुनो क्या सोचते हो शिव के नन्ने हाथ बगचाल से बनी कमीज के साथ उलजे हुए थे मां सोचती है कि मैं उसकी सहायता नहीं कर सकता था क्योंकि मैं बहुत छोटा हूँ, मेरी आयू कम है और मैं बहुत ही दुरबल हूँ, मैं कुछ भी प्राप्त नहीं कर सकता था, उसकी साहयता करने के बजाए संभवतया मैं स्वयम ही घायल हो गया होता, संभवतया ऐसे ही भी है, लेकिन क्या इस से कोई अंतर है, उस छोटे से बालक ने उपर क्योड़ देखा, उसने आखे सिकोड़ी हुई थी और उसमें आसू उमड़ा आ रहे थे, नहीं, उसके काका मुस्कुराए, इसके बारे में सोचो, यदि तुमने उसकी सहायता करने का प्रयत्न किया होता, तो भी संभवत था कि वो पीडि लाया, इसके इलावा तुमारी मा ने क्या कहा? उस सिस्त्री ने अपनी जान बچाया रखने के लिए ही प्रतिकार नहीं किया था, हाँ ये सच हो सकता है, और माय ये भी कहती है कि यदि वो इस्त्री अपनी जान बचाने के लिए व्यवहारी खुई, तो वही करकर मैं गलट कैसे हो सकता हूँ ये एक महादपूर बिंदू है पाप उसके विरुद किया जा रहा था और उसके बाद भी वो से स्विकार कर रही थी वे कुछ देर तक अस्त होते हुए सूरी को एक टक देखते हुए चुब बैठे रहे इस प्रकार यदि उस स्थ्री ने प्रतिकार नहीं भी किया काका ने कहा तो तुम क्या सोचते हो कि तुम्हें क्या करना चाहिए था मुझे? हाँ मैं सोचता हूँ कि इससे कोई अंतर नहीं पढ़ता कि उस स्थ्री ने प्रतिकार किया या नहीं चाहे जो भी हो, मुझे उसके लिए संगर्ष करना चाहिए था क्यों? शिव ने सामने देखा क्या आप भी ऐसे सोचते हैं कि मुझे व्यवारिक होना चाहिए था और वहाँ से भाग जाने में मेरी कोई गलती नहीं थी मैं क्या सोचता हूं इसका कोई अर्थ नहीं है मैं तुम्हारी व्यवाख्या जानना चाहता हूं तुम ऐसा क्यों सोचते हो कि तुम्हारा वहाँ से भाग जाना अनुचित था शिव ने अपनी कमीज में उंगलियों को व्यकरता से इधर उधर घुमाते हुए नीचे की और देखा उसके ललाट पर बहुत धमक हो रही थी क्योंकि ये मुझे अनुचित लगता है उसके काका मुस्कुराएं यही उत्तर है ये अनुचित लगता है क्योंकि जो तुमने किया वो तुम्हारे कर्म के विरुद था तुम्हें उस इस्तरी के कर्म से कुछ भी लेना देना नहीं था उस इस्तरी ने जो किया वो उसका विकल्प था तुम्हें अपने कर्म की चिंता करनी चाहिए थी शिव ने उपर कियों देखा बुराईयों की विरुद संगर्श करना तुम्हारा करम है इसे कोई अंतर नहीं पड़ता कि बुराई ऐसे लोगों के साथ हो रही है जो उसके विरुद संगर्श नहीं करते सदैव ये याद रखना तुम दोसरों के करमों के परिणाम के साथ जीवन यापन नहीं करते हो। शिव ने सहमती में हलके से सिर हिलाया। क्या ये पीड़ा देता है। काका ने शिव के ललाट पर दोनों आखों के मध्य में गहरे लाल दाने जैसे आकार की और संकेत करते हुए पूछा। शिव ने उसे जोर से दबाया, दबाने से उसे आराम मिला। नहीं किन तो इसमें जलन होती है, अत्यधीक जलन होती है, विशेश कर जब तुम अपरसन होते हो। शिव ने सहमती में सिर हिलाया, काका ने अपने अंगरखे में हाट डाला और एक छोटी सी थैली निकाली, ये बहुत ही अनमोल औशदी है, मैं इसे बहुत लंबे समय से अपने पास रखे हुए हूँ, और मुझे लगता है कि तुम वो सुपात रहो जिसे मिलना चाहिए, शि शिव ने तेवरी चड़ा ली, वो परिशान था, मानसरोवर के दूर विशालकाए हिमाले की और संकेत करते हुए उसके काका ने कहना जारी रखा, मेरे बच्चे तुमारा प्रारब्ध इन विशालकाए परवतों से भी बहुत विशाल है, लेकिन उसे सच करने के लिए रतकाल ही जलन में कमी लगी, उसके बाद उसके काका ने वही लेप उसके गले में भी लगाया, फिर उन्होंने शेश बचे लेप को लिया और शिव की दाई हथेली पर रख दिया, उसके बाद उन्होंने एक उंगली को हलके से काटा, और उस लेप में रक्त की कुछ बुन तिम लेप उसके काका के रख्त से सना हुआ रखा हुआ था अपने मूँ के पिछले हिस्से में रख लो काका ने कहा लेकिन निगलना नहीं तब तक मलते रहो जब तक कि वो पुरा सोक नहीं जाता शिव ने वैसा ही किया अब तुम तैयार हो उचित समय भाग इनिश्चित कर वो अपने पिता के साथ सुबह हुई परिशान कर देने वाली बाचीत के बारे में शिव से बात करना चाहती थी वो अभी भी आपातकालिन सोमरस के उतपादन सुविधा की बात से विसमित थी जिसके बारे में किसी को पता तक नहीं था लेकिन उसने शिव की गुसे भरे म मुझे भटकाया गया संभवतया उनका नागाओं के साथ कोई समझाता हो क्या इस देश में किसी पर भी विश्वास नहीं कर सकते सती के अंतर मन ने उससे कहा कि वासुदेव दुष्ट नहीं हो सकते ये बात समझ में नहीं आई शिव आप संभवतया एक निसकर्ष की और भा किसमी में बनाई जा सकती है हम जानते हैं कि ब्रंगावालोने उसे कैसे प्राप्त किया उनकी विवश्ताओं का बहलात लाब उठाया जा रहा है वासुदेवों के लिए क्या तरक दिया जा सकता है उन्हें अपने मंदिरों को बनवाने के लिए नागाwn की सहायता चाहिए सती चुप रही शिव खड़की के और गया और उसने विश्वनात मंदिर को कड़ी दृष्टी से देखा किसी विज़ेतर कारान से वो अपने अंतरमन की बात सुन पा रहा था जो बार बार दोहरा रहा था शांत रहो निश्टकर्ष निकालने की शीगरता मत करो शीव न अपना सिर हिलाया मुझे विश्वास है कि वासुदेवों को इस बात का अनुमान था कि आप इस बात को जान जाएंगे कि आवशधी कहां से आई है सती ने कहा इस प्रकार वासुदेव ने जो आपको आवशधी दी उसकी दो व्याक्ख्याएं हो सकती है शीव पूछे मुण गया या तो वे मूर्ख हैं या वे ये सोचते हैं कि आपके पुत्र का सुरच्छित जन्म इतना महतपोड हैं कि वे आपके गुस्से का जोकिम उठाने के लिए तैयार है शीव ने तेवरी चड़ा ली जो कुछ भी मैंने उनके वारे में आपसे सुना है मैं नहीं सोचती कि वे मूर्ख हैं सती ने कहा फिर केवल एक ही विकल पच्टा है वे सोचते हैं कि यदि हमारे पुत्र को कुछ हो जाता तो आप इतने अधिक बिखर जाते कि बुराई के विरुद उनके उद्देशों को हानी पहुचती शिव चुप रहा नागा लोका धीश अपने नेजी कक्ष में खड़की के पास बैठा हुआ था वो उस गायक मंडली के गीतों को सुन सकता था जो हर सब्ताह पंचवटी की गलियों में शाम को इसी समय जुलूस की शकल में गाते हुए जाते थे रानी उन शोग गीतों को प्रतिबंधित करना चाहती थी वो उन्हें पराजयवादी कहकर तिरस्कृत करती थी लेकिन नागाओं के राजसभा जो चैनेत राजसी परिशत थी उसने रानी की इस मुहिम के विरुद मत दिया था जिसके कारण वो गीत अब भी गाया जा रहा था उस गीत से नागा के हरदय में भावनाय उमर पड़ी थी लेकिन उसने उने बाहर नहीं आने दिया तुम मेरे संसार मेरे इश्वर मेरे रचनाकार और फिर भी तुमने मुझे तज दिया मैं तुमने मुझे बुलाया और फिर भी तुमने मुझे तज दिया मैंने तुम्हें सम्मान दिया तुम्हारे नियमों से जिया तुम्हारे रंगों में रंगा और फिर भी तुमने मुझे तच दिया तुमने मुझे दुख दिया तुमने मुझे वीरान किया तुम अपने करतव्यों में चूके और फिर भी मैं एक दानव हूँ बताओ स्वामी मैं क्या करूँ घिनोना गीत नागाओं के विचारों में बाधा डालते हुए रानी ने कहा ये हमारी कमजोरी और हमारे बंधनों को और पुष्ट करता है मौसी नागा ने खड़े होते हुए कहा आप आई है मैं सुन ना सका तुम सुन भी कैसे सकते हो ये घ्रणा उत्पन करने वाले गीत दुनिया को डुबो देते हैं सकारात्मक सोच को डुबो देते हैं बदला लेना एक सकारात्मक सोच नहीं है महरानी नागा मुस्कुराया सा वासुदेव से मिले नागा ने अपनी आखे सिकोडी वो इस बात पर आश्यरे चकित था कि रानी को ये समचार पाने में इतना समय लगा हाँ क्यों रानी ने गुस्से को कठिंता से रोकते हुए पूछा महरानी मैं समझता हूं कि हम उनकी सहायता का उपयोग कर सकते हैं वे ह वासुदेव उस प्राचीन पौरानी गाथा के कट्र समर्थक हैं नीले गले वाला कोई विदेशी इस देश की रक्षा करने वाला है लेकिन अन्य मोती जड़े दाड़ी वाले ने इस देश की रक्षा की थी नहीं की थी क्या इसका बाइली की तुलना महान प्रभु देश है रानी गुस्से सिगर जी उन्हें अपनी ओशेधी देने का असली कारण मुझे बताओ तुम जानते हो कि इसकी आपूर्थी बहुत कम है हमें ब्रंगा वालों को उनकी वार्षिक खेब भी भेजनी है इस घ्रणी देश में वेही एक मात्र सभ्य लोग हैं एक मात् इसा प्रभावित नहीं होगा महरानी मैंने मात्र अपना नीजी हिस्सा दिया है भूमी देवी के नाम पर बताओ क्यों तुम भी अचानक उस निलकंठ में विश्वास तो नहीं करने लगे मैं क्या विश्वास करता हूं इससे कोई अंतर नहीं पढ़ता महरानी अंतर इसस निकाला नागा परिशान था लेकिन उसने अपना स्वर शांत रखा नहीं और कम से कम आपको तो उनके लिए ऐसी बादें नहीं करनी चाहिए महरानी क्यों नहीं क्योंकि मेरे अलावा एक मात्र आप हैं जो सचाई जानती हैं कभी-कभी मेरा मन कहता है कि काश में नहीं जा महर्शी भ्रगु के अनियत प्रकट होने से वो हैरान थे मिलुहा के समराठ ने महर्शी से दर्शन देने की कोई प्रात्ना नहीं की थी भ्रगु ने दक्ष पर आप्रसनता से कठोर द्रश्ची डाले आपने एक सीधे साधर निर्देश का उलंगन किया है राजन दक्ष सि जुकाए नीचे शांत बने रहे महर्शी को ये कैसे पता चला सती वीरिनी और मैं केवल हम तीन लोग ही तो उस वारतालाप में थे क्या वीरिनी मेरी गुप्तचरी कर रही है सभी लोग मेरे विरुध ही क्यों है मैं ही क्यों ब्रगु ने दक्ष के मन की बात पढ़ते किसी अन्य मामले में उन्होंने दक्ष को वही करने दिया था जो वे चाहते थे आपको समराट किसी कारण से बनाया गया था भ्रगु ने कहा कृप्या ऐसा कुछ ना करें जिससे मुझे सौयम अपने निर्ने पर प्रशन उठाना पड़ जाए दक्ष अभी शांत बने रहे डरते हुए भ्रगु नीचे जुके और उन्होंने दक्ष के मुख को उपर उठाया क्या आपने उस इस्थल के बारे में भी बताया राजन दक्ष धीमे से फुस फुसाया नहीं मुनिवर मैं सौगंद खाकर कहता हूं मुझसे असरते ना बोलें मैं सौगंद खाकर कहता भ्रगु ने दक्ष के मन की बात पढ़ ली विसंतुष्ट थे आप इसकी चर्चा किसी से नहीं करेंगे क्या ये इस पश्थ है दक्ष शांत बने रहे राजन भ्रगु ने कहा उनका स्वर उचा था क्या ये इस पश्थ है जी हां मुनिवर भ्रगु के पाउँ पकड़े ह भैबी दक्ष ने कहा शिव असी घाट पर खड़ा था ब्रंगा वालों द्वारा निर्मित पांच जल्यानों में से एक को छोड़कर सभी के पाल मोड दिये गये थे बंदरगाहा के सबसे निकट वाले जल्यान के पाल खोल दिये गये थे जिससे वहां उपस्थित सभी एक भव्य दृश्य का आनंद ले रहे थे ये अच्छे लग रहे हैं दिवोदास शिव ने कहा धनिवाद प्रभू मैं ये विश्वास नहीं कर सकता कि आपके कबीले के लोगों ने इन्हें मातर नो महीने में तयार किया है हम ब्रंगा वाले कुछ भी कर सकते हैं प्रभू शि नहीं पा रहा है इस परश्ट था कि राजा को नौकायन के बारे में बहुत कम जानकारी थी ये बहुत ही अच्छा बिंदो है महाराज दिवोदास ने कहा लेकिन ये जहाज इसलिए आगे नहीं बढ़ रहा है क्योंकि हम नहीं चाहते कि वह बीना हमारे ही चल पड़े पाल है हम यही कहते हैं जब पाल को गलत लगाया गया हो और वह फड़फडा रहा हो प्रभू दिवोदास ने कहा ठीक है शिव ने कहा तो फिर मैं गंबीर हूं हम ब्रंगा के लिए तीन दिलों में कूच कर रहे हैं समस्ता तयारिया कर ली जाएं सती अपने कख्षकी खड़की से गंगा को एक टक निहार रही थी उसने देखा कि राजा अथितिग्व अपने अनुयाईयों के एक छोटे दल के साथ पूर्व तड़ पर निर्मित राजभवन की और जा रहे हैं वे वहां क्यों जाते रहते हैं क्यों वे केवल अपने परिवार को लेकर जाते हैं तुम क्या सोच रही हो सती शिव उसके पीछे खड़ा था सती ने उसे बाहां में भर लिया आपकी बहुत याद आएगी उसने सती के मुख को अपनी और किया चूमा और मुस्कुराया ये वह बात नहीं है जो तुम सोच रही थी सती ने उसके सीने पर धीमे से थपकी मारते और अजीब पात है कि वो भी केवाल अपने परिवार को ही लिके जाते हैं हाँ मैंने भी ये अनुभव किया है मुझे लगता है उनके पास इसका कोई अच्छा कारण होगा पूरवी घाट के बारे में ऐसा अंधविश्वास है कि वो अप्शकुन है क्या मैं सही हूँ सती मैं भी चल पाती मैं समझ सकता हो लेकिन कारतिक ऐसी यात्राओं के लिए अभी बहुत ही छोटा है सती ने शया पर सोते हुए कारतिक की और देखा वो इतनी तेजी से बड़ा हो गया कि अपने पलने में समा भी नहीं पा रहा था ये आपकी तरह लगता है श्रिव संभव ये सोम्रस का प्रभाव हो सती ने कहा संभव है आई रुवति की पहली बार सोम्रस लेने पर ये बीमार नहीं हुआ वो सकता है यह संभव हो क्योंकि वह विशेश बालक है वो तो यह ही मैंने आज तक ऐसे शिश्यो को नहीं देखा जो छे महीने में चलने लगे सती मुस्कुराई ये हमें गर्व प्रदान करेगा मैं विश्वास के साथ कह सकता हूं कि ये अवश ही ऐसा करेगा सती ने ऊपर देखा और शिव को पुना चूम लिया किवल नागाओं के मार को खोज ले और मेरे पास शीगर वापस आ जाएं मैं अवश याओंगा प्रिय आच जल्यानों में इस से अधिक सैनिकों को लेकर जाना कठिन था गने मतिय थी कि सेना का समगर नेत्रत्व दृपुक के हाथ में था शिव ने असी घाट की सीठियों से उन जल्यानों को देखा अगर नित्ता के रूप को अपने पिता पूरवक के साथ अगर रखा गया था जो अन्य चार जल्यानों से घीरा हुआ सब में सुरक्षित छेत्र में यात्रा करेगा पर्वतेश्वर भगीरत आनंदमाई आहिरुवति नंदी और वीर्भद्र उस जल्यान के जंगले में खड़े हुए थे उत्तंक को उस जल्यान में पाकर शिव को विस्मे डालते हुए कहा काशी के राजा निलकंठ के चरण स्पर्श करने के लिए जुगे शिव ने अथितिग्व के सिर को हलके से स्पर्श किया आईश्मान भव अपने जुड़े हुए हाथों के साथ अथितिग्व फुसफुसाया मैं आपके शीग्र ही काशी आगमन की विंती करता हूं प्रभू आपके बिना हा मनात है आपको मेरी आवशक्ता नहीं है महाराज आपको कभी भी किसी की भी आवशक्ता नहीं रही थी उसे एक व्यक्ति में आस्था रखे जो आपको सरवधिक प्रेम करता है और वो आप स्वयम है शिव नम आख्वाली सती की और मुड लिया बाबा बहुत ही जल्द वापस आएंगे कार्थिक अपनी मा को अधिक परिशान मत करना कार्थिक ने शिव के बालों को खीचा और दोहराया बाबा शिव की मुस्कान और खिल पड़ी और उसने कार्थिक के माथे को चूम लिया उसके बाद उसने कार्थिक को अपनी व वेंशी आदत पर आखिरकार विजय प्राप्त कर ली उसने उपर के और देखा और शिव को चूम लिया जल्दी वापस आए अवश्य अध्याए दस ब्रंगा के द्वार नाव में पानी बहुत ही तेजी से भर रहा था शिव हताशा भरे प्रयासों से नाव को नेंद्रित कर बह गई ऐसा प्रतीत हुआ कि एक रसी कहीं से आई और उसके पहरों में लिपड गई वो तेजी से खीचा जाने लगा शिव सहायता कृप्या मेरी सहायता करें शिव बहुत ही तीवरता से नौका खे रहा था बेतहाशा रुक्य मैं आ रहा हूं अचानक एक तीन सिरों वाल विशाल काय सर्प पानी से बाहर निकला शिव ने देखा कि ब्रहस्पती पर लिप्टी हुई रसी रेंगती हुई उपर की और चड़ी जा रही थी और उसे लपेट कर निर्दैता से कुचलती जा रही थी वो सर्प था नहीं शिव हरबडा कर जाग उठा उसने विसमे में चारो और देखा उसका ललाट जोर से धमक रहा था उसका गला असपह रूप से धंडा था सब ही लोग सो रहे थे वो मैसूस कर रहा था कि जलियान गंगा के पानी के साथ लैात्मख धंग से रहल के हिल रहा था वो अपनी कक्ष में बनी खड़की तक चल कर गया ताकि हलक बीच चुके थे चूकि वे नदी के नीचे की धार में चल रहे थे इसलिए बहुत कम समय में ही दूर निकल गए थे और उन्होंने अभी अभी मगद नगर को पार किया था हम लोग ब्रंगा राज लगभग तीन सप्ताह में पहुंच जाएंगे प्रभू परवतेश्वर ने अच्छी तरह से प्राप्त कर सके स्पश्ट्रूप से वो भी ब्रंगा राज जल्दी से जल्दी पहुंचना चाहता है शिव ने परवतेश्वर की और देखा नहीं मैं नहीं मानता मैं समझता हूं कि वो मेरी इस खोज में अपनी भूमी का जल्द से जल्द पूरा कर लेन वे दोनों ही जल्यान के जंगले पर जुके हुए थे और प्रशान्त गंगा को देख रहे थे डॉल्द का एक दल नदी में उभरा और वे एक के बाद एक हवा में उचल गई बड़ी ही सुन्दर ढंग से वापस पानी में गिरने के बाद वे एक बार फिर से उचल गई वे एक दूसरे से समकालिकता प्रदर्शित करते हुए इस प्रकार का सुन्दर निर्ति कर रही थी शिव को उन डॉल्फिनों को देखना बहुत अच्छा लग रहा था वे सदैव ही खुश और चिंता मुक्त प्रतीत होती थी उन्मुक्त नदी में चिंता मुक्त मत से काव्या प्रवतेश्वर नदी की और देखता रहा वे बहुत अच्छा निर्ति करती हैं है ना जी हाँ प्रभू सच कहें तो आपवाधिक रूप से अच्छा ये एक उचित तिपड़ी होगी प्रभू आप उत्तंक की निर्तिक अलागे बारे में क्या सोचते हैं प्रवतेश्वर पर मुस्कुराया और उसने अपना सिर हिलाया हां मैं समझता हूँ वो अवश ही ऐसा करेंगी निलकंठ एवं उसके दल को ब्रंगा राजी की और जाते हुए एक महीना बीच चुका है महारानी लोकाधीश नागा ने रानी से कहा वे दोनों रानी के नीजी कक्ष में बैठ पंचवटी के इस स्थान से वो दूर प्रवाहित होती हुई शांत गुदावरी नदी को देख सकता था और रानी ने पूछा मुझे काशी जाने के लिए आपकी अनुमती चाहिए क्यों तुम उनके साथ व्यापारिक संबंद बनाना चाहते हो रानी ने हसते हुए कहा जै है मुझे उत्तर चाहिए उससे क्या अंतर पड़ जाएगा वो मुझे शांती प्रदान करेगा रानी ने गहरी स्वास ली यह खोश तुम्हारे पतन का कारण बनेगी यह मुझे पूर्ण करेगा महारानी रानी ने अपना सिर्ह लाया प्रतीक्षा करो जब तक राज-जब मैं तुम्हारे साथ हाऊंगी नागा धीमे से मुस्कुराया धन्यवाद शिव कदल ब्रंगा राजी के द्वारों से केवल एक सप्ताह की दूरी पर था जल्यानों ने अपनी समय सारणी के अनुसार ही यात्रा की थी परवतेश्वर और दिगोदास ने द्रपकु को उसकी प्रवतेश्वर ने अपनाज लिया था नीलकंट को बिना दिखाए ब्रंगा की सीमा में प्रवेश्व करना असंभव था क्योंकि ब्रंगा वाले भी पौरानी गाता में विश्वास रखते थे परवतेश्वर ने उसे सुजहाव दिया कि उसे ये करने से पहले ही वारता स से कैसे निप्टा जाए पर्वतेश्वर जुकना नहीं चाहता था फिर भी उद्देश की सम्वेदन शीलता को देखते हुए यह अनिवार था कि ब्रंगा वाले उन पांच जल्यानों को अपने लिए खतरा ना समझें पर्वतेश्वर के नौका चालक दलो ने तीवर गती से चलने वाली नौका को मुखे जल्यान से बांद दिया था और वो सोयम उस जल्यान के पीछे हिस्से पर चड़ गया वो तब आशेर चकित रहे गया जब उसने वहां आनंदमई को देखा आनंदमई की पीठ उसकी ओर थी मानिकी यह लक्षपट को हटा दिया गया था और उस आखों को गोल गोल घुमाया जी हां गुरू जी पहली बार में ही मैंने सुन लिया था मैं बहरी नहीं हूं मुझे शमा करें राजकुमारी अब एक और हट जाओ उत्तंक एक और हट गया पर वतेश्वर जो पीछे खड़ा था वो यह देखकर भौचका था आनंदमई उच उसके दाएंकंदे के निकड था उसकी श्वास धीमी थी और शांत थी आदर्श उसके बाद उसने अपने दाएं हाथ को उठाया और बड़े ही नाटकी धंग से उसने अपने बाएं हाथ से एक चाकु निकाला और निशाना लगाया लगभग उसी समय उसने दूसरा कि दिश्टी से देखता रहे गया था उसका मुख विसमे से खुला था फिर उसने देखा कि उत्तंक एवं भगीरत ताली बजा रहे थे उसने लक्ष पट की और देखा प्रतेग चाको ने पट के केंदर में जगा पाई थी आदर्श महान प्रभुन राम के नाम पर ये अद्भुत था परवतेश्वर ने अचंबित होकर कहा आनंद में खुल कर मुस्कुराती हुई गूमी पर्व आप कब आए इस बीच परवतेश्वर का ध्यान कहीं और ही था वो आनंद में के नंगे टांगों को घूर रहा था ये कम से कम ऐसा प्रतीत हो रहा था आनंद में ने अपने कूलों को धिटाई से एक और करते हुए कहा देखो कुछ तो आपको पसंदाया पर्व परवतेश्वर ने ध्यमें से फुसपुसा कर आनंद में की कमर से लटके हुए एक म्यान के और संकेत करते हुए आश्चर से कहा वो एक लंबी तल्वार है आनंद में का चहरा उतर गया आपको सचमुछ ही ये पता है कि एक स्त्री को कैसे धरातल पर लाया जा सकता है है ना किशमा करें परवतेश्वर ने पूछा आनन्द मई ने मात्र अपना सिर हिलाया किन्तु वो सचमुछ ही लंबी तलवार है परवतेश्वर ने कहा आपने कभी से चलाना सिखा एक बगीरत और उत्तंक अब तक निकट आ चुके थे भगीरत ने उत्तर दिया उत्तंक पिछले एक महिने से उसे सिखा रहा है सेनापती वह बहुत ही जल्दी सीखने वाली शिश्या है प्रवतेश्वर आनंदमई की और मुड़ा और सिर्को थोड़ा जुकाया आपके साथ देवर देखकर प्रवतेश्वर आश्यर चकित था आपके साथ दंदयुद करना मेरे लिए संबान की बात होगी और आपकी कौशल को परकने का मुझे आउसर प्राप्त होगा मेरी कुशलता की परिक्षा आप सोचते हैं कि इसके लिए ही मैं युद्ध की कला सीख रही हू मैं तो बस आनंद में ने उसे बीच में ही टोग दिया एक इस फूर्तिवान व्यक्ति के लिए कभी कभी आप आश्यर जनक रूप से मूर्ख हो सकते हैं सेनपती पता नहीं मैं क्या सोच रही थी भगीरत ने बीच बचाव करने का प्रियास किया सुनगे मैं नहीं समझता क लेकिन आनंद में पहले ही पीछे मुड़ चुकी थी और तूफान की दरह से वहां से जा चुकी थी बहुत ही सुन्दर नारंगी सूर्य गंगा से उपर उग चुका था नदी की ओर देखते हुए सती अपने कख्षी के खड़के के पास बैठी हुई थी कार्तिक पीछे क्रितिका को देखा वो मुस्कुराई क्रितिका लगभग कार्ति की दूसरी मा के सवान है मेरा बेटा बहुत भागिशाली है सती नदी की ओर पुना मुड़ गई उसने कुछ हरकत देखी ध्यान से देखने पर जो उसने देखा उसकी त्योरियां चड़ गई सम्राठ अथि की कलाई में रक्षा सूत्र बाण्दिती थी ये पर मेलुहा में ही मनाया जाता था अंतर किवल इतना ही था सुधिप में बозмहन अपने भाइयों से उपहार भी मांग सकती थी और भाइयों के पास उपहार देने के लावा और कोई अन्यवे कल्प नहीं था क्या इस समय उन् परंपरा का पालन क्यों नहीं कर रहे हैं और उस राजभावन में क्यों जा रहे हैं और भगवान राम के नाम पर वे इतना सामान लेकर क्यों जा रहे हैं कि यह किसी रस्म के संबंद में हैं कि पूर्वी तटके बुरे भागे से छुटकारा मिल सके यह उपहार हैं आप क्या निलकंट को वहाँ नहीं ले जाने के लिए राजा ने कुछ विजित्र बहाने बनाये थे। मैं जानती हूँ लेकिन कुछ है जो सही नहीं है। और राजा वहाँ आज इतने उपहार क्यों ले जा रहे हैं। मुझे नहीं पता राजकुमारी सती कृतिका की ओर मुणी। मैं वहाँ जा रही हूँ। कृतिका ने चौक कर सती की ओर देखा। देवी आप नहीं जा सकती हैं। राजभवन के उचे स्थानों पर पहरे बड़ी थी। देवी। मैं पिछले कई सपताहों से योजना बना रही थी कृतिका। मैंने कई बार अभ्यास भी किया है। नदी के बीच में रेत का एक तठ है। जहां मैं बिना किसी को दिखाई दियर विश्राम कर सकती हूं। किन्तु आप राजभवन में प्रवेश कै चलुमती नहीं है। उस महल के दूर छोर पर एक जलनिकासी की बड़ी नाली है। जिसे बिना किसी की देखे मैं उसे तैर कर पार कर सकती हूं। किन्तु मैं जा रही हूं कार्टी का दियान रखना। यदि सब कुछ ठीक ठाक रहता है तो मैं रात होने से पहले वापस आ ज चम भी थे। दिन की दोपहरी में वे द्वार चमक रहे थे और कई नई खोजी गई धातू से ही बने होए थे। अर्थात लोहे से। ये द्वार पूर्वी निदी के आरपार बना हुआ था। इस आउरोध का निर्मार दुर्ग की दिवार के सासाथ सो किलो मीटर तक कि कोई भी वेक्ती छोटी नौका के टुकडे टुकडे करके दूसरी और ले जाकर पुना उन टुकडों को जोड़कर यात्रा ना कर सके। ब्रंगा की सीमा पर किसी सड़क मार्ग की व्यवस्ता नहीं थी। गंगा ही एक मात्र मार्ग के रूप में उपलब्द थी और शाल काई गंगा के पानी को बहने दे रहा था। जबकि किसी व्यक्ती या बड़ी मशली आदी को आर पार जाने से रोक रहा था। उस अवरोधक पर पांच जगों पर खाली स्थल छूटे हुए थे ताकि पांच जहाद एक साथ अंदर आ सके। यह देखने में प्रथम द भीरत शिव ने कहा वे फंदे हैं। शिव ने ब्रंगा के एक जहाद के और संकेत किया जो अभी अभी दौर में प्रविश्ट हुआ था। उस खुले भाग के प्रारंब में एक गहरा तालाब बना हुआ था जिसका तल और उधक सावाउन की लकडी से बना हुआ था। जि तेजी से तालाब की दोनों शिराओं से विस्तार लेते हुए जहाद के निकटाए। तल के नीचे की और विस्तरत किये हुए खाचों में आकर जम गए। उन जबूत्रों की किनारों पर पहिये लगे हुए थे जो जहाद के लोहे के आधार में बनी नालियों में समा शिव ने परवतेशवर की और देखा तो इसलिए दिवोदास ने हमारे जल्यान के तल के नीचे वो अधार बनाया था। परवतेशवर ने विस्मे में सिरह लाया। वे चबूत्रे इतने त्वरिद बल से विस्तरत हुए कि यदि हमारे जल्यान के नीचे लोहे का अधार नीचे का हिस्सा चकना चूर हो घूर गया हूथ उसके बाद nuestra को एक विविभित्र प्रकार के मिश्षट घिरणीं वाрах था, किन्तों उन्हों ने उन तो बूत्रों को इतनी गती से चलाने के लिए किस पशु का उपयोग किया है भगीरत ने पूछा ये बल तो किसी भी पशु के बूते की बात नहीं है यहां तक हाथियों को एक जुंड की भी नहीं शिव ने ब्रंगा के जहाजों के और संकेत किया वे घरनिया बहुत ही देखिए कौन सा पशु उन घुरनियों को इतनी गती से घुमा सकता है ये एक यंत्र है शिव ने कहा दिवदास ने मुझे बताया था कि कोई संकलन करता यंत्र है जो विभिन प्रकार के पशुओं की ओर्जा को कई घंटों तक संकलन करता है और उसके बात कुछी सेकेंड उस यंत्र का चक्कर लगा रहे थे वे बैल घंटों के मेहनत से उस यंत्र को उर्जावान करते रहे हैं शिव ने कहा वे विशालकाय पथर एक निशी तूचाई पर बांदिये जाते हैं जब उन चबूत्रों को फैलाना होता है या किसी जलियान को खिचना होता है तो उस हटा देते हैं वो तीजी से नीचे की और गिरता है उसका आवए एक अत्यतिक बल मुक्त करता है जो उन चबूत्रों को फैला देता है भगवान इंद्र के नाम पर बगिरत ने कहा ये बहुत ही सरल लेकिन शांदार बनावाट है शिव ने सहमती में सिरह लाया वो प्रवे दिवदास पहरा प्रमुख उमा के बोलने के तरीकों को सुनकर हैरान था वो सदय भी सक्त थी लेकिन अखर नहीं थी वो इस बात से खुश था कि उसकी नियुक्ति प्रवेश दौर पर थी यद्दे भी वो उससे कई सालों से नहीं मिला था फिर भी वे दोनों एक दूसरे कि लंबे समय से मित्र रहे थे उसने सोचा था कि उसकी मित्रता का लाब उठाकर वो ब्रंगा राजे में प्रवेश पा सकता था क्या बात है ओमा? दिवदास ने पमुछा मैं प्रमुक ओमा हूँ, मैं काम पर हूँ मुझे शमा करे प्रमुख, आपका अनादर करने का मेरे कोई रादा नहीं था मैं तुम्हें वापस अंदर जाने नहीं दूंगी जब तक कि तुम कोई उचित कारण नहीं बताते मुझे मेरे ही देश में प्रवेश करने के लिए कारण की आश्रक्ता क्यों होगी ये तुम्हारा देश अब नहीं रहा है तुमने इसे छोड़ने का विकल्प चुना था तुम्हारा देश काशी है वहीं चले जाओ प्रमुखुमा तुम जानती हो कि मेरे पास कोई विकल्प नहीं था ब्रंगा में मेरे बच्चों को जो खत्रा था वो तुम्हें पता है तुम्हें लगता है कि जो लोग ब्रंगा में रहते हैं उन्हें कोई खत्रा नहीं है तुम सोचते हो कि हम अपने बच्चों से प्यार नहीं करते उसके बाद भी हमने प्रिदेश में रहने के लिए विकल्प चुना तुम अपने चुने होई विकल्प के परिणामों से पीड़ा पा रहे हो दिवदास ने महसूस किया कि इस प्रकार की बातों का कोई अंतर नहीं था मुझे राजा से राश्रे महात्पूर की बात करनी है उमा ने अपने आखे संकुचित की सच में मुझे अनुमान है कि राजा के पास काशी के साथ कुछ अन्य महात्पूर व्यावसाइक सौदे करने होगे है ना दिवदास ने गहरी स्वास ली प्रमुखूमा ये बहुत ही महात्पूर है कि मैं राजा से मिलू तुम्हे मुझे भरोसा अवश्य करना चाहिए यदि तुम अपने किसी एक जहाज में नागाओ की राणी को लेकर आ रहे हो तब तो ठीक है वरना मैं इतना महात्पूर कुछ भी नहीं समझती कि तुम्हें अंदर आने दिया जाए मैं नागाओ की राणी से भी अत्यदिक महात्पूर वेक्ति को लेकर जा रहा हूँ काशी ने सचमुची तुम्हारे मस्खरेपन को बढ़ा दिया है उमा ने उपहास करते हुए कहा मेरा सुझाओ है कि तुम सीधे पीछे मुड़ जाओ और अपनी दिविता को कहीं और दिखाओ काशी के उपर व्यंग भरी दिवर्थी बातों को सुनने के बाद दिवधास को विश्वास हो चला था कि वो एक बदली हुई अधिक महातपूर है उसने जाने के लिए मुड़ते हुए कहा वो छोटा जहाद ब्रंगा के कार्याले पर जा लगा दिवधास सबसे पहले उत्रा उसके बाद शिव परवतेश्वर भगीरत द्रपको और पूरवक थे कार्याले के बाहर खड़ी हुई उमा ने घहरी स्वास ले तुम आसानी से हार नहीं मानते हो है न ये बहुत ही महातपूर है प्रमुक उमा दिवधास ने कहा उमा ने भगीरत को पहचान लिया क्या यही वो वेक्ती है तुम ऐसा सोचते हो कि मैं आयोध्या के राजकुमार के लिए नियम भंग करूँ वो स्वधीब के राजकुमार है प्रमुक उमा इसे ना भूले हम आयोध्या को शुलक देते हैं तो तुम आव आयोध्या के भी अधिक विश्वासी हो गया हो तुम कितनी बार ब्रंगा का परिताग करोगे प्रमुक उमा आयोध्या के नाम पर मैं सम्मान पूर्वा काप से कहता हूँ कि हमें अंदर जाने दे भागिरत ने अपने गुस्वे को काबू में रखने का भरपूर प्यास करते हुए कहा वो जानता था कि निलकंट कोई रक्तपात नहीं चाहते थे अश्युमेद समझोते की शर्ते बहुत इस्पष्ट थी राचकुमार हम आपको सालाना शुल को देंगे और आयोध्या कभी ब्रंगा में प्रवेश नहीं करेगा हमने अपने हिस्से के समझोते का पालन किया है मुझे आदेश है कि अपने हिस्से के समझोते का पालन करने के लिए आपकी सहायता की जाए शिव आगे बढ़ा यदि मैं कुछ उमा के धैर का अंत हो चुका था वो आगे बढ़ी और उसने शिव को धक्का दे दिया अपने आदमियों को रोकते हुए उसके हाथ दोनों और फैले हुए थे शिव उमा की और मुड़ा, उमा उसे ही घूर रही थी, हैरान अंगवस्तरम जो उसने शरीर को गर्म रखने के लिए लपेटा हुआ था वो नीचे किसा गया इसके कारण पूर्व में कहे अनुसार उसका नीला कंठ दिख रहा था उमा के आसपास के ब्रंगा सनिक तत्काल ये अपने गुटनों पर आ गए थे उनके सिर जुके हुए थे और आखों में आसू प्रवाहिद हो रहे थे उमा लगातार भूरती जा रही थी उसका मुँ आधा खुला हुआ था शिव ने अपना गला साफ किया मुझे अंदर प्रवेश करनी के आशकता है प्रमुखुमा क्या मैं आपसे सहीयो का निवीदन कर सकता हूँ उमा का चहरा गर्म लोहे के समान लाल हो गया आप कहां थे अब तक शिव ने अपनी भ्रकुटी तान ली उमा आगे बढ़ी उसके आखों में आसू थे वो अपनी छोटी से मुठी को शिव के प्रवल सीने पर मारती हुई रोते हुई बोलती गई आप अब तक कहां थे हम आपकी कब से प्रतिक्षक कर रहे हैं हम दुख जेहल रहे हैं आप अब तक कहां थे शिव ने उमा को आराम पहुचाने के इरादे से पकड़ने का प्रयास किया लेकिन वो शिव के पैर पकड़े हुए नीचे के और गिर गई दर्दनाक आवास करती हुई आप अब तक कहां थे चिंतित दिव दास एक अन्य ब्रंगा मित्र के और मुड़ा जो सीमा पर न्युकती था उसके मित्र ने धीमे सुर में कहा पिछले महीने प्रमुक हुमा ने अपनी एक मातर संतान को महामारी में गवा दिया अनेक बर्षो के मनत के बाद उमा को गर्ब ठहरा था वो पूरी तरह से तूट चुकी थी दिव दास ने उमा को सौहनबूती से देखा वो उसके गुसे को समझ रहा था वो इसकी कलपना भी नहीं कर सकता था कि उसकी क्या स्थिती होती यदि वो अपनी संतान को खो बैड़ता शिव जिसने पूरी तरह बात सुन ली थी वहीं बैड़ गया उसने उमा को अपनी बाहों में भर लिया जैसे वो अपनी ताकत उसे ब्रदान कर रहा हो आप पहले क्यों नहीं आए उमा लगतार होती जा रही थी शोप में डूब कर यदि आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए अपने मित्रों के साथ शेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अलविदा नमस्कार आप सभी का मोटिवेशन टू रीड में स्वागत है आज हम जिस पुस्तक का सास्वर पठन करने वाले हैं वो शिव रशनत्रही की दूसरी पुस्तक नागाओं का रहस्य है जिसके रचनाकार हैं अमीश्त्रिपाठी और अनुवादक हैं विश्वजीत सपन अध्याए ग्यारा पूर्वी महल का रहस्य गंगा के मध्य में रेद के टीले पर सदी आराम कर रही थी वो नीचे जुकी हुई थी ताकि पूर्वी महल से उसे देखा ना जा सके उसका भूरा परिधान एक छद्म आपरण था उसने अपनी स्वास को इस्थिर करने का प्रयास किया और अपनी मांस्पेशियों को आराम देने के लिए विश्राम किया हाथ से उसने पीछे बंधी अपनी तलवार और ढाल की जाच की वे उसकी पीट पर सुरक्षित थे वो नहीं चाहती थी कि वो गंगा में बह जाए और जब वो महल में प्रवेश करे तो निसाहाय हो जाए उसने अपनी बगल से एक छोटी सी थैली निकाले उसमें रखे फल को जल्दी से खाया खाने के बाद उसने खाली थैली पीछे रख ली और फिर चुकचाब गंगा में उतर गई कुछ छणों के बाद सती धीरे धीरे पूर्वी घाट की और सरक्ती जा रही थी महल के बहुत भारी पहरे लगे घाटों से दूर जहां राजा की नौकाए बंधी हुई थी एक जल निकासी की नली थी इसे काशी से ये गंगा से देखना असंभव था लेकिन अपने निवास से सती इसे देख सकती थी उसके महल की उचाई काशी में सबसे अधिक थी ये सोच कर की जल्मार के पीछे की और होगा वो पत्तियों के बीच धीमे धीमे सरक्ती जा रही थी अंतता वो धीमे से उस जल निकासी की नली में सरक्त गई तेजी से शक्तिशाली हाथ चलाते हुए महल की और तैरने लगी जल निकासी की नाली आश्चर जनक रूप से साफ थी संभवतया महल में अधिक लोग नहीं थे महल की दिवार के निकट वो नाली धरती के अंदर अद्रश्य हो गई थी सती ने पानी के अंदर डुपकी लगई धातूओं की छड़ों से महल के पास नाली को सुरक्षित किया गया था सती ने अपनी थाली से एक रेती निकाली और एक छण को काटने लगी जब उसका दम घुटने लगा तो अपने फेफडे में प्राण वायू भरने के लिए बाहर निकल आई उसने फिर से डुकी लगाई और उस जंग लगी पुरानी छड़ को काटने लगी केवल पांच बार प्राण वायू के लिए बाहर निकल कर सती दो छड़े काटने में सफल हो गई जिससे उसे अंदर प्रवेश करने के लिए परियाप्त जगा मिल गई थी सती पश्चमी दीवार के साथ सत पानी से बाहर निकली तो स्वयम को एक अती सुंदर उद्यान में पाकर ठगी से रह गई वहाँ कोई भी नहीं था संभवतया इस दिशा में किसी घुस पैठिये के आने की आशा नहीं की गई थी वहाँ एक और उद्यान की भूमी पर सुंदर हरी घास और फूल लगे हुए थे वहीं दूसरी और रक्षो को जंगल की तरह अपने आप बढ़ने के लिए छोड़ दिया गया था इससे वो उद्यान किसी जंगल सा प्रतीत हो रहा था मनोहर और प्राकरतिक सती ने उस उद्यान को सूखे पत्तों पर पाव पढ़ने से बचते बचाते तेजी से पार किया वो एक और के प्रवेश द्वार तक पहुची और अंदर प्रवेश कर गई महल का डरावना वातावरान उसे प्रभावित करने लगा था कहीं कोई आहट नहीं थी कोई नौकर चाकर इधर उधर नहीं गूम रहा था आनंद मनाते राज सदस्यों की कोई आवाज नहीं आ रहे थी उद्यान में किसी पक्षी का स्वर भी नहीं गूंज रहा था कुछ भी नहीं ऐसा लग रहा था जैसे उसने किसी शूनी अस्थान में प्रवेश किया हो वो गल्यारों से तेजी से निकल गई कोई भी बाधा डालने या चुनौती दिने वाला नहीं था वो उस विलासिता पूर्ण महल के अंदर बढ़ती गई ऐसा लगा मानों वहां कोई रहता नहीं था आचाना कि उसने बहुत हौले से हसने का सुर सुना वो उसी दिशा में सरक गई वो गल्यारा एक खुले आंगन में जा खुला सती एक स्तंब के पीछे चुप गई राजा अथिथिक वो मध्ध में एक सिंगासन पर बैठे हुए थे ठीक बगल में उनकी पत्नी खड़ी थी और एक बेटा भी तीन पुरानी विश्वास पातर सेविकाए हाथ में पूझा की थाली लिये खड़ी थी जिने शती ने इससे पहले कभी नहीं देखा था उनकी थालियों में राखी पर्वसे संबंधित सभी प्रकार की सामगरियाँ पवित्र बंधन सहीत रखी हुई थी वे यहां राखी क्यों बंधवा रहे हैं और उसके बाद एक इस्त्री आ गयाई सती की श्वास भैसे थम गई नागा पांच जहाजों का समस्ते चालक दल पत्तन और जहाज के दाएं भाग में खड़ा हुआ था वे सारा कारिकरम विसमे एवं आश्चरे से देख रहे थे शिव के लोग ब्रंगा के द्वारों को देखकर बिल्कुल अचम्भित थे उन्होंने चबूतरों को भैवीत कर देने वाले उस बल के साथ अपने जहाज के निकट आते देखा उसके बाद जंजीरों से कुंडुलियों को सुरक्षित किया गया ब्रंगा वालोंने संबंधित अधिपतियों से संकेत मिलने पर उनके जहाजी बेड़े को खीचना प्रारंब कर दिया शिव जहाज के पिछले हिस्से में खड़ा होकर प्रवेश द्वार के कार्याले को देख रहा था जो ब्रंगा यंत्र के साथ काम नहीं कर रहे थे वे घुटनों के बल बैठे होए निलकंट को सम्मान दे रहे थे लेकिन शिव उस निराश हो चुकी इस्तरी को देख रहा था जो दीवार से सटी उकडु बैठी होई अभी भी रोय जा रही थी शिव की आँखों में आसू थे वो जानता था कि उमाने मान लिया था कि भागे ने उसकी बेटी को धुखा दिया उसने ऐसा मान लिया था कि यदि निलकंट एक महीने पहले आये होते तो उसकी बच्ची आज भी जीवित होती लेकिन स्वयम निलकंट भी इस बारे में निश्चित नहीं थे मैं क्या कर पाता वो लगातार उमा को देख रहा था पवित्री जील मुझे शक्ती दो कि मैं इस महामारी से संघर्ष कर सकू मैदानी कर्मचारियों को संकेत मिल गया था उन्होंने संकलन करता यंत्र को खोल दिया जिससे घिरनिया तेजी से घूमने लगी और जहास दीवरता से आगे बढ़ने लगा तेजी से पीछे छूड़ती उमा की जलक को देखकर शिव फुस पुसाया मुझे च्छमा कर देना सती स्तब्द थी काशी के राजा के साथ एक नागा इस्त्री नागा इस्त्री वास्तों में एक ही शरीर में दो इस्त्रिया थी च्छाती से नीचे का शरीर एक था लेकिन दो दो कंधे च्छाती के पास एक दूसरे से जुड़े हुए थे दोनों कंदों से जुड़ा एक एक हाथ विपरीद दिशामे जूल रहा था उस नागा के दो सिर्थ एक शरीर दो हाथ चार कंदे और दो सिर्थ प्रभुराम ये कैसी दुश्टात्मा है सती ने जल्दी ही ये समझ लिया था ये प्रतेक सिर्थ उस एक ही शरीर पर नियंतरन करने के लिए संघर्श कर रहा था एक सिर्थ थोड़ा सरल्मना प्रतीत हुआ जो आगे बढ़कर राजा को राकी बानना चाहता था दूसरा सिर्चन्चल और शरारती था जो अपने भाई के साथ मस्खरी करना चाहता था शरीर को पीछे के और खीच रहा था माया अथितिग्व ने कहा मस्खरी करना बंद करो और मेरी कलाई पर राकी बान दो वो शरारती सिरहसा और उसने अपने भाई की इच्छा का मान रखने के लिए शरीर को आदेश दिया अथितिक्व ने बड़े गर्व से बंधी राखी अपनी पत्नी और बेटे को दिखाई उसके बाद उसने पास में खड़ी एक सीविका की थाली से कुछ मिठाईया उठाई और अपनी बहन को दी उसके बाद एक तलवार के साथ एक अन्य सेविका सामने आई अथितिक्व ने शरारती बहन को देखा और वो तलवार उसे दे दी अच्छी तरह से अभ्यास करो तुम्हें सचमु सुधार हो रहा है सेविका ने उसके बाद राजा को एक वीड़ा दी जो एक प्रकार का तार वाद दे था अतिर्थिग्व ने दूसरी बहन की ओर देखा और उसे वाद दे दिया तुम्हें बजाते हुए देखना मुझे अच्छा लगता है हात असमंजस में देखे कि किस उपहार को पकड़े और किसे नहीं अब उपहारों पर और उनके प्रियोग पर जगड़ा मत करो इन दोनों के लिए दिन में समय बाट लो ठीक उसी समय एक सेविका ने सती को देख लिया वो जोर से चिल्ला पड़ी सती ने ततकाल ही अपनी तलवार बाहर निकाल ली माया ने भी वैसा ही किया लेकिन उसके दोनों से एकमत नहीं हो पा रहे थे वो स्वयम भी हिचकिचा रही थी अंतता सीधा सिर जीत गया वो अपने भाई के पीछे जाकर छुप गई अतितिग्व की पत्नी और उसका बेटा अपनी जगहा पर जमे रहे उधर अतितिग्व सती को गहरी दृष्टी से घूर रहे थे उनकी आँखें निडर थी और हाथ अपनी बेहन को सुरक्षात्मा घेरे में लिये हुए थे महराज इसका क्या अर्थ है सती ने कहा मैं मात्र अपनी बेहन से राखी बनवा रहा हूँ देवी अतितिग्व ने कहा आप एक नागा को शरण दे रहे हैं आप अपने लोगों से ये छुपा रहे हैं ये गलत है ये मेरी बेहन है देवी किन्तु वो एक नागा है मैं परवा नहीं करता मैं केवल इतना ही जानता हूँ कि वो मेरी बेहन है उसकी सुरक्षा करना मेरा कर्टब्ध है किन्तु उसे नागा के देश में होना चाहिए उसे उन राक्षसों के साथ क्यों होना चाहिए प्रभुरुद्र इसकी अवश्य अनुभती नहीं देते प्रभुरुद्र ने कहा था कि एक विक्ति को उसके कर्म से पहचाना जाना चाहिए ना कि उसके रूप से सती चुप रही, परिशान, माया अचानक यागे बढ़ी, उसका आकरामक विक्तित्व सामने आ गया था सरल मना विक्तित्व शरीर को पीछे के और खीचरे में संखर्श करता प्रतीत हो रहा था मुझे जाने दो, आकरामक सिर ने कहा सरल मना ने अपने हथियार डाल दिये, माया आगे बढ़ी और उसने अपनी तलवार गिरा दी वो किसी प्रकार के संकट का संदेश नहीं देना चाहती थी आप लोग हमसे घ्रणा क्यों करती हैं? उस नागा के आकरामक सिर ने पूछा सती अचंबित खड़ी थी, मैं तुमसे घ्रणा नहीं करती, मैं मातर इतना ही कह रही हूँ कि उन नियमों के पालन होने चाहिए, सच में, तो जो नियम हजारों साल पहले किसी दूसरे देश में उन लोगों ने बनाए, जो हमें नहीं जानते या हमारी परस्थितियों को, वे हमारे जीवन के प्रतेक पहले उपर लागू होंगी, सती चुप रहे आप सोचती हैं कि प्रभुराम इसे ऐसे पसंद करते, प्रभुराम ने अपने अनुयाईयों को नियमों का पालन करने का आदेश दिया था, उन्होंने ये भी कहा था, कि नियम पत्थर पर बनी लकीर नहीं है, एक समान एवा मिस्थिर समाज के लिए उनकी रशना की जाती आप भी तो विकर्म हैं, सती तन गई, मैंने उन नियमों के पालन किये जब तक वे लागू थे, और विकर्म कानून क्यों बदले गए, शिव ने उन्हें मेरे ले नहीं बदला, आप जो चाहती हैं उस पर विश्वास करें, लेकिन कानून के बदलाव ने आपकी भी सहायत की है, है ना, सती चुप रही, परिशान, माया ने कहना जारी रखा, मैंने निलकंट के बारे में बहुत सी कहानिया सुनी है, मैं आपको बताती हूँ कि उन्हों ने इसे क्यों बदला था, विकर्म कानून चाहे हजारों साल पहले बनाए गए हो, लेकिन आज के दिन और इस कहेंगे, हमें नर्मदा के दक्षर में फेक देंगे, जहां हमारी उपस्तिती आपकी श्वेत कमल जैसे जिन्दगी को दूशित ना करें, इस प्रकार क्या तुम यह कहना चाह रही हो, कि सभी नागा नैतिकता के अदर्श हैं, हम नहीं जानते और हम इसकी परवा भी नहीं करतें, नागाओं के लिए हम उत्तरदाई क्यों हो, केवल इसलिए कि हम जन्म से ही विक्रत हैं, क्या आप किसी सूर्वंशी की ओर से उत्तर देंगी, जो नियमों का उलंगन करता है, सती चुप रही, क्या यह परियाप्त दंड नहीं है कि सूनी जगह में केवल तीन से वि पूर्वी समुद्र में विलीन होने से पूर्व बहुत तेजी से अनेक उप नदियों में विभख्त हो गई थी, जो ब्रंगाओं की भूमी में अपनी प्रचुरता दिखा रही थी, इसी कारण विश्रो के सबसे बड़े डेल्टा की रिशना हुई थी, इस प्रकार की अफवाहें थी, कि बार्ण से बैकर आई कछारी मिट्टी एवं पानी की प्रचुरता की कारण वो भूमी इतनी उप जाओ थी, कि किसानों को अपनी फसलों के लिए मेहनत करने की आवशक्ता नहीं थी, उन्हें बस बीजों को छितराना होता था और बाकी का काम वो मिट्टी कर देती थी, ब्रंग रिदाई ब्रंगा नदी की मुख्य उपनदी पदमा पर इस्थित था, ब्रंगा के द्वार रिदाई की चहार दिवारे एक हजार हेक्टेयर के छेतर में फैली हुई थी, जो देवगिरी के समान थी, जहां देवगिरी तीन वेदिकाओं के उपर बनाया गया था, वहीं ब्रंग रिदाई को प्राकरतिक रूप से एक उचे मैदान पर इस्थापित किया गया था, जो पदमा नदी से लगबग एक किलो मेटर की दूरी पर था, ताकि बार्ड से सुरक्षा की जा सके, उची दिवारों से घिरी राजधानी किसी दीर कालीन योजना के परिदर्श में चंदरवन्शी नगरों की तरह ही अवहिलना की शिकार थी, सड़के जैसी तैसी बनी हुई आम जनों की उप्योग के लिए बहु संखे जनोप्योगी भवन एवं प्रतिष्ठान आदी सदियों से बने हुए थे, प्रदर्शनों के लिए रंग भूमी उत्सवों के लिए सभाग रह उतकृष्ट उद्यान और सारवजनिक इस्नान घर, अच्छी इस्तिती में होने क बावजूद उन सालजनिक प्रतिष्ठानों का उप्योग दुरला भी होता था, बार बार की महामारी ने ब्रंगाओं के लिए प्रतिदिन मृत्यों का मुख देखना सुनिश्चित कर दिया था, जीवन के लिए उत्साह बहुत ही कम बचा रहे गया था, नगर के पत्तन प पूर्वक और दिवोदास उसके लिए पत्तन के उस इस्तर पर मिलने के लिए प्रतिक्षा कर रहे थे, ये बहुत ही विशाल का है पत्तन है पूर्वक जी, शीव ने कहा, बार बार की महामारी ने ब्रंगाओं के लिए प्रतिदिन मृत्यों का मुख देखना सुनिश्चि पर थी, शीव और उसके अन्युयाई दल के सदस से पांचवे स्तर पर उत्रे, शीव ने देखा कि परवतेश्वर द्रपकु पूर्वक और दिवोदास उसके लिए पत्तन के उस स्तर पर मिलने के लिए प्रतिक्षा कर रहे थे, ये बहुत ही विशाल का है पत्तन है पूर पूर्पकु ने कहा, मुझे बोध हो रहा है कि उनके लिए बड़ी चुनोती ये है कि वे जीवित कैसे रहें, ठीक उसी समय एक छोटे कत का गोल मटोल ब्रंगा सीडियों पर भागता हुआ नीचे की और आता दिखा, उसने अनेक प्रकार के आवार्णी ये स्वर्न पहने हुए थे, उसने प्रवतेश्वर को देखा और अपने घुटनों के बल बैठ गया, उसने अपना सिर उसके पैरों में रख दिया और बोला, प्रभु आप आगए, आप आही गए हम तर गए, प्रवतेश्वर ने नीचे जुकर उस व्यक्ति को रुखाई से उपर उ सालों को दंड न दे, उठो मित्र, शिव मुस्कुराया, तुम मुझे कैसे पहचान सकते हो, जब तुमने मुझे पहले कभी देखा ही नहीं, वो ब्रंगा खड़ा हो गया, उसके आँखों से लगतार आंसू बह रहे थे, ऐसी विनम्रता इतनी सत्ता के बाद भी, ये केव मुझे अपने राजा के पास ले चलो, बपी राज बड़े गर्व से मैदानी स्तर की अंतिम सीड़ी चड़ गया, शिव ने अनुसरन किया, उनके पीछे भगीरत, प्रवतेश्वर, आनंदमई, आयुर्वती, दिवोदास, द्रपको, पूर्वक, नंदी और वीर भद्र जैसे ही शिव वहां पहुचे तो पंडितों के एक समोहुने तीवर शंकध्वने की, थोड़ी दूर पर खड़ा सुंदर स्वर्ण आभूशन मंदित हाथियों का एक जुंड जोर से चिंगाड़ जो पूर्वक को विस्मित करने के लिए काफी था, मैदानी स्तर पर महीन क सारीगरी किये गए पथरों का स्वर्ण आवरण के साथ महादेव के स्वागत के लिए तैयार किया गया था, ऐसा प्रतीत हो रहा था कि ब्रंग रिदाई नगर का समस्त जन्मानस चार लाक जनसंख्या नीलकंट के स्वागत के लिए एकत्र हो गए थे, उस भीड के आगे राजा चंद्रकेतु का मर्म स्परशी स्वरूप उपस्थित था, वो एक मध्यम कद का कांसे सी रंगत उन्नत कपोलो और हिरणी सी आँखो वाला था, राजा चंद्रकेतु के काले बाल अधिकतर भारतियों के समान ही थे और वे अच्छी तरह से तेल लगा कर सुगरता से काड़े हुए थे, उसके छहरे शरीर पर दूधिया सफेद रंग की धोती और अंग वस्त्रम थे, स्वर्ण के विख्यात भंडार एवं अत्यधिक सम्रद्ध सामराज्य का राजा होने के बावजूद चंद्रकेतु के शरीर पर चुटकी भर भी स्वर्ण आभूशर नही किया, आयुश्मान भव महराज, शिव ने राजा को लंबी आयू का आशिरवात देते हुए कहा, चंद्रकेतु ने उपर की और देखा, वो अभी गुटनों के वल बैठा हुआ था, उसके हाथ नमस्ते के मुद्रा में जुड़े हुए थे, उसकी आँखों से धारा देखते हुए वासुकी ने कहा, सहमती में अनेक सिरहले, वासुकी नागाओं के पूरवजों में से एक विख्यात नागा राजा का वंशर्ष था, उसकी वंशावली के कारण उसे सम्मान प्राप्त था, लेकिन युद्धु तो समाप्त हो चुका है, रानी ने कहा, मंदा सहायता देकर दुश्मनों का वहमनत से बेकार बना रहेगा, क्या आब नागा लोग इसी प्रकार काम करेंगे, रानी ने पूछा, जब हावे शक्ता नहीं तो मित्रों को त्याग देंगे, किसी पक्षी के समान प्रतीत होते चेहरे वाली सुपर्णा बोल उठी, मैं रानी आगे को सुईकार लेना चाहिए और पश्चताप में अपना जीवन मिताना चाहिए, साथ ही ब्रंगा वासियों को भी ये प्रमर्श देना चाहिए, रानी ने अपना होट काट लिये, करकोटक ने गहरी दृष्टी से रानी को देखा, वो जानता था कि उसकी रानी इस प् परजनिक या पेक्षा नहीं करता, वे लोग युद्धिक के सदेव ही भूखे हैं, ये टिपड़ी चुप गई, गरूर लोग या पक्षी के चहरे वाले नागा शेश नागाओं के दुश्मन रह चुके थे, वे एक पौराणिक नगर नागापुर में रहा करते थे, जो पंचवटी में सुदूर पूर्व में था, लेकिन दंडक वन का ही हिस्ता था, लोकाधीश ने बहुत साल पहले मध्यस्तता की और ततकाली नेता सुपर्णा ने रानी की एक विश्वासी सहायक के तौर पर राजसभा में भाग लिया था, उसकी प्रजा अब पंचवटी म का अपमान करता है तो उसे मेरे प्रचंड कुरोध को जहिलना पड़ेगा, इर्वत में ततकाल ही अपनी बात बंद कर दी, रानी का गुस्सा कुख्यात था, खरकोटक ने इधर उधर चिंता से देखा, इर्वत चर्चा से हड़ गया था, लेकिन इस चर्चा का कोई और छ रिष्टा करने के लिए छहमा करें, सभी लोग लोकदीश की और मुड़ गये, हाला कि वो राजय सभा का सबसे युवा सदस्य था, लेकिन वो सबसे अधिक सम्मानिय भी था, हम लोग इसे गलत तरीके से देख रहे हैं, यह हमारे युद्ध है या हमारे मित्रों के बारे म के बारे में है, सभी लोगों ने तेवरी चड़ा ली, प्राचीन काल में एक रहस्यात्मा गैर नागा इस्तरी भूमी देवी उत्तर से आई थी और उसने नागाओं की वर्तमान जीवन शेली के स्थापना की थी, वो महिला एक देवी के रूप में सम्मानित थी, भूमी द जबह के अधिकतर सदस्यों की तेवरियां चड़ गई, वे इस बात को नहीं समझ सके कि लुकाधिश इस बात से क्या सिद्ध करना चाहते थे, जिबकि रानी करकूटक और सुपरना हौले से मुस्कुराएं, मैं आप से नुरोध करता हूँ कि आप अपनी थैलियों में जह बेजा है, लेकिन इसे इस प्रकार समझें कि वे हमें किसलिये दिये गए हैं, और शदियों के लिए अग्रिम भुक्तान, रानी अपने भांजे की बात पर मुस्कुरा उठी, ये उसी का विचार था कि राजा चंदर के तू बिना मुहर वाली सुर्ण की सिलिया ना भेजे बलकि अपने मुहर लगे सिक्के भेजें, ताकि नागाओं को याद रहे कि ये सिक्के उन्हें कौन दे रहा है। प्रभू हम महामारी को कैसे रोके? चंदर के तू ने पूछा, शिव चंदर के तू भगीरत परवतेश्वर दिवोदास और बपी राज ब्रंग रिदाई महल के राजा के निजी कक्ष में बैठे हुए थे। इसका मार्ग तो नागाओं से होकर जाएगा महाराज? शिव ने कहा, मेरा मानना है कि वे भारत में समस्याओं की जड़ हैं और आपकी महावारी की भी। मैं जानता हूँ आपको पता है कि वे कहां रहते हैं, मुझे उनको खोजना है। एक निशान को उससे दबा दिया। खट की आवास के साथ दिवार के अंदर से एक छोटा सा बकसा बाहर निकलाया। राजा ने उसमें से एक चर्म पत्र उठाया और शिव की और बढ़ने लगा। प्रभू चंदरकेतु ने कहा। ये एक पत्र है जो मुझे नागाओं की रानी से कुछ दिनों पूर्व ही प्राप्त हुआ है। शिव ने धीमें से अपनी भौहें चड़ाई। मैं आप से खुले मन से इसे सुनने की विंती करता हूँ प्रभू। उस चर्म पत्र को उठाने एवं पढ़ने से पहले चंदरकेतु ने कहा। मित्र चंदरकेतु इस साल की आउशदियों की आपूर्ती में देरी के लिए मैं छहमा प्राड़ती हूँ। राज्य सभा के साथ समस्या अभी भी बनी हुई है। लेकिन चाहे परिस्तिती जैसी भी हो आउशदियां बहुत ही जल्द पहुचा दी जाएंगी। साथ ही मुझे सूचना मिली है कि एक धूर्त जो सोयम को निलकंट बताता है आपके राज़ में आ रहा है। मेरा मानना है कि वो हमारे देश में आने की रहा खोज रहा है। वो जो आपको दे सकता है वो वचद मातर होगा। हमसे आप आउशदियां प्राप्त कर सकते हैं। आपका क्या विचार है कि आपके लोगों को क्या जीवित रखेगा। सूज बूच से चुने। चंदरकेतु ने सिर उठा कर शिव को देखा। इस पर नागा रानी की मुहर थी। शिव के पास कोई उत्तर नहीं था। देवदास बोल बड़ा। लेकिन महराज मेरे विचार से नागाओं ने हमें शापित किया है। महामारी उनका ही किया धरा है। हमें इसके विरुद लड़ना ही होगा। लेकिन उचित प्रकार से युद्ध करने के लिए हमें इसके स्रोत पर हमला करना होगा। नागाओं के राजधानी पंचवटी दिवदास यदि में तुमसे सहमत भी हो जाओं तो भी हम इस बात को नहीं भूल सकते कि जो चीज हमें जीवित रख रही है वो हैं उनकी औशधियां जब तक महामारी का अंत नहीं हो जाता हम नागाओं के बिना जीवित नहीं रह सकते लेकिन वो आपके शत्रू है महाराज भगीरत ने कहा जो महामारी आपके राज़ पर उन्होंने थोपी है उसके लिए आप प्रतिशोद कैसे नहीं ले सकते अपने लोगों को जीवित रख प्रतिशोध या न्याय के बारे में नहीं है ये केवल एक चीज के बारे में है मेरे लोगों को जीवित रखने के बारे में मैं कोई मूर्ख नहीं हूं मैं ये अच्छी तरह से जानता हूँ कि यदी मैं आपको पंचवटी जाने के मारग के बारे में बताता हूँ तो प्रभू एक विशालकाई सीना के साथ हमला कर देंगे नागाओ का विधवन्स हो जाएगा उनके साथ उनके आशदियां भी और इस प्रकार ब्रंगा के लोगों की जीवन की उत्तर जीविता भी दोहस्त हो जाएगी जब तक कि आप मुझे किसी अन्यापूर्ते के स्तुरोत की प्रतिभूती नहीं देते मैं नहीं बता सकता कि पंचवटी कहां इस्थित है शिव ने तीखी दृष्टी से चंदरकेतु को घूरा जो उसने सुना वो उसे अच्छा नहीं लगा लेकिन वो जानता था कि ब्रंगा का राजा जो कह रहा था वही उचित था उसके पास कोई विकल्प नहीं था चंदरकेतु ने अपने दोनों हाथ जोड़े जैसे विंती कर रहा हो प्रभू, आप मेरे नेता है मेरे प्रभू मेरे रक्षक है मैं आपके पौरानी गाथा में विश्वास रखता हूँ मैं जानता हूँ कि आप सब कुछ ठीक कर देंगे साथ ही चाहे मेरे लोग विवरणों को भूल जाएं लेकिन मुझे श्री रुद्व की कथाई याद है मुझे याद है कि पौरानी गाथाओं को पूरा होने में समय लगता है और समय ही एक मातर ऐसी वस्तु है जो मेरे लोगों के पास नहीं है शिव ने गहरी स्वास ली आप बिलकुल सही है महराज अभी इसी समय में औशदियों की आपूर्ती की प्रतिबूती नहीं दे सकता और जब तक मैं ऐसा नहीं कर सकता तब तक मुझे आप से इस्तियाक की मांग का अधिकार नहीं है देवदास कुछ कहने लगा लेकिन शिव ने हाथ हिला कर उसे शान्त कर दिया मैं जाने की आग्या चाहता हूं महराज शिव ने कहा मुझे सोचने क्या शकता है चंदरकेति शिव के चरुणों में गिर पड़ा कृपा कर क्रोधित ना हो प्रभू मिरे पास कोई विकल्प नहीं है शिव ने चंदरकेति को उठा कर खड़ा किया मैं जानता हूं शिव जाने को हुआ तो उसकी दृष्टी नागारानी के पत्र पर पड़ी जैसे ही उसने पत्र के नीचे लगी मुहर देखी तो तन गया वो एक ओम का चिने था लेकिन सर्प प्रिशलित नहीं था वोपरी एवं निचले घेरे के मिलन बिंदू पर दो सर्पों के सिर थे तीसरा घेराओ पूर विक्योर निकल रहा था जिसका एक सर्प के नुकीले सिर से अंत होता था और उसकी दूई शाकित जीब डराते हुए बाहर निकली हुई थी शिव धीमे सिगरजा क्या ये नागा रानी की मोहर है जी हाँ प्रभू चंदरकेतु ने कहा क्या कोई अन्य नागा इसका उप्योग कर सकता है नहीं प्रभू केवल रानी इसका उप्योग कर सकती है मुझे सच बताएं क्या कोई अन्य नागा इसे उप्योग कर सकता है नहीं प्रभू कोई नहीं ये सच नहीं है महराज प्रभू जो मुझे पता है अचानक चंदरकेतु रुग गया निसंदे लोकदीश भी इस मोहर का उप्योग करते हैं नागा इतिहास में शासक के अलावा वे एक मातर ऐसे हैं जिसे इस मोहर के उप्योग की अनुमती है शिव ने चिड़ चिड़ाते हुए कहा लोकदीश उसका नाम क्या है मैं नहीं जानता प्रभू शिव ने अपनी आखे संकुचित की मैं अपने लोगों की सौगंध लेकर कहता हूँ प्रभू चंदरकेतु ने कहा मैं नहीं जानता मुझे केवल इतना पता है कि उसकी अपचारी कुपादी लोकाधीश है प्रभू भगीरत ने कहा हमें राजा चंदरकेतु पर जोर डालना चाहिए भगीरत प्रवतेश्वर और दिवदास ब्रंग रिदाई महल के शिव के निजी कक्ष में बैठे हुए थे मैं सहमत हूँ प्रभू दिवदास ने कहा नहीं शिव ने कहा चंदरकेतु भी बात में दम है इससे पहले कि हम पंचवटी पर आकरमन करें हमें नागा औशदियों के आपूर्टी के प्रतिभूती देनी होगी लेकिन ये तो असंभव है प्रभू परवतेश्वर ने कहा केवल नागाओं के पास ही वो औशदी है उन औशदियों को प्राप्त करने का एक मातर तरीका ये है कि हम नागाओं के छेत्रादिकार पर नियंत्रड कर ले और यदि ब्रंगा के राजा हमें पंचवटी का पता नहीं बताते तो हम नागाओं के छेत्र पर कैसे नियंत्रड कर पाएंगे शिव दिवदास के और मुडा नागा औशधियों को प्राप्त करने का अवश्य कोई अन्य तरीका होगा एक बहुत ही विचित्र तरीका है प्रभू दिवदास ने कहा क्या लेकिन ये अत्यन थी खराब तरीका है प्रभू मुझे उसका निर्णे करने दो क्या है वो तरीका मधुमती नदी के उस पार जंगल में एक दस्यू है मधुमती वो भी ब्रंगा नदी के एक उपनदी है प्रभू यहां से पश्यम के और मैं समझ रहा हूँ ऐसी अफवा है कि उस दस्यू के पास नागा औशधिय बनाने का एक तरीका है ऐसा पता चला है कि वो इसे एक गोपनिय पौधे की सहायता से तयार करता है जो महा नदी के उस पार कहीं मिलता है यह नदी दक्षर पक्षिम में प्रवाहित होती है तो फिर यह दस्यू इसे बेचता क्यों नहीं किसी दस्यू को धन में तो रूची होती ही है वो एक विचित दस्यू है प्रवू ऐसी अफवा है कि वो जन्व से ब्रहमर है लेकि लंबे समय से उसने हिंसा के लिए ग्यान के पत्कों त्याग दिया है हमें से अधिकतर लोगों का मानना है कि उसे मानसिक गंभीर समस्याएं है वो धन कमाने से इंकार करता है यहां तक कि उसे कितना स्वर्ण भी देने का वचन दिया जाए तब भी वो उन उशदियों को केवल अपने अपरादी साथियों के लिए उप्योग करता है शिव ने अपनी तेवरी चड़ा ले कितना विचित्र है वो एक दानम है प्रभू वो तो नागाओं से भी बुरा है ऐसी अफवा है कि उसने अपनी माता का भी सिर्धर्ण से अलग कर दिया था हे इशवर जी हां प्रभू आप उस जैसे पागल वेक्ति से बात कैसे कर सकते हैं क्या इसके अलावा नागा औशदी प्राप्त करने का कोई अन्य तरीका है मुझे तो ऐसा नहीं लगता तो फिर विकल्प का चुना हो गया हमें उस दस्यों को पकड़ना चाहिए उस दस्यों का नाम क्या है दिवदास बगीरत ने पूचा परशूराम परशूराम परवतेश और हैरानी से चिल्दा पड़ा ये तो छटवे प्रभु विष्णू का नाम है जो हजारों साल पहले हुआ करते थे मैं जानता हूं सेनपती दिवदास ने कहा लेकिन मेरा विश्वास करें इस दस्यों में छटवे प्रभु विष्णू का एक भी गुर नहीं है अध्याय तेरा इच्छा वड के नर्भक्षी माहर्शी ब्रगू यहां आश्चर चके दिलीप ने पूचा भारत के सभी कुलीन वर्गों को पता था कि भ्रगू मेलूहा के राजगूरू थे और वे सूरिवन्शी सत्ता के पक्के पक्षधर थे आयोध्या में उनके अचानकी प्रकट होने की कारण दिलीप आश्चर चकित थे लेकिन साथ ही ये एक दुरलब सम्मान भी था क्योंकि भ्रगू इससे पहले दिलीप की राजधानी कभी नहीं बढ़ारे थे जीहा महराज स्वधीप के पर्धान मंत्री सिया मंतक ने कहा दिलीप ततकाल ही उस कक्ष की और भाग पड़ा जहां उस महान रशी को सिया मंतक ने ठहराया हुआ था जैसी आशा थी भ्रगू का कक्ष ठंडा रखा गया था पूरी तरह से कम प्रकाश और नमी वाला ठीक वैसा ही जैसा उनका हिमाले का अपना निवास था दिलीप ततकाल ही भ्रगू के चरणों में गिर पड़ा मुनिवर भ्रगू मेरे नगर मेरे महल में ये तो मेरे लिए अत्यन्त सम्मान की बात है भ्रगू धीमे से बोलते हुए मुस्कुराए सम्मान मेरा है हे महान सम्राट आप भारत की प्रकाश है दिलीप अब और भी अधिक आश्यर चकित हो गया उसने अपनी भोहों को उपर उठाया मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूँ गुरू जी भ्रगू ने दिलीप को गहरी दृष्टी से देखा मुझे नीजी रूप से कुछ भी नहीं चाहिए राजन इस संसार में सब कुछ मोह माया है भ्रहम है जो असीम सत्य है वो इस बात कानुभाव करता है कि हमें किसी भी वस्तू के अवशकता नहीं है क्योंकि किसी भ्रहम को अपने पास रखना कुछ भी ना रखने के समान है दिलीप मुस्कुराया उसे ये समझ में तो नहीं आया कि भ्रहगू ने क्या कहा लेकिन उस प्रभावशाली ब्राम्मर से असेहमती जताने से वो बहुत बहभी था आपका स्वास्तियप कैसा है भ्रगु ने पूछा दिलीप ने एक नम सूती कपड़े से अपने होटों को पूछा जिसके कारण राजवैद द्वारा लगाई गई और शदी पुछ गई पिछली सुभा जवदीप के समराड को खासी में रखताया था वैद्यों ने उसे बताया कि उसके पास अब कुछी महीने शेश्ट है आप से कुछ भी चुपा नहीं है मुनिवर भ्रगु ने सिर्ह लाया पर कुछ कहा नहीं दिलीप बहादूरी से मुस्कुराया मुझे कोई खेद नहीं है मुनिवर मैंने अपना पूरा जीवन जी लिया है मैं संतुष्ट हूँ सत्य है वैसे आपका पुत्र कैसा है दिलीप ने अपनी आखे संकुचित की जूट बोलने का कोई लाब नहीं था वे महार्शी भ्रगु थे जिने सब्त रिशी उत्राधिकारी माना जाता था ऐसा लगता है कि उसे मेरा वद करने की आशकता नहीं है भाग ये उसके लिए स्वयम ये कारे करेगा वैसे भी प्रारब्द से कौन लड़ सकता है भ्रगु आगे की और जुके भाग ये मात्र निर्बलों को नियंद्रित करता है राजन जबकि शक्तिशाली अपनी इच्छानुसार विधाता के लिखे को ढाल लेता है दिलीप ने अपनी तेवरी चड़ा ली ये आप क्या कह रहे हैं गुरू जी आप अभी और कितने वर्ष तक जीवी तरहना चाहते हैं क्या ये मेरे हात में है नहीं मेरे हात में है दिलीप धीरें से हसा सोमरस का प्रभाव नहीं होगा मुनिवर मैं मेलूहा से बहुत अधिक मातरा में इसकी तसकरी की है मैंने इस बात को बहुत कठिंता से जाना कि ये रोगों का उपचार नहीं कर सकता है सोम रस शब्तरिशियों का सबसे महानता मविशकार था राजन लेकिन वो एक मातर नहीं था आप कहना चाहते हैं कि हाँ दिलीप थोड़ा पीछे हटा जल्दी जल्दी सांसे भरते हुए बोला और बदले में बस एक रिड की तरह याद रखे यदि आप मुझे ये आशिरवाद देंगे गुरुजी तो मैं सदैव के लिए आपका रिड़ी रहूँगा मेरा नहीं भरगु ने कहा भारत का रिड़ी बन कर रहे हैं और मैं आपको तब याद दिलाऊंगा जब उचित समय आएगा कि आप इस देश की सेवा कर सके काशी से उनके साथ चले थे वेकेवल सूरिवंशी थे शिव को उस भयानक दस्यू एवं उसके दल से निपटने के लिए अनुशासत युद्धाओं की आशकता थी उसे शंका थी कि बहुत अधिक मात्रा में सेना उस दस्यू दल को बाहर निकालने में एक बाधा सिद्ध हो सकती थी चार जहाज और पांसो चंदरवंशी सेना को ब्रंग रिदाई की आव भगत में छोड़ दिया गया था निसंदे आयुरवती भी उस जहाज पर थी मधुमती की निचली धारा में चले गए ये ब्रंगा राजे का सबसे पश्चिमी किनारा था जो बहुत ही कम जनसंख्या वाला प्रदेश था नदी के दोनों तटो पर घने जंगलों के साथ भूमी कुछ अधिक ही निर्जन हो गई थी किसी दस्यों के लिए एक आदर्श स्थान शिव ने कहा जी हाँ प्रभू द्रपको ने सहमती में सिरह लाया ये भूमी सब्भिता के इतनी निकट है कि छापा मारा जा सके लेकिन फिर भी इतनी अभेदी की शीगरता से छुपा जा सके मैं कलपना कर सकता हूँ कि ब्रंगावालों को इस विक्ति को बंदी बनाने में क्यों किठनाई हो रही है हमें वो जीवित चाहिए द्रपको हमें नागा औशदी का मार्ग चाहिए मैं जानता हूं प्रभू सेनपती प्रवतेश्वर ने पहले से ही हम सब को ये निर्देश दे दिये हैं, शिव ने सहमती में सिरह लाया, डॉल्फी ने जल में निरते कर रही थी, घने सुन्दरी व्रक्षों पर पक्षी चहक रहे थे, नदी के एक किनारे पर बड़ा सा शेर आलस में सुस्ता रहा था, वो बहुत ही सुन्दर प्राकरतिक दर्श्य था, प्रतेक पश कुछ देखा, हमें कोई देख रहा है, मैं महसूस कर सकता हूँ, हमें कोई देख रहा है, पूर्वी महल में अनधिकार प्रवेश के बाद से सती का संबंद अथितिग्व से बहुत अधिक गहरास लगबग सहूदर जैसा बन चुका था, रहस्यों की साजिदारी आत्मियता की रशना करने का एक माध्यम है, सती अपने वचन परटिकी हुई थी, उसने किसी को माया के बारे में फुस फुसाया तक नहीं था, यहां तक की कृतिका को भी नहीं, उधर अतितिग्व प्रतेक मामले में नियम से सती का सुझाव लिया करता था, चाहे वो कितना ही मात्व हिंद क्यों नहों, सती के सुझाव स्वधेव ही बुद्धिमानी भरे होते थे, उसके सुझाव चंदरवंशियों की निरंकुष स्वतंतरता एवं अस्तिवेस्तता की ओर जुकाव में कुछ सुधार और नियंतरन ला रहे थे, इस बार जो समस्या आई थी, हाला कि वो शेरों के जानलेवा खतरे के भह में जी रहे थे, काशी तक उनके आगरे बहुत समय से आ रहे थे, काशी ने आयोध्या से सहायता करने का नुरोथ किया क्योंकि वे काशी के अधिपती थे, चंद्रवंशी प्रशासनिक अधिकारी अब तक अश्वमेद समझोते की शर्तों के बारे में ही विचार विमार्श कर रहे थे, सबसे प्रवंग मुद्धा ये उभर कर आया था कि आयोध्या द्वारा सुरक्षा प्रदान करने में किस प्रकार पशुओं के हमले सम्मलित नहीं होते, इसमें कोई संद्धेह नहीं था, कि काशी में ऐसा कोई उलेखनी या योध्धा नहीं जो उन कुछ शेरों के विरुद्ध भी उन्हें नेत्रत प्रदान कर सकें, हम क्या करें देवी, किन्तो आपने तो काशी पुलिस का एक दल महीने भर पहले भेजा था है ना, जी हाँ देवी, अथितिक्व ने कहा, उन्होंने अपनी ओर से पूरी कोशिश करके उन्हें जाल में फसाने की एक श्रामदार योजना बनाई भी, ताकि वे शेर एक अच्छी तरह से ढगे हुए गड़े में गिर जाए, जिसमें बड़े-बड़े नुकिले भाले हो, लेकिन उन्हें तब आश्चरी हुआ जब अधिकतर शेर बच गए और उन्होंने एक विद्याले पर हमला कर दिया जहां ग्रमणी बच्चे सुरक्षा के दृष्टे से एक साथ रखे गए थे, सती ने हैरान रह जाने वाली नजरों से देखा, अधियतिग्व ने आसु भरी आँखों से देखकर फुस फुसाते हुए कहा, पांच बच्चे मारे गए, श् ने जुझलाते हुए कहा, वे ना तो क्रोधर्मों करते हैं ना बदले के आशकता ही, पाशु केवल दो ही कारणों से लोगों की जान लेते हैं, भूख या आत्म सुरक्षा, किन्तु वो क्यों मारेंगे, किन्तु वे क्यों मारेंगे, और उसके बाद मुनत्ष शरीरों को वहीं क्यों छोड़ देंगे, इसमें आखों देखी के अलावा भी कुछ है, मैं नहीं जानता देवी, मैं नहीं कह सकता, आपके आदमी कहा हैं, वे अभी पी इच्छावड में ही है, लेकिन ग्रामीर उन्हें कोई और जाल बुनने से रोक रहे हैं, वे कह रहे हैं कि जब को फासने की कोशिश की जाती है, तो उनके जीवन और भी खत्रे में पड़ जाते हैं, वे चाहते हैं कि मेरी पुलिस को जंगल में जाकर उन शेरू का शिकार करना चाहिए, जो वे करना नहीं चाहते, ऐसा नहीं है कि वे यह नहीं करना चाहते देवी, वे नहीं जानते कि क विक काशी के नागरिक हैं हम शिकार नहीं करते सती ने ठंडी स्वासली लेकिन वे लड़ाइग करने के लिए तैयार हैं अथितिक्व ने कहा मैं जाओंगी सती ने कहा देवी मैं आप से यह नहीं चाहता मैं किवल इतना चाहता था कि आप सम्राट दिलीप को एक संदेश भे काशी पुलिस की दो पल्टन मेरे साथ यात्रा करने के लिए न्यूक्त कर गए साथ सैनिक चालिस मेरे साथ जाएंगे और बीस पहले से ही इच्छावण में हैं इनसे काम हो जाना चाहिए अठिति को नहीं चाहते थे कि सती जंगल में कोई जोखी मुठाए वो सती को एक बहन सा प्रेम करने लगा था देवी मैं आपको कुछ होते नहीं देख सकता मुझे कुछ नहीं होगा सती ने बात बीच में कार दी आप काशी की दो पल्टनें नियुक्त कर दें दो शेरों के लिए साथ आदमी परयाप्त होने चाहिए मैं चाहती हो कि सायुक्त पल्टन का वही लेकिन आप मेरी बहन समान है मैं आपको ऐसे संकट मूल लेनी की अनुमती नहीं दे सकता मैं नहीं समझता कि आपको जाना चाहिए और मैं सोचती हूँ कि मुझे अवश्य जाना चाहिए निर्दोश लोग मारे जा रहे हैं श्रीराम मुझे यहां रहने की अनुमती नहीं या तो मैं काशी अकेले जाओ या फिर चालिस सेनिकों के साथ आप किस भी कल्ब को चुनना पसंद करेंगे जहाज मधूमती नदी के साथ साथ चल रहा था पर शुराम की और से कोई हमला नहीं हुआ कोई दानवी नौका नहीं आई जो शिव के जहाज पर आग बरसाए पहरेदारों को घायल करने वाले कोई तीर भी नहीं कुछ भी नहीं परवतेश्वर और आनंदमेई जहाज के पिछले हिस्से में जंगले का साहरा लेकर खड़े हुए थे वे मंद गदी से बहती हुई मधुमती में सूरी के उदय होने के प्रतिविंबे को एक टक निहार रहे थे प्रभू सही है परवतेश्वर ने कहा वे हमें देख रहे हैं मैं महसूस कर सकता हो इससे मुझे चिड़ होती है सच में आनंदमेई मुस्कुराई पूरे जीवन में लोग मुझे घूड़ते रहे हैं मुझे कभी चिड़ नहीं होई परवतेश्वर आनंदमेई के और मुड़ा जैसे वो अपने कहे का वरणन करना चाहता हो लेकिन जैसे ही उसे मस्कुरी समझ में आई तो मुस्कुरा उठा हे भगवान इंद्र आनंदमेई ने पुकार कर कहा मैंने आपको मुस्कुराने पर विवश्च कर दिया क्या बड़ी उपलब दिया परवतेश्वर की मुस्कान और खिल गई हाँ ऐसा है मैं तो किवल ये बताना चाह रहा था कि ये दस्यू लोग हम पर आकरमन क्यों नहीं अब इस छड़ को तो नश्ट ना करो आनंदमेई ने कहा उसने परवतेश्वर की कलाई पर अपने हाथ के पिछले हिस्से से हलके से चपत लगई जानते हैं कि जब आप मुस्कुराते हैं तो बहुत अच्छे लगते हैं आपको ऐसा अकसर करना चाहिए और जब आप शर्म से लाल हो जाते हैं तो और भी अच्छे लगते हैं आनंदमेई हस पड़ी परवतेश्वर अब और भी लाल हो गया राजकुमारी जी आनंदमेई शमा करें ये मैं कैसे कह सकता हूँ बहुत सरल है कहें आनंदमेई परवतेश्वर चुप हो गया आप मुझे आनंदमेई क्यों नहीं बुला सकते मैं नहीं बुला सकता राजकुमारी ये उचित नहीं है आनंदमेई ने गहरी स्वास ली मुझे बताएं परवतेश्वर उचित को कौन परिभाशित करता है परवतेश्वर ने अपनी भोहों को उपर उठाया प्रभुश्री राम के नियम और प्रभुश्री राम का एक अपराद के लिए दंड देने का वो मौलिक नियम क्या था एक भी निर्दो श्वेक्ति दंडित नहीं किया जाना चाहिए एक भी अपरादी दंड से नहीं बचना चाहिए तो फिर आप उनके नियमों का उलंगन कर रहे हैं परवतेश्वर की तेवरी चड़ गई वो कैसे? एक इस्तरी को दंड देकर जिसने कोई अपराद ही नहीं किया परवतेश्वर की तेवरी जियों की तियों चड़ी रही कई कुलीन लोगों ने 2500 साल पहले प्रभुश्री राम के नियमों को तोड़कर एक अपराद किया था उन्हें उस अपराद का कोई दंड नहीं मिला उन्हें किसी ने भी दंडित नहीं किया और मुझे देखे मेरा उस अपराद से कुछ भी लेना देना नहीं है तब मेरा जन्म भी नहीं हुआ था और उसके बाद भी आप मुझे आज उसके लिए दंडित कर रहे हैं। मैं आपको दंडित नहीं कर रहा है राजकुमारी मैं कैसे कर सकता हूँ। हाँ आप मुझे दंडित कर रहे हैं। आप जानते हैं कि आप कर रहे हैं। मैं जानती हूँ कि आप कैसा महसूस करते हैं। मैं प्रभु निलकंठ आपकी उपस्तिती का निवेदन करते हैं परवतेश्वर अपने स्थान पर जड़ बना रहा वो अब भी आनंदमई को घूर रहा था सेनापती जी द्रपकु ने दुबारा कहा मुझे शमा करें राजकुमारी जी मैं आपसे बाद में बात करूँगा मेलुहा का सेनापती मुणा और वहां से चला गया द्रपकु उसके पीछे था आनंदमई ने द्रपकु के आकार को जाते हुए देखकर फुपकार मारी क्या सही समय पर आटपका क्या आपको जाना ही पड़ेगा देवी कार्तिक को हलके हलके थपकी देते हुए क्रितिका ने पूचा सती ने क्रितिका के और हत बुद्धी हो देखा निर्दोश लोग मारे जा रहे हैं क्रितिका क्या मेरे पास कोई विकल्प है क्रितिका ने कार्तिक के और देखने से पहले सहमती में सिरह लाया मेरा बेटा समझ जाएगा सती ने कहा वो भी ऐसा ही करेगा मैं एक छत्राणी हूँ दुरूबल की सुरक्षा करना मेरा धर्म है धर्म सबसे पहले आता है उसके बाद ही कुछ और कृतिका ने एक गहरी स्वास भरी और फुस फुसाई मैं आपसे सहमत हु देवी सती ने बड़े लाड से कार्तिक के मुग पर हलके से अपना हाथ फेरा मैं आशा करती हूँ तुम इसके अच्छी देखभाल करोगी ये मेरा जीवन है मैंने कभी मातरत तो सुको ना जाना था मैंने कभी ये कलपना भी नहीं की थी कि मैं किसी आने को इतना प्यार करूँगी जितना मैं शिव को करती हूँ लेकिन इस अल्पकाल में ही कार्तिक क्रतिका ने सती की और मुस्कुराते हुए देखा उसके हाथ को इस पर्ष करते हुए बोली मैं इसकी देखभाल अच्छे से करूँगी ये मेरा भी तो जीवन है लोकादीश चंबल नदी के ठंडे पानी में घुटनों के बल बैठा हुआ था उसने अंजुली भर पानी उलीचा और धीरे धीरे बह जाने दिया वो धीमे धीमे कुछ बड़बडा रहा था उसके बाद उसने अपनी हथेलियों को मुख पर फेरा नागा रानी उसके बगल में घुटनों के बल बैठी थी उसने अपनी एक भाव उपर की प्राथना? मुझे नहीं पता यदि प्राथना को कोई प्रभाव पड़े तो मैं नहीं समझता कि उपर कोई ऐसा है जिसे सचमुच ही मुझ में कुछ रुची है रानी मुस्कुराई और उसने फिर से नदी की और देखा लेकिन कुछ छड़ ऐसे होते हैं जब आप उस असीम की कृपा से इंकार नहीं कर सकते नागा फुस पुसाया रानी उसकी और मुड़ी और उसने सहमती में अपना सिर हिलाया धीमे धीमे उठते हुए उसने अपना मुखोटा फिर से पहन लिया मुझे सूचना मिली है कि वो काशी से निकल कर इच्छावण के और चल दी है नागा ने गहरी स्वास भरी वो धीमे से उठा और अपना मुखोटा लगा लिया वो केवल चालिस सैनिकों के साथ जा रही है नागा की शौास तेजी से चलने लगी कुछ दूरी पर एक सो बरंगा सैनिकों के साथ विशुद्यूम ने बैठा हुआ था ये वो छण हो सकता था दो लाक लोगों की जन संक्या वाले नगर में उसे बंदी बनाना लगबग असंबह हुई था इच्छा वड की दूरी ने उसके आवसर को नाटके धंग से बढ़ा दिया था और अंतता पहली बार उन्हें संक्या का लाब भी था उस नागा ने धीमे धीमे अपनी सांसों को सामान्य कर लिया अपनी आवाज को शांत करने के प्रयास में वो फुस फुसाया ये तो एक अच्छी खबर है रानी मुस्कुराई और उसने नागा के कंधे पर हलकी थपकी दी घबराओ नहीं मेरे बच्चे तुम अकेले नहीं हो मैं तुम्हारे साथ हूँ हर कदम पर नागा ने सहमती में सिर हिलाया उसकी आँखे संकुचित थी वो दूसरे प्रहर का प्रारम बथा जब सती कावस के साथ अपनी पल्टन का निरत्रत्व करते हुए इच्छावड गाउं के अंदर प्रविष्ट हुई गाउं से दूर एक विशाल काय चिता को देख वो हैरान रहे गई उसने तेज गती से अपना आश्म दोड़ाया उसके सैनिक उसके पीछे दोड़ पड़े एक आदमी उनकी और भागता हुआ आया उसकी श्वास फूल रही थी चहरे पर भै था और वो हाथ हिला रहा था कृपया यहां से चले जाएं सती ने उसे अंसुना कर दिया और उस विशाल चिता की और बढ़ती चली गई आप मुझे अंदेखा नहीं कर सकते मैं इच्छावड का प्रधान हूँ सती ने ग्रामीडों के चहरे देख लिये थे हर एक व्यक्ति के चहरे पर भै की गहरी लकीरे स्पष्ट दिखाई दे रही थी जबसे आप लोग यहां आये हैं परिस्थितियां और भी बिगड़ गई है वो प्रधान चिल लाया सती ने उस ब्रामण को देखा जिसने मरने वालों की आत्मा की शांती के लिए अभी अभी पूजा समाप्त की थी वही एक मातर व्यक्ति था जो नियंतरन में प्रतीत हो रहा था वो उसके पास पहुची काशी के सैनि कहा है ब्रामण ने उस विशाल चिता की और संकेत करते हुए कहा वहाँ है बीस के बीस सभी सती ने हैरानी से पूछा उस ब्रामण ने सहमती में सिर हिलाया कलराज शेरों ने उन्हें भी मार दिया हमारे इन गाउवालों की तरह ही जो निश्चित रूप से शिवर के आवशेश थे उस इस्थान पर हर और रक्त ही रक्त बिक्रा पड़ा था वे यहां सोय थे सती ने दहशत से पूछा ब्रामण ने सहमती में सिर हिलाया नर्भक्षी शेरों के होते हुए ये तो निर्णय नहीं था मुझे जूटा कहने की हिम्मत मत करना सूर्याक्ष ग्रामप्रधान ने कहा मैंने उनसे बस इतना कहा था कि किसी भी घर में उनकी उपस्तिती शेरों को आकरशित करती है और जिसके कारण लोग मारे जाते किसी घर में ना रुकने का निर्णय उनका था क्या आप वास्तों में ऐसा सोचते हैं कि शेरों की रुची केवल सैनिकों में है सूर्याक्ष ने पूचा आप बिल्कुल गलत हैं सती ने सुदना छोड़ दिया था वो उस पूरे छेतर का सर्वेक्षन कर रही थी जहां काशी के सैनिक मारे गए थे अत्यधिक मातरा में रक्त एम रक्त बिंडो के बाद भी वो इस पश रूप से शेर और संभवतया कुछ शेरियों के मार को देख पा रही थी कम से कम साथ अलग-अलग निशान दिख रहे थे उनके पास जो सूचना थी वो निश्चित रूप से गलत थी पीछे मुड़ी और गरजी कितने शेर थे यहां दो ग्राम प्रधान ने कहा हमने दो से अधिक कभी नहीं देखे तीसरा शेर जंगल में फसकर मर चुका है सती ने उसे अंदेखा कर दिया और सूर्याक्ष की ओर देखा ब्रामर ने प्रतिक्रिया दी उनके पदचिन्यों को देखते हुए कहा जा सकता है कि वे कम से कम पाँच से साथ रहे होंगे सती ने सहमती में सिरहिलाया सूर्याक्ष एक मातर ऐसा विक्ति था जो यह जानता था कि वो क्या बोल रहा है गाउं की ओर मुड़ते हुए सती ने सूर्याक्ष से कहा मेरे साथ आएं साथ इसका अर्थ है कम से कम पाँच शेर निया शेरों का एक मानकी जुंड किन्तु जो मर चुका है यदि उसे गिने तो इस जुंड में तीन शेर थे ये विचितर बात है सामाने तेहा एक जुंड में किवल एक ही शेर रहता है कुछ है जो ठीक नहीं है जितना हमें बताया गया वो उससे भी अधिक चालाक है शिव ने कहा गत सब्ताओं से अब तक हमने जो चाले चली वे असफल रही सूरत सीधा सिर पर चढ़ा हुआ था जहास को एक तट के निकट लंगर डाल कर रोग दिया गया था नदी अत्यधिक कीचर साथ बहाल आई थी जो जगा जगा जमा होकर प्राकरतिक बांध से बन गये थे इसी कारण मधुमती अकसर अपने प्रवाह का मार्ग बदलती रही इसी का परिणाम था कि वर्तमान में बहने वाली नदी के प्रवाह के मध में कई इस्थानों पर रेत के टीले बन चुके थे ये वनस्पती हीं छेतर परियाबत रूप से ऐसे इस्थान उपलब्द कराते थे जहां भायानक युद्ध लड़ा जा सकता था शिव ने अपने जहाज को ऐसे ही एक तट के किनारे लगा रखा था वो ये मान कर एक वरक्ष पर तीर चला रहा था कि इससे उत्तेजित होकर परशुराम खुले में आ जाएगा लेकिन योजना अब तक सफल नहीं हो पाई थी जी हाँ प्रभू परवतेश्वर ने सहमती दी केवल अंधी घ्रणा के कारण उसे आकर्मन करने के लिए उकसाया नहीं जा सकता शिव ने नदी के किनारे को घूर कर देखा मेरे विचार से इसका कारण ये जल्यान है परवतेश्वर ने कहा हाँ वो ये नहीं जान सकता कि हमारे पस कितने आदमी है परवतेश्वर सहमत हुआ प्रभू हमें उससे लुभाने के लिए कुछ अधिक जोगी मुठाना पड़ेगा मेरे पास एक योजना है शिव धीमे से फुस फुसाया इससे आगे भी एक तठ है वहाँ मैं एक सो आदमियों के साथ जाने की योजना बना रहा हूँ जब मैं सैनिको को घने जंगल में अंदर ले जाऊ तो जहास को पीछे लोट ना होगा ताकि परशुराम को ऐसा लगे कि हम लोगों के बीच में अन्बन है जल्यान हमें छोड़कर ब्रंगा राजी को लोट रहा है मैं जंगल में और अंदर चला जाऊंगा और उसे किनारे पर आ जाने के लिए विवश्च करूँगा और जब मैं उसे वहाँ पहुचा दूँगा तो एक अगनी बार चला कर संकेत दे दूँगा उसके बाद भगीरत जल्दी से जल्यान को वापस यहां ला सकता है तीवर गती से चलने वाली छोटी नौकाओ को उतार कर चार सो लोगों के साथ वो तड़ पर आकर उन्हें कुचल सकता है केवल दो मुख्य बिंदू को याद रखने के आवशकता है प्रभू उनके पीठ नदी की ओर होनी चाहिए ताकि जब छोटी नौकाओं तड़ पर पहुँचे तो वे भाग न पाए और निसंदे जहाज को केवल पालों पर निर्भर नहीं रहना चाहिए बल्कि पतवारों पर भी यहां पर गती का ही महत्व है शिव मुस्कुराया बिल्कुल सही और एक बात हम तड़ पर नहीं होंगे केवल मैं होंगा मुझे जहाज पर आपकी आवशकता नहीं प्रभू परवतेश्वर चीख उटा मैं आपको ये संकट मोल लेने नहीं दूँगा परवतेश्वर मैं उस कमीनों को उकसा लोंगा लेकिन मैं चाहता हूँ आप मेरी पीछे से मेरी सहायता करें यदि छोटी नौकाएं तेजी से नहीं आई तो हम सब का संगहार निश्चित है हम लोग उसे बंदी बनाने का प्रयत्न कर रहे होंगे ना कि उसे जान से मारने का लेकिन वो हम पर ऐसा सयम नहीं बरतेगा लेकिन प्रभू परवतेश्वर ने कहा मैंने निर्णय ले लिया है परवतेश्वर मुझे आपके आवशक्ता जल्यान पर है मैं मात्र आप पर विश्वास कर सकता हूँ कल निकलना होगा हम अपने शिवर यहां लगाएंगे सती ने विद्याले के उस भवन के और संकेत करते हुए कहा जहां कोई नहीं रहता था उसमें दर्वाजे नहीं थे और शेरों से सुरक्षा की विवस्था नहीं थी लेकिन सुरक्षात्मक उचाई पर एक छट बनी हुई थी जिस तक सीड़ियां जाती थी तीसरा प्रहर आधा बीच चुका था रात का अंधेरा बस छाने ही वाला था शेर अकसर रात को ही हमला करते थे सभी ग्रामीर अपने अपने घरों के अंदर बंद थे पिछली रात हुए काशी के सैनिकों के नरसंगार ने सबको हिला दिया था उन्होंने सोचा कि संभवतया उनका ग्राम प्रधान सही था काशी के सैनिकों की उपस्तिती ही अप्शकुन थी गराम परधान सती के पीछे-पीछे चल रहा था और इसके पीछे सूर्याक्ष था आपको यहां से चले जाना चाहिए बाहर के लोगों का यहां रहना प्रेतात्माओं को गुस्ता दिला रहा है सती ने उसे अंसुना कर दिया और कावस की और मुणी अपने लोगों को छट पर ले जाओ अवशो को भी छट पर चड़ा लो कावस ने श्रहमती में सिरहलाया और तेजी से आदेश का पालन करने चला गया ग्राम प्रधान बोलता जा रहा था देखें वे लोग अब तक केवल पशुओं को मार रहे थे अब वे मनुश्यों को भी मारने लगे हैं केवल आपके सैनिकों के कारण आप यहां से चले जाएं और प्रेतात्मा शान्त हो जाएंगी सती ग्राम प्रधान की और मुडी उन्होंने माना और रग्त का स्वाद चक लिया है अब इससे बचना संभव नहीं है या तो तुम इस गाउं को त्याग दो या फिर हमें यहां तब तक रहना पड़ेगा जब तक कि सभी शेर मारे नहीं जाते मेरा सुझाओ है कि तुम सारे ग्राम बासियों को एकत्र करो और कल गाउं छोड़ने के तयारी करो हम अपनी मादर भूमी का तयाग नहीं कर सकते मैं तुम्हें अपने गाउं वालों की मृत्यों का कारण बनने की अनुमती नहीं दे सकती मैं कल रवाना होँगी और तुम्हारे लोगों को भी अपने साथ लेकर जाऊंगी तुम जो चाहे कर लो मेरे लोग इच्छावड का त्याग नहीं कर सकते कभी नहीं सूर्याक्ष बोल पड़ा यदि ग्राम वासियों ने मेरी बात सुनी होती तो हम लोग बहुत पहले ही यहां से चले गए होते और ये संताप कभी नहीं हुआ होता यदि आप में अपने पिता के तुलना में आधा पांडिते होता ग्राम प्रधान ने गुस्से में कहा तो आप प्रितात्माओं को शांत करने और शेरों को भगाने के लिए पूजा कर चुके होते पूजा प्रात्ना उन्हें नहीं भगा सकता है मूर्क प्रधान क्या आपको इसकी गंद नहीं आती उन शेरों ने इस जगा को चिन्हित कर दिया है वे सोचते हैं कि हमारा गाउ उनका छेतर है अब हमारे पास केवल दो विकल्प हैं लड़े या मरे सपष्ट है हम लड़ना नहीं चाहते तो भागना ही पड़ेगा बहुत हो गया जुलाते हुए सती ने कहा इसमें आश्चरी की बात नहीं कि शेरों ने आप लोगों को निशाना बनाया है अपने अपने घर जाए हम लोग कल मिलेंगे सती उस विद्याले के भवन में उपर जाने वाली सीड़ियों के और चल पड़ी बीच रास्ते में जलावन लकड़ियों का धेर देख उसे प्रिसनता हुई वो धेर के उपर से उचल कर निकल गई और उपर चड़ती रही जैसे ही वो छट पर पहुची तो उसने अत्यधिक मात्रा में जलावन लकड़ियों को देखा वो कावस के और मुड़ी सती ने एक बर फिर जंगल को ध्यान से देखा और धीमे स्वर में बोली जैसे ही सूर्य डूबे सीड़ियों पर रखे लकड़ियों में आग लगा दो उसने दूर सामने के और देखा वही पर एक बकरा बना हुआ था जहां काशी के सैनिकों को शेरों ने मारा था उस उचाई से वो इस्थान सपष्ट दिख रहा था जिससे तीर चलाया जा सकता था उसने अनुमार लगा लिया था कि वो कम से कम कुछ शेरों के ऊपर तीर चला सकती थी इस आशा में की चारा काम करेगा सती छत पर बैढ़ गई और प्रदीक्षा करने लगी अध्याय चौदा मधुमती का युद्ध शिव परवतेश्वर भगेरत द्रपकू और दिवोदास जहास के पिछले हिस्से में बैठे हुए थे आकाश में चंद्रमा नहीं निकला था जिसके कारण पूरा छेतर अंधकार में था जहींगरों के किटकिटाते स्वर के अलावा जंगल पुरी तरह से शांत था इसलिए वे आपस में धीरे धीरे बाते कर रहे थे समस्तिया ये है कि हम उनको कैसे विश्वास दिलाएं कि हमारे बीच विद्रो हो गया है और उसे समस्त जहाजियों से नहीं बलकि मातर सो लोगों से ही लड़ना है शिव फुस्पुसाया उसके गुप्तचर सदैव हमारी निगरानी करते होंगे दिवदास ने हलके से कहा हमारा नाटक विश्वस्नी होना चाहिए हमें एक मिनट के लिए भी भटक नहीं सकते शिव अचानक ही रुका उसने हाथ से उन सब को बाते करते रहने का इशारा किया वो धीमे से उठा रेंग कर जहास के बाड़े तक गया और एक कायर बाहर निकल शिव ने चिला कर कहा बहादर की तरह लड़ इस अचानक आई बाधा से पशु आधी चीखने चिलाने लगे और जंगल में हो हला मच गया लकडबंगा चीखा बाग दहाड़ा हिरण मिम्याए नदी में छपाग की आवाजे हुई संभवतया कोई घायल साथी को बचाने का प्रयास कर रहा था शिव ने सोचा कि पेड़ों की शाखाएं तूटने का स्वर उसने सुना जैसे किसी ने उन्हें तोड़कर पीछे हटने का उपक्रम किया हो जैसे ही उसके अन्याई उसके पास भागे हुए आये तो शिव ने फुस फुसा कर कहा वो जान लेवा घाव नहीं था हमें परशुराम जीवित चाहिए याद रहे ये हमारे कारे को और कठिन बनाता है लेकिन हमें वो जीवित चाहिए और उसके बाद उन्होंने एक बहुत ही ताकत पर आवाज उस जंगल से सुनी तुम उस जहाज से बाहर क्यों नहीं निकल आते डरपोप कीड़े तब मैं दिखाता हूँ कि बहादुर कैसे जंग करता है शिव मुस्कुराया ये बड़ा ही मनुरंजक होने वाला है ततकाल उन जलावन लकडियों तक गया और कुछ लकडिया उठाकर सीडियों के बीच जल रही अगनी में डाल दी इस बीच सती पंजे के बल चलकर मुडेर के पास गई थी बकरा मायूस हो पूरी रात में मियाता रहा लेकिन अब चुप था उसने जंगल के उपर सावधानी से देखा रात के घने अंधेरे से आसपास सब घुप था लेकिन विद्याले में जल रही आग के लपटों से कुछ प्रकाश फैल रहा था वो बकरा अभी भी वहाँ था वो अब खड़ा नहीं था उसके पिछली टांगे ठख चुकी थी और वो हताश से कांप रहा था क्या वे यहाँ है देवी चुपके से रेंग कर सती के पास आते हुए कावस ने पूछा हाँ सती फुस फुसाई उन्होंने बहुत धीमी से आती एक भारी भरकम दहार सुनी ऐसी आवास जो जंगल में किसी भी जीवित जन्तु को भैबीत कर दे कावस ने जल्दी से पल्टन के शेज जवानों को जगा दिया उन्होंने अपनी तलवारे निकाल ली और सीडियों के तरफ वाले रास्ते के और रेंग कर चले गए ताकि एक मात्र इस्थल की सुरक्षा कर सके जहां शेर हमला कर सकते थे उसके बाद सती ने कुछ धीमी से घसीते जानी जैसी आहट सुनी उसने अपनी आखों पर जोर दे कर देखा एक दो तीन चार ये उनका पूरा जुन नहीं था चौथा शेर कुछ घसीता हुआ ले जा रहा था हे प्रभू सती दहशत में फुस फुसाई जो शरीर घसीता जा रहा था वो गाउं के पंडित सूर्याक्ष का था उसका हाथ थोड़ा थोड़ा छटपटा रहा था वो अभी भी जीवित था लेकिन नाम मात्र का है सबसे बड़ा शेर जो सपष्ट रूप से उनका नेता था वो पूरा का पूरा दिखा वो आसाधरन रूप से विशाल था आज तक सती ने इतना बड़ा शेर नहीं देखा था फिर भी उसका आयाल घहना नहीं था वो सपष्ट रूप से किशोर था संभवतया एक साल से अधिक बड़ा नहीं था उसके बाद एक चिंतित कर देने वाला विचार उसके मन में उभरा उसने नित्रत्व करने वाले पशु की तवचा को ध्यान से देखा उसके शरीर पर बागो वाली धारियां थी वो किशोर कदापी नहीं था उसने चकित होकर देखा तो उसका दिल धख से रह गया पपर शेर क्या कावस फुस पुसाया एक दुरलब पशु शेर एवं बागिन से जन्मा एक पशु ये अपने माता पिता से दोगना बड़ा होता है और उसमें उनके मकाबले कई गुना उगरता होती है वो बबबर शेर चहलकदमी करता हुआ उस बकरे के पास पहुचा उस बकरे के अगले पैर भी जुग गए वो निश्चित मृत्यों की प्रतीक्षा में आतंक से भूमी पर गिर परा लेकिन उस बबबर शेर ने उस पर हमला नहीं किया अपनी पोच से उस पर प्रहार करता हुआ वो उसके चारों और घूमा वो चारे के साथ खेल रहा था जो शेर सूर्याक्ष को घसीरता हुआ ले जा रहा था उसने उसके शरीर को नीचे गिरा दिया वो उसके पैर को अपने दाटों से काटने के ले जुका सूर्याक्ष को पीड़ा से चिलाना चाहिए था लेकिन उसकी गर्दन से रक्त का तेजी से रिसाव हो रहा था उसके पास शक्ती नहीं बची थी अचाना कि बबबर शेर सुर्याक्ष के पैरों को चबाने वाले उस दूसरे शेर पर गुराया वो शेर भी प्रतिक्रिया में गुराया लेकिन पीछे हड़ गया बबर शेर निश्चित रूप से सुर्याक्ष को अभी खाना नहीं चाहता था ये बबर शेर इस समू का नेता हाल ही में बना है दूसरे शेरों में अभी इतनी ताकत है कि विरोत प्रकट कर सके बबर शेर फिर से उस बकरे के पास गया शेरनिया उसके पीछे थी उस बबर शेर ने अपनी पिछली टांग उठाई और अपना छेतर चिन्हित करते हुए वहाँ पेशाप की उसके बाद वो दहारा वो दहार बहुत जोरदार और शक्तिशाली थी संदेश पश्ट था वो उसका छेतरा दिकार था वहाँ यदि कोई भी आता तो उसे इसकी चुनोती सुईकार नी पड़ेगी सती ने चुपचाप अपने धनुश को उठा लिया यदि बबर शेर मर जाये तो उसका जुन्ड की आकरमकता कम हो जाएगी दुर्भाग के वश जब उसने तीर छोड़ा तभी वो बबर शेर सुर्याक्ष के शरीर के और जुग गया तीर उसके पास से होता हुआ पीछे खड़ी शेरनी की आँख में जागुजा वो पीड़ा में अजीब सी आवाज निकालते हुए जंगल की और दौड पड़ी अन्य शेर एवं शेरनिया भी उसके पीछे भाग खड़े हुए लेकिन बबर शेर नहीं भागा बल्कि पीछे मुड़ा इस दखल पर गुराते हुए उसने अपने दातों को खोखार रूप से खोला उसने अपने पंजे से सुर्याक्ष के चेहरे पर एक करारा प्रहार किया प्रान घा तक प्रहार सती ने फिर से तीर चड़ाया और चला दिया वो तीर बबर शेर के कंदे में जागुसा वो दहारा और पीछे हड़ गया शेरनी बहुत ही जल्दी मर जाएगी सती ने कहा लेकिन वो बबर शेर फिर से आएगा कावस ने कहा अत्यतिक गुसे के साथ जितना पहले कभी नहीं था बहतर होगा कि हम लोग गाउवालों के साथ कल यहां से निकल जाए सती ने सहमती में सिर हिलाया रात के अंधेरे को चीरता हुआ सूरज बस अभी निकला ही था आप लोगों को यहां से जल्द से जल्द चला जाना चाहिए आपके पास कोई विकल्प नहीं है सती ने कहा उसे विश्वास नहीं हो रहा था कि इतने स्पस्च संदेश पर भी उसे गाउवालों से तर्क करना पड़ रहा है दुतिय प्रहर आरंभ हो गया था वे सूर्याक्ष की जल्ती हुई चिता के समीब खड़े हुए थे दुर्भाग की वश उस वीर विक्ति के लिए कोई प्रातना करने वाला नहीं था वे अब वापस नहीं आएंगे एक ग्राम वासी ने कहा जो हमारे प्रधान कह रहे हैं वही सही है शेर वापस नहीं आएंगे क्या बकवास है सती ने तर्क दिया बबबर शेर ने अपना छेतरादिकार चिन्हित कर दिया है या तो आप उसे मार डालें या फिर ये स्थान छोड़ दें इसके अलावा कोई तीसरा विकल्प नहीं है वो आप लोगों को इस भूमी पर स्वच्छन्द गूमने नहीं देगा वो अपने जुंड पर नियंतराण खो बैठेगा एक ग्रामिण महिला तर्प करने के लिए आगयाई सुर्याक्ष के रक्त से प्रितात्माय अंश्टा प्रसंद हो चुकी है अधिक से अधिक हमें एक और बलीदान देना पड़ेगा और वे चले जाएंगे एक और बलीदान? अचंभित सती ने पूछा हाँ ग्राम प्रधान ने कहा पूरे गाउं की भलाई के लिए गाउं का महतर स्वयम अपने परिवार के साथ बलीदान देने का इच्छुक है सती मुणी तो उसने देखा कि वे एक छोटे कदवाला दुबला पतला लेकिन स्वस्त्य वेक्ती था इसी के पास जलावन लकणियां एकत्रित करने और पिछले कई दिनों से दाह संसकार करने का कष्ट साध्यकार भी था पीछे उस जैसी नाटी और कमजोर उसकी पतनी खड़ी थी जिसके चेहरे पर आसाधारान संकल्प भाव था दो बच्चे उसकी धोती पकड़े हुए खड़े थे जिनकी उम्र दो या तीन साल से अधिक की नहीं होगी वे मातर लंगूटिया पहने हुए थे जो भाव ये माता पिता ने उनके लिए चुन रखा था उससे वे बिल्कुल ही अंजान थे सती प्रधान के और मुड़ी उसकी मिठिया बिची हुई थी तुम इस गरीब और इसके परिवार का बलिदान देना चाहते हो क्योंकि वे शक्तिहीन है ये अनुचित है नहीं देवी उस महतर ने कहा ये मेरा चैन है मेरा भाव के है पूर्व जन्म के मेरे कर्मों के कारण इस जन्म में मेरा जीवन नीची जाती में हुआ है मेरा परिवार और मैं गाउं के अच्छाई के लिए अपनी अच्छा से बलिदान देंगे वो सर्व शक्तिमान हमारे अच्छे कर्मों को देखेगा और अगले जनम में हमें आशिरवात देगा मैं तुम्हारी वीरता की कदर करती हूँ सती ने कहा लेकिन ये शेरों को रोक नहीं पाएगा वे तब तक नहीं रुकेंगे जब तक कि वे आप सब को यहां से भगा नहीं देते या फिर एक एक करके मार नहीं डालते हमारे रख्त उन्हें संतुष्ट करेंगे देवी प्रधान ने ऐसा कहा है मुझे इस पर पूरा भरुसा है सती ने उस महतर को घूर कर देखा अंधा अंधविश्वास कभी भी तरक से पराजित नहीं किया जा सकता उसने उन बच्चे की और देखा उसने उन बच्चों की और देखा बेएक दूसरे को कुछ चुवर है थे और ठीटोली कर रहे थे मैं अचानक ही रुग गए और सती की और देखने लगे बेचरच कर रहे थे कि वो बाहर से आई उस्तुरी उन्हें ऐसे क्यों गूर रही थी मैं ऐसे होने नहीं नहीं दे सकती मैं यही रहूंगी और मैं यहां तब तक रहूंगी जब तक ये प्रतेख शेर मारा नहीं जाता लेकिन तुम स्वैम कई अपने परिवार का बलिदान नहीं दोगे क्या ये स्पष्ट है उस महतर ने सती को गहरी द्रिश्टी से देखा, ये विचितर सुझाओ उसके मन में नहीं आ रहा था, सती कावस की और मुणी, कावस ततकाल ही सैनिकों को विद्याले की और लेकर चल पड़ा, कुछ सैनिक तरक कर रहे थे, इस पश्ट था कि वे घटना से प्रसने नहीं थे, परशुराम के गुपतचर पेड़ों पर बहुत उचाई से निगरानी कर रहे थे, शिव और भगीरत जहास के उपरी हिस्से पर थे, ऐसा लग रहा था कि वे बहस कर रहे थे, मधुमती में उतर चुकी तीन छोटी नौकाएं हलके हलके हिल डुल रही थी, अंतता शिव ने प्रतीत हुआ कि जहास अपना लंगर निकालने के तैयारी कर रहा था, एक गुपतचर ने दूसरे को मुस्कुराते हुए देखा, सौ सैनिक चलो चल कर परशुराम को बताते हैं, मधुमती की भरपूर जलराशी और ब्रंगा की उर्वर भूमी ने शड़ेंतर कर अतियंती सघन और भैंकर जंगल का निर्मार कर लिया था, शिव ने उपर आकाशी और देखा, उन सघन पत्तियों के मध्ध से बहुत कम धूप छंच परशुराम लिया था, यद्देपी शारीरी ग्रूप से सभी सैनिक भली प्रकार थे, किन्तु वे बेचैन थे, उन्हें किसी घटना करम की प्रतिक्षा थी, ऐसा प्रतीत हो रहा था कि परशुराम यहां भी मुढभेर से बच रहा था, अचानक ही शिव ने अपना हाथ उ शिव ने कहा, द्रपकु ने और ध्यान पूर्वक देखा, वे लोग इधर से गुजरे हैं, इस मार्ग में काट छांट की गई है, नहीं, शिव ने आगे की और देखते हुए कहा, यह उधर जाने के लिए काटा नहीं गया है, यह दाई और से काटा गया है, ताकि हमें ऐस विश्वास हो जाए कि वे इस ओर से गये हैं, आवज शिव इस रास्ते पर हमारी ले जाल बिचाया गया है, क्या आपको पका विश्वास है प्रभू, शिव को धीरे से अपना धनुश निकालते देख द्रपकु ने पूछा, शिव अचानक ही मुड़ा, उसने शिव गरत ही तेजी से भागे थे कि नदी के एक तटके समीप निकल आए, और वहीं थम गए, सामने कोई सो मिटर की दूरी पर परशुराम के नेतरत्व में उसका दल खड़ा था, कम से कम एक सो आदमी तो थे ही, जो संख्या में सूरिवन्श जितने थे, शिव के सानिक जंगल से बा लेकिन उसके मान स्पेशियां गजब की थी, उसके कंधे चोड़े थे और उसका धाल जैसा सीना श्वास की गती के साथ कम पित हो रहा था, उसके बाएं हाथ में एक विशाल का धनुष था, जो किसी भी सामान ये आदमी की दृष्टी से काफी बढ़ा था, लेकिन इस परसा, उसने केसरिया रंग की एक साधारान धोती पहन रखी थी और उसके शरीर पर कोई कवच नहीं था, ब्रामर के वंशच होने के प्रमार सुरूप चोटी को छोड़कर उसका पूरा सिर मुंडित था और जन्यू उसके बाएं कंधे से होता हुआ दाई उर लटका था, उसके चहरे पर एक लंबी दाड़ी थी, शिव ने अपनी बगल में देखा, वो अपने सैनिकों के पंक्ती में आ जाने की प्रतिक्षा कर रहा था, उसे कुछ गंधाई, वो क्या है, ऐसा प्रतीत हुआ कि वो मिट्टी का तेल था जो मेलुहा वासी प्रहर कंदील जलाने म उप्योग करते थे, उसने नीचे की और देखा, रेट साफ थी, उसके सैनिक सुरक्षित थे, शिव ने अपनी तलवार निकाल लिया और गरजना की, अभी भी समय है परशुराम, आत्म समरपड कर दो, तुम्हारे साथ न्याय किया जाएगा, परशुराम ठाहा का मार कर हस न्याय, इस घ्रणी देश में, शिव ने अपने अगल बगल देखा, उसके सैनिक अपने स्थान पर आ चुके थे, तैयार, तुम या तो न्याय के सामने अपना सिर जुका दो, या फिर उसकी जौला को अपने भीतर महसूस करोगे, तुम क्या चाहते हो, परशुराम भदी तरह हसा और उसने अपने एक आदमी को सिर हिला कर संकेत किया, उस आदमी ने अपने तीर को बाहर निकाला, उसमें आग लगाई, और धनुश पर चढ़ाकर उपर आकाशी और चला दिया, वो तीर सूरिवजशियों से बहुत पीछे की और चला गया, अरे, ये क्या था, पूरिवजशी उस तट पर पूरी तरह से फंस गये थे, वहां से पीछे हटना संभव नहीं था, तुम अपने तीर बरबात कर रहे हो, मुर्क, शिव चलाया, यहां से कोई भी पीछे हटने वाला नहीं, परशुराम मुस्कुराया, तुम्हें मारने में मुझे आनंद शिव को उस समय आश्यर हुआ जब परशुराम का वो तीरंदास पीछे की और मुणा और उसने एक और तीर में आग लगाई और नदी की और चला दिया, ओए गए काम से, परशुराम के आदबियों ने पतली नौकाओं को एक दूसरे से सटा कर नदी से बने उस जवाला ने पूरी नदी को ही आग में जोग दिया हो, उसकी लपटे इतनी उची थी कि सहायता के लिए परवतेश्वर की छोटी नौकाओं को वहां पहुचना असंभव हो गया था, पर शुराम ने शिव की और भैं से कमकपा देने वाली वेंग्यात्मक हसी हसते हुए द लेकिन शिव को समझ में नहीं आ रहा था कि मेलुहा का सिनपती मधूमती नदी के इस अगनी दौर को लांग कर कैसे उन तक पहुच पाएगा, छोटी नौकाएं उसे पार नहीं कर सकती थी, और जहास तटके उतने निकट नहीं आ सकता था क्योंकि वो जमीन से टकरा जाता कोई नहीं आ रहा, हमें ही इसे समाप्त करना होगा, ये तुम्हारा अंतिव अवसर है बरबर, अपनी तलवार उसकी और साधते हुए शिव जी खा, परशुराम ने अपना धरुष्ट नीचे गिरा दिया, उसी प्रकार सभी तीरंदाजों ने भी किया और उन्होंने अप लिड़ा दायक बनाने वाला हूं, शिव ने अपना धनुश गिरा दिया और धाल आगे कर ली और अपने सैनिकों से बोला तैयार हो जाओ, उनकी तलवार वाली बाहों पर हमला करो, घायल करो लेकिन जान से मत मारना, वे हमें जीवित चाहिए, सुरवश्यों ने अपनी ध सुरक्षा के लिए ढाल नहीं थी, भारी फरसे को चलाने के लिए उसे दोनों हाथों के आवशकता थी, वो सीधे शिव के और हमला करने के लिए दौर पड़ा, लेकिन द्रपकु बाई और उचला और उसने हमला कर दिया, वो दस्यू छड़ भर के लिए द्रपकु के हमले से चकराया, वो जड़के से पीछे के और मुडा और तलवार के प्रहार से अपना बचाओ किया, फिर उसी गती में उसने अपना फरसा उठा कर घुमा दिया, द्रपकु ने अपनी धाल आगे कर दी जो उसके नकली बाई हाथ की खूटी में उसकी सुरक्षा के लिए फसी ह वो दहला देने वाला फरसा कासे की बनी उस धाल के थोड़े हिससे को काटता हुआ अंदर घुस गया, अचंबित से द्रपकु ने धाल पीछे की और उचाली और अपनी तलवार नीचे की, उसने परशुराम के निमंतरन देते हुए खुले बाई कंधे की और देखा, इस बीच शिव एक दस्यो की तलवार के खतरनाक वार से बचने के लिए तेजी से घुमा, उसने अपनी ढ़ाल से उसकी तलवार को एक और धका दे दिया, जैसे ही वो दस्यो असंतलित हुआ तो शिव ने अपने तलवार बहुत ही सदे हुए चक्कर में घुमाई जिससे उस द दस्यू का तलवार वाला हाथ कोहनी से अलग हो गया, वो ठक धराशाई हो गया, अक्षम लेकिन जीवित, शिवततकाल मुड़ा और उसने उस दूसरे आदमी के प्रहार को नाकाम करने के लिए अपनी तलवार उपर उठाई, नंदी ने अपने शत्रों के दाहिने कंदे में भोकी हुई अपनी तलवार बाहर निकाल कर अपनी धाल से धका दे दिया, उसे आशा थी कि वो दस्यू नीचे गिर जाएगा और आत्म समरपड कर देगा, लेकिन उसे तब आश्चर हुआ जिब दस्यू ने अपनी धाल गिरा दी, और बड़ी सफाई से तलवार उस हाथ म ले ली जो घायल नहीं था, वो फिर से हमला करने के लिए उच्छल पड़ा, नंदी ने मन हीमन उसकी बहादूरी की प्रशंसा की, लेकिन उसने अपनी धाल आगे कर उसके वार को बचा लिया और फिर अपनी तलवार से उसके घायल कंदे में भोग दिया और चिलाया, आत् को भूला बाएं हाथ में तलवार उठा ली, हाफते हुए वीरभदर ने अपनी धाल दस्यों के सिर पर उसे गिराने की आशा में पूरे बल से दे मारी, उस ठग ने अपने कंदे को घुमा का टेड़ा किया और अपने कंदे पर उस प्रहार को लेते हुए अपनी तलवार स वीरभदर के धर पर एक चीरा लग गया, इसके बाद क्रोध में भनाए वीरभदर ने उस दस्यों के खुले धर पर सीधी तलवार भूच दी जिससे वो उसके दिल के आरपार हो गई, लानत है, जुन्जलाहट से वीरभदर ने कहा, तुमने आत्म समर पर क्यों नहीं किया युद्य के मैदान के एक अन्नी किनारे पर शिव ने अपनी ढाल बगल से उस आदमी पर चलाई जिससे वो मुड़ भीड़ कर रहा था, उस दस्यों ने अपना सिर पीछे क्योर कर दिया, जिसके कारण उसे हलकी चोड़ तो लगी लेकिन वो एक घातक प्रहार से बच निक दैता से घायल करते हुए शिव ने अपनी ढाल उस दस्यों के सिर पे दे मारी, इस बार सफलता पुर्वक उसने उसे पूरी तरह से ठंडा कर दिया, फिर उसने उपर देखा और मुस्कुराया, उस विशाल काई सूरिवंशी जहाज ने उन जलती हुए नौकाओं को बीच था कि वे ब्रंगा वापस नहीं जा पाएंगे, उसने सूरिवंशी दल के बारे में और उसके सेनपती परवतेश्वर की वीरता के बारे में गलत आकलन किया था, जहाज अत्यधिक तेजी से उस तट से आकर टकराया, जिसके कारण पर शुराम के अनेक साथी उससे दब कर ततकाल ही मरते चले गए, जैसे ही वो जहाज उस रेत के तट पर रुका, तो जहाज के अगरभाग पर खड़े हुए पर वतेश्वर ने उपर से ही छलांग लगा दी, उसकी कमर में बंधी रसी ने उस उचाई से उसके धरती पर गिरने की गती की तीवरता को तोड़ दिय जैसे ही वो धरती के निकट पहुचा तो उसने अपनी तलवार ऊपर की और हवा में लहराई जिससे वो रसी कड़ गई और वो सुरक्षित धरती पर खड़ा हो गया, चार सो सूरिवंशी सैनिक सिनापती के पीछे थे, जहाज के आ जाने से छड़ भर के लिए द्रपकु क ध्यान बढ़ गया, जब उसने परशुराम के फरसे पर अपनी तलवार चलाई तो यह नहीं देखा कि उस दस्यों ने पीछे से अपना चाकु निकाल लिया था, परशुराम ने अपने बाएं हाथ से एक सधे हुए युद्धा की तरह चाकु द्रपकु की गरदन में पीड़ा ने चाड़ भर के लिए सूरिवंशी दलपती को गतिहीन कर दिया, परशुराम ने चाकु को और नीचे धहसाते हुए उसकी मूट अंदर तक गुसेड़ दी, द्रपकु लड़ खड़ाते हुए पीछे हटा कि दू वूरता पूरवक उसने अपनी दलवार पर प पीछ लिया, उसने अपने फरसे को दोनों हाथों से पकड़ा, उसे पीछे की और ले गया और बड़ी करूरता पूरवक लहराया, वो फरसा द्रपकु की कवच को काड़ते हुए धर से बहुत जोर से टकराया, वो काफी गहरा धस चुका था, वो तोचा और मांस को चीरता फरसा बाहर निकलाया, परशुराम को लोहा मानना पड़ा की सूर्वनशी अभी जीवित था, दलपती ने तभी भी संगर्श के प्रियास हितु बुरी तरह से कमजोर हुई तलवार वाली बहा को उठाने का प्रियास किया, परशुराम आगे बढ़ा और उसने द्रपकु क के हाथ को नीचे दबा दिया, वो दलपती के अंगों की कमजोर होती गतियों को समझ पा रहा था, मरते होए वेक्ति द्वारा हार ना मानने के प्रियास का वो सटीक उधारन था कि उसकी तलवार अभी भी कसी हुई उची उठी हुई थी, परशुराम विस्मित था, उसे अ सम्मान में थोड़ा जुगाया और फुस-फुसाया, तुम्हारा वद्ध करना मेरे लिए सम्मान की बात है, उस दस्यों ने अपना फरसा उठाया और सिर काटने के लिए भी तैयार ही हुआ था कि उसी समय आनंद मही ने कुछ दूरी से अपना चाकू उच्छाल दिया, व उसके शरीर से बहुत अधिक रक्त बह रहा था, वो मुश्किल से ही जीवित जान पड़ रहा था, शिव पीछे के और मुड़ा और चिलाया, आयुर्वती को बुलाओ जल्दी, सूर्य के डूबने में अब भी कुछ घंटों का समय बचा हुआ था, सती विद्याले की छट परिक्षण किया, सैन को ने लकडिया लाकर रख दिय थी जो रात भर के लिए काफी होती, उसने आशा की कि वो छट से जुंड की कुछ शेरों को मारने में सफल हो जाएगी, यदि भाग उसका साथ देता है तो उसके आशा थी कि वो वबबर शेर को भी मार डालेगी, जिस से उस कष्ट का स्रोत ही समाप्त हो जाएगा, उसके बाद कुछ दिनों की निगरानी से उस समस्या का हल सदयाव के लिए हो जाएगा, आखिरकार वे मातर साथ पशू ही थे, बहुत बड़ा जुंड नहीं, उसने उपर आकाश की और देखा और प्रातना की कि कुछ भी बहुत तेजी से नीचे डूपता जा रहा था, गोधूली बेला आकरशक गेरुए रंग में रंगी हुई थी, सूरी वंशी शिवर में उतेजना का अभूत पूर्व संचार हो रहा था, भगीरत सबसे प्रमुख कारिया, अर्थात, बंदियों को अपनी गिरफ्त में लेन पर्याब्त ना हो, ऐसा सोच कर एक जंजीर सबके पादांगदों में फसा कर सभी को एक दूसरे से बांध दिया गया था, सूरी वंशी सैनिकों को उनके चारों और खड़ा कर दिया गया था, वे निरंतर उनकी निगरानी कर रहे थे, पर शुराम और उसके आदमियों के ल दूसरे किनारे पर आयूराले के तंबू लगाए गये थे, आयूर्वती और उसके दल के सदर से सूरिवन्शी एवं दस्यू लोगों को बचाने का भरसक प्रयास कर रहे थे, वे संभवतया अधिकतर को बचाने में सफल हो भी जाएंगे, लेकिन आयूर्वती अभी एक ऐ ऐसे तंबू में थी, जहां ऐसी कोई आशा नहीं थी, शिव अपने घुटनों के बल बैठा द्रपकू का हाथ थामे हुए था, आयूर्वती जानती थी कि कुछ भी नहीं किया जा सकता था, चोटे अत्यधिक गहरी थी, वो नंदी और प्रवतेश्वर के साथ पीछे खड द्रपकू बोल नहीं पाया, उसके मूँ से रक्त लगातार रिस्ता जा रहा था, वो अपने पिता की और मुड़ा और फिर शिव की और, ऐसे हिलने डुलने की कारण उसके हिरदे से रक्त पिछकारी की धार सा बाहर निकला और उस प्रवाहा से उपर उड़ाई गई पूरवक का दिल धग से रह गया, उसका सिर अपने मृत बेटे के कंधे से जा गिरा, उसका शरीर अपकाप रहा था, शिव ने अपना हाथ आगे बढ़ाया और पूरवक के कंधे को सपर्श किया, पूरवक ने सिर उपर उठा कर देखा, उसका पूरा चेहरा अपने पुत द्वार में उससे मिला वही तूटा हुआ व्यक्ति बन चुका था, उसके प्रभू श्रीराम करपा करें, उसके जीवी तरहने का एक मातर कारण उससे बलात छीन लिया गया था, शिव का दिल डूब गया, इस पूरवक को वो न देख सका, और फिर उसके हिरदय में क्रोध का ज्वाला मुकी फट पड़ा, ग्रोध की विक्राल ज्वाला, शिव उठ खड़ा हुआ, परवतेश्वर को तब आशरे हुआ जब नंदी ने तत्काल ही आगे बढ़कर शिव को पकड़ लिया, नहीं प्रभू ये गलत है, शिव ने गुस्से से नंदी को एक और धकेला और तेजी से बाहर निकल गया, वो उस और दोड़ गया जहां परशुराम को बांध कर रखा गया था, नंदी उसके पीछे भागता हुआ चिला रहा था, नहीं प्रभू ये एक बंदी है, ये अनुचित है, भगीरत जो दूसरी और खड़ा था, नहीं प्रभू हमें वो जीवित चाहिए, लेकिन शिव उनमत था, वो अपने हाथ में तलवार लिया, उस दस्यू का सिर्धर से अलग करने के विचार से परशुराम की और चिलाते हुए भागा जा रहा था, परशुराम संग्या सून्य सा एक तक देख रहा था, उसके चहरे पर लेश मातर भै नह चाहता था, जै गुरु विश्वा मित्र, जै गुरु वशिष्ट, हैरान शिव मार्ग में ही रुक गया, वो पूरी तरह से गतिहीन हो गया था, अपनी गर्दन पर तलवार का प्रहार ना पाकर परशुराम ने अपनी आखें खोली, उसे कुछ समझ ना आया, शिव के डाला, नीलकंट, प्रभू नीलकंट, परशुराम ने अपना सिर्ष शिव के चर्णों में जुका दिया, उसकी आखों से आसू बह रहे थे, शमा करें प्रभू शमा करें, मैं नहीं जानता था कि वे आप थे, शिव वही का वही थम गया, गतिहीन, आधी नींद में सती न चंगले तक रेंग कर गई, वो अभी तक किसी भी शेर को नहीं देख पाई थे, आज चांदनी में कुछ-कुछ दिखाई पड़ रहा था, वो केवल आग पर निरभर नहीं थे, फिर उसने पेडों के जुरमुट से बबबर शेर को निकलते देखा, जो तीर सती ने उस पर सिर हिलाया, उसने अपने धनुश को सामने कर दिया, लेकिन इससे पहले कि वो तीर चला पाती जो दरशे उसके सामने था, उससे वो हैरान रह गई, अनेक शेरनिया उस बबबर शेर के पीछे से बाहर निकलती चली आ रही थी, उसने जो साथ पशुओं का जुन होने का अन पा करें, पिछली रात के हमले के बाद बबर शेर ने अपनी पूरी सेना को उस संकट से निपटने के लिए बुला लिया था, और अब वो एक विशाल काय जुन्ड था, ये तीन शेर होने से सपश्ट होता है, बबर शेर ने वस्तुता तीन जुन्डों को मिला कर उसका ने पाग में और लक्डियां जोग दो, काशी के सनिक दोड़कर आग्या का पालन करने चले गए, सती का दिमाग तेजी से गूम रहा था, लेकिन कोई हल नहीं सूज रहा था, ठीक उसी समय उसने कुछ आवाजे सुनी, वो ततकाल ही पीछे मुड़ी और रेंग कर जंगले के पास पहुंची, अब वो आवाजे इस पश्ट सुन पा रही थी, दो बच्चे रो रहे थे, अपनी जीवन की रक्षा के लिए चिला रहे थे, सती की आँखे घवराहट में खुली की खुली रहे गहीं, नहीं ऐसा मत करो, गाओं का महतर और उसकी पतनी पूरे द्रह निश बबर शेर उस दंपती की और मुड़ा और गुराया, सती ने अपनी तलवार निकाल ली, नहीं, नहीं देवी, नहीं, कावस चीखा, लेकिन सती तब तक कूद कर जमीन पर पहुँच चुकी थी, वो शेरों की और हमला करने के लिए दौर पड़ी थी, उसकी तलवार उची थी, सभी शेर उसकी और मुड़ गए, व्याश्चरे चकित थे, महतर और उसके परिवार को भूल कर बबर शेर ने सती को देखा, वो जोर से दहाड़ा और उसका जुंड हमला कर बैठा, काशी के सैनिक सती के पीछी समीन पर कूद पड़े, वो अपनी नेता की वीरता से प पीछे की और हटी, तो सती ने अपनी उस सधी हुई चाल में अपने सामने वाले शेर पर हमला कर दिया, उसी बीच जब एक दूसरी शेरनी बगल से सती की और प्रहार करने बढ़ी, तो काशी का एक वीर सैनिक बीच में ही कूद पड़ा, उस शेरनी ने उस दुर्भा के श रखे थे और उसका मांस खीच रही थी, वो अपनी तलवार से उसके कंधे पर बार बार प्रहार कर रहा था, लेकिन कोई घातक प्रहार नहीं कर पा रहा था, कासी वाशी दुस्साहास के साथ युद्ध लड़ रहे थे, लेकिन कुछ छड़ों की ही बात थी जब वे पूर द्वारा मारे जाएंगे, हे श्री राम बस इतनी गरपा करना कि मेरी मृत्यू सम्मान जनक हो, फिर उस मार काट के बीच जोरदार शोर उबरा, कोई सो से अधिक सैनिक पेड़ों के जुरमर से बाहर निकलाए और भिडंद की और दौर पड़े, उनमें से एक शंक बजा र रूप से अपने काशी के साथियों की तुलना में कहीं अधिक दक्ष और उन्होंने निर्दैता से शेरों पर हमला बोल दिया, सदी ने सामने वाली शेरनी का वद कर इधर उधर देखा तो उसके आसपास अनेक शेरों के शव पड़े हुए थे, उसने अपनी बाई और कु को गहराई से चीरता चला गया, जैसे ही बबर शेर संतुलित हो मुड कर नए खत्रे का सामना करने के लिए तयार हुआ, तो वो अपना मुखावटा पहने चोगाधारी सती के सामने सुरक्षात्मक धंग से अपनी तलवार निकाले खड़ा हो गया, सती ने अपने निडर र उसने शेरनी को अपने शेरी के उपर से खिसकाने का प्रयास किया और अपने सिर्क को दाई और मुडा, वो देख सकती थी कि मुखावटा पहने चोगाधारी अकेले ही उस विशाल का बबर शेर से संगर्ष कर रहा था, उसके बाद वो चीखी साउधान उधर देखो, एक जाई और से मुखावटा पहने चोगाधारी पर हमला बोल दिया और उसका एक पैर अपने जबड़े से दबोच लिया, वो व्यक्ति गिर पड़ा लेकिन गिरने से पहले उसने शेरनी की आँख में अपनी तलवार भूंग दी थी, वो बबबर शेर एक बार फिर उस मुख कर घबरा कर पीछे मुड़ा और भाग खड़ा हुआ, उस जुन्ड के तीस पश्वों में से किवल तीन ही बच पाये थे, शेर सभी उस गाउं के मैदान में मिरत पड़े हुए थे, उनके साथ ही काशी के दस बहादुर सैनिकों के भी शव पड़े हुए थे, एक सैनिक सती के सहायता करने के लिए आगे आया और उसने श्रीरनी के मिरत श्रीर को उसके उपर से हटा दिया, वो ततकाल ही उठी और उस मुखाटा पहने चोगादारी के और दोड़ पड़ी जिसे खड़ा करने के लिए सहायता दी जा रही थी, उसके बाद वो रुक गई हत प्रभ, चोगादारी का मुखाटा गिर चुका था, नागा, नागा का माथा अत्यधिक चोड़ा था, उसकी आखे चेहरे के दोनों छोरों परिस्थित थी, लगभग विप्रीत दिशा में देखती हुई, उसकी नाख आसाधारान रूप से लंबी थी, जो आगे निकल कर इतनी करतीत हो रहा था, जैसे उस अभागे के धड़ पर किसी हाथी का सिर रख दिया गया हो, नागा अपनी मुठियां भीचे और उंगलियों को हथेली में गड़ाय खड़ा हुआ था, वो इसी चण का बहुत लंबे समय से अपना सपना देख रहा था, उसकी आत्मा में भावन हिलोरे ले रही थी, क्रोध, विश्वास, घात, भै, प्रेम, कुरूब, मैं कुरूब हो ना, वो नागा फुसफुसाया, उसकी आखे नम थी, दान भीचे हुए थे, क्या, नहीं तो, सती चीख पड़ी, वो अपनी हैरानी को नियंतरत करने का प्रयास कर रही थी, वो उस सती की बात को अंसुना कर दिया, उसका शरीर काप रहा था, उसकी मुठिया कसकर बंधी हुई थी, क्या, क्या इसी कारण तुमने मुझे त्याग दिया था, हलके से आंसु नागा की गाल पर बह निकले, क्योंकि तुम मुझे देख भी नहीं सकती थी, सती ने नागा को गह बढ़ी थी, वो नागा रानी थी, उसका पूरा का पूरा धाण हड़ियु का सकत कंकाल था, हड़ियों से बनी छोटी छोटी गेंदे उसके कंधेसे पेट तकाई हुई थी, जो उसके कंधों के ऊपर दो छोटे अधरिक्त अंग जुड़े हुए थे, जो तीसरे और पकड़े हुए था और सती की और फेकने के लिए उतारू हो रहा था लेकिन जो सबसे अधिक परिशान करने वाली वाद थी वो थी नागा इस्त्री का चहरा उसका रंग कोईले के समान काला था लेकिन नागा रानी का चहरा लगभग सती की ही प्रतिकरती था तुम लोग कौन हो हैरान सती ने पूछा मुझे इस पाखंडी को इस क्लेश से बाहर निकालने दो मेरे बच्चे नागा रानी का चाकू वाला हाथ कहा प्रहा था ये सच को कभी स्विकार नहीं करेगी ये भी अपने कप्टी बाप की तरह ही है नहीं मौसी सती ने पहले नागा को देखा फ मौसी नागा ने फुस्पसा कर कहा वो अपने घुटनों के बल बैट चुका था और बहुत हताश होकर रो रहा था मेरे बच्चे नागा रानी रो पड़ी और दोड़ कर उसके निकट गई उसने अपना चाकू नागा को देने का प्रयास किया मार डालो इसे मार डालो इसे यही एक उपाय है जिससे तुमें शांती पा सकते हो नागा काप रहा था अपना सिर हिलाए जा रहा था आसू उसके चेहरे पर धारा प्रवाब बहते जा रहे थे कुछ दूरी पर विश्वदिम्न और बरंगा सैनिक काशी के सैनिकों को बंधक बनाए हुए थे सती ने फिर से पूछा तुम लोग कौन हो बहुत हो गया आप अपना चाकू उठा कर नागा रानी चीख पड़ी नहीं मौसिक रोते हुए नागा फुस पुसाया ये नहीं जानती है सती ने नागा रानी को एक तक देखा मैं सौगंद खाकर कहती हूँ मुझे नहीं पता कि तुम लोग कौन हो नागारानी ने अपनी आखे बंद की और एक गहरी स्वास ली उसके हर संभव व्यंग भरे हाभाव में उसने बताया तो फिर सुनो हे गौरान विद्राज कुमारी मैं तुमारी जुड़ा बहन काली हूँ वो जिसे तुमारे दो मुहें बाप ने बच्पन में ही त्याग दिया था सती ने काली को अपलग देखा उसका मुह अत्खुला रह गया था वो इतनी हैरान हुई कि कुछ भी कहने में असमर्थ थी मेरी एक बहन भी है और ये दुख ही आरा काली ने लोकधीश के और संकेत करते हुए कहा तुम्हारा त्यागा हुआ बेटा है गणेश हैरानी से सती के श्वास थम गई मेरा बेटा जीवित है उसने गणेश पर एक गहरी दृष्टी डाली मेरा बेटा गणेश के चहरे पर क्रोध के कारण आसू बह निकले उसका शरीर दुख से बुरी तरह थर्थरा रहा था मेरा बेटा सती का हरदय मातत्व की पीड़ा से छटपटा उठा लेकिन पिता जी ने तो कहा था कि मेरा बेटा मृत पैदा हुआ था वो लगातार गणेश को घूरे जा रही थी मुझे जूट बताया गया था सती ने अपनी श्वास रोक ली उसने अपनी जुलवा बहन को देखा वो बिल्कुल उसी की प्रतिकिरती थी उस संबंध का एक स्पष्ट प्रमार वो गणेश की ओर मुड़ी मेरा बेटा जीवित है गणेश ने उसकी ओर देखा उसकी आँखों से अभी धारा प्रवाह आंसू बह रहे थे मेरा बेटा जीवित है सती फुस फुस आई उसकी आँखों से भी आंसू बह निकले सती घुटने के बल बैठे हुए गड़ेश की ओर लड़ खडाते हुए बढ़ी उसके चेहरे को हात में थामे वो अपने घुटनों के बल बैठ कई मेरा बेटा जीवित है उसने गड़ेश के चेहरे पर अपना हात फेरते हुए कहा मैं नहीं जानती थी मेरे बच्चे मैं सौगन दखा कर कहती हूँ मैं नहीं जानती थी गड़ेश ने अपनी बाहें नहीं उठाई मेरे बच्चे सती फुस फुसाई उसने नीचे जुकर गड़ेश के माथे को चूम लिया गड़ेश को सती कसकर लिप्टाय रही मैं तुम्हें कहीं नहीं जाने दूंगी कभी नहीं गणेश की आँखों से अश्रुधारा बह निकले उसने अपनी मा को कसकर जकर लिया और सबसे जादूई शब्द कहे मा सदी फिर से रोने लगी मेरे बेटे मेरे बच्चे गणेश बिलक बिलक कर वैसे ही रोने लगा जैसे कोई सुरक्षित नन्हा सा बच्चा रोता है जैसा वो सदैस से रोना चाहता था वो सुरक्षित था अंतता वो सुरक्षित था अपनी प्यारी मा की बाहों में सुरक्षित था परशुराम प्रतीक्षा कर रहा था जब ब्रंगा वालों का जहास तट से टकराया था तो पीने के पानी का भंडार नश्ट हो गया था सुर्वशियों के पास मधुमती के जल को पीने के अलावा और कोई चारा नहीं था दिवधास ने सबसे कह दिया था कि वो जल बिना उबाले नहीं पिया जा सकता लेकिन परशुराम जानता था कि मधुमती का जल पहली बार पीने वाला निश्चित रूप से कुछ घंटों के लिए अचेथ हो जाता है यदि पहले से ही विश नाशक औशधी न ली हो तो उपनायक को आशा थी कि परशुराम जंजीर को खुला छोड़ देगा लेकिन परशुराम ने पुना जंजीर को धरती में गार दिया कोई यहां से भागेगा नहीं यह स्पष्ट है कोई भी भागने का साहस करेगा तो मैं उसे ढूड़ कर मृत्यों लोग पहुचा दूँगा उसके उपनायक ने तेवरी चड़ा ली वो पूरी तरह से उल्जन में था लेकिन वो अपने उस भायानक सरदार से प्रश्ण करने की हिम्मत नहीं जुटा पाया परशुराम तट परिस्थित रसोई घर की और मुड़ गया उसका फरसा चंद्रमा की रोशनी में चमक उठा वो जानता था कि उसे क्या करना था ये उसे करना ही था उसके पास कोई विकल्प नहीं था यदि आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए अपने मित्रों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अलविदा नमस्कार आप सभी का मोटिवेशन टू रीड में स्वागत है आज हम जिस पुस्तक का सास्वर पठन करने वाले हैं वो शिव रचनत्रई की दूसरी पुस्तक नागाओं का रहस्य है जिसके रचनाकार हैं अमीश त्रिपाठी और अनुवादक हैं विश्वजीत सपन अध्याय सोला विप्रीत आकर्शन अग्री तीवरता से प्रचन्ड होती जा रही थी शिव ने मानसरोवर जिल में इतनी उची लप्टे कभी नहीं देखी थी साए साए करती हवा खुला मैदान गुड़ वालों की शक्ति उसके कभीले ने कभी किसी आग को लंबे समय तक जलने नहीं दिया था उसने अपने चारों ओर देखा उसका गाउं खाली था एक भी व्यक्ति दिखाई नहीं दे रहा था उसके टीलों की दीवारों को लप्टे चूम रही थी मुझहील की और मुड़ा हे पवित्र जील मेरे लोग कहा है क्या प्रकृति वालों ने उन्हें बंधक बना लिया शिव सहायता करें शिव पूइचे मुड़ा तो उसने देखा कि रक्त से लत्पत ब्रहस्तपती और विशालकाई आग के घेरे से होता हुआ गाउं के प्रवेश द्वार से बाहर आ रहा था उसे एक दानवी आकार का मुखोटा पहने चोगाधारी खदेर रहा था उसकी चाल डरावने धंग से अत्यधिक नियंत्रित थे शिव ने ब्रहस्तपती को खीच कर अपने पीछे कर लिया और मुखोटा पहने चोगाधारी नागा के निकट आने की प्रदीक्षा करने लगा जब वो निकट आया तो शिव चिलाया तुम उसके पास फटक भी नहीं सकते जब तक मैं जीवित हूँ तब तक तो बिल्कुल भी नहीं उस नागा का मुखोटा जैसे स्वयम जीवित हो उठा वो कृतिम हसी हसा मैंने उसे पहले ही पकड़ लिया है शिव तेजी से पीछे घूमा उसके पीछे तीन विशालकाय सर्प थे एक सर्प ब्रहस्पती के शिथिल शरीर को घसीडता हुआ ले जा रहा था जिस पर अनेक सर्पदंश दिख रहे थे अन्य दो सर्प पहरे पर थे जो अपने मूँ से आग उगल रहे थे जिसके कारण शिव उनके निकट नहीं जा पा रहा था शिव असहाय सा देख रहा था उन सर्पों ने ब्रहस्पती को घसीड कर नागा के पास पहुँचा दिया अत्यधिक रोधित शिव नागा के और मुड़ा प्रभूश्री रुद्र कृपा करे शिव फुस्पुसाया बुरी तरह से घायल द्रपकु नागा के पास अपने घुटनों के बल जुका हुआ था पराजित असहाय मृति की प्रतीक्षा में द्रपकु के बगल में ही घुटनों के बल एक इस्त्री बैठी हुई थी उसकी बाह से रक्त रिस रहा था लहराते केश उसके जुके हुए चेहरे को ढखे हुए थे फिर हावा के प्रवास से वो अनावरत हो गया उसने उपर के ओर देखा ये वही थी वही इस्त्री जिसे शिव बचा नहीं पाया था वही जिसका बचाओ उसने नहीं किया था वो इस्त्री जिसे बचाने तक का उसने प्रयास नहीं किया था सहायता क्रपा कर मेरी सहायता करे ऐसा दुसाहस मत करना शिव ने नागा को चितावनी देते हुए कहा नागा ने बहुत ही शांती से अपनी तलवार उठाई और एक छण को भी बिना हिचकिचाए उस इस तरी का सिर धड़ से अलग कर दिया शिव ठंडे पसीने से नहाया हुआ उठ बैठा उसका मस्तक पुनह जल रहा था मदुमती के लहरों की आवाज सुनते हुए उसने तंबू के अंदर फैले अंधकार को देखा उसने अपने हाथ पर दृष्टी डाली उसमें सर्प बना हुआ वो बाजूबंद था उसने वाजूबंद को जमीन पर फेक दिया और अपनी शया पर लेट गया उसका सिर भारी था बहुत भारी मदुमती उस रात शानती से बह रही थी पर शुराम ने उपर क्योड देखा चांदनी उसे अपना कारे करने के लिए प्रकाश दे रही थी उसने एक छोटी से अम्गीठी के उपर रखे हुए सपार्ट तवे के ताप का परिक्षण किया बहुत अधिक होना ही था मांस को ततकाल ही जुलसा दिना होगा वरना रक्त का बहना नहीं रुकेगा वो पुना कुलहाडी की तेज धार करने में जुट गया उसने एक बार फिर उसकी धार का परिक्षण किया धार अत्यधिक पैनी थी उससे बहुत ही सफाई से प्रहार किया जा सकता था उसने पीछे मुड कर देखा वहां कोई नहीं था उसने अपना लबादा फेक दिया और एक गहरी स्वास भरी प्रभु रुद्र मुझे शक्ति प्रदान करे उसने अपने बाएं हाथ को घुमा कर मोडा वही पापी हाथ जिसने निलकंठ के प्रिये विक्ति के वध करने का साहस किया था उसने उस पेड के तने के निकले हुए भाग को पकड़ा उसे कस कर पकड़ लिया जिससे अपना कंधा खीच पाया वो तना इससे पहले उसके कई शत्रों के सिर धर से अलग करने में प्रियुक्त हो चुका था उस पेड पर उन दुर्भा के शाली पीड़तों का रक्त गिर गिर कर कहरे लाल रंके दाग बन गए थे अब वही उसका रक्त उनसे मिलने जा रहा था उसने अपने दाहिने हाथ से फरसा और उचा उठा लिया पर शुराम ने अंतिम बार सिर उठा कर उपर की और देखा और एक गहरी सांस ली मुझे शमा करे मेरे ब्रभू वह फरसा भन बनाता हुआ हवा में लहराया तेजी से नीचे आगिरा और बिना चूक हाथ कटकर अलग कर दिया पवित्र जील के नाम पर ये बताएं कि वह कैसे भाग निकला शिव चिलाया आप लोग क्या कर रहे थे परवतेश्वर और भगीरत द्रश्टी नीचे की हुए थे प्रभू का क्रोध नायोचित था वे शिव के तंबू में थे वो प्रथम प्रहर का अंतिम घंटा था सूर्य अभी अभी उदय हुआ था और उसी के साथ परशुराम के अद्रश्य होने पर प्रकाश पड़ा बाहर होने वाले शोर्गुल से शिव का ध्यान उसोर चला गया वो तेजी से बाहर निकला तो उसने देखा कि दिवदास एवं अन्य कुछ सैनिक परशुराम की और तलवार ताने खड़े थे वो शिव को घूरता हुए लड़ खड़ाते हुए उसी की और बढ़ रहा था वो और किसी को नहीं देख रहा था शिव ने अपना बाया हाथ उचा उठाया अपने आदमियों से परशुराम को ना रोकने के ले कहा पता नहीं किस कारण उसे अपनी तलवार तक को उठाने के आवशकता अनुभव नहीं हुई परशुराम ने अपना लबादा कसकर लपेटा हुआ था भगीरत परशुराम के पास गया ताकि परिक्षन कर सके कि उसने कहीं कोई हथियार चुपा ना रखा हो शिव ने जोर से पुकार कर कहा कोई बात नहीं भगीरत उसे आने दो परशुराम रड़ खडाता हुआ शिव की और बढ़ा वो बहुत ही कमजोर लग रहा था उसकी आँखे बंध होती प्रतीत हो रही थी परशुराम शिव के सामने अपने घुटनों के बल गिर पड़ा तुम कहां गए थे परशुराम ने उपर के उड़ देखा उसकी आँखे विशात पूर्ण थी प्रायश्चित प्रभू शिव की भ्रकुटी तन गई उस दस्यों ने अपना लबादा नीचे गिरा दिया और अपने दाहिने हाथ से अपना बाया कटा हुआ हाथ शिव के चरणों में रख दिया इस हाथ ने पाप किया प्रभू मुझे शमा कर दे शिव ने दहशत से अपनी स्वास रोक ली परशुराम गिर पड़ा वो अचेत हो चुका था आयरुवती ने परशुराम के घाओ की मरहम पट्टी कर दी थी उसने उसे फिर से दाग कर संक्रामा खोने से रोक दिया था खुले हुए मांस पर नीम का रस लगा दिया गया था कटे हुए भाग पर नीम के पत्तों की पट्टी बनाकर उसे हाथ से कसकर बांध दिया गया था उसने शिप के और देखा ये मूर्क भागेशाली है कि कुलहारी के धार तेज थी और वो साफ थी इस प्रकार के घाव से हुई रक्त के कमी और संक्रमर प्रान घातक सी दो सकते हैं मैं नहीं समझता कि सफाई ये अस्तर के तेजधार अनायास ही थी भगीरत फुसफुसाया उसने ही ये किया था वो जानता था कि वो क्या कर रहा है परवतेश्वर परशुराम को एक डग घूर रहा था विसमित ये विजित रव्यक्ति कौन है शिव ने अभी तक एक शब्द भी नहीं कहा था वो केवल परशुराम को घूर रहा था उसका चहरा भावहीन था उसकी आँखे अत्यदिक संकुचित थी हम लोग अब इसका क्या करें परभू परवतेश्वर ने पूछा हम लोग इसका उप्योग करें मगीरत ने सुझाओ दिया हमारे जहाज को ठीक होने में छे महीने का समय रख जाएगा हम लोग इतने समय तक यहां नहीं रह सकते मेरा सुझाओ है कि हम इस चोटी नाव में इसे ब्रंगा के सबसे निकट सीमान तचौकी तक लेकर चलते हैं और उनके हवाले कर देते हैं हम लोग ब्रंगा के सबसे बड़े वांशित अपराधी को उन्हें सौप कर इसके बदले में उनसे जहाज ले लेंगे वे लोग जबरन इससे औशदी बनाने का तरीका ले लेंगे और हम इन आगाओं तक पहुँचने का मार्ग मिल जाएगा शिव ने कुछ नहीं कहा वो लगातार परशुराम को घूरे जा रहा था परवतेश्वर को भगीरत को सुझाओ अच्छा नहीं लगा लेकिन वो ये भी जानता था कि इस समय यही सबसे व्यावारी को पाय था उसने शिव की ओर देखा प्रभू हम लोग इसे ब्रंगा वालों के हवारे नहीं करेंगे शिव ने कहा प्रभू भगीरत हैरान हो चीख पड़ा शिव ने ब्रंगीरत को देखा हम नहीं कर रहे लेकिन प्रभू हम कैसे नागाओं के पास पहुचेंगे हमने ब्रंगाओं को आवशधिया देने का वचन दिया है परशुराम हमें आवशधिया देगा जब वो होश में आएगा तो मैं उससे पूछूँगा लेकिन प्रभू भगीरत ने कहना जारी रखा ये एक अपराधी है वो तब तक कोई सहायता नहीं करेगा जब तक कि उस पर दबाव नहीं डाला जाएगा मैं स्विकार करता हूँ किसने त्याग किया है लेकिन हमें यहां से बाहर निकलने के लिए जहास की आवशकता है मैं जानता हूँ भगीरत शिव को लगातार देखता रहा उसके बाद वो परवतेश्वर के और मुणा मिलूहा के सेनपती ने उसे चुप रहने का इशारा किया लेकिन भगीरत नहीं रुका जो नीलकंट सोच रहे थे वो व्यावहारिक नहीं था कृपया दुबारा कहने के लिए शमा करे प्रभू लेकिन जहास प्राप्त करने का एक मत तरीका यही है कि परशुराम को ब्रंगा वालों के हवाले कर दिया जाए और ऐसा करने का यह एक मातर कारण भी नहीं है परशुराम एक अपराधी है एक नर संगहारी है हम उसे ब्रंगा वासियों को उचित दंड के लिए क्यों नहीं सौप सकते क्योंकि मैंने कहा है यह कहकर शिव बाहर निकल गया मागेरत बिना कुछ बोले परवतेशवर की और देखता रह गया परशुराम की आँखें हलकी से खुली मुद्रबलता से मुस्कुराया और उसके बाद पुनास हो गया दूसरा प्रहर आते ही सूरे सिर पर चढ़कर चमचमाने लगा ब्रंगा और काशी के सैनिक बहुत परिश्रम से कारे में जुटे हुए थे और विश्यदुम्ली ने उनकी कमान संभाल रखी थी योग ये ब्रंगाओं का आदेश मानने में कावस को कोई दूविधा नहीं हो रही थी ब्रंगा के साथ आए वैद्दियों ने सभी घायलों का उक्चार कर दिया था अब सभी स्वास्त लाब करने लगे थे सारे मृतकों की अंतियश्टी इच्छावड के मैदानों में कर दी गई थी हाला कि किसी को भी शेरनियों और बबबर शेर के पुना उस गाओं में आने की आशा नहीं थी फिर भी साथानी के तोर पर गाओं के चारों और खाई खोद दी गई थी ब्रंगा और काशी के सैनिक विद्याले के भवन में आस्थाई तोर पर निवास कर रहे थे गाओं वालों को भोजन के आपूर्ति करने के लिए कह दिया गया था यद्य पी गाओं वाले शेर के जुन्ड के नश्ट हो जाने पर प्रसन थे तथा पी भै के कारण अभी भी सैनिको आदी से दूरी बनाए हुए थे और विश्वदिम्न के आदेशों का पालन चुपचाप कर रहे थे उनके जीवन की रक्षा हुई थी इस तथे के बावजूद भी नागाओं का जान लेवा आतंक उन्हें दमित किये हुए था वैसे महतर के बच्चे काली के साथ खेल कर आनंदित हो रहे थे वे उनके बाल खीचते उस पर उचलते कूटते और जब वो नकली गुसा करने के लिए अपना मुह बनाती तो वे खिल लिला कर हास पड़ते बच्चों उनकी माने कडाई से कहा वे मुड़े और अपनी मा की और भाग गए उनकी धोती पकर ली महतरानी ने काली से कहा इसके लिए मुझे छमा करे रानी जी वो आपको तंग नहीं करेंगे काली का चहरा एक वयस्क विक्ति से बात करने पर पुना गंभीर हो गया उसने केवल अपना सिर हिलाया और कुछ नहीं बोली वो दाई और मुड़ी तो देखा कि गणेश सती की गोद में सिर रखे चैन की दीन्द सो रहा था उसका चहरा परमनंद का प्रतीक बना हुआ था उसके घाओं पर पटिया लगा दी गई थी वैद उसके पैर पर शेरनी के काटे घाओं के बारे में अधिक चिंतित था उसे भली भात ही साफ करके पटियों से कसकर बांध दिया गया था सती ने काली की और देखा और मुस्कुराई उसने अपनी बहन का हाथ पकर लिया काली नमरता से मुस्कुराई मैंने आज तक इसे इतने चैन से सोते हुए नहीं देखा सती मुस्कुराई और उसने बड़ी लाड़ से गरेश के चहरे पर अपना हाथ फेरा इतने लंबे समय तक इसका ध्यान रखने के लिए तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद ये तो मेरा कर्तव्य था हा लेकिन सभी लोग अपने करतवे का पालन नहीं करते हैं धन्यवाद वास्तों में मुझे इसमें आनंद मिला सती मुस्कुराई मैं कल्पना कर सकती हूँ कि तुम्हारे लिए जीवन कितना कठिन रहा होगा मैं उसकी पूर्ती करूंगी मैं वचन देती हूँ काली ने अपनी भहों को हलके से उपर चड़ाया लेकिन चुप रही सती ने उपर देखा जैसे उसे कोई विचार सूजा हो तुमने पिताची के बारे में कुछ कहा था क्या तुम निश्चित तोर पर ऐसा कह सकती हो वे कमजोर हैं लेकिन वे अपने परिवार से इस पश्ट्रूप से प्रेम करते हैं मैं ये कलपना भी नहीं कर सकती कि वे जान भूज कर हम में से किसी को हानी पहुचा सकते हैं काली का चेहरा सखत हो गया अचानक गणेश की आवाज सुन दोनों ने बाते रोक दी सती ने अपने पुत्र के ओर देखा गणेश ने मूँ फुलाया मुझे भूक लगी है सती ने अपनी भोहें उठाई और खिलखिला कर हस पड़ी उसने गणेश के ललाट को धीमे से चुमा मुझे देखने दो कि अभी क्या मिल सकता है जब सती वहाँ से चली गई तो काली इस प्रकार के विभार पर डाटने के लिए उसकी और मुड़ी लेकिन गणेश स्वेम भी तेजी से उठ चुका था आप उन्हें नहीं बताएंगी मौसी चाहे वे पता लगा लेगी चाहे वे पता लगा ले लेकिन उन्हें आप से ये सूचना नहीं मिलने चाहिए उसे सच जानना चाहिए वो क्यों ना जाने क्योंकि कुछ सच केवल पीड़ा देते हैं मौसी अच्छा हो यदि वे दबे ही रहे प्रभू परशुराम फुस फुसाया शिव परवतेश्वर और भगीरत उस छोटे से तंबो में जमघट लगाये हुए थे वो तीसरे प्रहर का अंतिम घंटा था छिदिज पर सूरी डूब रहा था और मधुमती के पानी को गुलाबी भूरी आभा परदान कर रहा था दिवोदास और उसके आदमी जहास की मरमत के काम में जुट चुके थे ये एक चुनोती पूर्ण कारे था क्या है परशुराम शिव ने पूछा तुम उसे मिलना क्यों चाहते थे परशुराम ने ताकत जुटाने के लिए अपनी आखे बंद कर ली मैं अपने एक आदमी से ब्रंगा लोगों को नागा औशदी बनाने की विधी की सूचना उपलब्द करा दूँगा प्रभू हम उनकी सहायता करेंगे हम उनकी कलिंग में महेंदर परवत तक ले जाएंगे जहां हमें आउशदी को इस्तिर करने का तत्व प्राप्त होता है शिव मुस्कुराया धन्यवाद आपको मुझे धन्यवाद कहने के आवशकता नहीं है प्रभू ये आपको चाहिए आपके लिए काम आना मेरे लिए सम्मान की बात है शिव ने सिर हिलाया आपको जहाज की भी आवशकता है परशुराम ने कहा भगीरत खड़ा हो गया मेरे पास मेरा अपना एक बड़ा जहाज है परवतेश्वर की ओर मुढ़ने से पहले परशुराम ने कहा के कंधे को इस परश करने के लिए जुका तुम्हें आराम की आवशकता है हम बाद में बात कर सकते हैं एक और वस्तु प्रभू परशुराम ने हट करते हुए कहा ब्रंगा वाले तो केवल माध्यम है शिव ने तेवरी चड़ा ले आपका अंतिम लक्ष नागाओं की खोच करना है शिव ने अपनी आखे संकुचित कर ले मैं जानता हूँ कि वे कहा रहते हैं परशुराम ने कहा शिव की आखे आश्चरे में चोड़ी हो गई दंडक वन के उस मार्ग को मैं जानता हूँ प्रभू परशुराम कहता गया मैं जानता हूँ कि नागाओं का नगर कहा है मैं आपको बता सकता हूँ कि वहां कैसे पहुचा जा सकता है शिव ने परशुराम के कंधे पर थपकी दी धन्यवाद लेकिन मेरे एक शर्थ है प्रभू शिव ने अपनी तेवरी चढ़ा ली मुझे अपने साथ ले चले परशुराम फुस फुस आया शिव ने आश्चरे सी अपने भौहें उठाई लेकिन क्यो आपका अनुसरान करना मेरा करता वे है क्रपा कर मेरे इस देनिये जीवन को कम से कम थोड़ा अर्थ प्रदान करने का असर दे प्रभू शिव ने सहमती में सिरह लाया तुम्हारे साथ यात्रा करना मेरे लिए सम्मान की बात होगी मधुमदी का युद्ध समाप्त हुए तीन दिन बीच चुके थे परवतेश्वर के लोगों ने परशुराम के जहास को ढूंड लिया था ये उससे भी बड़ा था जिसमें वे यात्रा करके यहां आये थे वो इस पश्ट रूप से एक ब्रंगा जहास था क्योंकि उसके तल में वो अत्रिक्त हिस्सा बना हुआ था जिससे वे ब्रंगा के द्वारों से होकर आसानी से अंदर जा सकते थे वो जहास अवश्ट ही परशुराम के लोगों ने उन्हें पकड़ने के लिए वहां आये किसी ब्रंगा दल से छीना होगा सभी सैनिक जहास पर चड़ चुके थे परशुराम के आदमी अब बंदी नहीं थे उन्होंने सूरिवंश्यों के सामान ही सुविधाय प्रदान की गई थी शिव ने निजी रूप से पूरवक एवं परशुराम दोनों की सुविधायों का ध्यान रखा था आईरुवती ने अपने सहायक मंतरक को परशुराम के साथ रखा हुआ था परशुराम अतिधिक रक्त के बह जाने के कारण अभी भी बहुत दुर्बल था जहास मधुमती की उल्टी धारा में आराम से चल रहा था जब वे ब्रंगा नदी के निकट पहुचेंगे तो एक अत्रिक्त तीवर चालित नौका राजार अंद्रगेतो के मार्दर्शन के लिए भेज दी जाएगी जिससे नागाओं की औशदियां प्राप्त करने वाले वेकलपिक सुरोत को ढूड़ा जा सके वो आदमी ब्रंगरदाई में शिव के लोगों को भी सूचना देता जाएगा कीवेत अत्काल शिव से वहां आकर मिले जहां मधुमदी ब्रंगा नदी से प्रथक होती है उसके बाद उनका दल काशी के और वापस चल पड़ा सती और कार्तिक से मिलने के लिए शिव बेताब हो रहा था उसे अपने परिवार की याद आ रही थी उसके बाद उसने सेना के गठन और नागाओं की खोच के लिए जल्दी ही दक्षन की और कूच करने की एक योजना बनाई थी शिव जहाज के अगले हिस्से में वीरभदर के साथ बैठा गांजे का कश ले रहा था नंदी उनकी बगल में खड़ा था वे मदुमदी के भवरदार जल को देख रहे थे ये भियान तो आशा से अधिक अच्छा रहा प्रभू नंदी ने कहा हाँ बात तो सही है चिलम की और संकेत करते हुए शिव ने कहा दुरभागे से उत्सव उतना आनंदायक नहीं रहा वीरभदर मुस्कुराया मुझे काशी पहुचने दे वहाँ सही तरीके से लोग गांजा मिलाना जानते हैं शिव जोर से हसा नंदी भी हस पड़ा शिव ने नंदी की और चिलम बढ़ाई लेकिन मेलूहा के उपसेनापती ने इनकार कर दिया शिव ने अपने कंधे उचकाए और एक कश और लिया उसके बाद उसने चिलम वीरभदर को पकड़ा दी शिव का ध्यान भंग हो गया क्योंकि उसने देखा कि परवतेश्वर उनके निकट आया जीजिका और फिर मुड़ गया ना जाने अभी मुझसे वे क्या बात करना चाहते हैं शिव ने तेवरी चढ़ा कर कहा ये तो इस पष्ट है है ना वीरभदर मुस्कुराया नंदी ने दृष्टी नीचे की और मुस्कुराया लेकिन कुछ बोला नहीं तुम दोनों मूर्ख मुझे चढ़ भर के लिए अकेला क्यों नहीं छोड़ देते शिव मुस्कुराया और अपने मित्रों को छोड़ कर बहां से चल पड़ा परवतेश्वर थोड़ी दूर पर ही खड़ा था वो किसी गहरी सोच में डुबा हुआ था सेनपती कुछ बोलू सेनपती परवतेश्वर ने ततकाल ही पीछे मुणकर सैनिक का भिवादन किया आप आग्या करें प्रभू आग्या नहीं परवतेश्वर एक निवेदन है परवतेश्वर ने अपनी तेवरी चड़ा ले पवित्र जहील के नाम पर बस एक बार अपने हिर्दय की सुने शिव ने कहा प्रभू आप जानते हैं कि मैं क्या कह रहा हूँ वो आपको प्रेम करती है आप उसे प्रेम करते हैं इसके अलावा आप और किस बारे में सोच रहे हैं परवतेश्वर सुर्ख हो गया क्या ये इतना इस्पष्ठ हो गया है ये सभी के लिए बहुत इस्पष्ठ हो चुका है सेनापती लेकिन प्रभू ये अनुचित है कैसे? क्यो? आप सोचते हैं कि प्रभूराम ने उद्देश पूर्ण ढंग से आपको दुखी करने के लिए ये विदी बनाई थी? फिर मेरे पितामा की प्रतिग्या आप परियाप्त समय तक उसका सम्मान कर चुके हैं मुझ पर विश्वास करें उनकी भी यही इच्छा होती परवतेश्वर ने द्रिश्टि नीचे की निशब्द मैंने उनके एक दिशान निर्देश के बारे में सुना है कि कानून महातपूर नहीं होते महातपूर होता है न्याए जिए दिन्याय का उदेश कानून तोड़ने से पूर्ण होता है तो उसे तोड़ दे प्रभुराम ने ऐसा कहा था आश्चर से प्रवतेश्वर ने पूछा मुझे विश्वास है कि उन्होंने ऐसा कहा होगा शिव मुस्कुराया वे अपने अनुयायों को कभी दुखी नहीं देखना चाहते थे आप आनंद माई के साथ रहकर किसी अन्य को हानी नहीं पहुचा रहे आपके पितामा के आरंब किये विरोध को आप कोई हानी नहीं पहुचा रहे आपने उस उदेशी की परियापत पूर्ती कर ली है अब आप अपने हिर्दय को किसी अन्य उदेश की पूर्ती करने दे क्या आप निश्चित तोर पर ऐसा कह सकते हैं प्रभू मैं इतना निश्चित तो किसी अन्य वस्तू के लिए कभी भी नहीं हुआ प्रभुश्री राम के नाम पर उसके पास जाए शिव ने परवतेश्वर की पीट पर जोड से एक मुक्का दे मारा परवतेश्वर इस बारे में लंबे समय से सोच ही रहा था शिव के शब्द उसके बिखरते साहस को एकत्र करने में सहायक होए उसने शिव को सैनिक अभिवादन किया और मुड़ गया विव्यक्ति एक विशेश कार करने जा रहा था वो दाव लगाने को तैयार आनंदमई जहास के जंगले से टिकी ठंडी हवा का आनंद ले रही थी राजकुमारी जी आनंदमई अपने स्थान पर ही घूम गए और प्रवतेश्वर को वहाँ देखकर आश्यरे चकित रहे गई जो लज्जित सा खड़ा था अयोध्या की राजकुमारी कुछ बोलने ही वाली थी कि प्रवतेश्वर ने स्वयम को सुधारा मेरा आश्य है आनंदमई रहे थे आनंदमई उतेजित होटी हिर्दय की गहराई से मुस्कुराई हाँ सेनपती मैंने कभी नहीं सोचा था कि ऐसा भी दिन आएगा तो आनंदमई ने सिर हिलाया वह चुप थी परवतेश्वर को पूरा समय दे रही थी वह समच चुकी थी कि परवतेश्वर क्या कहना चाहते थे लेकिन वह भली भाती जानते थी कि मेलुहा के सेनपती के लिए वैसा कुछ भी कहना बहुत ही कठिन था मेरी प्रतिग्या और सुरिवन्शी कानून मेरे जीवन की आधार शिला रहे हैं परवतेश्वर ने कहा निर्विवाद और अपरिवर्दिनिया मेरा प्रा पिछले कुछ वर्षों से मेरा मन पूरी तरह से बदल गया है सबसे पहले प्रभू आये एक ऐसा विक्ति जिनकी और मैं आशा भरी द्रश्टी से देख सकता था एक ऐसे विक्ति जो कानूनों से परे हैं मैंने सोचा ये मेरे जीवन का सबसे बड़ा परिवर्तन होगा जि उसने तो सोचा था कि ये इतिहास में प्रेमालाप का सबसे भावहीन प्रियास होने वाला था लेकिन वो ये समझने के लिए परियाप्त बुद्धी मती थी कि उसके परवा को अपने हिस्से के बोल बोलने ही थे अन्य था वो अपने जीवन में या जो जीवन आशानुरू वो उसके साथ बिताने वाला था उसमें कभी सहज न रह पाता लेकिन उसके बाद अकस्मात ही एक स्त्री मिली जिसे मैं मित्तरता कर सकता था जिसकी प्रशंसा कर सकता था और जिससे प्रेम कर सकता था मैं एक ऐसे चोरा है पर बहुत चुका हूँ जहां से मेरा लक्ष धु प्रवतेश्वर को प्रवतेश्वर को कसकर चूम लिया एक गहरा कामुक चुमबन प्रवतेश्वर ठगा सा खड़ा रहे गया उसकी बाहें लटकी रह गई। वो उस अकलपनी आनन्द को ग्रहन करने का प्रियास कर रहा था। मानो एक युग बीता और आनन्दमई पीछे हड़ गई। उसके आखे का मुगता में अदखुली उसे गूर रही थी। परवदेश्वर लड़ खड़ाया। उसका मूँ भी अदखुला था। वो ये तहबी नहीं कर पा रहा था कि कैसा या किस प्रकार से प्रतिक्रिया दी जाए। प्रवुराम कृपा करें। सेना पती फुस फुसाया। आनन्दमई परवदेश्वर के निकटा पहुची और उसने अपने हाथ उसके चहरे पर फेरते हुए कहा। आपको पता नहीं कि अब तक आप किस सुक से अचुते रहे हैं। परवदेश्वर उसे हैरानी से घूर रहा था। वो पूरी तरह से हक्का बग्का था। आनन्दमई ने परवदेश्वर का हाथ पकड़ा और उसे अपनी और खीच लिया। मेरे साथ आएं। उस बबबर शेर के साथ संघर्ष के बाद एक सपताहा का समय बीच चुका था। बची हुई शेर्निया और बबबर शेर दुबारा नहीं आए। वे अब भी अपने घावों को चाट रहे थे। इच्छावड के ग्रामवासी इस शान्ती के समय का सदुपयोग कर अगले फसल की तैयारी में जूट गए। कि वो कैसे अपने सुक दुप में जीता उसका व्यक्तित्व और चरित्र कैसा था और उसका पसंदीदा व्यंजन क्या था। जो कुछ भी उसने जाना उससे वो अपने बेटे की छुद्धा और आत्मा तरप्त कर रही थी। क्या है मेरे लाल। मैं आपसे मिलने काशी नियमित रूप से आता रहूँगा। मैं छुप कर आउँगा। तुम ये क्या कह रहे हो। मैंने काशी के सैनिकों को भी जान का भै देकर इसके बारे में कुछ न कहने की शपत दिलवा दी है। वे लोग हम नागाओं से बहुत डरते हैं। वे शपत को भंग करने की हिम्मत नहीं करेंगे। आपके साथ जो मेरे संबंध का रहस है वो कभी बाहर नहीं आएगा। गणेश प्रभुराम के नाम पर ये तुम कैसी बाते कर रहे हो। मैं आपको शर्मिंदा नहीं करूँगा। आपका मुझे सुईकार करना ही मेरी आत्मा के लिए परियापत है। तुम मुझे कैसे शर्मिंदा कर सकते हो। तुम मेरा गर्व हो, मेरी प्रसन्नता हो। मा, गणेश मुस्कुराया। सती ने अपने पुतर के चहरे को अपने हाथों में ले लिया। तुम कहीं नहीं जा रहे हो। गणेश ने अपनी तेवरी चड़ा ली। तुम मेरे ही साथ रहोगे। मा, गणेश ने भैबीद होकर कहा। मैं आपके साथ कैसे रह सकता हूँ। आपका समाज क्या कहेगा, मैं परवार नहीं करती। लेकिन आपका पती, वे तुम्हारे पिता है। सती ने कड़ाई से कहा, उनके बारे मैं समान से बात करू। मेरा उनका अपमान करने का इरादा नहीं धमा। लेकिन वे मुझे स्विकार नहीं करेंगे। आप इस बात को अच्छी तरह से जानती हैं, मैं एक नागा हूँ, तुम मेरे बेटे हो, तुम उनके भी बेटे हो, वे तुम्हें स्विकार करेंगे, तुम अपने पिता के हिर्दय को नहीं जानते हो, समस्त संसार उसमें समा सकता है, लेकिन सती काली ने बीच में बोलने की क रहेगा, यदि वे मुझे स्विकार करते हैं, तो वे तुम्हें भी स्विकार करेंगे, यदि वे तुम्हें अस्विकार करते हैं, तो मैं भी ये समा छोड़ दूँगी, काली धीमे से मुस्कुराई, उसकी आँखे भराई थी, तुम्हारे बारे में मैं बहुत गलत थी द दस दिन बीच चुके थे पहले एक दूसरे के शत्र रहे अब मित्र हो चुके सूरिवंशियों एवं परशुराम के आदमियों को ले जा रहा जहाज लंगर डाले हुए था जहां मदुमती ब्रंगा नदी से निकल कर अलग हो जाती थी वे लोग अपने साथियों के प्रतिक् की जाए ताकि वो अपनी बहन के विवाह का आयोजन एक राजकुमारी की भाती भवेता के साथ कर सके लेकिन आनंदमई इस बात के लिए तयार नहीं थी वो यह आउसर गवाना नहीं चाहती थी परवतेश्वर ने हां कहने में ही इतनी देर लगा दी थी और वो चाहती थी की जितनी जल्दी हो सके उसका संबंद सुद्रण हो जाए जैसे के शिव ने नौ दमपती को आशिरवाद दिया तो जल्दबाजी को लेकर होने वाले सभी तर्क वितर्क समाप्त हो गए शिव जहाज के जंगले के पास वीरभद्र के साथ चिलम से कश लगा रहा था जल्भी विवाह के लिए लंबे समय तक जाके हुए थे दो दिनों की वेगतिविदिया तुम्हारे लिए बहुत ठकाओ रही होंगी आयुर्वति का कहना है मैं कुछी देर में चला जाओंगा प्रभू परशुराम ने कहा मुझे कुछ देर के लिए अपने निकट खड़ मानने दे शिव ठहा का मार कर हस पड़ा तुम बाते तो बड़ी अच्छी बनाते हो एक शिव अचाना की रुग गया एक दसी होकर भी परशुराम बनावटी हसी हसा मेरा आशय अनादर करने का नहीं था शमा करना आपको शमा मांगने की कोई आवशकता नहीं है प्रभू ये सच है मैं एक डाकू था इस विचितर डाकू की बातों में विर्भदर की रुची लगातार बढ़ती जा रही थी बो धिमान परिशान और शिव की भगती में उग्रो रोप से तलीन उसमें विशे बदलते हुए कहा सेनापती परवतेश्वर एवं आनदमई की विवाह से अब बहुत प्रसनत है मुझे वो बहुत रुचिकर लगा ऐसा है कि वे दोनों एक दूसरे से नितांत उलट है परशुराम ने कहा व्यक्तित तुमें सोच में आस्था एवं तर्क में वास्तों में लगभग सभी चीजों में वे तो दो विप्रीत धुरुव हैं दोनों मेरे माता पिता का स्मरण कराते हैं शिव ने तेवरी चड़ा ले उसने उस भयानक अफवास सुनी हुई थी कि परशुराम ने अपनी मा का सिल धर्ण से अलग कर दिया था तुम्हारे माता पिता जी हाँ प्रभू मेरे पिता जमदगनी एक ब्रहमन विद्वान थे मेरी मा थी दरणचरित्र की इस्तृी थी मेरे माता पिता में प्रेम था लेकिन ये मेरी मा के चरित्र और निष्ठा का बल था कि उसने उनके प्रेम को एक तर्कियुक्त निषकर्श तक पहograph शिव मस्कुराया वह उनके गुरुकुल में काम करती थी जो उनके कुल की मरियादा के बिरुद्ध था विध्याले कारे करना का सर विध्रों है क्योंकि उनके कुल में इस्त्री का बाहर जाना और कारे करना प्रतिबंधित था विध् कारे नहीं उनके जांथ JENNyst diving Seth यहां तक कि गुड़ वालों में भी ऐसा नियम था लेकिन साधारान कारे के बारे में ऐसा नियम क्यों क्यों कि इस ब्रह्मांड में सरवता मूर्खों में से एक मेरी मा का कुल भी था परशुराम ने कहा मेरी मा के लोगों का मानना था कि इस्तरियों को घर पर ही रहना क्या भकवास है शिव ने कहा बिल्कुल सच चाहे जो भी हुआ हो जैसा कि मैंने बताया कि मेरी मा हठीती साथ ही अपने पिता की दुलारी थी इस प्रकार उसने मेरे पिता की गुरुकुल में कारे करने के लिए अपने पिता को मना लिया था शिव मुस्कुराया निसंदे मेर मा के मन में कुछ और ही था, पर शुराम ने कहा, वो प्रेम में पागल थी, उसे मेरे पता को मनवाने की लिए समय चाहिए था, कि वे अपनी प्रतिग्या चोड़ उससे विवाह कर लें, प्रतिग्या को छोड़ दे, मेरे पिता वासुदेव ब्राह्मण थे, और एक वासुदेव ब्राह्मण विवाह नहीं कर सकता था, अन्यजातियों के वासुदेव विवाह कर सकते थे, लेकिन ब्राह्मण नहीं, ब्राह्मण के अलावा अन्यजाति के वासुदेव भी होते है निसंदे लेकिन ब्रह्मन ही समुदाय को चलाते हैं वासुदेव के उद्देश्यों के प्रती सच्चाई सुनिश्चित करने के लिए उन्हें धन प्रेम परिवार आधी जैसे सांसारिक बंधनों को त्यागना पड़ता है इसलिए उनकी एक मातर प्रतिग्या होती है आजीवन ब्रह्मचर्य शिव ने अपनी तेउरी चड़ा ली भारतियों के बीच में सांसारिक आसकतियों को छोड़ने का ये कैसा पागलपन है पवित्र जील के नाम पर ये कैसे सुनिश्चित हो सकता है कि कोई इसके कारण एक बहतर वेक्ति बन जाएगा इस प्रकार परशुराम ने कहना जारी रखा उसकी आखों के नीचे सिल्वटे पड़ गई मेरी माँ ने अंतता मेरे पिता को नियम तोड़ने के लिए मना ही लिया वे भी मेरी माँ से प्रेम करते थे लेकिन मेरी माँ ने अपने साथ जीवन बिताने के लिए उन्हें वासुदेव के नियमों को भंग करने का साहास परदान किया यहीं नहीं माने अपने इस संबंद को आशिरवात देने के लिए अपने पिता को भी मना लिया जैसा कि मैंने पहले ही बताया था उन्होंने जो कुछ कहा उसे प्राप्त करके दिखा दिया मेरे माता पिता का विवा हुआ और उनके पांच पुत्रों हुए मैं सबसे छोटा था शिव ने परशुराम के ओर देखा सच तुम्हें अपनी माता पर गर्व है है ना आपने बिल्कुल सही कहा प्रभू वो एक संपूर्ण इस्त्री थी तो फिर तुमने क्यों शिव बोलते बोलते बीच में ही रुख गया मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था परशुराम गंभीर हो गया मैंने उसका सिर क्यों काट दिया तुम्हें उस संदर्भ में कुछ भी बोलने की आवशकता नहीं मैं उस पीड़ा की कलपना भी नहीं कर सकता परशुराम ने गहरी स्वास भरी और बेचैन सा च्छत की जहास पर बैट गया शिव जुक कर पंजो के बल बैट गया और परशुराम के कंधे को इस पर्श किया विर्भदर खड़ा रहा और परशुराम के दर्द भरी आँखों में सीधा देखता रहा तुम्हें कुछ बताने के आवशकता नहीं है परशुराम शिव ने कहा अपना दाहिना हाथ हरदय पर रखते हुए परशुराम ने अपनी आखे बंद कर ले वो प्रभुरुद्र को सिर नवाकर लगातार मंत्रुचार कर रहा था ओम रुद्राय नम्ह ओम रुद्राय नम्ह शिव ने उस ब्राह्मर युद्धा को शांती से देखा मैंने इसके बारे में आज तक किसी को नहीं बताया है परभु परशुराम ने कहा ये वो चिंगारी थी जिसने मुझे ये मार्ग चुनने के लिए विवश किया शिव ने इपना हाथ बढ़ा कर परशुराम के कंधे को इसपर्श किया लेकिन मुझे आपको अवश्य बताना चाहिए यदि कोई ऐसा विक्ति है जो मेरा उध्धार कर सकता है तो वो आप है मैंने अपनी सिक्षा तभी पूरी की थी और अपने पिता के समान ही वासुदेव बनने का इच्छुख था वे ऐसा नहीं चाहते थे वे अपने किसी भी पुत्र को वासुदेव नहीं बनाना चाहते थे जब उन्होंने मेरी माता के साथ विवाह का चैयन किया तो उन्हें जाते से बहिश्क्रत कर दिया गया था वे नहीं चाहते थे कि हमारे साथ कुछ भी ऐसा हो वीरभद्र भी अब बैढ़ गया था वो भी परशुराम की कहानी में रम गया था लेकिन मुझ में मेरी मा की द्रणता थी मेरे भाईयों से भिन मैं द्रणनेश चाही था मैंने सोचा मैं एक छत्री रहकर वासुदेव बनूँगा ताकि इस प्रकार के सांसारिक बंधन मुझ पर लागू नहीं होंगे मैंने एक योध्धा की भाती पर सिक्षनर प्राप्त किया मेरे पिता ने वासुदेव की राजधानी उजयन में कुछ वरिष्ठ लोगों को एक पत्र लिखा कई लोग ऐसे थे जिनकी सहानुभूती मेरे पिता के साथ थी पिता ने उनसे निवेदन किया कि मुझे स्विकार किया जाए जब वे माने तो मैं एक निकर्टम वासुदेव मंदिर में परिक्षा देने की ले गया इसका इसकी मां से क्या लेना देना था जब मैं निकला तो मुझे मालूम नहीं था कि मेरे नाना जी का निधन हो चुका था वही एक मातर थे जिन्होंने मेरी मा के उस परिवार के बरबर समूह को रोका हुआ था जैसे ही उनका प्रभाव समाप्त हुआ तो उन लोगों ने वो निरने लिया जो वे सदैव से लिना चाहते थे प्रतिष्ठा हे तु हत्या प्रतिष्ठा हे तु हत्या परशुराम ने शिव के और देखा जब कुल में लोग ऐसा विश्वास कर लेते हैं कि उनके समुदाए में एक इस्तरी ने उनके परिवार के प्रतिष्ठा को हानी पहुचाई तो उस कुल को अपने इस अपमान के लिए उस इस्तरी एवं उसके परिवार के लोगों का वद करने का अधिकार प्राप्त हो जाता है शिव ने एक तक देखा वो हैरान था इस बरबरता में कैसी प्रतिष्ठा हो सकती है मेरे माग के परिवार के पुरुशों ने उनके अपने भाईयों और चाचाओं ने मेरे पिता के कुल पर हमला कर दिया परशुराम ने बोलना बंद कर दिया बहुत ही लंबे समय से रोके आंसू उसकी आँखों से जर जर बह निकले परशुराम ने अपनी सौांस रोकिया और उसके बाद बोलने की ताकत जुटाई उन्होंने मेरे भाईयों को और मेरे पिता के सभी सिश्यों को मार डाला उन्होंने मेरी माँ को एक पेर से बांदिया और मेरे पिता को दिन भर प्रतारित करते रहे ऐसी प्रतारना कि उसके बारे में बोला भी नहीं जा सकता है उन्होंने मेरी माँ को ये सब देखने के लिए विवश किया और उसके बाद उनका सिर्थ धर्ड से अलग कर दिया इस प्रकार के पागलपन और उस निर्दैता की कलपना करके ही वीर्भदर को छटपटा हाट हो रही थी लेकिन उन्होंने मेरी माँ का वद नहीं किया उन्होंने उससे कहा कि वे उन्हें जीवित रखना चाहते थे ताकि उसे वो दिन बार बार जीना पड़े उसे एक उधारन बनकर जीना था ताकि फिर कोई भी इस्तरी उनके परिवार को अपमानित करने की हिम्मत न जुटा सके मैं वापस पहुँचा जो देखा कि मेरे पिता का गुरुकुल नश्ट हो चुका था मेरी माँ मेरे पिता का सिर अपनी गोद में लिये घर के बाहर बैठी हुई थी परशुराम ने बोलना बंद कर दिया और नदी की और देखने लगा उस भयावा दिन के बाद आज पहली बार वो अपनी इमा के बारे में बात कर रहा था उसने मुझे ऐसे देखा जैसे मैं कोई अपरिचित वेक्ती हूँ और उसके बाद उसने जो शब्द बोले में मुझे जीवन भर सकाते रहे उसने कहा तुम्हारे पिता के बृत्यों मेरे कारण हुई है ये मेरा ही पाप है मैं भी उन्हीं की तरह मरना चाहती हूँ शिव का मुँ हैरानी से खुला का खुला रह गया उसका हरदय उस अभागे प्राहमर के लिए पिखल गया पहले मैं कुछ नहीं समझ सका और उसके बाद उसने आदेश दिया मेरा सिर्धर से अलग कर दो मैं नहीं जानता था कि मुझे क्या करना चाहिए मैं जिचका उसके बाद उसने एक बार फिर कहा मैं तुम्हारी मा हूँ तुम्हे आदेश देती हूँ कि मेरा सिर्धर से अलग कर दो शिव ने परशुराम के कंधे को दबाया मेरे पास विकल्प नहीं था मेरी मा अपना मानसिक संतुलन खो बैठी थी मेरे पिता के प्रेम के बिना वो एक खाली कबच समान थी और कुछ नहीं जैसे ही मैंने उनके आदेश का पालन करने के लिए उलहाडी उठाई तो उसने सीधा मेरी आँखों में देखा अपने पिता का प्रतिशोध लो इश्वर की रचनाओं में वे सर्वस्रेश्ट थे उनका प्रतिशोध लो उनमें से प्रतेक कवध कर दो प्रतेक का परशुराम चुप हो गया शिव एवं वीर्भदर इतने हैरान थे कि कोई प्रतिक्रिया देने की इस्थिती में ही नहीं थे नीरवता च्छा गई एक मत रधोनी जहाद से टकराते निद्रालू मधुमती के पानी के लहरों की थे मैंने वही किया जो उसने कहा था मैंने उसके सिर को धर से अलग कर दिया परशुराम ने एक गहरी स्वास लेते हुए और अपने आसु पोच्छते हुए कहा उन्होंने कहा कि मैंने उनके कुल की अनुमती के बिना ही लोगों के वद्ध कर डाले थे उन्होंने कहा कि मैंने गलत किया था क्या मैंने गलत किया था प्रभू शिव ने सीधा परशुराम की आँखों में देखा उसका दिल भारी था वो उस ब्राहमन के संताप को अनुभाव कर रहा था वो जानता था कि प्रभुराम ठीक वैसी प्रतिक्रिया करते जैसी वासुदेव ने की महान सुरिवन्शी अप्राधियों को उचित दंड प्रक्रिया के नुसार विचार करने के उपरां थी दंडित करने का पक्ष लेते लेकिन वो ये भी जानता था कि यदि किसी ने उसके अपने परिवार के साथ ऐसा करने की हिम्मत की होती तो वो उनके पूरे संसार को भस्म कर देता नहीं तुमने कुछ भी गलत नहीं किया तुमने जो किया वो न्याय था परशुराम ने गहरी स्वास छोड़ी और उसके आसुआ का वेग तूट पड़ा जो मैंने किया था वो न्याय था शिव ने परशुराम की कंधे को सहारा दिया हुआ था परशुराम अपने हाथों से अपना मूँ ढखे हुए था वो सिसक सिसक कर रो रहा था बहुत देर के बाद अंतता उसने अपने सिर हलके से हिलाया और उपर की और देखा इसके बाद बरंगा राजा ने छट्रियों के अनियक दलो को मझे बंदी बनाने के लिए भेजा वे मुझे अपने पसंदीदा जागिर्दारों को मारने के अपरात के लिए दंड देना चाहते थे उन्होने 21 बार मुझे पकड़ने के लिए इस दलो को भेजा और 21 बार मैंने उन्हें पराजित किया उसके बाद वे रुख गए लेकिन तुमने ब्रंगाओं से अकेले युद्ध कैसे किया वीर भदर ने पूछा मैं अकेला नहीं था कुछ देवदूतों को ये पता था कि मैं किस अन्याय से गुजरा था उन्होंने मुझे इस स्वर्ग में पहुचा दिया उन्होंने मुझे कुछ दुर्भा के शाली बहिश्क्रत दस्यों से मिला दिया जो यहां पहले से ही रहते थे मैंने अपनी सेना का निर्मार किया उन्होंने मुझे आशधी दी ताकि मैं अस्वच्छ पानी और भोजन के बावजूद तब तक जीवित रह सकूँ जब तक कि मैं अपने लोगों को जंगल में इस्थापित ना करलू उन्होंने मुझे लड़ाई करने के लिए हतियार उपलब्द कराये और बिना मुझसे कोई आशधी किये उन्होंने ये सब किया ब्रंग रिदाई से युद्छ को समाप्त कर दिया गया क्योंकि अंतता उनने ब्रंगा राजा को धमकी दी और चंद्र केतु उन्हें इंकार नहीं कर सकते थे वे हम में से सबसे अच्छे लोग हैं ऐसे देवदूद जो उत्पीड़तों के लिए संघर्ष करते हैं शिव ने तेवरी चणाई कौन? नागा लोग परशुराम ने उत्तर दिया क्या? जी हाँ प्रभू इसी कारण आप उन्हें खोज कर रहे हैं न? कि यदि आपको बुराई का पता करना है तो आपको अच्छाई से मित्रता करनी पड़ेगी है ना प्रभू? ये तुम कैसी बाते कर रहे हो? वे किसी भी निर्दोश की हत्या नहीं करते अपने प्रति हुए अन्यायों का सामना करते हुए भी वे न्याय के लिए संघर्ष करते हैं जहां भी और जैसे भी संभव हो वे उत्पीड़तों की सहायता करते हैं वे सच में ही हम सब में स्रेष्ट हैं शिव ने बिना कुछ बोले पुरी तरह से विचलित होकर परशुराम को गहरी दरश्टी से देखा आप उनके रहस्य को जानना चाहते हैं है ना परशुराम ने पूछा क्या रहस्या मैं नहीं जानता लेकिन मैंने सुना है कि नागाओं का रहस्य बुराई से गहरा संबंध रखता है क्या ये वही कारण नहीं है जिसके लिए आप उनके खोज कर रहे है शिव ने उत्तर नहीं दिया वो छितिच की ओर देख रहा था और गहरी सोच में डूब गया था उस बबबर शेर के जुंड के साथ हुए संगर्ष को दो सपता हो चुके थे सभी घायल सनिक स्वस्थ होने लगे थे लेकिन गणेश के पैर का घाओ अभी पूरी तरह से भारा नहीं था सती इच्छावर गाओं की परीधी में भविश में होने वाले पश्वों के हमले से बचाओ के लिए बनाय जा रहे बाड़े के निर्मार का परिविक्षन कर रही थी वो शिविर में वापस आई तो उसने देखा कि काली गणेश के घाओं की पट्टी को बदल रही थी काली और गणेश दोनों ही संभवतेया सती की उसके स्वरूप की सुईकरती से प्रोसाहित होकर पिछले दो सब्ता से मुखवटा नहीं पहने रहे थे हाला कि चंदरवंशी सैनिक अभी भी उनसे दृष्टी मिलाने से घपराते थे काली ने नीम की पट्टी बांद कर अपना काम समाप्त कर दिया उसने गणेश की सिर पर थपकी दी और जलती हुई आग की और बढ़ गई सती उसका अर्थ समझ कर मुस्कराई वो कावस की और मुड़ी और उसको काम को चालू रखने का आदेश दिया उसके बाद वो काली के पास गई घाओ कैसा है एक सप्ता और लगेगा दिदी पिछली सप्ता से घाओ का भरना कम हो गया है सती ने आप्रसनता से मुँविच काया बेचारे बच्चे ने बहुत रखत बहाया है चिंता मत करो दिदी काली ने कहा वो बहुत ही ताकतवर है वो बहुत जल्दी ही ठीक हो जाएगा सती मुस्कुराई काली ने पट्टी को आग में फेक दिया जो लेप पट्टी पर लगा था उसने बहुत संकरमन सोख लिया था इसलिए जलते हुए नीली पड़ गई सती ने काली के ओर देखा और एक गहरी स्वास लेते हुए पूछा कि जब से वें मिले थे तो वो परेशान लग रही थी क्यों? काली ने तेवरी चणा ली तुम लोग अच्छे लोग हो मैंने देखा है कि तुम कैसे गणिश और अपने आदमियों की देख भाल करती हो कठोर लेकिन पक्षपात रहे तो फिर तुम लोगों ने ऐसे भायानकारी क्यों किये? काली ने अपनी स्वास कुछ छड़ के लिए रोकी उसने आकाश के ओपर की ओर देखा और फिर अपना सिरह लाया एक बार फिर से सोचो दीदी हमने कुछ भी गलत नहीं किया है काली हो सकता है कि तुमने और गड़ेश ने निजी रूप से कुछ गलत ना किया हो लेकिन तुम्हारे लोगों ने गंभीर अपराद किये हैं उन्होंने निर्दोशों की जाने ली हैं मेरे लोग मेरे आदेश के अनुसार काम करते हैं दीदी यदि तुम उन लोगों को दोश देती हो तो मुझे भी निर्दोश नहीं बता सकती एक बार फिर सोचो किसी भी हमले में कोई भी निर्दोश नहीं मारा गया है मुझे छमा करना काली लेकिन ये सत्य नहीं है तुम लोगों ने निहत्तों पर भी आकरमण किये हैं मैं बहुत लंबे समय से ये सोच रही हूँ मैं इस बात को मानती हूँ कि नागाओं के साथ पक्षपात पूर्ण वेवहार हुआ है जिस प्रकार से मेलूहा एक नागाश शिचु के साथ वेवहार करता है वो अन्याय पूर्ण है लेकिन इसका ये अर्थ नहीं कि प्रतेक मेलूहा वासे जिसने तुम्हारे साथ कोई अन्याय नहीं किया वो भी तुम्हारा शत्रू है दीदी क्या आपका मानना है कि हम लोग उन पर केवल इसलिए हमला करेंगे क्योंकि वे एक ऐसी व्यवस्था के हिस्सा हैं जिसने हमें अपमानित और चोटिल किया है ये गलत है हमने किसी ऐसे व्यक्ति पर हमला नहीं किया जिसने हमें सीधे तोर पर हान इनना पहुचाई हो नहीं तुमने किया है तुम लोगों ने मंदिरों पर आक्रमण किये है निर्दोशों की जाने ली है अवधनिये ब्रामण को भी तुम लोगों ने मारा है नहीं हमने प्रतेख हमले में मंदिर के ब्रामणों को छोड़कर सब को भागने का मौका दिया है सब को कोई निर्दोश नहीं मारा गया है कभी नहीं लेकिन तुमने मंदिर के ब्रामणों की हत्याए की है वे योद्या नहीं है वो निर्दोश हैं मैं असहमत हो क्यों क्यों क्योंकि वे सीधे तोर पर हमें हानी पहुचाते हैं क्या कैसे मंदिर के ब्रामणों ने तुम लोगों के साथ क्या गलत किया है मैं बताती हूँ शिव के जहाजों का काफिला वैशाली पर रुका हुआ था जो गंगा नदी पर बसा ब्रंगा राजे का एक सुन्दर पडोसी नगर था। परशुराम से मिद्रता करके शिव को तीन सप्ता का समय बेच चुका था। वैशाली में एक विशाल काई विश्रु मंदिर था जो विख्यात मत से देवता को समर्पित था। पर शुराम ने नागाओं के बारे में जो कुछ भी कहा था उससे शिव बहुत परिशान था। वो किसी वासुदेव से बात करना चाहता था जो उस वहिश्क्रत ब्राहमन च्छत्री वासुदेव से भिन हो। समय और स्थान ने उस जाती के विरुद उसके क्रोध को मलिन कर दिया था। नगर के पतन से वो मंदिर बहुत निकड़ था। वहां राजा सहित विशाल जनसमूँ शिव के स्वागत के लिए खड़ा था। लेकिन शिव ने निवेदन किया कि वे उनसे बाद में मिलेंगे। वो सीधा मत से म मैदान हुआ करते थे जिसमें उद्यान और प्रांगल बनाये जा सके। ये मंदिर भिन था। बाहर का हिस्सा नहरों से भरा पूरा था। गंगा का पानी नहरों द्वारा मुख्य मंदिर के चारों और प्रवाहित हो रहा था। वे नहरे अलोकिक तरह से निर्मिती जैसा शिव ने पहले कभी नहीं देखा था। वो प्राचीन भारत का एक मांचित्र प्रस्तुत कर रहा था जो उस समय का था जब समुद्र का इस्तर काफी नीचे हुआ करता था। ये श्री मनु की कथा का चित्रन करता था। कि कैसे उन्होंने संगम तमिल के अपने लिवास से अपने अनुयाईयों को बाहर निकाला था। वासुदेव से मिलने की अतिशीगरता के बावजूद शिव उन सुन्दत द्रश्यों को देखकर आनंदित हुआ। बहुत देर के बाद उसने अपनी आखें हटाई और प्रमुक मंदिर की सीड़ियों पर चढ़ने लगा। न चबूतरे पर प्रभूमत से विराजमान थे एक विशाल मत से जिरों ने श्री मनु और उनके अनुचरों को संगम तमिल से एक सुरक्षत इस्थान पर पहुचने में सायता की थी। वैदिक सब्विता के संस्थापक मनु ने अपने उत्रादिकारियों को इस पश्ट निर शिव जुग गया और उसने प्रभू को सम्मान दिया उसने जल्दी से पूजा की और एक स्तंब से सटकर बैढ़ गया और उसके बाद मन ही मन में सोचा वासुदेव क्या आप यहां है किसी ने भी उत्तर नहीं दिया उस मंदिर से भी कोई उसे देखने नहीं आया क्या यह उसने महसूस किया कि संभवतया उसने गल्दी कर दी थी वो मंदिर संभवतया वासुदेव का इस्थल नहीं था उसकी सोच उस सुझाव की और गई जो सती ने कहा था वो सही हो संभवतया वासुदेव मेरी सहायता करने का प्रयत्ने कर रहे थे उन्होंने मेरी सहायता की भ हुआ होता तो मैं पूरी तरह से द्वस्त हो चुका होता एक शांत और स्पष्ट स्वर उसके सिर में गुंजा आपकी पत्नी बहुत बुद्धिमान है है महादेव किसी वेक्ति में ऐसी सुंदरता और बुद्धिमत्ता का होना दुरलब है शिव ने इधर उधर अपने चार तो मातर आपका अनुयाई हूँ और मैं वासुदेवो को अपने साथ लाता हूँ आप कहा है उजयन में शांती बनी रही आपका नाम क्या है पंडिजी मेरा नाम गोपाल है मैं वासुदेवो का प्रमुक मार्ग दर्शक हूँ मैं उस प्रमुक कारे को करता हूँ जो प्रंगा काशी के सैनिक काशी के और चल पड़े थे उनके बीच में होने वाले जोर जोर के वारतालाप ने जंगल की शांती को भंग कर दिया था विशिद्व ने गड़ेश की और मुड़ा प्रभू क्या आपको जंगल कुछ अजीब सा शांत प्रतीत नहीं हो रहा है गड़ेश ने अपनी भौहें उपर उठाई क्योंकि सैनिक कुछ अधिक ही शोर कर रहे थे क्या तुम सोच रहे हो कि हमारे सैनिकों को और भी अधिक जोर से बात नहीं करनी चाहिए नहीं प्रभू हम लोग बहुत अधिक शोर कर रहे हैं वो तो मैं शेश जंगल के बारे में बात कर रहा हूँ जो अत्यधिक शांत है गड़ेश ने अपना सिर जुकाया विशिद्मने सही था किसी एक भी पक्षी या पशु का स्वर सुनाई नहीं पड़ रहा था शिक रूप से भर चुका था धीरे से आगे बढ़ा एक तूटे हुए तीर की डंडी उसके कंधे में धसी हुई थी जिसके कारण वो बबबर शेर लंगडा कर चल रहा था दो शेरनिया शांती से उसके पीछे चल रही थी अध्याए 18 बुराई की भूमिका ये देश बहुत भ्रामक है गोपाल ने नमरता से सोचा आप ऐसा क्यों कर रहे हैं मित्र नागा लोग इस पश्ट रूप से बुरे हैं है ना लगबख सभी लोग इसे सुईकार करते हैं उसके बाद भी नागाओं ने न्याई की रक्षा के लिए एक ऐसे व्यक्ति की सहायता की जिसे इसकी आवशकता थी बुराई से ऐसा अपेक्षित नहीं ये बहुत ही अच्छा बिंदू है हे महा नीलकंट जो गलती मैंने पहले की है उसे देखते हुए मैं किसी पर भी आक्रमर नहीं करूंगा जब तक मुझे पक्का विश्वास नहीं हो जाता ये एक अत्यंत ही बुद्धिमानी भरा निर किन्तु आपका अपना मत तो है क्या नहीं है शिव ने गोपाल के बोलने के प्रितिक्षा की जब वासुदेव पंडित ने कुछ हत्तर नहीं दिया तो फिर एक खिली हुई मुस्कान उसके मुख पर उभरी उसने इस चचा को समाप्त कर दिया उसके बाद एक परिशान करन वाले विचार ने उसे घेर लिया कृपिया यह ना कहें कि नागा लोग भी नीलकंठी की पौराणी कथा में विश्वास रखते हैं गोपाल कुछ छण के लिए चुप रहे गया शिव ने दुपार अपनी तेवरी जणा कर कहा पंडित जी कृपिया मुझे उत्तर दे क्या नागा लोग नीलकंठी की पौराणी कथा में विश्वास करते हैं जो मुझे पता है हे महान महादेव उनमें से अधिकतर नीलकंठ में विश्वास नहीं रखते लेकिन क्या आप सोचते हैं ये उन्हें बुरा बना देता है शिव ने सिरह लाया नहीं निसंदेह नहीं कु भी बुरा नहीं है तो बुराई ने अपना सिर नहीं उठाया है संभव है कि मेरी आवशक्ता ही नहीं है क्या आप निश्चित तोर पर कह सकते हैं कि केवल मानव ही बुरे हो सकते हैं मित्र कुछ लोगों की बुराई में आ सकती हो सकती है संभव है कि उनमें बुराई का ए प्रभु मनु ने कहा था कि लोग बुरे नहीं है, सच्ची बुराई का अस्तित्व उनसे परे है, वो लोगों को आकरशित करती है, वो अपने शत्रों के मध्य में गड़बड़ी उत्पन करती है, लेकिन बुराई स्वयम में इतनी बड़ी है कि इसे कुछ लोगों तक ही सी अध्यम बनाती है, संभव है कि अच्छे लोग भी किसी उद्देश के चलते बुराई की सेवा करते हैं, यदि बुराई किसी उद्देश को पूरा करती है, तो उसे कैसे नष्ट किया जा सकता है, बुराई एक उद्देश की सेवा करती है, ये बहुत ही मनुरंजक विचा है नीलकंट कैसा उद्देश विद्वश का उद्देश ब्रह्मार्ण उसकी योजना क्यों बनाएगा चलिए इसे दूसरे प्रकार से देखते हैं क्या आप मानते हैं कि ब्रह्मार्ण में कुछ भी अन्यमित नहीं है और प्रतेक वस्तु जो अस्तित्व में है उसका कोई कार सदय्व के लिए क्यों नष्ट नहीं कर सकतें जब रखोई प्रतीत होती है तब भी मुझा हो जाती है संभव है वह बहुत दिनों के बाद आए संभावतया किसी दूसरे रूप में अ जैकिंतु बुराई है पुनह अवैं हुश्य कोатов होती रहती है क्यों गोपाल की कि विवस्था को इसके संतुलन हेतु कारे करना है, उसो season के नियंतरण के लिए, उजित समय पर उसी समीकराण से बुराई को बाहर नीकालने के लिए समीकराण से बाहर नीकालने के लिए? आश्टे ने चेके सिव ने पूछा हाँ, यही प्रभू मनु किया जा सकता और उसे पूर्ण तयार नश्ट करना भी नहीं चाहिए उचित समय में इसे समीकरण से बाहर निकाल देने की आवशकता है उस समय जब ये पूर्ण विध्वन से तु खड़ी हो जाती है क्या आप ऐसा सोचते हैं कि वही बुराई किसी अन्य समय में किसी केतों के बारे में बताना है जो हम जानते हैं हम आपके निर्णे में हस्तक शेप नहीं कर सकते क्योंकि उसमें बुराई की जीत होने के संभावना है मैंने मनु के बारे में उन्हें ये कहते सुना है कि अच्छाई और बुराई एक ही सिक्के के दो पहलू है हाँ उन्होंने ऐसा अवश्य कहा था वे एक ही सिक्के के दो पहलू है उन्होंने इसके आगे इसकी व्याक्या नहीं की थी विचित्र इसका कोई अर्थ नहीं निकलता है गोपाल मुस्कुराया ये सुनने में विचित्र अवश्य लगता है किन्तो मैं जानता हूँ कि जब उचित्र समय होगा आप इसका सही अर्थ निकाल लेंगे शिव कुछ समय के लिए चुप रहा उसने मंदिर के स्तंभों के बाहर देखा वैशाली के लोग कुछ दूर बने मंदिर के द्वार पर खड़े थे वे निलकंट के दर्शन के लिए धैर से प्रतीक्षा कर रहे थे शिव ने उन्हें घूर कर देखा और उसके बाद पुना प्रभुमत्सी की प्रतिमा को देखा गोपाल मेरे मित्र वो कौन सी बुराई थी जिसे प्रभुरुद्र ने समीकरन से बाहर निकाला था मैं जानता हूँ कि असुर बुरे नहीं थे उन्होंने किस बुराई को नश्ट किया था आप उत्तर जानते हैं नहीं मैं नहीं जानता हाँ आप जानते हैं इसके संबंद में सोचे प्रभुनीलकंट प्रभुरुद्र की चिरस्थाई विरासत क्या है शिव मुस्कुराया उत्तर स्पष्ट था धनिवाद पंडिजी मैं सोचता हूँ कि आज के लिए आपने परियाप्त बाते कर ली है आपके पहले प्रिश्ण पर क्या मैं अपनी राय दे सकता हूँ शिव चकित हो गया नागाओ के संबंद में हाँ निसंदे कृपकर बताएं ये सपष्ट है कि आप ये महसूस करते हैं कि आपका ध्यान नागाओ के और जान बूच कर खीचा गया है शायद आप मानते हैं कि बुराई का मार्ग उनके मद्ध से ही गुजरता है हाँ ये दो कारणों से हो सकता है या तो वो मार्ग आपको बुराई तक ले जाएगा अत्वा बुराई ने उस मार्ग में अपना सबसे बड़ा प्रहार किया है शिव ने गहरी स्वास ली आपके कहने का अर्थ है कि नागा लोग वे हैं जो बुराई के हाथों सबसे अधिक पीडित हुए हैं संभव है शिव इस तंब से टिक गया उसने अपनी आखे बंद कर ली संभव है कि नागा लोगों का पक्ष भी सुना जाए संभव है कि अन्ये सभी लोगों ने उनसे अन्याय किया हो उन्हें एक ऐसा आउसर तो दिया जाना चाहिए किन्तो उनमें से किसी एक को तो मुझे उत्तर देना होगा ब्रहस्पती की हत्या के लिए कोई एक तो आवश्य दंडिके प्रतिक्षा कर रहा है वोपाल जानता था शिव किसके बारे में सोच रहे थे वो चुप रहा अतितिकव के निजी कक्ष में उनके सामने सती खड़ी थी उसके साथ ही काली और गणेश खड़े थे विसमित काशी नरेश नहीं जानते थे कि कैसी प्रतिक्रिया दी जाए उसी दिन प्राथा सती इच्छावर से 27 शेरों की खालों के साथ नर्भक्षी जुन्ड के विद्वन्ज का प्रमार लेकर वापस लोटी काशी के जो वीर सैनिक वहां मारे गए थे उनके लिए काशी विशुनात मंदिर में विशेश पूजा की गई कावस को प्रोणनती देकर मुख्य दलपती बना दिया गया ब्रंगा के पल्टन के साहस की भी सराहना की गई काशी के ब्रंगा वालों को तीन महीनों के लिए करमे छूट प्रदान कर दी गई थी किन्तु ये विशिच समस्य अतितिक विकले जटिल थी सती की बगल में खड़े दो नागाओं पर वो किस प्रकार प्रतिक्रिया करे वो ये नहीं जानते थे नीलकंट की पत्नी के संबंधियों को काशी नगर से निश्काशित करने की उनकी हिम्मत नहीं थी दूसरी और वे उन्हें काशी में सारजनिक रूप से निवास करने के अनुमती भी नहीं दे सकते थे उसकी प्रजा इसे एक अपराद मानेगी नागाओं के बारे में गहरा अंदविश्वास था देवी हम इसकी अनुमती आपको कैसे दे सकते हैं अथितिग्व ने साउधानी पुर्वक कहा काली अथितिग्व को गूर रही थी वो भी एक रानी थी किन्तु जो अपमान उसका किया जा रहा था उस पर वो बहुत अधिक नाराज थी उसने सती की बहां को छू कर कहा दीदी भूल जाओ इसे सती ने मातर अपना सिर हिलाया महराजा अथितिग्व भारत के अंदर काशी सहनशीलता का दीपतिमान प्रकाश है ये सबी भारतियों को स्विकार करता है चाहे उसकी आस्ता कुछ भी हो या उसकी जीवन शैली कुछ भी हो कुछ अच्छे और वीर लोगों को इसलिए सुईकार ना करना क्योंकि वे नागा है ये उन तत्यों के विरुद नहीं है ये नगर प्रताडितों और हाशिये पर रहने वालों को आशा देता है आथितिक्म ने नीचे क्यूर देखा किन्तु देवी मेरी प्रजा महराज कि फिर उन्हें एक अच्छे मार्ग पर चलने का नेतर तो प्रदान करेंगे काशी नरेश आस्थिर लेकिन शान्त बैठा रहा कृपिया ये ना भूले महराज कि आज ये काशी के सैनिक वापस आये हैं और इच्छावड गाओं के लोग जीवित हैं तो वे काली गणेश और उन्हें शेरों द्वारा मार डाले गए होते उन्होंने हमारी रक्षा की हैं क्या वे इसके बदले में सम्मान के पातर नहीं हैं आतित्यग उन्हें हिचकिचाते हुए सहमती में सिरह लाया उन्होंने अपनी नीजी कक्ष की खड़की से बाहर देखा पुर्वी महल का प्र परिवार के साथ खड़ी थी तो उनको साहस मिला क्योंकि नीलकंट को चुनोती देने की हिम्मत कौन करेगा सभी लोग जानते थे कि शिव ने कैसे अनुचित विधानों की एक समूग को समाप्त कर दिया था तो इस प्रकार नागाओं के लिए भी ऐसा ही क्यों नहीं हो सकता राजा सती की और मुडे आपका परिवार रह सकता है देवी मिरा विश्वास है कि प्रभु नीलकंट के लिए नियत किये गए काशी महल के हिस्से में वे आराम पूर्वक रह सकेंगे मिरा विश्वास है कि ऐसा ही होगा मुस्कुराती हुई सती ने उत्तर दिया बहुत बह परिवार से अलग रहते दो वर्ष बीच चुके थे ये एक लंबा समय था और वो उनसे मिलने के लिए बेचैन हो रहा था धन्यवाद सेनपती शिव मुस्कुराया परवतेश्वर सम्मान में जुगा और गंगा नदी को देखने के लिए पुना मुण गया शिव मुस्कु शिव मुस्कुराया सामान नियम लागू होता प्रतीत नहीं होता है है ना परवतेश्वर ठाहा का मार कर हस पड़ा आनंद मैं प्रते दिन नियम परिवर्तित करती रहती है और मैं मातर उसका अनुसरान करता हूँ शिव भी ठाहा का मार कर हस पड़ा और उसने अपने मित् उन नियमों का अनुसरन करो, वो आप से प्रेम करती हैं, आप उसके साथ बहुत सुखी रहेंगे, परवतेश्वर ने हिर्दय से सहमत होते हुए सिर हिलाया, आनंदमी ने मुझे बताया कि उसने एक तेज चलने वाली नौका को समराड दिलीब के पास भेजा है, ताकि आपक का आयोजन करेंगे, ये तो बहुत ही आनंद दायक होगा, जी प्रभू, नंदी ने पूछा, नंदी और भगीरत शिव के कक्ष में थे, जब हम काशी पहुचे तो राजकुमार भगीरत के निकट रहना, क्यों प्रभू, भगीरत ने पूछा, शिव ने अपना हाथ उपर उठाया, मेरा विश्वास करें, भगीरत ने अपनी आखे संकुचित की, मेरे पिता काशी आ रहे हैं, शिव ने सहमती में सिरे लाया, मैं राजकुमार की परचाई बन कर रहूँगा प्रभू, नंदी ने कहा, जब तक मैं जीवित हूँ, उन्हें कुछ नहीं होगा, किन्तो सुमरस के प्रभाव के कारण वो छे वर्ष का प्रतीत हो रहा था, वो चिलाया, मा, सती ने उसे अपनी बाहों में लेकर चारो और घुमा दिया, मुझे तुम्हारी बहुत याद आई, मुझे भी याद आई, कार्तिक ने बहुत ही नमरता से कहा, वो अब भी आपर सन्न था कि उसकी माँ उसे छोड़ कर चली गई थी, मुझे शमा करना मुझे जाना ही पड़ा मेरे बच्चे, किन्तो मुझे बहुत ही महात्पूर कारे करना था, अगली बार मुझे भी अपने साथ ले चलना, मैं प्रेतन करूंगी, कार्तिक मुस्कुराया, ऐसा लगा जै प्रारंब कर दिया था कि युद कैसे करें, यदि मैं एक अच्छा साइनिक होता तो आप मुझे भी साथ ले कर जाती ना, सतिकी मुस्कान खिल गई और उसने कार्तिक को उठा कर अपनी गोद में बिठा लिया, तुम तो जन्मजात साइनिक हो बेटे, कार्तिक मुस्कुरा उसने एक दैत्याकार व्यक्ति को कक्ष में प्रवेश करते देखा, उसने एक साधारन धोती धारन की हुई थी और अंगवस्तरम उसके कंधे पर धीला लटका हुआ था, उसका विशाल काय उदर प्रतेख श्वास के साथ थिरक रहा था, किन्तु उसके मुख ने कार्तिक क को विस्मित कर दिया, मानो शरीर पर एक हाथी का सिर रखा हुआ था, गणेश खुल के मुस्कुराया, उसका हरदय अनिश्चितता से धड़क रहा था कि कार्तिक उसे सुईकार करेगा या नहीं, कैसे हो कार्तिक, सामानतया निडर कार्तिक अपनी मा के पीछे छुप गया, कार्तिक, सती उसके बड़े भाई के और संकेत करते हुए मुस्कुराई, तुम अपने दादा को नमस्ते क्यों नहीं कहते, वो बालक लगातार गणेश को घुरता जा रहा था, क्या तुम मनुश्य हो, हाँ मैं तुम्हारा भाई हूँ, गणेश मुस्कुराया, कार्तिक न कुछ नहीं कहा, किन्तो सती ने गणेश को बहुत अच्छी सीख दे रखी थी, नागा ने अपना हाथ बाहर निकालकर कार्तिक का सबसे पसंदीदा फल रसीला आम उसे दिखाया, बालक ततकाल ही प्रसंद हो गया, और उस बे मौसम आम को देखकर चकित भी हुआ, वो किन्तो इसके बदले में तुम्हें मुझे गले लगाना होगा, कार्तिक हिचका और उसने सती की ओर देखा, सती ने सिर हिलाया और मुस्कुराई, तुम इस पर विश्वास कर सकते हो, कार्तिक धीरे से आगे बढ़ा और उसने आम छीन लिया, गणेश ने भाई को अपनी च जहाज दशाव शमेग घाट पर रुका, जब जहाज से उतरने के लिए संक्री सिडिया लाई जा रही थी तो शिव की उतेजित आखे सती को खोज रही थी, वो अपने परिवार के साथ समराण दिलीप और राजा अथितिग्व को राजिसी वेदिका पर देख सकता था, का अब समाप्त हो जाए तो कृपया पूर्वक को राजा के महल में ले जाए, महल के मेरे पारिवारिक छेतर में उनके आराम की विवस्था करें, जी हाँ प्रभू, भगीरत ने कहा, और अपने पिता दिलीप और स्वधीप के समराण को अंदेखा करता हुआ, वहां से निकल दिलीप ने शिव के और मुड़ने से पहले अपने पुत्र को जाते हुए देखा और अपना सिर हिलाया, उसने नीचे जुक कर शिव के चरवन सपर्ष किये, आपका राजवन निरंतर यश प्राप्त करें महराज, शिव ने सिर जुका कर दिलीप को नमस्ते किया, इस ताओं को पूर्ण कर निलकंठ अपने परिवार के खोज में घुमें, मेरा परिवार कहा है महराज, बाबा शिव एक चोड़ी मुस्कान के साथ मुणा, कार्तिक दोरता हुआ, उसकी ओर आ रहा था, उसने अपने पुत्र को अपनी बाहों में उठाते हुए कहा, पवित्र के आम की सुगंधाई, इस मौसम में आपको आम किस ने दिये, ठीक उसी समय सती शिव के सामने प्रकट हुई, मुस्कुराते हुए शिव ने अपने दाहिने हाथ में कार्तिक को थामा, और बाएं हाथ से सती को अपने घेरे में ले लिया, अत्यधिक निकट, पूरी तरह से अंजान बनते हुए कि सहस्तरों लोग उन्हें घूर रहे थे, मुझे तुम दोनों की बहुत याद आई, और हमें आपकी भी बहुत याद आई, सती ने अपना सिर पीछे कर अपने पती को देखते हुए कहा, शिव ने उसे फिर अपने निकट खीच लिया, उसकी आखे ब पीछे थी, जबकि वो दल जिसने शिव के साथ यात्रा की थी, वो उन सब के पीछे चल रहा था, धाई वर्षों के बाद अपने प्रभू की जलक पानी के लिए काशी के नागरिक गलियों में पंक्ति बद्ध थे, रत पर सवार शिव लोगों का अभिवादन कर रहा था, सती उनके बगल में थी और कार्ती गोद में था, शिव और सती दोनों ने एक ही साथ कहा, मुझे कुछ कहना है, शिव हसने लगा, तुम पहले बताओ, नहीं नहीं आप पहले, सती ने कहा, मैं आगरह करता हूँ कि तुम पहले बताओ, सती ने थूक निकला, आपने में क्या जानकारी प्राप्त के शिप वास्तों में देखा जाए तो बहुत ही आश्यरेजनक जानकारियां संभव है मैंने उनके बारे में गलत अनुमान लगाया था हमें उनके बारे में और अधिक जानकारी प्राप्त करने के आवशकता है संभव है कि वे सभी बुरे ना हो अन्य समुदायों के समान ही संभव है कि उन में कुछ गलत तत्व सम्मिलित हो सती ने गहरी स्वास छोड़ी एक सर्प के समान जो तनाव उसके भीतर कुंडली मार कर बैठा था उससे थोड़ी राहत मिली क्या हुआ? अपनी पतनी को घूर कर देखते हुए शिव ने पूछा हम मैंने भी हाल ही में कुछ जाना है ऐसा कुछ जो बहुत ही आश्चेरे जनक है ऐसा कुछ जो मुझसे अब तक छुपाया गया था ये नागाओं के संबंद में है क्या? मुझे पता चला कि सदी को इतना घुवराते देखकर शिव चकित हुआ क्या बात है प्रिय? मुझे पता चला है कि मैं उनसे संबंदेत हूँ क्या? हाँ ये कैसे हो सकता है? तुम्हारे पिता नागाओं से घृणा करते हैं ये घृणा से अधिक अपराद बोध हो सकता है अपराद बोध? मेरा जन्म अकेले नहीं हुआ था शिव ने तेवरी चड़ा ली मेरे साथ मेरी जुड़वा बहन का भी जन्म हुआ था मेरी एक बहन है शिव स्तब्द था कहा है वो? किसने उसका अपहराण किया? ये मेलूहा में कैसे हुआ? उसका अपहराण नहीं हुआ था सती फुस फुस आई उसे त्याग दिया गया था त्याग दिया गया था? शिव ने अपनी पत्नी को देखा उसे प्रतिक्रिया देने के शब्द नहीं मिल पा रहे थे शिव ने सती का हाथ थाम लिया तुमने उसे कहां ढूड़ा क्या वो ठीक है सती ने शिव के और देखा उसकी आखें नम थी मैंने उसे नहीं ढूड़ा बलकि उसने मुझे ढूड़ा उसने मेरी जान बचाई शिव मुस्कुराया नागाओ की एक और वीर और दयालुता के बारे में सुनकर वो आश्चरे चकित नहीं हुआ उसका नाम क्या है काली, रानी काली रानी? हाँ वो नागाओ की रानी है शिव की आँखे आश्चरे से फटी की फटी रहे गई हो सकता है, वो काली ही हो जो ब्रहस्पती के हत्यारे को ढूड़ने में उसकी सहायता कर सकती है संभावे इसी कारण भागे ने इन दोनों को मिलाने के शड़ियंत रचा होगा वो कहा है? यही काशी में हमारे महल के बाहर आप से मिलने के प्रतिक्षा कर रही है आपके सुईकार करने के प्रतिक्षा कर रही है शिव मुस्कुराया उसने सिर हिलाया और सती को अपने निकट खीच लिया वो तुम्हारा परिवार है इसी कारण वो मेरा भी परिवार है मेरे स्विकार करने का प्रशन ही कहा उड़ता है शिव के कंधे पर अपने सिर को विश्राम देते हुए सती धीमे से मुस्कुराई किन्तु वो एक मात्र नागा नहीं है जो आपकी स्विक्रती के लिए प्रितिक शारत है शिव ने तेवरी चड़ा ली एक अन्य इससे भी दर्दनाक रहे से मुझसे छुपा कर रखा गया था सती ने कहा क्या नब्बे वर्ष पहले मुझे बताया गया था कि मेरा प्रथम शिशु मृत पैदा हुआ था किसी बुद्थ सा शिव ने सिर हिलाया वो अच्छी तरह समझ रहा था कि सती का संकेत किस ओड़ था अता हुसने अपनी पत्नी का हाथ कसकर पकर लिया वो एक जूड़ था सती सुबकते हुए बोली वो वो जीवित है अभी भी जीवित है शिव का मुँ हैरानी से खुला रह गया तुम्हारे कहने का आर्थ है मेरा दूसरा पुत्र भी है सती ने शिव की ओड़ देखा उसकी आँखें मुस्कुरा रही थी पवित्र जील के नाम पर मेरा दूसरा पुत्र भी है सती ने सहमती में सिर हिलाया वो शिव के आनंद को देखकर प्रसंद थी भद्र तेजी से चलाओ, मेरा पुत्र मेरी प्रतिक्षा कर रहा है अध्याए 19 नील कंठ का क्रोध शिव की सवारी अथिथिग्व के महल के द्वार पर तेजी से मुड़ी जैसे ही सवारी केंद्री उद्यान का चक्कर काट कर द्वार के निकट रुकी तो शिव ने ततपर कार्ति को अपनी बाहों में उठा लिया और द्वार के निकट पहुँच गया यहां उसने कार्ति को नीचे उतारा, उसका हाथ पकड़ा और तेजी से अंदर की और जाने लगा सती उसके पीछे थी जैसे ही उसने काली को देखा तो वो मार्ग में ही रुक गया स्वागत के लिए काली पूजा की थाल पकड़े सामने खड़ी थी अरे ये क्या शिव के सामने सती का प्रतिरूप खड़ी थी उसके आँखे, मुख, उसका आकार सब कुछ सती के समान ही था मात्र उसके शरीर का रंग काला था जबकि सती का गे हुआ सती अपने बालों को अच्छी तरह से जूड़े में बांध लिया करती थी जबकि उसे भिन काली के बाल खुले हुए थे वो इस्तरी राजिस्ती वस्त्र और आभूशर पहने हुए थी एक दूधिया श्वेत एवं लाल रंग का अंगवस्त्रम उसके पूरे बदन को ढखे हुए था उसके बाद उसने उसके कंधे पर दो अत्रिक्त हाथ देखे घबराई हुई काली शिव को अनिश्चित होकर घूर रही थी उसे तब आश्रे हुआ जब शिव आगे बढ़ा और उसे नम्रता से इस प्रकार गले लगा लिया कि पूजा की थाली को कुछ नहो तुमसे मिलकर अत्यधिक पर सनता हुई शिव ने चोड़ी मुस्कान के साथ कहा काली हलके से मुस्कुराई वो शिव के इस गर्मजोशी भरी मुद्रा से स्तब्द थी और उसे बोलने के लिए शब्द नहीं सूज रहे थे शिव ने पूजा की थाली के और संकेत करते हुए कहा स्वागत है तु ये थाली तुम्हें शायद मेरे मुख के चारो और छे या साथ बार घुमानी होगी काली हंस पड़ी मुझे शमा करें बस मैं थोड़ी घबराई हुई थी घबरानी की कोई बात नहीं है शिव ने अपने दात निपोरते हुए कहा बस थाली को चारो और घुमाओ फूल को मेरे उपर फेको और एक बात का ध्यान रखो कि दीपक नीचे नहीं गिरे आग की जलन बहुत पीड़ा देती है काली और खिलखिला कर हास पड़ी और उसने शिव की ललाट पर लाल तिलाक लगाते हुए अनुष्ठान को संपन्न किया और अब शिव ने कहा मेरा दूसरा पुत्र कहा है काली एक और हो गई शिव ने गड़ेश को दूर आथितिकों के मुख्य महल की और जाने वाली ऊपर की सीड़ी पर खड़े देखा वो मेरे दादा है कार्थिक ने प्रसन होकर पिता की और देखते हुए कहा शिव कार्थिक को देखर मुस्कुराया चलो चल कर मिलते हैं गड़ेश लाल धोती और शुएत अंगवस्तरम पहने हुए महल में अपनी मा के कक्षी के दुआर के पास लगभग पहरेदार की भाती खड़ा था जैसे ही शिव उसके पास पहुचा तो गड़ेश अपने पिता के चरण असपरश करने के लिए जुका शिव ने गड़ेश के सिर को धीमे से चुआ और उसके कंधों को पकड़ कर अपनी और खींचते हुए आशिरवाद दिया आईशमान भव मेरे जैसे ही उसने बादाम के आकार वाली उसकी आँखों को देखा तो वो चुप हो गया उसके हाँद गड़ेश के कंधे पर जम गए और आखे संकुचित थी गड़ेश ने अपने भागे को कोसा और अपनी आखे बंद कर ली वो जानता था कि उसे पहचान लिया गया था शिव के आखे गड़ेश के मुख पर गड़ी हुई थी सती आश्चेर करते हुए फुसपसाई क्या बात है शिव शिव ने सती को अंसुना कर दिया और गड़ेश को लगातार दबे हुए क्रोध के साथ घूरता रहा उसने अपनी थैली में हाट डाला मेरे पास कुछ है जो तुम्हारा है गड़ेश शांत बना रहा शिव को एक तक देखते हुए उसकी आँखे विशात पूर्ण थी उसे वो देखने के आवशकता नहीं थी जो शिव अपनी थैली से निकाल रहा था वो जानता था कि ये उसका वही बाजू बन था जो तूट गया था और मंदार परवत पर कहीं खो गया था उसके किनारे घीसे हुए थे और अगनी की लपटों ने उसे जुलसा दिया था उस पर कड़ाई किया हुआ ओम का प्रतीक अभी भी जियों का तेओं था किन्तु वो सामान ने ओम का प्रतीक नहीं था प्राचीन पवितर शब्द के प्रतीक की रशना सर्पों से की गई थी वो सर्प वाला उम था गड़ेश ने शान्ती पूर्वा को बाजुबंद शिव के हाथ से ले लिया सती ने अविश्वास पूर्ण आखों से शिव के और देखा शिव ये क्या हो रहा है शिव के आँखों से भैंकर क्रोध भूट रहा था शिव अपने पती के कंधे को चिंते थोकर स्परश करते हुए सती ने कहा शिव ने सती के हाथ को जटक दिया तुम्हारे पुत्र ने मेरे भाई की हत्या की है शिव गरजा सती सतब्द थी उसे विश्वास नहीं हो रहा था शिव ने दुबारा कहा इस बार उसका स्वर कड़ा और भैंकर था तुम्हारे पुत्र ने ब्रहस्पती की हत्या की है काली उचल कर सामने आई किन्तु वो तो गणेश के संकेत के कारण नागाओं की रानी चुप हो गई नागा एक टक शिव की ओर देख रहा था वो कोई स्पष्टी करण नहीं दे रहा था वो निलकंठ के निरने की प्रतिक्षा कर रहा था अपने दंड की शिव गणेश के बहुत निकट आया अत्यधिक निकट उसकी क्रोध से गर्म स्वास गडेश को जुलसा गई तुम मेरी पतनी के पुत्र हो ये एक मातर कारण है जो कि मैं तुम्हें प्रान दंड नहीं दे रहा गडेश ने अपनी द्रिष्टी नीचे कर ली उसके हाथ याचना में जोड़े हुए थे वो कुछ भी बोलने को तयार नहीं था मेरे घर से बाहर निकल जाओ शिव ने गर्जना की इस भूमी से बाहर निकल जाओ मुझे अपना मुख फिर कभी नहीं दिखाना अगली बार मैं इतना छमाशिल नहीं रहूँगा किन्तु शिव वो मेरा पुत्र है सती ने जाचना की उसने ब्रहसपती की हत्या की है शिव उसने ब्रहसपती की हत्या की है ये स्वर निर्णायक एवं पूर्ण ब्रहमान को सुनाई देने वाला था सती ने भावशू ने द्रश्टी से देखा उसके गाल पर आसू जरजर बहते जा रहे थे शिव वो मेरा पुत्र है मैं उसके बिना नहीं रह सकती तो फिर मेरे बिना रहो सती भोचक्की रह गई शिव ऐसा ना करे आप मुझसे ऐसे चैन के बारे में कैसे कह सकते हैं गणेश ने अंतता चुप्पी तोड़ी पिता जी मैं शिव ने बीच में ही गुसें में उसे टोक दिया मैं तुम्हारा पिता नहीं हूँ गणेश ने सम्मान में अपना सिर जुकाया उसने एक गहरी स्वासली और पुना कहा हे महान महादेव आप अपनी निस्पक्षिता के लिए जाने जाते हैं आप न्याय के लिए पहचाने जाते हैं अपराद मेरा है मेरे पाप के लिए मेरी माता को दंड़ना दे गणेश ने एक चाकू निकाल लिया ये वही चाकू था जो सती ने आयोध्या में उस पर फेका था मेरा जीवन समाप्त कर दे किन्तो मेरी माता को ऐसा शाप न दे जो मृत्यू से भी अधिक दर्दनाक है वो आपके बेना जिवित नहीं रह सकती नहीं सती चिल्लाई उचल कर गड़ेश के सामने आ गई क्रपा करे शिव ये मेरा पुत्र है ये मेरा पुत्र है शिव का क्रोध बर्व की भादी जम चुका था ऐसा प्रतीत होता है कि तुमने चैयन कर लिया है उसमें कार्ति को अपनी गोद में उठा लिया शिव सती ने अनुनाई किया क्रपा कर मत जाएं क्रपा करें शिव ने सती क्योड देखा उसकी आखे नम थी किन्तो उसका स्वर निश्ठुर था मैं इसे स्विकार नहीं कर सकता सती ब्रहस्पती मेरे भाई के समान था शिव कार्ति को अपने साथ लेता हुआ सीड़ियों से नीचे उतर गया काशी के नागरे के स्थब्द थे शिव को सारा सत्य पता नहीं है तुमने उन्हें बताया क्यों नहीं छुब्द काली ने कहा अतितिक्व के महल में काली और गणेश सती के कक्ष में बैठे हुए थे लंबे समय बाद मिले अपने पुत्र के मुह और पती के प्रती भक्ती के मद्धि सती फंस गई थी वो शिव को बनाने ब्रंगाओ के भवन में गई जहां शिव ने आस्थाई निवास बना रखा था मैं नहीं बता सकता मैंने वचन दिया है मौसी गणेश ने उत्तर दिया शांत स्वर उसके भीतर दबे दुख को छिपा रहा था लेकिन नहीं मौसी या आपके और मेरे मध ही रहेगा केवल एक ही इस्थिती है जिए मंदार परवत पर आकरमन के रहसे को खोला जा सकता है मैं ऐसा होते निकट भविश में नहीं देख पा रहा हूँ लेकिन कम से कम अपनी मा को तो बता सकते हो वचन का सम्मान मा के समक्ष भी किया जाना चाहिए दीदी पीडा में है मैंने सोचा था कि तुम उनके लिए किसी भी सीमा तक जा सकते हो कुछ भी कर सकते हो मैं करूँगा वे मेरे बिना रह सकती है लेकिन महादेव की बिना नहीं वे मुझे इसलिए रोके हुए हैं क्योंकि वे अपराद बोद से ग्रसित है ये तुम क्या कह रहे हो तुम जा रहे हो हाँ अंगले दस दिनों में जब मेलुहा के सेनपती और चंदरवंशी राजकुमारी के विवाह का उत्सव समाप्त हो जाता है उसके बाद पिता जी घर वापस लोट सकते है तुम्हारी मा इसके अनुमती नहीं देगी इससे कोई अंतर नहीं पड़ता मैं चला जाओंगा मैं अपने माता पिता के वियोग का कारण नहीं बनूँगा महराज मेलुहा के प्रधान मंतरी कनखला ने कहा बिना अपचारी का मंतरन के स्वधीप के लिए आपका जाना उचित नहीं है ये नयाचार के विरुद्ध है क्या बकवास है दक्ष ने कहा मैं भारत का समराठों में कहीं भी जा सकता हूँ जहां मेरी इच्छा हो कनखला एक निश्ठावान प्रधान मंतरी थी किन्तु वो अपने समराठ को ऐसा कोई काम करते नहीं देखना चाहती थी जिससे समस्त सामराज को लजजित होना पड़े किन्तु आयोध्य समझोतों की शर्त के अनुसार स्वधीप हमारी जागीर नहीं है अपनी भूमी पर उनका अधिकार है नयाचार कहता है कि हमें उनकी अनुमती लेनी चाहिए वे इस अनुमती से इंकार नहीं कर सकते हैं आप उनके स्वामी है किन्तु ये एक आपचारिकता है जिसे पूर्ण करना चाहिए किसी ओपचारिकता क्या वशक्ता नहीं है मैं एक पिता हूँ और अपनी पुत्री से मिलने जा रहा हूँ कनकला ने अपनी तेउरी चड़ा ले महराज आपके मातर एक पुत्री है हाँ हाँ मुझे पता है दक्ष ने अपना हाथ आहिंकार से लहरा कर कहा देखें मैं तीन सपता में प्रस्थान कर रहा हूँ आप एक संदेश वाहक को स्वधीप अनुमती हे तु भेज सकती है ठीक है महराज आयोध्या में अभी तक पक्षी संदेश वाहक की विवस्था स्थापित नहीं हुई है आप तो जानते ही हैं कि वे कितने अक्षम लोग है इस प्रकार यदि संदेश वाहक आज भी निकल पड़ता है तो वो तीन महीने में आयोध्या पहुचेगा तब तक आप स्वयम काशी पहुच जाएंगे दक्ष मुस्कुराया हाँ आवश्य में पहुच जाओंगा जाएं और जाकर मेरे प्रस्थान की ववस्था करें कनकला ने लंबी सांस छोड़ी सिर जुका कर सम्मान किया और कक्षे से बाहर निकल गई स्वधीब के समराठ दिलीप ने अपने पुतरी आनंदमई और प्रवतेश्वर के विवाह के उसर पर अनेक उत्सवों को मनाने का निर्ने लिया था किन्तु महादेव और उनकी पत्नी के मद्ध हुए विवाद ने माहौल को बिगार दिया था हालाकि अनुष्ठानों को रोका नहीं जा सकता था वो इश्वर का अनादर होता जबकि सभी प्रकार के आनंदोच्सों को कुछ समय के लिए टाल दिया गया था किन्तु प्रात्मिक देटाओं अगनी वाई उप्रित्वी वरोन सूर्य और सोन की पूजा को तैकारेक्रम के अनुसार ही किया जा रहा था असी घाट से थोड़ा दक्षण की और परवित्र मार्क परस्थापित सूर्य मंदिर में देटा सूर्य की पूजा का आलोजन किया जा रहा था मंदिर के रास्ते में एक विशालकाई वेदिका के निर्मार किया जा रहा था शिव और सती अपने विशेश शेरासन पर बैठे हुए था जो उनके लिए नियत किये गए थे वे दोनों ही एक दूसरे से दूरी बनाए बैठे हुए थे शिव सती की और देख नहीं रहा था क्रोध इस पश्ट रूप से उसके रोम रोम से जलक रहा था वो मातर पूजा के लिए आया था और पूजा समाप्त होते ही ब्रंगाओ के भवन में अपने रिवास को प्रस्थान कर जाने वाला था शिव के क्रोध से अब तक अन्भी की काशी के नागरिक अंदर ही अंदर परेशान थे किन्तु कार्तिक से अधिक नहीं वो अपने माता पिता से पुनहा एक साथ हो जाने के लिए लगतार अनुने विनय कर रहा था ये जानते हुए कि जब वो शिव और सती को एक साथ देखीगा तो वो इस बात पर अधिक बल देगा इसलिए शिव ने कर्तिका से कार्तिक को निकट के संकट मोचन मंदिर के उद्यान में ले जाने के लिए कहा था शिव के साथ ही उस वेदिका पर काली भगीरत दिलीप अथितिगव और आयूर्वती के लिए सिंगासन लगे हुए थे परवतीश्वर और आनंदमई मंदिर की वेदिका पर थे जहां सूरी पंडित उन्हें सूरी दिवता के आशिरवात से अपने प्रेम को प्रतिश्चित करने में सहायता प्रदान कर रहा था असहाज इस्तिती से बचने के लिए गणेश ने बुद्धिमत्ता से पूजा का निमंत्रण अस्विकार कर दिया था जबकि समस्ते काशी पूजा इस्थल पर था गणेश संकट मोचल मंदिर में अकेला बैठा हुआ था सरप्रुथम वो मंदिर से सटे हुए उस उद्ध्यान में अपने भाई से मिलने गया वे दस दिनों से नहीं मिले थे वो कार्तिक के लिए एक थैली में पके आम भी लेकर गया था उसके साथ 30 मिनिट बिताने के बाद गणेश पुनह मंदिर में आ गया था उसने कार्तिक को कृतिका के साथ 5 अंग्रक्षकों की निगरानी में छोड़ दिया था श्री राम के भक्त श्री हनुवान को ध्यान से देखती हुए गणेश शांती पुरवख बैठा हुआ था हनुवान जी को संकट मोजन किस कारण कहा जाता है लोगों का मानना था कि वे अपने भक्त की संकट में सदया भी साहता करते हैं गणेश को लगा कि इस विकट स्थिती को सुलजाने में सोयम हनुवान जी को भी समस्या होगी वो अपनी माता के बिना जीवन की कलपना भी नहीं कर सकता था और साथ ही वो अपने माता पिता के विलगाओ के कारण भी नहीं बनना चाहता था उसने अगले दिन ही काशी छोड़ने का निर्णाय ले लिया किन्तु वो जानता था कि उसका शेश जीवन अभी अपनी माता के लिए तरस्ते हुए ही बीतेगा क्योंकि उसने अपनी माता की ममता का अनुभाव कर लिया था जब उसने उद्यान से कार्तिक का हुर्दंग भरा को लाहाल सुना तो वो मस्कुराया आत्मा की वो उन्मुक्त हसी जो अपनी मा की ममता से पालित पोशित हो गड़ेश ने एक लंबी स्वास भरी वो जानता था कि ऐसी उन्मुक्त हसी उसके जीवन में कभी नहीं आने वाली उसने अपनी तलवार निकाल ली एक सपाट पत्तर खीचा और वो किया जो कोई छट्री अपने खाली समय में करता है अर्थात तलवार की धार को तेज करना अपने विचारों में गड़ेश इतना डूबा हुआ था कि उसे बहुत देर में इसका भान हुआ उद्यान में कुछ विचित्र हो रहा था उसने अपनी स्वास रोके और सुना और उसके बाद उसे बोध हुआ कार्तिक कृतिका और उसके साथियों की हसी को क्या हो गया था गड़ेश तेजी से उट खड़ा हुआ उसने अपनी तलवार म्यान में रखी और उद्यान की और तेजी से बढ़ चला तब उसने सुना एक धीमी गुरहाट और उसके बाद एक कान फोड़ू गरजना जान लेवा आक्रमार निकट था शेर गड़ेश ने अपनी तलवार निकाले और दोड़ना प्रारंब कर दिया एक आदमी लड़ खड़ाता हुआ उसकी ओर आ रहा था वो काशी का एक सैनिक था जिसकी बहाँ पर चीरा लग गया था वो इस पश्ट्रूप से पंजो का निशान था कितने हैं गड़ेश इतनी जोर से बोला कि उस काशी के सैनिक को दूर से भी सुनाई पढ़ सकता था किन्तु काशी के उस सैनिक ने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी वो इस तब्द सा लड़ खड़ाता हुआ आगे बढ़ता जा रहा था गड़ेश छण भर में ही उसके पास पहुँच गया उसने जोर से जंजगोरा और दुबारा पूछा कितने हैं तीन सैनिक ने कहा महादेव को बुला लाओ सैनिक अभी भी इस तब्द दिख रहा था गड़ेश ने उसे जोर से दुबारा हिलाया महादेव को बुलाओ अभी इसी समय वो सैनिक सूरी मंदिर के और दोड़ने लगा सैनिक के तूटे हुए गाल को अपने जबडो के मद दबा कर उसका दम निकालने का प्रयाटने कर रही थी जो पहले ही मर चुका था गड़ेश ने ततपरता से अपनी तलवार से उस पर वार किया उसकी तलवार ने शेरनी के कंदे पर गहरा घाव कर दिया जिससे रख्त तेजी से बहने लगा इसी बीच गड़ेश व्रतिका काशी के एक अन्य सैनिक और कार्थिक के पास पहुँच गया जो सुध्यान के मद में खड़े थे दूर कोने में दो सैनिकों के म्रत शरीर पड़े हुए थे उनकी सिद्य को देखते हुए कहा जा सकता था कि पहले दो सैनिक थे जो काल का ग्रास बने गड़ेश उशलकर करतिका के दिशा में हो गया वे लोग एक और से एक शेरनी और बबबड शेर द्वारा घेरे जा चुके थे भूमी देवी क्रपा करें ये लोग इच्छावर से ही हमारा पीछा करते आये हैं दूसरी और से उस शेरनी ने उनका रास्ता रोक रखा था जिसे गड़ेश के प्रहार ने घायल कर दिया था और जिसे कंदे से तेजी से रखत प्रहा हो रहा था कार्थिक ने अपनी लकडी की तलوार बाहर निकाल रखी थी और वो युद्र करने के लिए तयार था गड़ेश जानता था कि ये कार्थिक की बचकानी भाढळुरी थी जो वो बबबर शेर पर अपनी लकडी की तलवार मातर से हमला करने को तयार है वो अपने भाई के सामने खड़ा था कृतिका बगल में थी जबकि वो अकेला सैनिक दूसरी ओर था कोई रास्ता नहीं है अपनी तलवार निकाले हुए कृतिका ने कहा गडेश जानता था कि कृतिका एक प्रशिक्षित योद्धा नहीं है उसके मातरत्व काबोध उसे कारती की सुरक्षा करने के लिए प्रेरित करेगा किन्दू संभवतया वो किसी भी शेर को मार सकने में समर्थ नहीं हो पाएगी दूसरी ओर खड़ा सैनिक काप रहा था वो भी उसकी सहायता करने की स्थिती में नहीं था गणेश ने सिर हिला कर घायल शेरनी को दिखाते हुए बोला जो लंगडाते हुए उसकी ओर आ रही थी वो अधिक समय तक संगर्श नहीं कर पाईगी मैंने उसकी मुखे नसकाड़ दी है इस मध बबर शेर उन्हें सामने की ओर से घेर रहा था और दोनों शेरनीया दोनों और से उन्हें घेर रही थी गणेश जानता था कि बस कुछी समय की बात थी वे उन पर हमला करने के तैयारी कर रहे थे पीछे हट जाएं गणेश फुस फुसाया दीरे दीरे उनके पीछे बरगत के पेड़ के मुखे तने में खोसा बना हुआ था गणेश ने कार्थी को उसमें डाल कर उन शेरों से उसे बचाने की यूजना बना ली थी हम अधिक देर तक जीवित नहीं रह सकेंगे कृतिका ने कहा मैं उन्हें भटकाने का प्रयास करती हूँ आप कार्थी को लेकर भाग जाएं गणेश कृतिका के और नहीं मुड़ा बलकि वो बबबर शेर को लगतार घूर रहा था किन्तु वीरभदर की पतनी के लिए उसका सम्मान और बढ़ गया था वे उसके छोटे भाई के लिए जान देने के लिए तयार थी ये संभव नहीं है गणेश ने कहा कार्थी को लेकर मैं अतनी तेज नहीं दोर सकता कि इनसे बचकल निकल जाओ दीवार भी उची है हमारी सहायता आने वाली है महादेव आ रहे हैं हमें मातर इन शेरों को उस समय तक रोके रखना है क्रितिका और उस सैनिक ने गणेश के कहे के अनुसार काम किया और धीरे धीरे पीछे के और खिसकने लगे कार्थीक उनके पीछे था बबबर शेर और शेरनिया आगे बढ़ते चले आ रहे थे उनका सीधा सपार्ट आक्रमण अब कुछ भिखर सा गया था क्योंकि उनके सामने एक दैत्यकार आदमी रक्त रंजित तलवार लेकर खड़ा हो गया था कुछ ही देर बाद कार्थी को बर्गत के तने में बने खोह में डाल दिया गया था और पेड़ों की जड़ों से उसे इस प्रकार घेर दिया गया था कि वो किसी भी प्रकार से आक्रमण करने के उदेश से बाहर की ऊर न निकल पाय वो सुरोषित था कम से कम तब तक जब टक वहां गडेश खड़ा था उन बिल्लियों ने आक्रमण कर दिया गणेश उस लंगडाती शेरनी को आगे बढ़ता देखकर आश्यर चकित था, कृतिका उस ओर से मैदान संभाले हुए थी, नीचे की ओर जुकर रही है, गणेश चिल लाया, वो कृतिका की सहायता करने के लिए वहां से हट नहीं सकता था, क्योंकि बबबर शेर इस मद्य कार्तिक पर हमला कर सकता था, क्रितिका जी जुकी रहें, वो घायल है, वो हावा में मूचा नहीं उचल सकती, क्रितिका ने अपनी तलवार नीचे कर रखी थी, और उस घायल शेरनी को अपने तकाजाने के प्रतिक्षा कर रही थी, किन्तो उसे तब आश्यर हुआ जब शे पीचे आकरमल करने के लिए दोड़ना ही वाली थी, कि उसने रक्त जमा देने वाली चीक सुनी, दूसरी और वाली शेरनी ने इस भटकाओं का लाब उठाया और काशी के सैनिक के निकट पहुँच गई थी, वो पीड़ा से चिला रहा था, क्योंकि उस शेरनी ने उसके श गड़ेश के सामने स्थिर बना हुआ, उसके भागने के मार्गों को रोके हुए था, उस दूसरी शेरनी ने म्रत सैनी के शरीर को वहीं छोड़ दिया और पुनह अपनी पुरानी स्थिती में आ चुकी थी, गड़ेश ने धीमे से स्वास ली, वो उन पश्यों के जुंड क के शिकार करने के बुद्धिमत्ता की प्रिशंसा की अब इने नहीं रह सका, जुक कर रहें, गड़ेश ने कृतिका से कहा, मैं इस बबबर शेर और शेरनी को इस और से रोकूंगा, आपको मातर उस घायल शेरनी पर ध्यान के इंद्रित करना है, मैं इन तीनों को एक साथ नहीं देख सकता, ये पशो जुंड में शिकार करते हैं, जो भी छण भर के लिए इन से ध्यान हटाएगा, वो मारा जाएगा, कृतिका ने सिर हिलाया और उस घायल शेरनी को देखने लगी, जो मंतर गती से उसकी और बढ़ने लगी थे, अपनी चोट के कारण उसका बहु पढ़ गई थी, अचानक ही उसने कृतिका पर आक्रमन कर दिया, निकट आ शेरनी ने हवा में चलांग लगए, उतनी ही उची चलांग जितना कि उसका घायल गंधा अनुमती देता था, वो चलांग दुरबल थे, कृतिका नीचे जुग गए और उसने अपनी तलवार उच चिकर ले, शेरनी गिरते हुए उसकी तलवार का शिकार हो गई, वो शेरनी कृतिका की उपर आगिरे और शेह अपने प्रान गमा बैटी, गडेश ने अपनी आखों की किनारे से कृतिका को देखा, उस शेरनी ने क्रितिका का कंदे पर अपना प्रहार कर दिया था, और उस इसने अपनी चोटी तलवार निकाल ली और उस बरगत के पेड़े के पास खड़ा रहा वो एक दो धारी तलवार थी जो शत्रु के शरीर में भूग कर कैची की तरह चलती थी ये एक भायाना खतियार था क्योंकि वो बार बार काटता चल गयाता था गणेश रुका रहा वो म जिशा में सासाथ बढ़ने लगे शेरनी ने अचानक ही आकरमन कर दिया गणेश ने अपने बाएं हाथ को घुमाया लेकिन चोटी तलवार से इतनी पहुच नहीं थी कि शेरनी पर प्रहार हो सके इस आकरमन ने उसे बाएं योर देखने पर विवश कर दिया बबबर शेर इसका लाब उठाते हुए गणेश पर आकरमन कर दिया और उसके दाहीने पैर पर शक्तिशाली चोट मारी ठीक उसी जगा जहां पर इच्छावर में गणेश को चोट लगी थी गणेश दर्द से चिल्ला पड़ा और उसने दाहीने हाथ से अपनी तलवार हावा में लहरा क बबर शेर के चहरे पर प्रहार किया बबर शेर पीछे रट गया किन्तों इससे पहले वो गणेश की जांग से मास का टुकड़ा काड़ चुका था गणेश का रकत बह रहा था वो बर्गत के पेड़ पर जुकता हुआ पीछे हटा उसका नंधा सा बाई पीछे से चीक चिल जिसके कारण वो बबबर शेर और उस शेरनी दोनों को एक साथ देख पा रहा था उसने अपने दाहिने हाथ के तलवार को सामने कर रखा था कि बबबर शेर उसके बहुत निकट ना सके बबबर शेर धीमा हो गया और वो शेरनी तेजी से आई गड़ेश ने भी छोटी तलव गिरना नहीं चाहता था क्योंकि तब तक कार्थिक दृष्टी में आ जाता वो पीछे के और गिरा और उस पेड़ से टिक कर बैड़ गया उसने उस खोव को अपनी शरी से ढख लिया उसके भाई तक पहुँचने के लिए उन पशों को उसे मारना होगा रखते के बहुत अ खरी तलवार कैची के तरह कंधे की हड़ियों को काटती चली गई उसने देखा कि बबबर शेर दाई और से बढ़ता हुआ बहुत निकटा चुका था बबबर शेर ने उसे घेर लिया और अपने पंजे से उस पर जपटा मारा तब ही गड़ेश ने अपनी तलवार हवा मे लहरा कर उस पर प्रहार किया बबबर शेर के पंजे ने गणेश का चहरा चीर दिया इससे गणेश की लंबी नाप पर गहरा घाओ हो गया ठीक उसी समय गणेश के प्रहार ने बबबर शेर की बाई आख को भेद डाला वो पशु पीड़ा में चिलाता हुआ पीछे हड़ लेकिन जो कारतिक ने देखा था वो गणेश ने नहीं देखा था वो अपनी लक्री की तलवार से पहुचने का प्रयास कर रहा था लेकिन वो उतनी दूर तक नहीं पहुच सकता था दादा उधर देखो शेरनी ने गणेश के इस धिहान भंग होने का लाब उठाकर उसके निकट पहुचने में सबलता पाली थी उसने आगे के और जपटा मारा और गणेश के सीने को काट खाया गणेश ने अपनी तलवार से उसके चेहरे को घायल किया वो शेरनी भी पीड़ा से छट पटाती हुई पीछे हटी लेकिन जाते जाते उसने गणेश के धड़का मांस बाहर निकाल दिया था नागा का हरदय जो शरीर के पोशड के लिए रक्त प्रवाहित करता था अब विर्थ में घावों से रक्त बाहर की और फेक रहा था गणेश जानता था कि उसका अंतर निकट है वो बहुत देर तक जीवित नहीं रह सकता और उसके बाद उसने दिक बड़े शेरों पर कूट पड़े थे पहले से ही उन दुर्बल पश्वों के लिए कोई असर ना था और वे बहुत ही जल्द अपने प्राण से हाथ दो बैटे आँखों की सामने अंधिरा चाने के बावजूद गड़ेश को ऐसा लग रहा था कि उसने एक बहुत ही शेर का रक्त छित्रा हुआ था नागा मुस्कुराया ये सोचकर वो बहुत प्रसन था कि उसके संसार के सबसे महात्पूर्ड लोगों के लिए उसके पास एक शुब समाचार है आप चिंता ना करे बाबा गड़ेश ने पिता से कहा आपका पुत्र सुरक्षित है वो आखे खोली वो मुश्किल से आहुर्वती को देख पा रहा था उसने अपने च्छत पिछत शरीर पर एक द्रिश्ट डाली तोचा फटकर अलग हो गई थी शरीर के कई हिस्सों से मांस लाटक गया था शरीर पर जगा जगा रखत के ठक के जमें हुए थे हाथ की हड़ी बा अखे खोली कठिनाई से संक्री सी दरार से आयूर्वती को पट्टी बिदलते देख सका वो पुना अनुभाव कर सकता था एक अच्छी बात है ना वो सो अपने जगत में पुना लोट गया हलके से ममता भरा इस पर्श फिर वो हाथ दूर चला गया नेन के गोते लगाते ग आम मातर को सती उस पर जुकी हुई थी उसकी आँखे सूजी हुई थी लाल मा किन्तु सती ने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी संभवतया उसे गडेश की आवाज नहीं सुनाई पड़ी गडेश सती के पीछे खिरकी से बाहर देख सकता था बारिश हो रही थी मानसून मैं कित गहरी दृष्टी से देख रहा था वो वेक्ति उसे जानने का प्रयास कर रहा था नींद ने गडेश को एक बार फिर अपने आचल में समेट लिया उसकी बाहा पर एक गर्म स्पर्श कोई उसके शरीर पर लेप लगा रहा था नागा ने अपनी आँखे धीमे से खोली और वो शरीर पर लेप लगाते उस हाथ को देखकर आश्चरे चकीत रहा गया वो हाथ जो इतनी कोमलता से उस पर लेप लगा रहा था वो किसी इस्त्री का नहीं बलकि किसी शक्तिशाली पुरुश का था उसने उस दयावान वैदे को देखने के लिए अपनी आँखे धीरे से गुमाई उसका धर सबल और मांसल था किन्तो उसका गाला वो बिलकुल ही भीन था उससे दिव्य नीला प्रकाश प्रसफुटित हो रहा था गड़ेश भोचक का रहे गया उसके मुह से एक निश्वास निकल गई और शदी लगाने वाले हाथ रुग गए गड़ेश महसूस कर सकता था कि एक जोड़ी आँखे उसे घूर रही थी और उसके बाद नीलकंट उटे और उसक्ष से बाहार निकल गए गड़ेश नी अपने आँखी पुनहा मूंद ली अंदता गड़ेश एक लंबे अंतराल के बाद पुनहा जागा इस बार उसे फिर से निद्रा का सती को जगाने के लिए इतना बहुत था वो ततकाल ही उसक्ष में एक छोर पर लगी अपनी शरिया से उठे और गड़ेश के पास पहुंची उसने एक कुरसी खेंचले और गड़ेश के पास बैट गई तुम कैसे वो पुत्र गड़ेश धीरे से मुस्कुराया उसने अपन काले से स्वस्थ होकर शीगरी चली गई थी मातर दो सपताह में ही कितने समय से तुम यहां कितने समय से हो गड़ेश ने उत्तर में अपना सेर हिलाया साथ दिन चेतना वस्था से कभी अंदर कभी बाहर बारिश मानसून लगभग समाप्त हो चुका है नमी ने जटिलता से जा सकोगे गड़ेश मुस्कुराया और पुरा नींद की गोद में चला गया गड़ेश को अचाना की जगाया गया आयुर्वती उसे घूर कर देख रही दिये मैं कितनी देर से सो रहा हूं पिछली बार से कुछ गंटे मैंने तुमारी माता को घर भेज दिया है उन्हें आराम किया शकता है गड़ेश ने सहमती में सिरह लाया आयुर्वती ने तयार किये हो अलेप अपने हाथ में लिया अपना मूझ खोलो गड़ेश ने उस लेप की खराब गंध पर नाग बहुँ सिकोड़ा ये क्या है आयुर्वती जी ये पीड़ा को हर लेगा लेकिन से भर गया था हड्डियों पर मांस की नहीं पढ़ते आने लगी थी कुछ दिनों में तोचा साफ हो जाएगी संयत स्वर में आयुर्वती ने कहा मैं एक युद्धा हूं गणेश मुस्कुराया हमारे शरीर पर साफ तोचा की तुलना में घावों के निशान अधिक स्वागत और नेम की पत्तियों की पत्ती से उस तत्काल ही बांदिया आयुर्वती इस फूर्तिवान प्रभावशाली और दृणता से कारे करती थी और उनके इन गुड़ों से गणीश प्रभावित था लोकाधीश ने अपनी शक्ति को इकत्र करते हुए एक गहरी स्वास भरी मैंन ने मुझे उनसे दोगुना गती से ठीक कर दिया होता उन्होंने मुझे कहा था कि आप विश्व की जब से अच्छी वैद हैं आयुर्वती ने अपनी भौहें उपर की तुमारी जिहवा में जादू है वो किसी को भी मुस्कुराने पर विवश कर सकती है बिलकुल नहीं है गडेश मौन साधे रहा मैं ब्रहस्पती का बहुत सम्मान करती थी विना केवल एक अच्छे व्यक्ति थे बलकि वे ज्यान के स्रोध भी थे समय से पहले जब उनकी मृत्य हुई तो पूरा विश्व इससे पीडित हुआ है गडेश ने कोई प्रतिक्रिया नहीं द दूसरे दिन गडेश उठा तो उसने अपनी मा और मौसी को उस कक्षे में फुस फुस आते हुए देखा मा मौसी गडेश फुस पुस आया दोनों ही बहने उसकी और मुड़कर मुस्कुराई क्या तुम्हें खाने या पीने के लिए कुछ चाहिए सती ने पूछा हा मा किन बैड़ गई मैं तुम्हारे लिए पराठे लेकर आई हूँ सती ने गजदंत का एक छोटा सबकसा खोलते हुए कहा जो अपने साथ लेकर आई हुई थी गडेश का चहरा खिल उठा उसकी मा के हाथ के बने हुए भरवा पराठे उसे बहुत पसंद थे लेकिन उसकी मुस्क अपके महर में लौट आये हैं मा सती ने औशदियों की अलमारी के पास से गणेश को देखा अब तुम इन सब चीजों के बारे में चिंता मत करो उन्होंने आपसे बोलना शुरू किया या नहीं तुम्हें इसके बारे में चिंता करने के आशकता नहीं है सती ने गडेश की कि वे आज के बाद यहां आएंगे गडेश दुखी मन से मुस्कुराया और अपने होट काटने लगा सती ने उसकी सिर पर थपकी दी सही समय आने पर सब कुछ ठीग हो जाएगा काश में मंदार परवत पर होने वाली घटना का वारणन कर पाता कि वहां क्या हुआ था काश विखती थे जब उनकी मृत्यू हुई तो जगत ने कुछ खो दिया यहां तक कि मैं भी पूरी तरह से समझ नहीं पाई हूँ और शिव उनको अपने भाई के समान प्रेम करते थे हम उनसे इसे समझने की आशा भी कैसे कर सकते हैं गडेश ने सती को दुख भरी आखों से द दूसरे दिन आयुरुवती के अनुमती से अथितिग्व के भव महल के उद्यान में थोड़ी देर टहलने के रिए गणेश अयूराले के कख्ष से बाहर निकला आया काली के कंधे पर सहारा लेकर गणेश धीरे धीरे टहल रहा था उसके दूसरे हाथ में एक डंडा था जि बहुत ही कठीन अभ्यास कर रहा है काली मुस्कुराई वो जानते थी कि गणेश को एक योद्धा को अभ्यास करते देखना बहुत ही भाता था चलो चलें नागारानी ने गणेश की सहायता करके उसे उद्यान के मद्य भाग में पहुचा दिया इस बीच गणेश उस अभ् काली ने उस पर अपनी मद्बूत पकड़ बना ली चिंता मत करो वो संकट में नहीं है कुछ दूरी पर कार्तिक प्रवतेश्वर के साथ एक भयंकर दंद्यूद में भिड़ा हुआ था वो तीन वर्ष का बालग जो भले ही साथ वर्ष का दिखता था विशालकाय प्रवते में कर रहा था वो नेचे जुका था कि प्रवतेश्वर को अपनी तलवार के साथ जुकने पर विवश होना पड़े वो एक ऐसी कुषल रणी थी जो अत्यधिक दक्ष तलवार धारी की समच से भी परे थी कोई भी व्यक्ति बौने से संघर्ष करने में प्रसिक्षित नही का था जो मेलुहा के सेनापती के निशले धर पर लग सकते थी गणेश विसमे से मूँ बाय खड़ा था जबसे तुम घायल हुए हो वो प्रतिदिन अभ्यास कर रहा है काली ने कहा गणेश इस बात पर भी आश्यरे चकित था कि कार्तिक ऐसी कला का प्रतशन कर रहा था जो सुना रुकें वो अपनी माता को देखने के लिए मुड़ा जो कोने में एक मूचे स्थान पर खड़ी हुई थी आपको बाधा पहुचाने के लिए शमा करें पित्र तुल्य सती ने परवतेश्वर से कहा कि दुस्संभवतेया कार्तिक अपने दादा से मिलने का उच्छु परवतेश्वर ने गणेश की ओर देखा मेलूहा की सेनपती ने सती के बड़े पुत्र को सिकार नहीं किया था उसने अपना सिर्थ तक नहीं हिलाया और के वर पीछे हड़ गया कार्तिक गणेश को अपनी ओर धीरे-धीरे आता देख मुस्कुराया कार्तिक में आया इस प उस आलिंगन से गणेश के घाव पीड़ा देने लगे, किन्तु न तो उसने सिसकारी भरी और नहीं पीछे हटा, बालक पीछे हटा, आप अब कभी भी युद्ध केले नहीं करेंगे दादा, कभी नहीं, गणेश मुस्कुराया और उसने अपने नन्य भाई को एक बार फिर काली चुप थे, उसने परवतेश्वर को देखने के लिए दरिश्टी घुमाई जो दौर की ओर थे, परवतेश्वर ने अपनी मुठी को चाती पर मरा और नीचे की ओर जुका, उसने मेलूहा के सैनिक नमस्ते को बूरा किया, गणेश उस दिशा में मुडा जिधर परवत किये हुए था, उसने जुक कर निलकंड के समान में नमस्ते किया, जब वो सीधा हुआ तो शिव वहां नहीं थे, वो इतना बुरा विक्ती भी नहीं हो सकता शिव, वीरभदर ने गांजा के धुएं को अंदर लेते हुए कहा, शिव ने भावहीन मुख से देखा, नंदी वीरभदर को अकस्मिक भाय से देखा, किन्तु वीरभदर हट करता रहा, हमें उसके बारे में कुछ भी नहीं पता हैं शिव, मैंने परशुराम से बात की है, वो गड़ेश ही था जिसने उससे अन्याय के विरुद युद करने में हर प्रकार से साहयता की थी, ऐसा हुआ थ थी कि उससे जो संबह हो पाएगा, वो उसकी सहायता में करेगा, शिव ने बिना कुछ कहे, वीरभदर से चिलम लिया और गहरा कश लिया, आप जानते हैं कि करतिका ने क्या कहा, कारतिक की रक्षा करते हुए अपने प्राणों की लगभग बली देकर गड़ेश ने इस तर कि वो गड़ेश ही था, जिसने उस नावा औशदी की व्यवास्था की थी, जिसने जन्मे के समय कार्तिक की जान बचाई, शिव ने उसकी राश्चर से देखा, उसने अपनी आखे संकुचित की, वो एक विजित रादमी है, मुझे नहीं पता कि मैं उसे क्या समझू, उसन के बाद मैं बस उसका सिर कार्ट देना चाहता हूँ, विर्भदर ने शिव को अपरसनता से देखा, निलखंठे ने अपना सिर हिलाया, किन्तु मैं एक ऐसे विक्ति को जानता हूँ, जिन से मैं निश्चित रुप से उत्तर पाना चाहता हूँ, विर्भदर ने अपने मित नहीं था वो एक कानून है एक नागा शिशू मेलूहा में नहीं रह सकता तो फिर क्या ऐसा नहीं है कि नागा की मा को भी समाट चोड़ना पड़ता है और क्या किसी मा को उसके बच्चे के बारे में सच नहीं बताना चाहिए शिव ने पूछा विदियों का विशिश जीवन चुपा कर रखा उन्होंने उसकी जुड़ा बहन के सच को भी चुपा कर रखा मैं सदेव ही सोचता था कि उन्होंने जिस तरह कारतिक के जन्म के समय उसके शरीर का परक्षन किया था वो बहुत विचित्र था अब उसका आर्थ मुझे समझ में आ रहा है जिस प्रक कि चंदरधोज की मृत्यू प्राकृतिक नहीं थी उनका पहला पती हाँ यह मान लेना बहुत ही सरल है कि वे उस दिन डूब मरें जिस दिन गणेश का जन्म हुआ प्रभू नंदी ने हैरानी से कहा किन्तु यह सच नहीं हो सकता यह तो एक अपराद है कोई भी सूर्वेंशी साशक इतना नीचे नहीं गिर सकता मुझे पक्के तोर पर तो नहीं पता नंदी शिव ने कहा मुझे ऐसी अनुभूत ही हो रही है बस याद रखो कि कोई भी अच्छा या बुरा नहीं है वे या तो शक्तिशाली होते हैं या फिर दुर्बल शक्तिशाली विक्ति अपनी नयतिकताओं पर टिके रहते हैं चाहे कितनी ही परिक्षा हो या संकट आए दुर्बल व्यक्ति अधिकतर समय इस बात का अनुभाव भी नहीं करते कि वे कितना नीचे गिर चुके हैं रंदी चुप रहा विर्भदर ने शिव की और देखा यदि आप जो सोच रहे हैं वो मित्रों के साथ शेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अलविदा नमस्कार आप सभी का मोटिवेशन टू रीड में स्वागत है आज हम जिस पुस्तक का सास्वर पठन करने वाले हैं वो शिव रचनत्रई की दूसरी पुस्तक नागाओं का रहस्य है जिसके रचनाकार हैं अमीश त्रिपाथी और अनुवादक हैं विश्वजीत सपन 21 कहानी मैका का रहस्या इस बात को तीन महीने हो चुके थे जब गणेश ने कारतिक की रक्षा की यद्देपी वो अभी भी लगडा कर चल रहा था फिर भी वो जानता था कि पंचवर्टी लोटने का समय आ गया है लगभग एक महीने से वो पूर्टया सचेत था जब वो सोकर उड़ता तो उसे अपनी मा की पीड़ा यादा थी शिव एवं सती के मध्य आई ये दरार उसके लिए अस्य है थी जहां तक उसका अपना प्रश्ण था केवल एक ही मार्ग शेश था कि वो चला जाए कल हमें निकल जाना चाहिए मौसी गणेश ने कहा तुमने अपनी मा को बता दिया है काली ने पूछा मैं उनके लिए एक पत्र लिखकर रख दूँगा काली ने अपनी आखे संकुचित की वो मुझे जाने नहीं देंगी चाहे वो कितना भी आवश्चक क्यों न हो काली ने एक गहरी स्वाज भरी तो इस प्रकर तुम उसे ऐसे ही भूल जाओगे गणेश दुखी होकर मुस्कुराया मुझे पिछले कुछ महीनों में उनका इतना लाण मिल चुका है कि वो मेरे लिए जीवन भर के लिए परियाप्त होगा मैं अपनी यादों पर जीवित रह सकता हूँ किन्तो वो निलकंट के बिना नहीं रह सकती चिंतिच शिव अतित्रिगव का स्वागत करने के लिए उठ खड़ा हुआ इससे पूर्व काशी नरेश ने ब्रंगाओं की बस्ती में कभी भी कदम नहीं रखा था वे सदैव ही निलकंट के लिए उस बस्ती के बाहर प्रतिक्षा करते थे क्या बात है महराज प्रभू मैंने अभी अभी ये संदेश प्राप्त किया है कि समराड दक्ष काशी पधारने वाले है शिव ने तियोरी चड़ाई ऐसी क्या वात हुई मैं नहीं समझ पा रहा यदि आपने आज संदेश पाया है तो मुझे पक्का विश्वास है कि समराड दो या तीन महीने से पहले यहां नहीं बहुत सकते नहीं प्रभू वे आज ही पहुच रहे हैं कुछी घंटों में मैंने उनके अग्रणी दल से ये संदेश प्राप्त किया है शिव ने अपनी भवों को उपर चड़ाया वो इतना आश्यर चकित हुआ कि उसके पास अभिवेक्ति करने के लिए शब्द नहीं बचे थे प्रभू अथितिग्व ने कहा मैं आप से ये कहने की प्रात्ना करना चाहता हूँ कि आप शेरासन कक्ष में पढ़ार कर अपने उचित इस्थान को ग्रहन करें ताकि हम समराड के आने पर उनका स्वागत कर सकें मैं आऊंगा शिव ने कहा किन्तु कृपया सुनिश्चित करें कि वहां केवल आप ही हो मैं आपके किसी और सभासत के साथ उनका स्वागत नहीं करना चाहता ये आप आरंपरिक था अथितिग्व ने तेउरी चड़ाई किन्तु वे शिव की आसाधरान मांग पर प्रश्ण नहीं उठा सके वे उस आदेश का पालन करने के लिए वहां से निकल पड़े वे उनके बारे में अगर कुछ जानता हूँ तो वे यह है कि यदि उन्हें पता होता कि काली और गणिश यहां है तो वे यहां नहीं आते वे यहां शीग्रता में आये हैं बिना किसी सिष्टचार संबंधी बातों का ध्यान रखे हुए ये कार ये एक पिता का है, किसी समराट का नहीं, वे संभवतेया सती और कार्तिक से मिलने को आतूर है आप क्या करना चाहते हैं, इसे जाने देंगे या सच को जान कर रहेंगे मैं उसे यूही नहीं जाने दूँगा, यद्दे पी उसकी बात पर विश्वास करना अब मेरे लिए कठेन है, मैं सच जाना चाहता हूँ वेर्भदर ने सहमती में सिरह लाया, मैं सती के लिए ये आशा करता हूँ शिव ने कहा, कि मेरा संधे है गलत सिद्ध हो, काश वे कुछ ना जानते हो, और जो भी हुआ है, वो मैका के प्रशासकों ने कानून का पालन करते हुए किया था किन्तु आपको डर है कि आप सही है, वेर्भदर ने कहा हाँ, और उस दिन वास्तों में क्या हुआ था, उसके बारे में जानने के लिए आप अब क्या करना चाहेंगे उनका सामना करवाना होगा, आचाना कि उनसे पूछना होगा, ऐसा करने के लिए ये उची तौसर है वीर्भदर ने तियोरी चड़ा ली मैं काली और गड़ेश को अचाना कि उनके सामने उपस्तित करवाने वाला हूँ, शिव ने कहा उनका चेहरा स्वयम ही सब कुछ बता देगा महराज यहां क्या कर रहे है, परवतेश्वर ने पूछा किसी ने भी उनके यहां आग्मन के बारे में मुझे इससे पहले नहीं बताया काशी ऐसा कैसे कर सकता है, यह शिश्टाचार का उलंगन है कोई भी इस बात को नहीं जानता था सेना पती, नंदी ने कहा यहां तक ही राजा अथितिकों को ये समाचार अभी अभी ही प्राप्त हुआ है मिलुहा ने इससे पहले कोई संदेश नहीं बीजा था परवतेश्वर हक्का बक्का रहे गया, मिलुहा की कूटनीती की प्रक्रिया में ऐसी गल्ती उसने आज तक कभी नहीं सुनी थी मैं नहीं बता सकता प्रभू, नंदी ने कहा, मैं मात्र उनके आदेश का पालन कर रहा हूँ, परवतेश्वर ने सिरह लाया, ठीक है, हम लोग यहीं रुकेंगे, जब तक कि प्रभू हमें नहीं बुलाते शिव को काली से मिलने के अनेक कारण हो सकते हैं, किन्तु गणेश से क्यों, क्या हो रहा है, सती ने अपनी तियोरी चड़ा कर पूछा, वीर भद्र पूरी तरह से भ्रहमित हो गया था, काली के कख्ष में न केवल गणेश उपस्तित था, बलकि सती भी वहीं थी, दक्ष के काशी में उपस्तित होने की स्तिती में उसे काली और गणेश को सीराशन कक्ष में शीगरते शीगर उपस्तित करा ना था, इससे पहले कि दक्ष अपनी नागा पुत्री और नागा नाती की उपस्तिती के बारे में जानकारी प्राप्त कर ले, समय महात्पूर्ट था, यद उन्हें कुछ दिखाना जाते हैं भद्र सती ने कहा मेरे पती आपके सबसे अच्छे मित्र हैं आप मेरी सबसे अच्छी मित्र के पती हैं मैं आपको जानती हूं मैं जानती हूं कि आप इससे अधिक जानते हैं मैं अपने पुत्र को तब तक नहीं जाने दोंगी जब तक कि आप मुझे सही कारा नहीं बताते वीर भदर ने सती की इस हट पर अपना सिर हिलाया उनकी आस्थाई दूरी के बावजूद वो देख सकता था कि किस वश्तुने शिव को सती के और खीचा था देवी आपके पिता यहां है सती आश्यर चकिती अंश्ता अपने पिता की कोशित उपस्थिती के कारण और उससे भी अदिक शिव द्वारा काली और गणेश को दक्ष से मिलाने के लिए बुलावा भीजने के कारण शिव के दिल में कहीं न कहीं यह भाव अवश्य है कि मेरी बहन और मेरे पुत्र के साथ अन्याय हुआ है क्या तुम जाना चाहती ह सती ने काली से पूछा नागा रानी ने अपनी आँखे संगोचित की उसका हाथ उसकी तलवार के मौट पर था हाँ जंगली अश्व भी मुझे जाने से नहीं रोक सकते सती अपने पुत्र के और मुड़ी वो इस प्रकार का टकराओ नहीं चाहता था वो नहीं चाहता था क कि सचुजागर हो जो उसकी मा को और अधिक चोड़ पहुचाने वाला हो उसने अपना सिरह लाया वो नहीं जाना चाहता था काली ने आश्चर से कहा क्यों तुम किस बात से डर रहे हो मैं यह नहीं चाहता मौसी गणेश ने उत्तर दिया किन्तु मैं चाहती हूं सती ने कह तुमारी उपस्थिशी 90 वर्ष्थों से मुझसे छुपा कर रखी गई थी किन्तु वे नियम थे मा गडेश ने कहा नहीं नियम ये है कि एक नागा बालक मेलुहा में नहीं रह सकता किसी मा से सच छुपाना नियम का हिसा नहीं है यदि मैं जानती तो मैं भी मेलुहा को छो क्यों कहा अपने नाम की रक्षा के लिए ताकि कोई उन्हें नागाओं के जनक के रूप में दोशी न वता सके ताकि वे शासक बने रहें मा इस प्रकार हमारे हाथ कुछ नहीं आएगा गणेश ने कहा काली हसने लगी गणेश तिल मिलाते हुए उनकी और मुड़ा जब तु मैंने तुम से यही कहा था काली ने कहा और तुमने क्या कहा था तुम उत्तर चाहते थे तुम ये जानना चाहते थे कि तुम्हारी मा के साथ तुम्हारा क्या संबंद था और जब तक तुम्हें इसका उत्तर नहीं मिल जाता तुम्हें शांती नहीं मिलेगी तभी तुम्ह तुम्हारी मा अपने पिता से वैसी ही आशा क्यों नहीं कर सकती। किन्तो ये पूर्टा नहीं है मौसी। गणेश ने कहा। ये मात्र टकराओ और पीड़ा है। पूर्टा मात्र पूर्टा ही है मेरे बच्चे। काली ने कहा। पूर्टा कभी प्रसनता देती है और कभी पीड़ा। तुम्हारी मा को ऐसा करने का अधिकार है। ये कहते हुए काली सती क्योर मुड़ी। क्या तुम निश्चित हो कि तुम ये करना चाहती हो दीदी। मुझे उत्तर चाहिए। सती ने कहा। वीर भदर ने थूक निगल लिया। देवी शिव ने केवल रानी काली और गणेश के लिए ही कहा है। आप के लिए नहीं। मैं भी चल रही हूँ भदर। सती ने कहा। और आप भी इस बात को अच्छी थरा जानते हैं कि मुझे अवश्य जाना चाहिए। वीर भदर ने नीचे की ओर देखा। सती का कहना उचित था। उन्हें वहां रहने का अधिकार था। मा, गणेश फुसुस आया। गणेश में जा रही हूँ। सती ने द्रहता से कहा। महराज आपको यहां अचानक देखना बहुत ही सुखत आश्चर रहे है। अधितिग्व ने भारत के समराट के सम्मान में जुकते हुए कहा। दक्ष ने सिरह लाया। जैसे ही विराज सभा के उपकक्ष में प्रविष्ट हुए। यह मेरा सामराज है अधितिग्व। मेरे विचार से कभी-कभी मुझे भी लोगों को हैरान करने का अफसर मिलना चाहिए। आतितिग्व मुस्कुराएं। दक्ष के साथ उनके पत्नी वीरिनी भी थी। उनके पीछे प्रसिद्ध अरिष्टने में योध्धा माया श्रेनिक और विद्युनमाली ततपरता से चले आ रहे थे। स्वधीप से परवतेश्वर की अनुपस्तिती के कारण माया श्रेनी को आस्थाई तोर पर मेलुहा का सेनपती पदस्त कर दिया गया था। काशी में आपका स्वागत है माहराज। अथितिग्व और वीरिनी भी बैठ गये। अथितिग्व की और मुढ कर दक्ष ने कहा। ऐसे शोरगुल वाले नगर में ऐसा प्रतीत होता है कि आपकी राजसभा बहुत ही शान्त रहती है। अथितिग्व मुस्कुराया। नहीं माहराज ये तो बस मुझे बीच में ही टोकने के लिए छमा करें माहराज। दक्ष के और मुढने से पहले शिव ने अथितिग्व से कहा। मैंने सोचा कि अपने बच्चों के साथ आपके भेट यदी नीजी हो तो अच्छा रहेगा। वीडिनी ततकाल ही बोल पड़ी। वे कहां है प्रभुनीलकंट। ठीक उसी समय वीरभदर ने प्रवेश किया। सती उसके पीछे थी। मेरी बच्ची शिव की और से किये गए अपमान को भूलते हुए मुस्कुराते हुए दक्ष ने कहा। तुम मेरे नादी को अपने साथ क्यों नहीं लाईं। मैं लाईं हूँ। सती ने कहा। गड़ेश ने कक्ष में प्रवेश किया। उसके पीछे काली थी। शिव दक्ष के मुक को लगतार घूर रहा था। मिलुहा के समराट के आँखे पहचान की मुद्रा में अचानक ही बड़ी हो गए। उनके जबड़े हैरानी में खुल गए। वे जानते हैं। उसके बाद दक्ष ने बड़ी मुश्किल से स्वयम को संभाला। वे वहबीत हैं वे कि छुपा रहे हैं। शिव ने वीरिनी के भावों को भी देखा। उनके मुख पर अत्यंत दुख था। उनकी भावें जुड़ी हुई थी। किन्तु उनके होड़ थोड़े तेड़े हुँ मुस्कुराने की कगार पर थे। उनकी आखे नम थी। वे भी जानती हैं और उनसे प्रेम करती हैं। दक्ष अथितिग्विकी और मुड़ा और उस पर क्रोद से बिगड़ पड़ा। आपने आतंकियों के साथ मित्रता करने की हिम्मत कैसे की काशिनरेश। वे आतंकी नहीं हैं। सती ने कहा। आतंकी निर्दोश की हत्या करते हैं। काली और गणेश ने ऐसा कभी नहीं किया। कि अब सती काशिनरेश के लिए बोलने लगी हैं। आप उनसे बात मत करें पिता जी सती ने कहा मुझसे बात करें किसलिए दक्ष ने काली और गणीश के और संकेत करते हुए कहा तुम्हें उनसे क्या लेना देना है सब कुछ उनका स्थान मेरे साथ है उन्हें सदैव से ही मेरे साथ होना चाहिए था क्या अधम नागाओं का त रक्ष उठ खड़ा हुआ और सती की निकट आ गया बहन पुत्र ये क्या बकवास है ये दुष्ट जो कहते हैं उन बकवासों पर विश्वास मत करो निसंदेवे मुझसे घ्राना करते हैं वे मुझे बदनाम करने के लिए कुछ भी कह सकते हैं मैं उनका सबसे बड़ा हूँ उन्हें नश्ट करने के लिए सौगंध लिए हुए हूँ काली ने अपनी तलवार पकड़ ली मैं अभी इसी वक्त तुम्हें अगनी परिक्षा के चुनौती देने की इच्छा रखती हूँ है घ्रानास पदबक्रे तुम्हें कुछ भी शर्म है या नहीं दक्ष का आया एक पिता और पुत्री के मद्ध संबंद बिगाड़ने के बजाए जाकर अपने पिछले जन्म के कर्मों का पच्छा ताप करो तुमने इसे मेरे बारे में क्या क्या जूटी बाते कहीं है उन्होंने मुझे एक शब्द भी नहीं बताया है पिता जी सती ने कहा भी नागा को अस्तित्व नहीं रहा था सती का चहरा उतर गया वो पहली बार देख रही थी कि उनके पिता कितना नीचे गिर सकते थे वीरिनी दक्ष को घूर रही थी उसकी आँखों में क्रोध साफ जहलक रहा था ये पूर वजन्म के संबंद में नहीं है पिता जी सती न पशुआ पर विवप्रत पशू नहीं है मेरा परिवार है तुम इन लोगों को अपने परिवार वनाना चाहती हो जिन्हों ने उस पना से भूर लाया है गड गहरी स्वास ली उसने च्छत की ओर देखा जैसे स्वयम पर नियंत्रण करने के लिए संघर्ष कर रहा हो उसके बाद सती की ओर देखा तुम समझती क्यों नहीं हो तुम्हारे अच्छे के लिए ही मैंने तुमसे जूट कहा था क्या तुम जानती हो कि यदि तुम्हें एक न सबसे अधिक प्रेम किया है मैं तुम्हें पंच्वटी में दुख जहनले के लिए कभी नहीं छोड़ता विकल्प चुनने का आउसर आपका नहीं था पूरी तरह से कुरुद दक्ष शिव की और मुड़ा आप ही इसे कुछ समझाए प्रभु निलकंट शिव के आँखे सं प्रभु इन्हों ने ये भी किया है सती का सिर्चक्रा रहा था वो इस तब्द थी काली और गणेश को बिलकुल आश्चरे नहीं हुआ दक्ष ने ततकाल है अपना नेंत्रान पालिया उसने अपनी उंगले शिव के और उठाई उसका शरीर काप रहा था ये सब आपका किय यदहरा है तो यह आपका बुना हुआ जाल है शिव शांत बना रहा आपने मेरी पुत्री को मेरे विरुद्ध कर दिया दक्ष चिलाया महर्शी भ्रगु ने सच ही कहा था दुष्ट वासुदेव आपको नियंत्रित करते हैं शिव दक्ष को एक टक ऐसे देख रहा था जै मैंने आपको शक्ति प्रदान की मैंने यhtě किया ताकि आप चंद्रवंशीयों को मिलुआ के नियंत्रर में लाने में सफल होंगे ताकि भारत में शांति की स्थापना कर पाऊंगा और आपने मेरी ही दिव शक्ति को मेरे विरुद्ध उप्याप करने का दुस्द्मास किया शिव अभी निश्क्रिय बना रहा ताकि दक्ष और विश्व उबल सके मैंने आपको बनाया और मैं आपको नश्ट भी कर सकता हूँ दक्ष ने अपनी कटार निकाली और सामने की और उचला नंदी शिव के सामने उचल कर खड़ा हो गया दक्ष का प्रहार नंदी की ढाल पर लगकर बेकार चला गया उधर नंदी ने अपनी तलवार मात्र इसलिए नहीं निकाली क्योंकि उसका मेलूह का सैनिक परसिक्षन अपने समराड पर तलवार निकालने से मना करता था हाला कि काली और गड़ेश के लिए ऐसा कुछ बंदन नहीं था उन्होंने रतकाली अपनी तलवार दक्ष पर तान दी विद्यून माली ने जैसे ही अपनी तलवार निकाली तो गड़ेश अपनी तलवार निकालकर शिव के सामने आ गया उधर माया श्रेनिक हैरानी से बेना कुछ किये खड़ा रह गया वो एक निष्ठावान मेलुहा वासी था जो अपनी जान देकर भी मेलुहा के राजा की रक्षा करता किन्तु वो हत्प्रव था वो हर्दय की गहराई से शिव का भगत था वो अपनी तलवार निलकंट के विरुद्ध कैसे निकाल सकता था शान्त हो जाएं शिव ने अपना हाथ उठा कर कहा विद्यून माली ने अभी तक अपनी तलवार युद्ध के मुद्रा में निकाल रखे थी दक्ष का चाकू नंदी की ढाल से टकरा कर नीचे गिर चुका था शिव ने एक बर पुना कहा नंदी गणेश काली पीछे हट जाओ अभी जैसे ही शिव के युद्धाओं ने अपनी तलवार नीचे कर ली तो विद्यून माली ने भी अपनी तलवार म्यान में रख ली महराज शिव ने दक्ष को संबोधित किया दक्ष के आखे आसूँ से भीगी हुई सती पर्टिकी हुई थी जिसने अपनी तलवार दक्ष के गले से कुछ इंच की दूरी पर ही साधी हुई थी उसके मुख पर स्पष्ट जलक रहा था कि उसके साथ धोखा हुआ सती एक मात्र ऐसी थी जिसे दक्ष ने सचमुच ही अपने प्राणों से अधिक प्रेम किया था सती शिव फुस फुसाया करपया नीचे कर लो वे इस योगी नहीं है सती की तलवार और निकट चली गई शिव धीमे से आगे बढ़ा सती सती के हाथ काप रहे थे उसका क्रोध उसे उनमादित कर रहा था शिव ने उसके कंधे को धीमे से सपर्ष किया सती नीचे रख दो शिव के इस पर्ष ने सती को संकट से बापस खीच लिया उसने अपनी तलवार को थोड़ा नीचे कर दिया उसकी आँखे संकुजित थी उसकी स्वास भारी थी उसका शरीर तना हुआ था दक्ष लगतार सती को घूर रहा था मुझे शर्म आती है कि आपका रख्त मेरी धमनियों में बहता है सती ने कहा दक्ष के आँखों से आसू बह निकले निकल जाए सती ने दाथ पीषते हुए कहा दक्ष जडवत रहा चले जाए यहां से सती चीख पड़ी सती के उस तीखे स्वर से वीरिनी को जटका सा लगा उसके मुख पर पीड़ा और क्रोध का मिला जुला भाव उभरा वो दक्ष के निकड़ गई चलिए दक्ष को जैसे लगवा मार गया हो वो इस प्रकार की अनायाद घटना पर पूरी तरह से हैरान था चलिए भी वीरिनी ने अपने पती की बाहा को पकड़ कर खीचते हुए और उंचे स्वर में कहा माया श्रेनिक विद्युन माली चलो चले भारत की रानी अपने पती को लगभा खीच कर उस कक्ष के बाहर ले गई सती पूरी तरह से तूटकर बिखर चुकी थी उसने अपनी तलवार गिरा दी आसूओं का वेक थम नहीं रहा था गणेश उसकी ओर दोड़ा किन्तु उसके गिरने से पहले शिव ने उसे थाम लिया था सती बिलक-बिलक कर रो रही थी तब शिव ने उसे अपनी बाहों में उठा लिया अध्याए बाईस एक सिक्का दो पहलू तो फिर तुम क्या सोच रहे हो काली ने पूछा गणेश और काली नागारानी के आवास में थे उस नाटा के बाद शिव सती को उठाकर अथितिक्व के महल के अपने आवास में चला गया था डक्ष वीरिनी और उनके अनुगामी दल ततकाल ही मेलोहा की राजधानी देवगिरी के लिए रवाना हो चुगे थे ये आप प्रत्याशित था चिंता मगन गड़ेश ने हलकी मुसकान के साथ कहा काली ने अपनी आँखे उपर की कभी कभी तुम्हारा आत्मसयम चिड़ पैदा करने वाला होता है गड़ेश मुसकुराया वो वास्तों में एक चौड़ी मुसकान थी जो उसके एक कान से दूसरी कान तक फैली हुई थी उसका बाहर निकला हुआ दात और बाहर निकलाया तुम्हारा यही चहरा मैं एकसर देखना चाहती हूँ काली ने कहा वास्तों में तुम इसमें बहुत प्यारे लगते हो गड़ेश पुना गंबीर हो गया उसने भोजपत्र का एक चिठ्था उठाया पंचवटी से एक संदेश था यह नहीं होता तो मैं हस रहा होता मौसी अब कहा काली ने तेवरी चड़ा कर पूछा यह सफलता है फिर से हाँ फिर से लेकिन मैंने तो सोचा था हमने गलत सोचा था मौसी काली ने बुरा भला कहा गडेश ने अपनी मौसी को घूर कर देखा वो उनकी जुझलाहट को मैसूस कर सकता था अंतिम समाधान बहुत निकर था यह सफलता उनकी विज़य को पूर्ण कर देती कि दो अब इसकी पूरी संभावना थी कि उन्होंने अब तक जो कुछ भी किया था वो नश्ट हो जाएगा क्या हम फिर से प्रेतन करें काली ने पूछा मेरे विज़ार से हमें अंत्रता सच को स्विकार करना ही होगा मौसी यह मार्ग कहीं नहीं जाता हमारे पास कोई विकल्प नहीं है समय आ गया है कि हम रहस्य को उजागर कर दें हाँ काली ने कहा नीलकंट को ये जानना चाहिए नीलकंट? गडेश ने आश्चर इसे पूछा इतने कम मंत्राल में कितना कुछ बदल गया था काली ने अपनी भोहों को उचा किया आपने उनका नाम नहीं लिया आपने नीलकंट कहा आप भी उस पौराणी गाथां में विश्वास करती है काली मुस्कुराई मैं पौराणी गाथां में विश्वास नहीं करती ना कभी मैंने विश्वास किया और ना कभी करूँगी लेकिन मैं उनमें विश्वास करती हूँ मेरा जीवन कितना भिन होता यदि भाग इने मुझे शिव जैसा जीवन साथी प्रदान किया होता संभव है कि दीदी की तरह मेरे जीवन का भी सारा विष्ट निकल गया होता संभव है कि मैं भी सुख और शांती प्राप्त कर पाती हमें उन्हें रहस्त दिखाना होगा काली की सोच के बीच में अनाधिकार प्रवेश करते हुए गणेश ने कहा दिखाना होगा मुझे नहीं लगता कि ऐसा यहां संभव है है ना उन्हें स्वयम ही चल कर देखना चाहिए तुम उन्हें पंचवटी ले जाना चाहते हो क्यों नहीं गणेश ने पूछा क्या आप उन पर विश्वास करती हूं मैं उन पर आँख मूंद कर विश्वास करती हूं लेकिन अकेले नहीं कुछ अन्य लोग भी उन už dau चलते वे लोग जान जाएंगे कि पंच्वटी कैसे पहुचा जा सकता है यह हमारी सुरक्षा के लिए घातक हो सकता है मेरे विचार से प्रवतेश्वर और भगीरत जैसे व्यक्ति विश्वास करने योगे हैं मैं नहीं समझता कि वे कभी भी निलकंट के विरुद जाएंगे वे उ आप उनके सभी अनुयाईयों पर संदेह करती हैं तो परशुराम के बारे में आपका क्या विचार है वो पहले से मार्ग जानता है आप निलकंट में उसकी भक्ति के बारे में भी जानती हैं तुम्हें याद है मैंने कहा था कि परशुराम को पंच्वटी मत लाओ लेकिन तुमने मेरी एक नमानी तो फिर क्या करें मौसी हम लोग उन्हें ब्रंगाओं के ओर से ले चलेंगे वे पंच्वटी पहुचने का मार्ग जान पाएंगे किन्तु वे मात्र चंद्रकेतु के अधिकार छेतर से वे अपने सामराज से सीधे हम तक कभी नहीं पहुच पाएं ये बहुत ही उत्तम विचार है। के अपने पती की ओर देखा। क्या आपकी हत्या करने का प्रैपनी किया था। मुझे तुम्हारे साथ किये अन्यायप़ पर क्रोध है ना कि मेरे साथ किये वहार पर तलवार तान देने की विद्युमालिए की हिमत कैसे हुई सदी फुस पुसाई भगवान का शुक्रता की गणेश सती रुख गई क्योंकि उसे भै हुआ कि ऐसे में गणेश का नाम लेना इस छण के आनंद को नश्ट कर देगा शिव ने उसे हलके से दबाया वो तुम्हारा पुत्र है सती चुप रही उसका शरीर अकड़ा हुआ था वो शिव की उस पीड़ा कानुभव कर रही थी जो उसे ब्रहसपती की मृत्यू के कारण हुई थी शिव ने सती के मुक अपने दोनों हाथों में थामा और सीधा उसकी आँखों में जाका मैं चाहे जितना प्रयत्न करनू तुम्हारी आत्मा के किसी भी हिस्से से घ्रणा नहीं कर सकता सती ने एक गहरी स्वास छोड़ी आसों की नई धार बह निकली उसने शिव को कसकर जक महराज अभी कहा है में मेलूहा के लिए रवाना हो चुके हैं श्रीमान वीरभद्र ने कहा पर्वतेश्वर ने अपना सिर पकड़ लिया उसके समराट ने उसकी मातर भूमी मेलूहा का अनादर किया था वो उस पीड़ा के बारे में कलपना भी नहीं कर सकता था जो इस रह मेल हुआ का राजसी जल्यान गंगा में उपरी धारा की दिशा में चल पड़ा था। सूरिवंशी नौसेना शिष्टाचार के अनुसार चार जल्यान घेरा बना कर चल रहे थे। दक्ष के अनुगामियों का दल अपने घर की ओर चल पड़ा था। अब वे काशी से एक दिन की दूरी पड़ थे। माया श्रणिक नेत्रत नौका में था और एक स्थिर गती रख रहा था। काशी की घटना के कारण वो अब तक हिला हुआ था। उसने आशा की थी कि उसके सम सुरक्षा प्रभारी था निलकंट के अनुवायों द्वारा सम्राट पर हो सकने वाले किसी भी प्रकार के आकरमन करना उसका करता व्य था। हाला कि दूरलब था। फिर वह सबीं प्रकार की सावधानियां बरत रहा था। जल्यान के मध्य में वीरिनी राजिसी कख्ष की एक ख्रिकी से गंगा के जल का जल्यान पर हिलोरे मारना देख रही थी उसे आभास था कि अब उसने अपनी सभी संताने खो दी है उसने क्रोध में अपने पती की और देखा दक्ष्रया पर लेटे हुए थे उनके आंखें उजार थी उनके मुझ पर सब कुछ खो जाने वाला भाव था जिशे पहली बार नहीं था जब उन्होंने ऐसी भयाव है परस्तितियों का सामना किया हो और पूर्टया पराजित हुए हो वीरिनी ने अपना सिर हिलाया और पुना बाहर के और देखने लगी काश इन्होंने मेरी बात मानी होती वीरिनी को वो घटना उसी तरह स याद थी जैसे कि वो कल की ही बात हो वो हर दिन सोचती थी कि यदि वैसा नहीं हुआ होता तो उसका जीवन कैसा होता यह घटना एक सो साल पहले की थी सती मैका के गुरुकुल से लोटी ही थी वो एक सोला साल की हटी आदरश्वादी लड़की थी अपने चरितर के अमसार को एक आप्रवासी महिला की जान बचाने के लिए जंगली कुटों के बीच में कूद पड़ी थी परवतेश्वर और दक्ष उसको बचाने के लिए दौर पड़े हाला कि वे उन कुटों को भगाने में सफल हो गए थे लेकिन दक्ष गंभी रुप से घायल हो गए थे वीर के बाद जब उन्होंने आखे खोली तो उनके मन में जो सबसे पहला विचार आया था वो अपनी पुत्री के बारे में था सती वो परवतेश्वर के साथ है वीरिनी अपने पती के निकट गए और उनका हाथ पकड़ कर कहा उसके बारे में चिनता ना करे मैं उस पर चिलाया कि उसे उस महिला के लिए अपने जीवन को संकट में नहीं डालना चाहिए था मैं उस पर चिलाना नहीं चाहता था बस इतना ही मुझे कहना था वीरीनी की आखे संकुचित हो और छोटी हो गई उनके पती किसी भी सूरिवन्शी से कम नहीं हो सकते वो कुछ बोलने ही वाली थ मास्त्र उस वेक्ति के अदम में उत्सा को फीका नहीं कर पा रहे थे juice nahi थी मेलोहा में का अथक भी है अपने सम्राज के शम्मान आद्र को लेकर जो उनकी आपेकशाएं थी उस तरवर उनका पुत्र खरा नहीं उतर रहा था दक्ष मे शाहस और चरित्ट र का भाव उनके क्रोध और निराशा का स्रोध था वीरिनी तत्काल ही उड़ गए और धीमे से एक और हो गई ब्रह्मनायक वीरिनी से तभी बोलते थे जब कोई आदेश देना होता था ब्रह्मनायक के पीछे वो दयालू वैदे खड़ा था जिसने दक्ष के छत विछत कर दिये गए पैर का था ब्रह्मनायक ने अपने पुत्र के पैर को देखने के लिए चादर उठाए नीम के पत्तों की पट्टी पैर के चारोर बंधी होई थी वैदे मिलंसारिता से मुस्कुराया महराज आपके पुत्र एक दो सब्ता में अपने पैरों पर खड़े हो जाएंगे मैंने बहुत सावधानी बढ़ती है चोट का निशान भी हलका रहेगा दक्ष ने पलभर के लिए पिता की और देखा उसके बाद उसका सीना फूल उठा वो फुस पुसाया नहीं वैदेजी चोट के निशान च्छत्रियों को गर्व होते हैं ब्रह्मनायक ने अपना नतुना फुलाया एक छत्री होने के बारे में तुम क्यों जानोगे दक्ष चुप कर गया वीरीनी गुस्से से खौल रही थी तुमने कुछ कुटों को यह करने दिया ब्रह्मनायक ने तिरसकार पुर्ण धंग से पूछा मैं मेलुहा में हसी का पात्र बन गया हूँ संभावतया पूरे तब ही नहीं मार सकता दक्ष अपने पिता को एक टक घूरे जा रहा था इस प्रकार के जगड़े को आगे बढ़ने से रोकने के लिए और अपने रोगी की मानसिक स्थिती की रक्षा के लिए वैद बचाव को आया महराज मुझे आपसे कुछ चर्चा करनी है क्या हम बाहर नायक में सहमती में सिर हिलाया मेरी बात अभी पूरी नहीं हुई है बाहर निकलने से पहले उन्होंने दक्ष के और मुणते हुए कहा था अत्यधिक नाराज वीरिनी अपने पती के पास गई जो रो रहे थे आप कब तक यह सहन करते रहेंगे दक्ष अचाना की अत्यधिक क्रोध से भर गया वे मेरे पिता हैं उनके बारे में आदर से बात करो आपके बारे में उनको कोई चिंता नहीं है दक्ष वीरिनी ने कहा वे मात्र अपनी विरासत के बारे में चिंतित रहते हैं आपको तो राजा बनने का भी लोब नहीं है तो फिर हम यहां क्यों है मेरा क चुप हो गया उन्होंने आपके पुत्री को छोड़ देने पर विवश किया अब आप और कितना त्याग करेंगे वो मेरी पुत्री नहीं है वो आपकी पुत्री है काली भी उसी प्रकार आपकी रक्त और मांस का अंश है जिस प्रकार सती मैं दुबारा इस पर चचा नहीं कर होंगे दक्ष ने अपना सिर्ह लाया और तुम क्या सोचती हो कि हम क्या होंगे हम प्रसंद होंगे किन्तु मैं सती को अकेले नहीं छोड़ सकता आपको उसे अकेले छोड़ने को कौन कह रहा है बस मैं के वर इतना चाहती हूं कि हमारा परिवार एक साथ हो क्या सती क्यों पंचवटी में रहे वो नागा नहीं है तुम्हारे और मेरे पूर्वजन के पाप है जिनका प्रैस्चित करना है हमें वे पाप जिनके लिए हमें दंड दिया गया है वो क्यों दंड जहले वास्तविक दंड तो ये है कि वो अपनी बहन से अलग है वास्तविक दंड तो ये है कि उसके पिता को प्रतेजिन अपमानित किया जाता है दक्ष चुप रहा वो काप रहा था दक्ष मुझ पर विश्वास करें वीजनी ने कहा हम पंचवटी में सुखी रहेंगे यदि कोई दूसरा इस्थान होता जहां हम काली और सती के साथ सुखी रह सकते तो मैंने वो इस्थान चुना होता किन्तो ऐसा अन्य कोई स्थान नहीं है दक्ष ने गहरी स्वास ले किन्तु कैसे वो आप मुझ पर छोड़ दे मैं सारे प्रबंद कर लूँगी आप केवल हां कहें आपक ना कर सकें इससे पहले कि वे जान पाएं कि आप कहां जा चुके हैं हम पंचवटी में होंगे दक्ष ने वीरिनी को एक तक देखा किन्तु विश्वास करें कृप्या मुझ पर विश्वास करें यह हम सब की अच्छाई के लिए हैं मैं जानती हूं कि आप अपनी पुत्रि गई और उन्हें चूंग लिया मैं सारे प्रबंद कर लूँगी प्रसन होती हुई वीरिनी मुड़ी और कक्षि के बाहर निकल गई उसे बहुत सारे काम करने थे जैसे ही वह बाहर निकली तो उसने बाहर सती और प्रवतेश्वर को बैठे हुए देखा उसने सती के सिर पर वापस जा रहे थे डॉल्फिन के चिलाने से मेलुहा के रानी पुना वर्तमान में आय पहुची एक सदी पुरानी याद ने उसकी आँखों में आसू ला दिया थे उसने अपने पती की और मुड़कर देखा और सीर लाया उसे कभी भी ये समझ में नहीं आया कि उस दिन अ एहम और पिता के अनुमोदन की आवशक्ता ने हमारा जीवन नश्ट कर दिया रहस्य परशुराम के साथ भारतला को याद करते हुए शीव ने पूछा परशुराम परवदेश्वे वीरभद्र एवं नंदी के साथ शीव बैठा हुआ था काली ने अभी अभी कक्ष में प काली ने कहा यह भारत वर्श की आवशक्ता है कि जो रहसे नागा लोग अब तक छुपाए हुए थे वो निलकंठ को जानना चाहिए उसके बाद आके निरने कर सकते हैं कि जो कुछ भी हमने किया है वो सही है या गलत निरने करें कि हमें क्या करना चाहिए तुम मुझे यह लगेंगे एक वर्श से कुछ ही अधिक दिन काली ने उत्तर दिया एक वर्श जी हाँ प्रभु निलकंठ हमें ब्रंगा राज्य का मधुमती नदी में धारा के साथ नौका से जाना पड़ेगा उसके बाद दंड का रने में पैदल चलना पड़ेगा इस यात्रा में समय ल रहा हूं किन्तु ऐसा प्रतीत होता है कि तुम मुझे पर विश्वास नहीं कर रही मैं आप पर पूर्ण रूप से विश्वास करती हो प्रभु निलकंठ शीव काली के अवस्ता को समझते हुए मुस्कुराया वह उस पर विश्वास कर सकती थी लेकिन उन सब पर नहीं ज पर प्रतिमा को निहां जुकाया और अपने दूसरा हाथ गणेश के लिए पहलाया और काली शिव ने कहां काली ततकाल यह उसी इस्थल पर घूम गई मुझे शिव पहलाना पसंद है नीलकंठ नहीं तो मेरी पतनी की बहन हो तुम मेरा परिवार हो काली मुस्कुराया और प्रति जुकाया जैसी आपके आगया शिव और सती विश्वनात मंदिर में प्रभुरुद्र का आशिरवात प्राप्त करने के लिए एक विशेश पूजा करने वहां आए हुए थे पूजा समाप्त करने के बाद मंदिर के एक स्तंभ से सटकर बैठे हुए देवी मोहिनी क मा देवी शिव ने कहा सती ने पनी पती की ओर देखा देवी मोहिनी हाँ विश्व के रूप में उन्हें सरवत्र क्यों नहीं स्विकारा गया साथ विश्व के बाद संख्या क्यों बंद हो गई हो सकता है कि भविश्य में और भी विश्व हो किन्तु सभी लोग इनका से काम के जिन्हें अनुचित समझा जा सकता है इससे कोई अंतर नहीं पड़ता यदि उन्होंने वे काम असुरों के विरुद किये थे वे तब भी अनुचित ही थे सूर्यवंशी जो पूर्टा प्रभुराम का अनुसराण करते हैं उनके लिए इन्हें समझना कठेन है तो फ बार एक वासुदेव ने मुझे बताया था कि उनका ये मानना है कि बिना देवी की सहायता के प्रभुरुद्र अपने लक्षी में सफल नहीं हो पाते शिव ने सती के और देखा वे सच में हो सकते हैं संभव है कि छोटा सा पाप बड़ी अच्छाई में सहायक बना हो अब है कि उसने एक वाप क्यों किया होगा हो सकता है कि हम उसे छमाना कर पाएं फिर भी हम उन्हीं समझ तो सकते ही हैं शिव जानता था कि सति गनेश के सब्सक्राइए बिना सब कुछ जाने हुए कि कोई घटना क्यों घटना को समझना क्टिन होता है शिव ने अपना मुख दूसरी और घुमा लिया उसने अपनी आखें बंद की और गहरी स्वास ली उसने तुम्हारी जान बचाई उसने कार्टिक की जान बचाई इसके लिए मुझे उससे लगा होना चाहिए उसने इतना कुछ किया है कि अब मैं ये सोचने पर मजबूर हूँ कि वो एक अच्छा मेक्ती है सती चुक्चाप शिव की बाते सुनती रहे किन्तु शिव ने एक पुना लंबी स्वास ली किन्तु ये मेरे लिए सरल नहीं है सती मैं ऐसा नहीं सती ने दुख भरी स्वास छोड़ी संभवत या पंचवटी जाने से सब कुछ इसपष्ट हो जाए प्रभू आप क्या कह रहे हैं मैं ये कैसे कर सकता हूँ बहुचक के दिलीप ने पूछा दिलीप आयोध्या के अपने महल के नीजी कक्ष में महार्शी भ्रगु के चरणों में बैठा हुआ था प्रदार मंत्री सियामंतक भ्रगु के आयोध्या में घोपनी ये ढंग से आने की पूण विवस्था करने में अब तक विशेशग्य बन चुका था महार्शी के ओशधी अपना जादू भिखेर रही थी दिन प्रति दिन दिलीप और अधिक स्वस्थ होते जा रहे थे क्या आप सहायता करने से मना कर रहे हैं महाराज महार्शी का सुर्थ दुर्भावना पूर्ण था उनके आँखे संकुचित होकर छोटी हो गई थी नहीं मुनिवर निसंदे हैं नहीं किन्तु यह संभाव है मैं आपको मार्ख दिखाऊंगा किन्तु मैं केवल अपने आप यह कैसे कर सकता हूँ आपके पास मित्र होंगे मैं इसकी प्रतिभूती देता हूँ किन्तु एक हमला इस प्रकार का यदि किसी को पता चल जाता है तो फिर क्या होगा मेरे अपने लोग ही मेरे विरुद हो जाएंगे किसी को कुछ भी पता नहीं चलेगा दिलीप परिशान दिखा मैंने स्वयम को किस मुसीबत में डाल लिया है क्यों? क्यों इसकी आवशकता क्यों है महारशी जी? भारत की अच्छाई के लिए दिलीप शांत बने रहे उनके मुख पर चिंता की रेखाए थी ब्रगु जानते थे कि दिलीप स्वयम में ही इतना आसक्त था कि वे किसी बड़े कारण की चिंता नहीं करेंगे अंतरता उन्होंने इसे बहुत ही व्यक्तिकत बनाने कर निर्ने लिया यदि आप अपने शरीर को रोगो द्वरा नश्ट किये जाने से बचाना चाहते हैं तो आपको ऐसा करने के आवशकता है महाराज दिलीप ने ब्रगु को एक टक देखा धमकी सपश्ट और प्रकट थी उसने अपना सिर जुकाया बताएं कि कैसे करना होगा महारशी नागारानी के शिव से अनुरोध करने के दो महीने की भीतर ही परवतेश्वर ने पंचवटी की यात्रा करने का सारा प्रबंध कर लिया था शिव के अनुगामियों की संक्या तप से बहुत अधिक बढ़ गई थी जब वो उस नगर में आया था जहां दैवी प्रकाश चमकता है शिव के साथ इस यात्रा में उसका पूरा परिवार था क्योंकि महादेव ने सती और कार्टिक को वहां छोड़ देने से मना कर दिया था काली और गणेश को तो वहां होना ही था निलकंटी की ठाट बाट में वीरभदर और नंदी को रहना ही था और वीरभदर ने इस बार अपनी पतनी कर्टिका को अपने साथ ले चलने की हट की इसलिए नहीं कि वे एक दूसरे से मिल नहीं सकेंगे बलकि वो जानता था कि इतने लंबे समय तक कार्टिक से दूरी वो सहन नहीं कर पाएगी आयरुवती का चैन चिकित्सके रोब में सौभाविक था शिव स्वयम भगीरत और परशुराम की उपस्तिती भी चाहते थे और उसका सेना पती और सुरक्षा प्रभारी परवतेश्वर आनंदमई के बिना नहीं रह सकता था परवतेश्वर ने उनके साथ यात्रा करने के लिए दो दलों का प्रबंद किया था इस प्रकार सूरिवनशी एवं चंदरवनशी दोनों के दो हजार सैनिक नो जहाजों में नेलकंठ और उनके निकट सहयोग्यों को ले जाने वाले जल्यान के साथ-साथ चल रहे थे गणेश का विश्वासी ब्रंगा अनुगामी विश्वद्म ने अपने दल के साथ चंदरवनशी दल में शामिल कर लिया गया था वे दीरे दीरे चल रहे थे ताकि सभी जल्यान एक साथ चल सके काशी से चले दो महीने बीच चुके थे और अब वे वैशाली के निकटा पहुंचे थे मासुदेव के मुख्या गोपाल से अपने वारतालाब को याद करते हुए शिव वीर्भदर नंदी और परशुराम की और मुडा नंदी के अलावा सभी जहास की चछत पर बैठकर चिलम पीते हुए नदी को ध्यान से देख रहे थे प्रकट रूप से प्रभुमनू ने कहा था कि अच्छाई और बुराई एक ही सिक्के के दो पहलो है शिव ने उस छड़ की चुपी को तोड़ते हुए परशुराम से चिलम लिया परशुराम ने पनी तेउरी चड़ाई सुना तो मैंने भी है लेकिन मैं कभी भी इसका अर्थ नहीं समझ पाया शिव ने गांजे का एक गहरा कश लिया धुआ बाहर निकाला और वीरभद्र को चिलम दे दी भद्र तुम इससे क्या समझते हो सच कहूं तो आपके वासुदेव मित्र जो अधिकतर बाते बताते हैं वे बकवास है शिव ठाहा का मारकार हस पड़ा उसके आनिमित्र भी हस पड़े मैं बिलकुल वैसा ही नहीं कह सकता वीरभद्र शिव पीछे के और मुणा तो गणेश को देख वो विसमित रह गया शिव चुप हो गया मस्करी का वातावरान सहसा भंग हो गया परशुराम ने ततकाल ही गणेश के सम्मान में अपना सिर जुकाया किन्तु कुछ कहा नहीं क्योंकि वो निलकंट को आपरसन नहीं करना चाहता था वीरभद्र जिसकी दृष्टी में लोकाधीश का सम्मान धीरे धीरे बढ़ता जा रहा था और जो उसे निश्ठावान विक्ति समझने लगा था उसने पूछ लिया तो फिर गणेश आप इसका क्या आर्थ समझते हैं मैं सोचता हूँ कि एक संकेत है वीरभद्र पर मुस्कुराते हुए गणेश ने कहा संकेत शिव ने कौतुहल से पूछा संभवतिया ये निलकंट के लिए एक संकेत है कि वे किसकी खोच करें ठीक है बोलते रहो अच्छाई और बुराई एक ही सिक्के के दो पहलू है और इस प्रकार निलकंट को सिक्के के एक पहलू की खोच करनी है है ना शिव ने पनी तेवरी चढ़ा ले क्या सिक्के के एक पहलू को खोजना संभव है गडेश ने पूछा शिव ने अपनी ललाट को थपकी दी निसंदे है इसके बजाए पूरे सिक्की की खोच करनी है गडेश ने मुस्कुराते हुए सिर्ह लाया शिव ने गडेश को गहरी दृष्टी से देखा निलकंट के मन में एक पिचार उत्पन हो रहा था अच्छाई की खोज और आपको उस खोज में बुराई भी मिल जाएगी जितनी बड़ी अच्छाई उतनी ही बड़ी बुराई भी विर्भदर ने चिलम गडेश को देने के लिए हाथ बढ़ाया और पुछा क्या आप लेना चाहेंगे गडेश ने अपने जीवन में कभी भी चिलम नहीं पी थी उसने अपने पिता की उर देखा किन्तु वो उनकी रहस्यात्मक आखों की गहराई में कुछ भी नहीं पड़ पाया हा मैं कोशिश करना चाहूंगा वो बैठ गया और उसने विर्भदर से चिलम ले ली अपने मूँ के पास इसे इस प्रकार रखें अपने हाथ उसे चिलम को पकड़ने का प्रदर्शन करते हुए विर्भदर ने कहा और मूँ से कश खीच ले गड़ेश ने वैसा ही किया और जैसा उसे कहा गया था और वो फिर खासते खासते गिर पड़ा सभी लोग ठाहा का मार कर हस पड़े शिवाय शिव के जो भावहीन उसे अभी भी घूर रहा था विर्भदर ने हाथ आगे बढ़ा कर गड़ेश की पीट को थपके दिये और चिलम उसके हाथ से ले ले गड़ेश लगता है आपको इस बुराई ने कभी छुआ नहीं नहीं लेकिन पक्का है कि मैं इसे पसंद करने लगूँगा थोड़ा शर्माते हुए गड़ेश ने छड़ भर के लिए शिवक्योर देखते हुए कहा और उसने पुना चिलम लिने के लिए अपना हाथ बढ़ा दिया विर्भदर ने चिलम को उसकी पहुँच से दूर करते हुए कहा नहीं गड़ेश आपको निर्दोश ही रहना चाहिए जहाजों का बेड़ा ब्रंगाओ के दौर पर था पर्वितेश्वर आनंदमई और भगीरत नेतरत जहाज में दौर से अंदर जाने वाले कारियों के निरिक्षन हेतु चले गए थे मैंने इसे पहले भी देखा है मुझे पता है आनंदमई ने दौरों को घुरते हुए कहा किन्तु में अभी भी उनके अति सुन्दर चातुरी पर आश्चर चकित हो पर्वितेश्वर मुस्कुराया और उसने अपनी बाहों से आनंदमई को घेर लिया और लगभग उसी समय आनंदमई की जुझलाहट को बढ़ाते हुए अपने काम पर लग गया उत्तंक दूसरा जहास पर्याप्त रूप से उचा नहीं है ब्रंगाओ को बताओ कि वे और अधिक पानी उसमें भर दें पर्वितेश्वर ने देखा भी नहीं कि इस मद्ध आनंदमई ने अपनी भौहें उपर उठाई और अपना सिर्हलके से हिलाया उसके बाद वो कुराया और इसके बाद वो द्वारों से प्रवेश करने की गतिवधी का निरिक्षण करने लगा यह प्रवेश ठीक तरह से हो जाएगा से नापती भागीरत ने कहा निश्चिंत रहे हम जानते हैं कि ब्रंगा लोग क्या कर रहे हैं यहां कोई विस्मे करने वाली वस्तु था खुल कर भूलो भागीरत तुम क्या कहना चाहते हो हम इस मारकू को जानते हैं बंगीरत ने कहा हम जानते हैं की ब्रंगा लोग क्या कर रहे हैं यहां कोई भी विपत्ति अचानक आने वाली नहीं, लेकिन हम यह नहीं जानते कि नागा लोग हमें कहां से ले जाने वाले हैं, केवल परमपिता परमेश्वर ही जाने कि उन मार्गों पर कैसी कैसी विसमेकारी वस्तुएं चुपी हुई हैं, क्या उन पर इस प्रकार अंधा विश्वास करना बुद्धिमानी है। आनदमयी ने बीच मही टोक गिया, हम लोग नीलकंट पर विश्वास कर रहे हैं, पर अतेशवर चुप रहा, मैं यह नहीं कह रहा कि हमें महादे पर विश्वास नहीं करना चाहिए, बगीरत ने कहा, हम वो कैसे कर सकते हैं? लेकिन ह प्रभू नीलकंट रानी काली पर विश्वास करते हैं जिसका सीधा सा अर्थ है कि मैं उन पर विश्वास करती हूं और उसी प्रकार तुमको भी करना चाहिए भगीरत तुमको भी करना चाहिए आप क्या कहते हैं प्रवतेश्वर प्रभू मेरे प्रभू है यदि वे देते हैं तो मैं अगनी की दीवारों पर चढ़ जाओंगा प्रवतेश्वर ने कहा और बाहर नदी के किनारे की और देखने लगा जहां संकलन करता यंत्रों को खोल दिया गया था इसके कारण जहास को अत्यधिक बल के साथ खीचा जा रहा था मेलूहा का सिनापती भगीरत क दोर मुडा परंतु मैं कैसे भूल सकता हूं कि मेलूहा के सबसे महान वैज्ञानिक ब्रहस्पती की हत्या गणेश ने की है और मैं यह भी नहीं भूल सकता कि उसने सामराज के हिर्दय मंदार शिखर को नश्ट किया है इन सब के बावजूद मैं उन पर कैसे विश्वास कर सकता हूं आनंदमई ने पर्वतेश्वर की और और उसके बाद अपने भाई की और असहचता से देखा नहीं कृतिका आयुरवती ने कहा मैं यह नहीं कर सकती उनके जहाज की किनारों में कुंडियों को लगाया जा रहा था ताकि उसे ब्रंगा के दौर पर आगे की और खी तुनिए आप जानती है कि मुझे इसकी आवशकता है नहीं तुम्हें इसकी आवशकता नहीं है और मुझे पक्का विश्वास है कि यदि तुम्हारे पती को यह पता होता वे भी इसके नहीं कहते उन्हें जानने की आवशकता नहीं है कृतिका मैं ऐसा कोई भी काम नहीं क वो जानती थी कि यह वही औशदी थी जिसके उसे लाग सा थी उसने उसे धीमे से उठाकर अपने अंगवस्त्रम में छुपा लिया आपको परिशान करने के लिए मुझे च्छमा करें कृतिका ने कहा आयरुवती पीछे क्यों मुझे शमा करना यदि मैं तुमसे असभी रू और कक्षे से बाहर निकलने ही वाली थी कि आयरुवती ने उसे पुकारा उसके अंगवस्त्रम के और संकेत करते हुए बोली कृफ्छे उसे यहीं रख दो लग्जित हुए कृतिका ने अपने अंगवस्त्रम से उस थैली को निकाला और मेज पर रग दिया उसने आयरुव पती इसलिए तुमको प्रेम नहीं करता है कि तुम उसे कुछ दो बलकि इसलिए करता है कि तुम वो हो जो हो कृतिका ने बुद्बदा कर एक विनम्रच हमा प्रात्ना किया और कक्ष से बाहर भाग गई अध्याय तेईस सभी रहस्यों का रहस्य काफिले ने ब्रंगा के द जहां हमने परशुराम से युद्ध किया था पूर्व दस्यू की पीट पर थपकी मारते हुए शिव ने कहा परशुराम ने शिव की और देखा और उसके बाद सती की और देखा वास्तों में ये वह इस थल है जहां प्रभू ने मेरी रक्षा की थी शती परशुराम को दे प्रतीत हो रहा था कि नदी सुन्दरी व्रक्षों के जुर्मुट का घागरा पहने हुए आगे बढ़ती हुई पूर्वी समुद्र के और चली गई थी कहा शिव ने कहा उन सुन्दरी व्रक्षों को देखें प्रभू परशुराम ने अपने कटे हुए बाएं हाथ से जुर्मुट के और संकेत करते हुए कहा वे इस छेत्र को अपना नाम देते हैं सुन्दरवन सु पूछा जी हाँ दीवी परशुराम ने कहा वे एक अती सुन्दर रहस्य को भी छुपा कर रखते हैं काली के आदेश पर नेत्रत्व जहाज जुर्मुट के और मुड़ गया जिसकी और परशुराम ने संकेत किया था अपने जहाज से दूरी होने पर भी सती देख पा रही हैं गबराहट में सती ने पूछा वे भूमी से टकरा कर रटक जाएंगे उनको उस समय हैरानी हुई जब नेत्रत्व करने वाला जहाज उन पेड़ों को धक्का देता हुआ आगे की और बढ़ गया पवित्र जील के नाम पर ये क्या है विसमित शिव फुस पुसाया कुछ ऐसा है कि जो मैं भी नहीं समझ पाया हूं परशुराम ने कहा संभवतिया ये नागाओं का जादू है राजिसी जहाज के पीछे अन्य जहाज भी सुंदरी व्रक्षों के तैरते जुर्मुट में सरलता से प्रवेश कर गये और उसके बाद वे जील में शिव ने चारों और आश्चरे से देखा वो छेत्र अत्यंत हरा भरा था और पक्षियों के उग्र कल्रव से जीवन्त था वहां के पेर पौदे अत्यदिक सगहन थे जिसके कारण उस जील पर पत्तियों की छहत्री सी बन गई थी वो जील इतनी विशाल थी कि वहां दस जूरमुट के बारे में बहुत ही कम लोगों को पता है मैं उनकुछ लोगों के बारे में जानता हूँ ने इसे ढूरने के प्रियास की और उनके जहास भोमी से टकरा कर नश्ट ہو गया किनारों पर लगे लंबे खंबों में बांध कर दस जहाजों को खड़ा कर दिया गया उन्हें एक दूसरे से तैरते हुए ही बांध कर घने सुंदरी व्रक्षों के जुर्मुट में छुपा दिया गया आगे का मार्ग पैदल तै करना था दो हजार सैनिकों को दंडकारणी के बीच से होकर जाना था उन सब को नेतरत्व जहास के आसपास जमा होने के लिए कहा गया काली मुख्य मस्तूल पर चड़ गई ताकि सभी लोग उसे देख सके आप सभी सुनें सभी लोग शान्त हो गए आप सभी लोगों ने दंडकारणी के बारे में अफवाहें सुनी होगी आपने सुना होगा कि दंडक वन विश्व में सबसे बड़ा है ये पूर्वी समुद्र से लेकर पश्चिमी समुद्र तक फैला हुआ है ये इतना सभन है कि सूरज की रोष्णी यहां प्रवेश नहीं कर सकती ये विक्राल पश्वों से भरा पड़ा है जो भटके राही को नश्ट कर देते हैं ये वन विश्युक्त व्रक्षों से भी भरा पड़ा है और जो लोग मुर्खतावश कुछ खा लेते हैं या उन्हें चूते हैं वे भी समाप्त हो जाते हैं सैनिकों ने चिंता से काली की ओर देखा ये सभी अफवाहे सही हैं अत्यधिक भयंकर रोप से सैनिकों को पता था कि दंडक वन नम्रदा के दक्षर में था इसके सीमा प्रभू मनु ने निर्धायित की थी ऐसी सीमा जिसे कभी भी पार नहीं करना था वेना केवल प्रभू मनु के आदेशों का उलंगहन कर रहे थे बलकि भायानक दंडकारन्य में प्रवेश भी कर रहे थे इन शापित वनों में कोई अतिसाहसिक बनकर और वही करें जो हम कहें यदि ऐसा आप नहीं करेंगे तो मैं वचन देती हूं कि आप पंच्वटी जीवित नहीं पहुच पाएंगे सैनिको ने जोशीले ढंग से सिर हिला कर सहमती प्रकट की दिन के बचे हुए समय में आप जहाजों पर विश्राम कर सकते हैं भोजन करें और एक नींद ले लें सुर्योदय के साथ ही हम रवाना हो जाएंगे आज कोई पास देखा और उसके बास सती के और देखा हम लोग एक बहुत बड़े काफिले में यात्रा कर रहे हैं साम मानतिया यह दूरी एक महीने में तै हो पूछा नहीं शिव वो पच्छिम की और अधिक है तो फिर बहुत अधिक दूर है इसी कारण मैंने कहा था कि बहुत अधिक समय लगेगा जब हम दंड का रन्य पहुचेंगे तब उसके बाद पंच्वटी पहुचने में और छे महीने लगेंगे शिव ने कहा जहाज से हमें परियाप्त मातरा में खाने का सामान लेकर चलना चाहिए इसकी कोई आवशकता नहीं है शिव काली ने कहा अतरिक्त भार हमें धीमा कर देगा ये वन्य आवशक भोजन से परिपूर्ण है हमें मातर सावधान रहना है कि हम वो नहीं खाएं जो हमें नहीं खाना चाहिए परंतु भोजन ही एक मातर समस्य नहीं है हम लोग नो महीने वनों में बिताएंगे कई अन्य भी आ सकते हैं काली के आंखे चमक उठी नहीं आएंगे यदि आप मेरे साथ हैं मुख्य जहाज की छत पर रात का भोजन परोसा गया शिव ने नागाओं की सामुदाइक भोज की प्रथा का समान करने का नर्णे लिया जिसमें अनेक लोग एक अत्यधिक विशाल पत्तल मे बैठ गए पर वतेश्वर को यह प्रथा अजीब और आस्वास्तिकर प्रतीत हुई किन्तु सदैव की तरह उसने शिव के आदेश का पालन किया इस प्रथा के पीछे कारण क्या है महारानी भगीरत ने काली से पूछा हम नागा लोग भोजन की देवी अनपूर्णा में आ हम लोग इस यात्रा में एक जैसे भागे वाले बन चुके हैं ये बात तो सच है भगीरत ने कहा और साथ में ये भी सोच रहा था कि सामुदाएक भोज विश्करन से बचने का एक बहुत ही अच्छा तारीका है क्या सचमुछ ही दंड़क भयानक है महारानी परवतेश्वर ने पूछा यफिर ये अफवाहे अनुशासन सुरिश्चित करने के लिए हैं एक वन बहुत अधिक देखरेक करने वाली किसी दयालू माता की तरह हो सकता है यदि हम उसके नियमों का पालन करें लेकिन यदि हम रास्ते से भटक जाते हैं तो वो एक दानब की तरह हो सकता ह जो आपको ततकाल ही परास्त कर देगा अफवाहे अवश ही अनुशासित करने का माध्यम बनती हैं नौ महीने का समय एक ही मार्क पर चलने के लिए बहुत लंबा होता है अता आवश्यक है कि हम इससे भटके नहीं लेकिन विश्वास करें जो भटक जाएंगे उन्हें इस पता अवश्य चल जाएगा कि यह फवाहें पक्के तत्यों पर आधारित हैं ठीक है शिव ने कहा बहुत चर्चा हो गई अब हमें भोजन करना चाहिए और इन सब के मध्य आयुर्वतिक करतिका और विर्भद्र को देख रही थी कौर लेने के बीच बीच में वीर्भद्र कार्थिक की और संकेत कर रहा था और कुछ फुसा रहा था वे दोनों ही कार्थिक को प्रेम भरे भाव से ऐसे देख रहे थे जैसे वो उनहीं कपुत्र हो आयुर्वतिक के मुख पर एक दुग भरी मुस्कान थी सेनपती विर्भद्र ने कहा पर रतेश्वर सच में क्या प्रभू आ रहे हैं नहीं सेनपती केवल मैं परवतेश्वर ने सिर हिलाया ठीक है उसके बाद वो काली के और मुड़ा महरानी मैं आशा करता हूं कि आप मेरे आदमियों से पंच्वर्टी तक जाड़ियों को काड़ते हुए मार्ग बनाकर चलने के आशा नहीं कर रह या तो आप सीधे सीधे उत्तर दे या फिर मैं अपने आदमियों के साथ जहास से रवाना हो जाओंगा मुझे नहीं पता कि आपका विश्वास जीतने के लिए मुझे क्या करना चाहिए सेनपती क्या अभी तक की यात्रा में मैंने ऐसा कोई काम किया है जिससे आपके तलवारे निकाली और एक पंक्ति की बनावट में आ गया वीरभद्र भी उनमें शामिल हो गया वे आगे की और धीमे से बढ़ने लगे वे उन सभी जाड़ियों को काट कर साफ करते जा रहे थे जो अवेदनी यह थी गणेश और विश्वदुन उस पंक्ति के दोनों चोर पर थे वे बाहर की और देखते हुए अपनी तलवारे निकाले हुए थे उनकी मुद्राओं से इस पश्ट था कि वे उन सैनिकों की रक्षा किसी अंजान संकट से कर रहे थे कुछ देर के बाद वीरभद्र और सैनिक तब आश्यर चकित रहे गए जब वे उस सघन झाड़ परवतेश्वर नागारानी के और मुडा काली मुस्कुराई मैंने आपसे पहले ही कहा था मुझ पर विश्वास करें वीरभद्र थोड़ा बढ़कर गया और आगे जाने वाले सड़क मार्गों को विश्मे से देखा वो एकदम ही सीधा सपाट सामने दूर तक जाता दिख रहा था वो पत्थ्रों भरा एक मार्ग था जिसे बहुत हद तक समतल कर दिया गया था उस सड़क मार्ग के समनांतर दोनों और रक्षों के साथ साथ बाड़े अनवरत लगे हुए थे जिन पर लताएं लिप्टे हुई थी क्या ये विशाक्त हैं परवतेश्वर ने उन ज जंगल की और लगा हुआ है वो बहुत विशाक्त है यदि उनके काटे भी आपको चूप जाएं तो आपको अपने इश्वर से प्रातना करने तक का समय नहीं मिल पाएगा परवतेश्वर ने अपनी भौहों को उचा किया इन लोगों ने इन्हें कैसे बनाया वीरभदर का यदि जीवन इतना ही सरल होता तो क्या था प्रथम प्रहर बस समाप्त ही होने वाला था सूरी छेतिच पर टिम्टिमा रहा था कुछी मिंटों में वह अपनी कीर्थिक अनुसार प्रकाश फैलाते और गर्मी प्रदान करते हुए चमकने वाला था हाला कि उस सघन सुंदर में सूरज अगनिमे स्वरूप की छाया मात्री था शिव के काफिले की चलने के लिए मार्ग दिखाने के लिए उसकी कुछ किरने ही उस सघन पत्तियों से छंकर धरती तक आने में सफल हो पा रही थी नागाओं की सड़क तक सफाई किये हुए स्थान पर एक सव आदमियों का एक दल छोड़ दिया गया था उन्हें इस पश्ट आदेश दे दिया गया था जंगल की और से आने वाले किसी पशुआ किसी अन्य संकट का तत्काली समादान कर देना था पैदल सिपाही उस सफाई किये हुए छेतर से होते हुए जब नागा मार्ग में प्रविष्ट विस्मित थी उस जंगल में जो उन लोगों ने सबसे अंतिमाशा की थी वो थी एक आरामदायक और सुरक्षित रास्ते की जुलूस के दोनों किनारों पर घुरसवार दल थे जो मशाले लेकर मार्गों को प्रकाशित कर रहे थे काले अश्वपर सवार विश्युदिमनी के साथ परवतेश्वर भगीरत और आनंदवई भी आगे आगे चल रहे थे निलकंट का परिवार काली अईरुवति क्रितिका और नंदी के साथ मद्य में चल रहा था वीरभद्र और परशुराम के साथ गणेश सफाई की हुए छेतर में खड़ा था वो तब तक प्रतिक्ष हम कभी भी आसाधान नहीं रह सकते यह अंतिम सैनिक है अब क्या करना है करपा कर मेरा पहरा करें गड़ेश ने कहा गड़ेश अपने हाथों में बीजों का एक थैला लिए हुए उस सफाई की हुए हिस्से में गया वीरभद्र और परशुराम उसके दोनों और अपने हथि लंबा और एक मीटर रूचा था वह सूर कुछ दूरी पर रुग गया अपने सामने के खुरों को आगे पीछे करता हुआ अपने नत्रों से हुंकार के धीमी ध्वनी के साथ वो मनुश्यों को देख रहा था परशुराम गणिश के और मुड़ा वह सूर आकरमण करने के ल चला हो गया वीरभद्र परशुराम की और उसकी सहायता के लिए धीर धीर बढ़ रहाता कि तभी गणेश ने तेजी से उसे रोकते हुए कहा आप दूसरी और अपनी आँखों को केंद्रित करते रहें वीरभद्र परशुराम इस संभालने में सक्षम है परशुराम ने इ इस बीच गणेश ने बीजों को इधर उधर छितराने का काय समाप्त कर लिया था वो मुणा और सड़क की और चल पड़ा उसके पीछे वीरभद्र और परशुराम थे जैसे ही वे सड़क पर पहुंचे तो वीरभद्र बोल पड़ा वो एक विशालकाई जिंगली सुर था वास्ताओं में वो बहुत ही छोटा था क्योंकि वो अभी युवा ही था गणेश ने कहा उसके समूव में दूसरे बहुत बड़े होंगे जब हम सड़क की सुरक्षा करते हैं तो इन्हें बहुत निकट नहीं आने देते इस छेतर में सुरों का आकरमन घातक सिद्ध हो सकत करता है वीर्भद्र मुणा तो उसने देखा कि एक सो ब्रंगा सायनिक उनके अश्वों को थामें हुए प्रतिक्षा कर रहे थे वह गणेश क्या करना है अब हम प्रतिक्षा करते हैं अपनी तलवार निकालते हुए गणेश ने कहा उसका स्वर शांत था हमें इस की तीर गुराहट को सुनकर वीर्भद्र उठ वैठा कोई पशु संभावतया एक हिरन उस विशालकाए बिल्ली की पकड़ में आ चुका था उसने अपने आसपास देखा जंगल जगने लगा था सूरच का उदय अभी अभी हुआ था पचास सैनिक उसके सामने सो रहे थे उनके आगे की और नागा सड़त थी जिस पर शिव के अनुगामियों के दल ने कल ही अपनी यातरा प्रारंभ कर दी थी वीर्भद्र ने अपने अंगवस्तरम को शरीर पर लपेट लिया और हतेलियों पर फूप मारी बहुत ठंड थी उसके पास उसने देखा कि परशुरा खराटे लेता हुआ अपना मुँ आधा खोले हुए गैरी निद्रा में डूबा हुआ था वीर्भद्र अपनी कोहनी के बल उठा और पीछे मुड़ा अन्य पचास सैनिक पहरे पर खड़े हुए थे उनकी तलवारे बाहर निकली हुई थी उन्होंने अपने अन्य साथियो से पहरे का भार आधी रात में लिया था गणेश मैं यहां हूं वीर्भद्र गणेश ने कहा वीर्भद्र आगे बढ़ा तो पहरेदारों ने हटकर बीच में जगा बनाई जिससे लोकाधीश दिखने लगा वीर्भद्र इस्तब्द था पवित्र जील की सौगंद वीर्भ कर सकते हैं आधा दिन यदि हम तेजी से चलें तो शेश लोगों तक पहुत जाएंगे तो फिर हम किस चीज़ की प्रतिक्षा कर रहे हैं तुम्हें पूछना चाहिए वीर्भद्र ने कृतिका से कहा सुंदर्बल में चलते हुए बिना किसी घटना के एक महीने का समय बीच अपनी राजकुमारी के बड़े पुत्र से उसे लगाओ होने लगा था गड़ेश जिसका अश्व वीर्भद्र और कृतिका के आश्वों के साथ चल रहा था ततकाल ही बोला क्या पूछना है मुझसे ऐसा है कृतिका ने कहा वीर्भद्र मुझे बताते हैं कि आप उस समय अधिक आश्यरे चकित नहीं हुए थे जब आपने सुना था कि संभावतिया समराध दक्ष ने श्री चंधन द्वज को मारा था पर शुराम ने अपने अश्व को थोड़ा धीमा किया ताकि वो उनके साथ हो जाए वो उत्सुक था क्या आप जानते थे कृतिका ने पूछ परताकृतिका जी गणेश ने कहा ब्रहमांड की अच्छाई के लिए न्याय का स्थित्व होता है ताकि संतुलन बना रहे मनुष्यों में घ्रणा की ज्वाला उत्पन करने के लिए यह अस्थित्व में नहीं होता इसके लावा मेरे पास मेलुहा के समराध को न्याय के कट उनुभाव नहीं कराएगा आपने प्र profound ले लिया आपने लिया ना गटेश ने प्रशुराम से कुछ अधिक नहीं, वीरबद्र ने कहा, बस इतना ही कि अंतताब मैं आज उस बात को समझ गया, जो एक दिन शिव ने मुझसे कहा था, उन्होंने कहा था कि प्रेम का विपरित गरणा नहीं होता, गरणा मात्र उतना ही है कि जब प्रेम बुरा हो जाता है, प्रेम का विपरि से निकल कर चलते हुए शिव और उसके साथियों को दो महीने बीच चुके थे वे लोग अभी अभी भायाना दंडक वन में प्रविष्ठ हुए थे सड़क मार्क समाप्त हो चुका था और एक बढ़े खुले छेत्र में परगर्टित हो चुका था इस छेत्र में शिव के दल क कुछ है जिनकी हमें आवशकता है सती ने गड़ेश की पीट पर थपकी मारी वो शीश परिवारों से अलग सवारी कर रहा था अतास्ती सामोहिक रात्री भोज का आनंद ले रही थी जहां वो अपने बड़े पुत्र के साथ बाचीत कर सकती थी क्या भोजन ठीक ठाक है बह स्वयम को अब और अधिक रोक नहीं पा रहा था महरानी जी ये पांच मार्ग इस खुले छेतर से बाहर की और क्यों निकल रहे हैं मैं सोच ही रही थी कि अभी तक आपने ये प्रश्ट पूछने से स्वयम को रोका कैसे हुआ था सभी लोग काली की और मुण गए बहुत ही ऐसे खुले छेतर और कितने हैं काली शिव ने पूछा काली के होट एक बड़ी सी मुस्कान में खिज गए पंच्वटी के रास्ते में ऐसे पांच खुले छेतर हैं शिव प्रभु राम दया करें परवतेश्वर ने कहा इसका अर्थ है कि तीन सहस्त्र अवसरों में मातर ए काली मुस्कुराई विश्वास करें मैं नहीं भूली हूं काली ने सती शिव और नंदी को थोड़ा आगे सवारी करते हुए देखा शिव ने अभी अभी ही कुछ ऐसा कहा था कि सती और नंदी खिलकिला कर हास पड़े थे इसके बाद नीलकंठ नंदी की और मुड़े और उस चुके थे दंड़क जैसे सघन भन में होते हुए भी उनकी यह यात्रा आश्चेर जनक रूप से शांती पूर्ण रही थी यद्यपि ठकाव अवश्य रही ऐसे वारतलाप से ही उब कम की जा सकती थी कौनसी कुछलता आयरुवती ने पूछा लोगों के दुख हरके उनमे शुक शांती लाने की कुषलता काली ने कहा हाँ वो तो है आयरुवती ने कहा किंतु वो उनकी कई कुषलताओं में से एक मात्र है आम नमस्शिवा थे मेलुहा की वैदे ने पुराने मंत्र को भ्रष्ट कर दिया था ओम और नमाह शब्द केवल देवों के लिए ही उपयोग किये जाते थे किसी भी जीवित मनुश्य के लिए नहीं नागारानी ने आगे जाते हुए शिव को देखने के लिए अपना चहरा गुमाया और मुस्कुराई कभी कभी एक सामान आस्था गहन शांती प्रदान कर देती है काली ने आयुर्वति की कही हुई पंक्ती को दोराया ओम नमश्यवा है समस्त ब्रहमान प्रभुशिव के समक्ष सिर जुकाता है मैं प्रभुशिव के समक्ष सिर जुकाती हूँ आयुरवती कारति के और मुणी जो थोड़ा पीछे सवाली कर रहा था वो बालक चार वर्श की आयू से कुछ महीने अधिक़् था लेकिन वो नौ वर्ष का प्रदिध हो रहा था उसे देख मन मिचलित हो रहा था उसकी बाहें और मुख पर चोट के निशान थे उसके पीट के उपर दो तलवारे एक दूसरे को आर पार करती हुई टंगी हुई थी धाल का कहीं अता पता नहीं था उसकी आँखें बाडों पर टिकी हुई थी जो आने वाले संकट की खोज कर रही थी लगभग अपनी जान पर खेलते हुए जिस दिन उसके भाई ने अकेले ही शेरों से उसकी जान बचाई थी उस दिन से कार्टिक पूरी तरह से अंतर मुखी हो चुका था अपने माता पिता कृतिका और गणेश के अलावा वो किसी अन्य से ना के बराबर बाते करता था एक आहा भरी जबसे उन्होंने काशी को छोड़ा था तब से पिछले कुछ महीनों में काली का आयुरुवती के साथ बहुत अच्छा संबंध हो चुका था वो फुस फुसाई मेरे विचार से आपको प्रसंद होना चाहिए क्योंकि उसने अपने जीवन से उचित सीख ली है वो अभी बालक है आयुरुवती ने कहा अभी उसे बड़े होने में बहुत साल लगने वाले हैं उसे कब बड़ा होना है ये निर्ड़े लिने वाले हम कौन होते हैं काली ने एक सड़क के किनारे शिवर लगाय हुए थे जो एक विशालकाय नदी के निकट था ये नदी उतनी ही बड़ी थी जितनी प्रारंभ में सरस्वती हुआ करती थी भगीरत ने सोचा था कि ये महान नदी वही पौरानिक नर्मदा नदी होगी वो सीमा जिसके बारे में बनु हम पर दया करें परवतेश्वर बोल पड़ा हाँ यही होगी नर्मदा दक्षर छेतर में एक मात्र ऐसी नदी है जो सरस्वती के समान विशालकाय है विशुदिम ने मुस्कुराया वे लोग पहले से ही नर्मदा से बहुत दूर दक्षर में आ चुके थे महोदय कभी विशुदिम ने सहमती प्रकट की जी हां ऐसा ही है राजकुमारी जी यह नर्मदा नहीं हो सकती उस नदी के बारे में तो हमें पता है कि वो पूर्व से पश्चिम क्योर बहती है प्रभूर राम दया करें भगीरत चिला पड़ा ऐसी बड़ी नदी का अस्तितव हमसे कैसे चुपा रह सकता है यह समझत भूम ही गोपनी है राजकुमार विशुदिम ने कहा यह गोदावरी है और आप देख सकते हैं कि जब यह पूर्वी समुद्र तक पहुशती है तो कितनी बड़ी हो जाती है परतेश्वर ने विसमे से घूर कर देखा उसने अपने हाथ जोड देखा कि अगले दिन ना जाने और कितनी चीज़ें होंगी जो उन्हें आश्यर में डाल देंगी गणेश नंदी ने कहा हां दलपती नंदी गणेश ने पूछा नंदी काफिले के पिछले भाग की और चला गया था उसे काली का संदेश गणेश तक पहुचाना था नागा थी इसका परोग शूप में यह अर्थ था कि उस काफिले के निगरानी नागाओं के रजधानी तक होने वाली थी ताकि किसी भी प्रकार के संभावित संकट को प्रभावहीन किया जा सके गणेश ने सहमती प्रकट की धन्यवाद दलपती नंदी ने नागाओं के उस चौक प्रवीरता की चरम पर हैं इस चौकी का धे समझ में नहीं आ रहा है गणेश मुस्कुराया अपनी सुरक्षा के विवरणों के बारे में वो सामानतया किसी भी ऐसे विक्ति से बाते नहीं करता जो नागा नहीं था परंतु यह नंदी था शिव की परच्छाई उस पर संद के मार्ग में नगर तक जाल बिचाने की होती है जो कि ऐसा पीछे हटते हुए करते हैं नंदी ने तेवरी चड़ा ली एक सीमान्त चौकी केवल जाल बिचाने के लिए परंतु यह उनका प्रात्मी कारे नहीं है गणेश ने अपनी उंगली से संकेत करते हुए कहना जारी रखा उनकी सबसे प्रमुख भूमिकर नदी की ओर से किसी भी प्रकार के आक्रमर से हमें बचाना है नंदी ने गुदावरी को देखा निसंदे यह अवशी कहीं जाकर पूर्वी समुद्र में मिलती होगी यह कैसा प्रवेश द्वार जिसका लाब उठाया चा सकता था ना सभी लोग सो रहे थे अधिकतर लोग देर राग तक जगे हुए थे वे लोग सुंदर बन एवं दंडक के संकट पूर्ण वनों से आश्चर जनक रूप से बिना किसी घटना के इतनी लंबी यात्रा पर बाद विवात कर रहे थे पंचवटी मात्र एक दिन की दूरी पर थ हुई उसी के साथ शिव सती और कार्ति भी शिक क्या भकवास है इसको लाहाल पर शिव चिलाया काली नदी के और देख रही थी वो इस्तब्द थी ऐसा इससे पहले कभी नहीं हुआ था वो शिव के और मुणी उसने दाथ पीसते हुए कहा आपके लोगों ने हमें धोका द रहा था नंदी वीरभदर और परशुराम उसके पीछे थे यह क्या हो रहा है वीरभदर अत्यदिक बल लगाकर चीखा ताकि उसको लाहाल में उसकी आवास सुनाई दे सके शत्रों के जहास गुदावरी में हमारी और चले आ रहे हैं गणेश चिलाया उन्होंने हमारी चे को चुकचाप अनुसरन कर रहे थे वे तेजी से सीमान तचौकी पर पहुंचे जहां पहले से ही सो नागा सैने गुपत नौकाओं को पानी के अंदर धकेल रहे थे इसी बीच विश्युदिम्न जो शत्रों के संकट से सबसे दूर किरारे पर था उसने पहले तो इस पास तिस्तिती में अपनाई जाने वाली मान की प्रक्रिया की कारिवाही करने लगा एक लाल जौला जलाई गई ताकि दूर पंचवटी को साधान किया जा सके इस बीच भगीरत विश्युदिम्न के पास भाग कर आया नदी पर तुम्हारी क्या सुरक्षा विवस्ता है व कोई सूचना परवतेश्वर ने पूछा वो नहीं बोलेगा सेना पती भगीरत चीखा मेरा भय सच हो चुका है इन लोगों ने हमें धोखा दिया है हम सीधे इनकी जाल में फस चुके हैं अपने 500 सैनिकों को युदि की बनावट में देखते हुए परवतेश्वर ने अपन कुछ दूरी से छोड़े गए थे उन्हीं युदपोतों से जो गुदावरी में तेजी से उनकी और बढ़ते चले आ रहे थे धाले उपर परवतेश्वर जोर से चिलाया बीच में शिव और काली ने भी वैसे ही आदेश दिया सैनिकों ने सुयम को धालों के नीचे छुप कर लिए विबाड़ों के इस जुלन्द संगहार के रुखने की प्रिदिक्षा कर रहे थे किन्तु अनेक बाडों ने वस्तरों को अगनी के हवाली करते हुए और शरीरों को भेडते हुए अपने लक्षपराप्त कर लिये थे उन बाड़ों ने अत्यधिक लोगों को घाय से चीक पड़ी अचानक और आक्रमण की उगरता ने शिव के शिविर के अधिकता लोगों को ढाल के पीछे दुबक जाने को विवश कर दिया था किंतो वास्तविक युद्ध गोदावरी में ही शिविर के स्थल के पास नदी के तट पर हो रहा था जल्दी से गणेश चीखा यदिबाडों की मुशला धार बारिश इसी तरह कुछ देर और चलती रही तो पूरा का पूरा शिवर ध्वस्त हो जाएगा उसे तेजी से अपना काम करना था सूरी वंशी, चंदरवंशी और नागा सभी सैने गोदारी नदी में तेजी से आते हुए उन पांच बड़े जहाजों की और अपनी छोटी सी नौकाओं को धक्का देते हुए ले जा रहे थे उन छोटी नौकाओं में चक्मक पत्थर के साथ सूखी हुई जो एक मोटे कपड़े से ढकी हुई थी जब वे एक निश्चित दूरी पर होंगी तो उन गुट नौकाओं को जला दिया जाएगा और उन जहाजों से टक्रा दिया जाएगा ऐसे बड़े और लकडी के बने हुए जहाजों को निश्च करने के लिए आग सबसे अच्छा तरीका था वे जहाज नदी में आगे बढ़ते चले आ रहे थे और उनकी छटों से जुलंत बार लगातार छोड़े जा रहे थे उन जहाजों की उनमादित गती के कारां गणेश के सैनिकों को शत्त्रूओं के युद्पोतों के पास पहुचने के लिए बहुत दूर तक तैरने के अवशकता नहीं पड़ी विगुपत नौकाएं अपने इस्थान पर पहुँच चुकी थी उन्हें इस बनावट में लगा दिया गया था कि वे टकर मारने के लिए तयार थी उनमें आग लगा दो गणेश चीखा सैनिक ने तुरंथी प्रतेक नौका से कपड़ा हटा दिया और चकमक पत्थरों को एक दूसरे सरगड़ा इसे पहले कि हत्यारे कुछ प्रतिक्रिया कर पाते नौकाओं में दधकाली आग धदकने लगी थी गणेश के सिपाहियों ने उन नौकाओं को जहाज से धकेल कर टकरा दिया उन जहाजों से सटाए रखो नंदी चीखा जहाजों में आग पकड़ना आवश्यक है जहाज के पहरेदारों ने अपने धनुष नदी के हमलावरों के और मोड लिया बाड़ों के अनवरश्ट्र के जहाजों के और धक्का दे रहे थे कुछी चड़ों में पाचों जहाज आग की लप्टों से घिर गए थे परंतो तब तक वे बहुत हानी पहुचा चुके थे नदी के किनारे वापस चलो गणेश चीखा वो जानता था कि उसे गोदावरी नदी के तड़ पर सैनिकों को एक पंक्ती की बनावट में तयार रखना था जैसे जैसे आग की लप्टे बढ़ती जाएंगी तो हत्यारे पानी में ये जीवन रक्षक नौकाओं में कूट पढ़ेंगे और नदी के तड़ पर पहुचकर पुना युद्धारम कर देंगे गए गणेश के सैनिक नदी के और मुड़ा वो पूरी तरह से इस तब्द था देवी एस्तर पर शुराम ने सहमती में सिर हिलाया वो भी हैरान था मात्र देवी एस्तरों से ही ऐसा विसपोर्ट संबह हो सकता था लेकिन ऐसे एस्तरों पर कौन अपने हाट डाल सकता था और वो भी इतनी भारी मात्रा में गड़ेश ने बिखरे हुए सैनिकों को एकत्रकर व्यू हुरचना की और उन्हें गीना जिन 400 सैनिकों के साथ उसने हमला किया था उन में से कोई 100 सैनिक खेत रहे थे उन में से अधिकतर नागा सैनिक थे क्योंकि वे ही ऐसे युद्ध कोशल में प्रसक्षित थे लोकादीश ने गुसे में अपने दाथ पीसे और काली और शिब की खोज में शिविर के और चल पड़ा आपने हमें जाल में फसा दिया परवतेश्वर ने चीक कर कहा बाड़ों की उस अगनी वरिष्टे में उसके 20 सैनिक शहीद हो गए थे शिविर के मधह में मरने वालों की संख्छा अब एकश करत अधिक थी लगबग 50 सैनिक मारे जा चुके थे निसंदे सबसे अधिक मरने वालों की संख्छा नदी के किनारे थी जो शत्रों के युद्धुपोटों के निकट थे एक सो सैनिक जिन्हों ने युद्वपोतर पर हमला किये थे उन्हें शामिल कर कुल तीन सो सैनिक वहां मारे जा चुके थे आयरुवती अपनी जंगा में घुसे बान के साथ है चिकित्सिकों के दल के साथ भाग कर सैनिकों की जीवन रक्षा में जुटी होई थी आज तक किसी ने भी गुदावरी की और से कभी हम पर हमला नहीं किया कभी नहीं शांत रहो शिव जोर से बोला वो वीरभद्र परशुराम नंदी और गणिश की और मुड़ा जो अभी अभी वहाँ पहुचे थे ये विसफोट कैसे थे परशुराम दैवी अस्तर थे परभू परशुराम ने कहा शत्रों के पांच जहाज उन्हें लेकर चल रहे थे आग ने उनमें विसफोट कर दिया शिव ने गहरी स्वासली और दूर शूनी में देखा प्रभू भगीरत ने कहा हमें वापस लौट चलना चाहिए पंचवटी के मार्ग में और भी ऐसे घाता का आकरमन हमारी प्रितिक्षा कर रहे हैं ये मात्र दो नागा हैं सोचे की पचास हजार क्या कर सकते हैं सती ने काली को धीमे से स्पर्ष किया वो ये बताना चाहती थी कि गणेश के साथ सूरिवन्शी और शंदरवन्शी सैनिक भी युद्ध करते हुए मारे गए थे बहुत हो गया शिव चिलाया क्या आप लोगों में से किसी को भी ये भान है कि क्या हुआ हुआ है सब के साथ दोका किया गया है जो लोग भी हम पर बाणों की वर्षा कर रहे थे वे अपने लक्ष का चैन नहीं कर रहे थे वे हम सब को मृत देखना चाहते थे परंतु वे गुदावरी तक कैसे आ गए काली ने पूछा शिव ने उसके और तीक्षन द्रिष्टी से देखा लानत है ये मुझे कैसे पता होना चाहिए हमारे अधिकतर लोग तो इसे नर्मदा नदी ही समझ रहे थे ये नागा लोग ही हो सकते हैं प्रभू भगीरत ने कहा इन पर विश्वास नहीं किया चा सकता क्या आपको पक्का विश्वास है शिव ने विंग्यात्मक रूप से कहा नागाओं ने अपनी ही रानी को मारने के लिए ये जाल बिछाया था और उसके बाद गणेश ने अपने ही लोगों के विरुद्ध प्रतियाकरमन किया और उन्हें दैवी अस्त्रों से उड़ा दिया यदि उसके पास दैवी अस्त्र थे और हम पर उप्योग करना चाहता था तो फिर उसने हम पर उन अस्त्रों को उप्योग क्यों नहीं किया सब के सब मूख हो गए मेरे विचार से वे अस्त्र पंच्वटी को नश्ट करने के लिए थे उनकी योजना थी कि वे हमारन नरसंगार सरलता से करने के बाद नागाओ की रजधानी को भी नश्ट कर देंगे उन्होंने ये आशा नहीं की थी कि नागा अत्यधिक सतर्क होंगे और उनके पास अत्यंति प्रभावी सुरक्षा व्यवस्था होगी जिसमें ये गुप्त नौकाय भी शामिल थी जिसके कारण आज हम बच गए निलकंठ जो कह रहे थे अब उसका आर्थ सबको समझ में आ रहा था ये उचित प्रतीत भी हो रहा था गणेश ने भूमी देवी को मूग धनिवाद दिया ऐसी ही आपात इस्थितियों से निपटने के लिए नागा राजसवा ने गणेश के प्रस्ताव को मान गुदावरी की सीमानत चौक्यों को अस्त शस्तर से लैस करना स्विकार किया था कोई हम सब को मृत देखना चाहता था शिव ने कहा कोई ऐसा जो पर्याप्त रूप से शक्तिशाली है क्योंकि वो इतनी भारी मात्रा में देवी अस्तरों का शस्तरागार प्राप्त कर सकता है ऐसा कोई जिसे सुदूर दक्षर में इतनी विशाल काय नदी के अस्तित्व का पता है और उसके पास समुद्र से आते हैं इस मार्क को जानने की च्छमता है कोई ऐसा संसाधन युक्त व्यक्ति जो हम पर आकरमण करने के लिए युद्धुपोतों के एक बेड़े की विवस्था कर सकता है उसके पास परियाप्त सैनिक है प्रश्ण तो ये है कि वो व्यक्ति कौन है शितिच पर सूरज धीरे धीरे उगाया था उस्थाके हुए शिविर पर प्रकाश और लालिमा फैल गई पंच्वटी से एक राहत दल भोजन और आवशदियां लेकर पहुचा अन्तता आयुर्वती डिली पढ़ी गई थी और वो विश्राम करने के लिए एक तंबू में चले गई अधिकतर गायलों की देखभाल हो चुकी थी फिर अन्य किसी सैनी की मृत्यू नहीं हुई यहां तक की जो लोग घातक रूप से गायल थे उन्हें भी बचा लिया गया था कार्थिक और नंदी राद भर की खोच के बाद अपने दल सहित शिविर में वापस आ गए वे सीधे शिविर के पास आए कार्थिक ने पहले कहा कोई भी जीवित नहीं बचा है बाबा प्रभू हमने नदी के दोनों किनारों का परिक्षन कर लिया है नंदी ने आगे बताया हमने जहास के मलबे की भी जाच शली है यहां तक हमने नदी में पांच किरूमेटर आगे तक जाकर देख लिया कहीं कोई जीवित विक्ति उस और ना भाग निकला हो परंतु हमें कोई जीवित विक्ति नहीं मिला शिव ने मन ही मन कोसा उसे संदेह था कि यह आकरमन किसने करवाया होगा परंतु वो निश्चित तोर पर ऐसा नहीं कह सकता था उसने परवतेश्वर और भंगीरत को बुलाया आप दोनों ही अपने देश के जहाजों को पहचान सकते हैं मैं चाहता हूँ कि आप दोनों जहाजों के मलबों का ध्यान से परिक्षण करें मैं जानना चाहता हूँ कि उसमें से कोई भी जहाज मलूहा या स्वधीब का तु नहीं परभू परवतेश्वर ने जोर से कहा ये नहीं हो सकता परवतेश्वर ग्रपया आप मेरे लिए एक काम करें शिब ने उसे बीच में ही टोक दिया मैं एक निस्पक्ष उत्तर चाहता हूँ विजहाज वास्तों में कहां से आये थे परवतेश्वर ने निलकंट को सायनिक नमस्ते किया आपकी जैसी आग्या प्रभू मेलूहा का सिनपती भगीरत के साथ वहां से निकल पड़ा क्या आपको लगता है कि ये आकरमण एकमातर सियोग था ये आपके रहस से जानने से ठीक एक दिन पहले क्यों हुआ शिव और सती शिवर के पास नदी के एक तट पर एक एकांत स्थर पर बैठे हुए थे वो प्रथम प्रहर का अंतिम घंटा था अंतियश्टी कर्म कर दिया गया था यद्देपी घाया लोग यात्रा करने की इस्थिती में नहीं थे किन्तु आम सहमती यही थी कि सुरक्षा की दृष्टी से पंचवटी पहुँचना अनिवार्य था नागाओ का नगर सड़क मार्ग के पास बने किसी शिवे से अधिक सुरक्षित होगा नागाओ ने पहियेदार गाड़ियों के विवस्था कर रखी थी ताकि गायलों को उनमें लाद कर काफिले के साथ ले जाया जा सके काफिला एक घंटे में रवाना होने के लिए तयार था मैं नहीं कह सकता शिव ने कहा सती चुप रही उसकी दृष्टी दूर कहीं टिकी हुई थी तुम क्या सोचती हो कि तुम्हारे पिता हो सकते सती ने एक गहरी स्वास भरी हाल में जो मैंने उनके बारे में जाना है वे कुछ भी कर सकते हैं शिव ने अपना हाथ बढ़ाया और सती को थाम लिया परंतु मैं नहीं सोचती कि वे इतने बड़े आकरमन का आदेश अकेले दे सकते हैं सती ने कहना जारी रखा उनमें इतनी छमता नहीं है रक्त रंजित और ठका हुआ काफिला जब गोदावरी नदी के तट से नगाव की राजधानी पंचवटी के लिए रवाना हुआ तो सूरज स्री चड़ चुका था पंचवटी अर्थात पांच बर्गत के पेड़ों की भूमी वे मातर पांच साधारान वट वरक्ष नहीं थे उनकी पहुरानी कथा एक हजार साल पहले प्रारंभूई थी अपने आयोध्या से निर्वासन के दौरान साथवे विश्नु राम ने अपनी पतनी सीता और भाई लक्षमन के साथ इन व्रक्षों के नीचे विश्राम किया था इन्हों ने इन व्रक्षों के समी भी अपनी जोपड़ी का निर्मान किया था यही वो दुर्भाग शाली स्थान था जहां से राक्षचों की राजा रावन ने सीथा का आपहरान किया था इसी के कारान राम से उसका युद्ध हुआ था उस युद्ध में रावन की सुनहरी और अत्यधिक संपन लंका का विनाश हुआ था गुदावरी के उत्री पूर्वी तट पर पंचवटी नगर बसा हुआ था वो नदी पश्चिम घाड के परवतों से बहती हुई पूर्वी समुद्र में मिलती थी पंचवटी के पश्चिम में वो नदी विचित्र धंग से 90 अंश के कोण से अचानक मुड़कर कोई एक किलो आश्चरे हुआ जब उन्होंने देखा कि पंचवटी मेलुहा के नगरों की तरह उची वेदिकार पर बसाया गया था पत्थरों की ताकत पर दीवार चारों और उची उठाई गई थी जिनमें नियमित अंत्राल पर आक्रमनकारियों से सुरक्षा के लिए बुर्ज बने ह दीवारों से लगे हुए छेत्र को नागा लोग खेती के लिए उपयोग करते थे अतिथी ग्रह की एक बस्ती बनी हुई थी जो ब्रंगा भ्रमनकारियों के लिए बनाई गई थी एक दूसरी दीवार इन्हें घेरे हुई थी इस दूसरी दीवार के बाद भी वनों को साफ कर बनाया गया मैदानी छेत्र तक फैला था ताकि शत्रों को आसानी से देखा जा सके पंचवटी के स्थापना भूमी देवी द्वार की गई थी उस गैर नागा रहस्यात्मक महिला ने नागाओं की वर्तमान जीवन शेली की स्थापना की थी कोई भी भूमी देवी के प्रतीक थी जो सूरिवन्शियों एममचंद्रवन्शियों जीवन्शैलियों की सबसे उत्तम तरीकों का मिश्रण थी उनकी अभिलाशा नगर द्वार पर उद्गोशित की गई थी सत्यम सुंदरम अर्थात सची ही सुंदर है शिव के काफिले को बाहरी द्वार से प्रव महटन करूंगी मैं पंच्वटी अभी ही जाना चाहता हूं शिव ने कहा क्या आप अभी ही जाना चाहते हैं आप ठके हुए नहीं है निसंदे मैं ठका हुआ हूँ परन्तों मुझे उस रहस्य को तुरंत जानने की आवशकता है तो ठीक है शिव के बाकी साथी अतिति ग्र परन्तों ऐसा प्रतीत होता था कि नागाओं ने मेलुहा की न्याय एवं समानता के आदर्श को तारकिक निश्कर्श की ओर ले जाने में सफलता प्राप्तिक कर ली थी रानी के आवास समेथ प्रतेग आवास एक ही आकार प्रकार के बने हुए थे पचास हजार नागा बारे में निर्णय लेने का अधिकार है लेकिन राज उन्हें आवास जैसी आधार बूत एवं प्रात्मिक सुविधाय प्रदान करता है और उसमें पूरी तरह एक समानता है नीलकंट को वहां से गुजरते हुए देखने के लिए सभी निवासी अपने घरों से बाहर निक कि था कि बहुत से लोगों को कोई भी विकरती नहीं थी उसने बहुत से लोगों को नागाओं के शिशुओं को गente में उठाये देखा ये गेर नागा लोग पंचवटी में क्या कर रहे हैं शिव ने पूछा ये लोग नागा बच्चों के माता-पिता हैं काली ने बताया और वे यहाँ रहते हैं। कुछ माता-पिता अपने नागा बच्चों को छोड़ देते हैं। काली ने कहा और कुछ लोग अपने बच्चों के साथ बहुत लगाव रखते हैं। उनकी ममता में इतनी ताकत हैं कि वे सामाजिक पक्षपातों को नकार देते हैं। हम ऐसे लोगों को पंच्वटी में शरण देते हैं जिन नागा बच्चों की माता-पिता उन्हें त्याग देते हैं उनकी तेकभाल कौन करता है आनंद मही ने पूछा संतान रहित नागा लोग काली ने कहा नागाओं की प्राकरतिक संतान नहीं हो सकती इसी कारण वे मिलूह और स्वधीब द्वारा त्यागे गए बच्चों को गोद ले लेते हैं और उन्हें अपनी संतान की तरह पालते पोजते हैं जो एक नौजात शिशु का जन्मा धिकार है नगर के मद्ध में वे चुप चाप चल रहे थे यही वो इस्थल था जो वट व्रक्षों के चारों और ऐसे भवनों में परिवर्तित हो चुका था जो सार्वजनिक थे यह भवन पंजवर्टी के निवासियों के उपयोग के लिए बने थे यह स्वधीब शैली में भवे रूप से निर्मित थे वहां एक विद्याले था प्रभुरुद्र और देवी मोहिनी को समर्पित एक मंदिर था एक सार्वजनिक इस्नान घर था और कला प्रदर्शन हे तो एक प्रेक्षा ग्रह भी था जहां वें पचास हजार नागरिक नियमित रूप से एक दूसरे से मिला करते थे संगीत निरते और नाटक मनुरंजन के साधन थे ना की ग्यान अरजित करने के वो रहसे कहा है व्याकुल होते हुए शिव ने पूछा यहां है प्रभु नीलकंट गडेश ने विद्याले के और संकेत करते हुए कहा शिव ने अपनी तियोरी चड़ा ली रहसे एक विद्य विध्याले में उसने आशा की थी कि वो रहसे नगर के मद्ध अस्थापित आध्यात में केंदर प्रभु रुद्र के मंदिर में होगा वो उस भावन में अंदर चला गया बाकी सभी लोग उसके पीछे पीछे अंदर गए वह विद्याले एक पारंपरिक शैली में निर्म से बाहर एक खेल के मैदान में खुलता था उस मैदान के दूसरी और अन्य सुविधाय मौजूद थी जैसे सभाकक्ष और अभ्यास करने के लिए प्रियोक्षालाएं आदी कृपिया शांती बनाए रखें काली ने कहा कक्षाएं अभी भी चल रही हैं हम केवल एक कक्षा में बाधा डालेंगे सभी में नहीं हम किसी भी कक्षा में बाधा नहीं डालेंगे शिव ने पुस्तकाले की और कदम बढ़ाते हुए कहा जहां वो नागाओ के रहसे की आशा कर रहा था संभवतेया वो एक पुस्तक थी प्रभु नीलकंट गडेश कहा जिसे सुनकर शिव का बढ़ा हुआ कदम वहीं का वहीं रुख गया शिव रुख गया गडेश ने एक कक्ष के प्रवेश द्वार पर लगे परदे की और संकेत किया शिव ने तेवरी चड़ा ली आश्चर जनक रूप से एक जाना पहचाना स्वर दर्शन की व्याक्या कर रहा था परदे की पी करती है आसकती जो इस विश्व के प्रती होती है और जब आपको वह प्राप्त नहीं होता है जो आप चाहते हैं या फिर वह प्राप्त होता है जो आप नहीं चाहते हैं तो दुख का अनुभा होता है यह क्रोध को जन में रेता है और जिसके परिणाम सुरूप हिंसा और युद्धु उत्पन होते हैं इन सब का परणाम अंतता विनाश होता है इस प्रकार यदि आप विनाश और दुख से दूर रहना चाहते हैं तो आपको अपनी इच्छा पर नियंतर करना होगा है ना अध्यापक ने पूछा इस विश्व की माया का त्याक कर दो परदे के अंधिकारों से इच्छा का जन्म हुआ यह इच्छा एक मौलिक बीज था जो रचना का एक अंकुर था और यहीं से हम सभी लोग जानते हैं कि मनुश्यों के प्रभूर प्रजापती ने ब्रहमांड और उसमें समस्त वस्तु की रचना की इस प्रकार कामना रचना का भी रचना की नहीं की गई है दूसरी और क्या यह सोचना उचित है कि कोई वस्तु या प्राणी जिसकी रचना हुई है कामना का अदेश्य है यह एक यात्रा का आरम्भ है और यहिव्यों स्कुराया इसका क्श्या अवश्य कोई वासुदेव पंडित है निलकंट काली की और मुड़े हमें पुस्त काले की और चलना चाहिए मैं रहस्य को पढ़ना चाहता हूँ मैं पंडिली से बाद में मिलूँगा काली ने शिव को रोक लिया रहसे कोई वस्तू नहीं है वो एक मनुष्य है शिव विसमित रह गया आश्चर में उसकी आँखे चोड़ी हो गए गडेश ने उस कक्षा के परदे वाले द्वार के और संकेत किया और वे वहाँ आपकी प्रतिक्षा कर रहे हैं शिव ने गडेश एक और हड़ गया शिव ने कक्षा के अंदर प्रवेश किया और उसने जो वहाँ देखा उसे देखकर वो इस्तब्द रह गया अरे यह क्या वह गडेश की और मुड़ा किन्तु पूर्णता किमकरत भी भी मोण लोकादीश धीमे से मुस्कुराया प्रभु नीलकं के लिए सहायक होगा शिव ने इस पंक्ति को अपने मन में बार बार कई बार दोहराया था उसने कभी यह संदर्ब नहीं समझाता कि दानवों की भूमिका क्या अर्थ था अब उसे सब कुछ समझ में आ रहा था दाढ़ी काड़ दी गई थी और उसके स्थान पर पतली उनकी चोटी अब अधिक लंबी और संवरी हुई थी उनकी गहरी आखों में वही पुरानी शानती थी जिसने पहले शिव को अपनी और आकरशित किया था वो उसका खोया हुआ मित्र था उसका यार था उसका भाई था ब्रहस्पति क्रम्शा शिव रचन त्रही की तृतिय हैं धन्यवाद पुस्तक के अध्याय पठन की यात्रा में साथ देने के लिए आप सभी का धन्यवाद यदि आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए अपने मित्रों के साथ शेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अलविदा